मसकार आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं वो शिव रचनत्रही की दूसरी पुस्तक नागाओं का रहसे है जिसके रचनाकार हैं अमीश्त्रिपाथी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन अध्याए एक विचित्रदानव शिव ने तेजी से तलवार नि मंदिर की और जाने वाली सड़क के पास पेड़ों के जुन्डर की और जपट्टा मारकर सती पहुंच चुकी थी तो शिव जोर से चिलाया रुको और उसके साथ ही उसने अपनी गती और बढ़ा दी वो मुखोटा पहने चोगा धारी नागा सावधानी से पीछे हटता जा उसने सुन्शित कर लिया था कि सती अप सुरक्षित थी उसके बाद दोनों मिलकर नागा का पीछा करने लगे शिव का ध्यान उस नागा की और चला गया वो भौँच अक्का था वो कुटा इतनी जल्दी इतनी अधिक दूर कैसे पहुंच गया सहचता के साथ आश्रे जनक फूर्ती से व्रक्षों और उंचे नीचे पहाड़ी ढलवा मैदानों के मध्य वो नागा बड़ी सरलता से अपनी गती बढ़ाता हुआ दूर जाता दिख रहा था मेरू के ब्रह्मा मंदिर पर नागा से हुई लड़ाई शिव को याद आई जब वो सती से पहली बार मिला था ब्रह्मा मंदिर पर उसके पैरों के धीमी गती मातर युद नेजी थी शिव ने अपनी ढाल उलटकर पीट पर लटका ली ताकि उसे और तेज भागने में आसानी हो सके सती उसके साथ साथ उसकी गती से गती मिलाकर बाई और दोड़ रही थी सहसा सती ने एक संकेतिक धोनी निका ली और अपने दाई और संकेत किया जहां रास्ता दो भागों में विभक्त हो रहा था शिव ने सहमती में सिरह लाया वे अलग हो जाएंगे और नागा को उस संकरी पहाड़ी पर दो विप्रित दिशाओं से घिरने का प्रयास करेंगे शिव वहां से दाई और एक ने सिरह से तीव रिगती से भागा उसकी तलवार आकरमन करने की मुद्रा में बाहर निकली हुई थी और उधर सती भी पूरी ताकत के साथ नागा के पीछे पीछे उसी तरह भागती जा रही थी नए मार्ग में मैदान समतल था जिसके कारण शिव तेजी से उस दूरी को कम कर पाया था उसने देखा कि नागा ने अपनी ढाल को दाहिने हाथ से पकड़ा हुआ था और बाया हाथ सुरक्षा के लिए मुद्रक रखा था शिव की तेउरी चण गई सती अभी भी कुछ दूरी पर थी नागा की दाई और तेजी से जाकर शिव ने भाय हाथ से चाकू निकाला और उस नागा के गले की और फिका उसके बाद हैरान शिव ने एक शानदार कोशल देखा जिसके बारे में उसने कलपना तक नहीं की थी कि ऐसा कुछ संभव है चाकू को देखने के लिए मुड़े बिना और चाल धीमी किये बिना ही वो नागा अपनी धाल को उस चाकू के सामने ले आया चाकू उस धाल से टकरा कर सुरक्षित उचल गया उसके साथ ही नागा ने अपनी गती जियों की तियों रखते हुए ढाल को पुना पीट पर सहचता से लटका लिया शिव विसमित था उसकी गती धीमी पड़ गई थी उसने चाकू को बिना देखे ही रोक लिया ये कौन है इस बीच सती ने अपनी गती बरकरा रखी थी वो नागा के निकट पहुँचती जा रही थी उधर शिव दूसरी ओर से उसी मार्क पर दौर पढ़ा था जिस पर नागा दौर रहा था सती एक संकरे से पूल को पार कर रही थी ये देख सती के निकट पहुचने के लिए शिव ने अपनी गती बढ़ा दी तिरशी ढलूआ पहाड़ी पर सीधे कौन के कारण वो नागा को और आगे तक देख सकता था जो पहाड़ी के नीचे की दिवार तक पहुँच रहा था पहाड़ी के नीचे की वो दीवार जानवरों के आकरमण एवं अनधिकरत प्रवेश करने वालों से राम जन्भूमी मंदिर को सुरक्षा प्रदान करती थी उस दीवार की उचाई ने शिव को भरूसा दिया कि उसे उचल कर पार करना नागा के लिए संभव नहीं था इसके लिए उसे दीवार पर चढ़ना पड़ेगा जिसकी कारण सती और उसे कुछ महातपूर्ण चढ़ मिल जाएंगे जो उस तक पहुँचने और हमला करने के लिए आवश्यक होंगे उस नागा को भी इसका बोध हो चुका था जैसे ही वो दीवार के निकट पहुचा अचानक अपनी एड़ी पर घिरने की तरह घूम गया उसके दोनों हाथ पहल गए जिन में दो तलवारे थी जो तलवार उसके दाएं हाथ में थी वो एक पारम पर एक तलवार थी जो संध्या के सूरिपकाश से दीबतिमान थी और उसके बाएं हाथ में थी वो मध्यमाकार की मूट पर चड़ी हुए एक विजित प्रकार की दोधारी तलवार थी जब शिव नागा के निकट पहुचा तो उसने अपनी ढाल को आगे की और खीच लिया सती नागा पर दाईयोर से हमला किया उसनागा ने लंबी तलवार को बहुत ही शक्ति से हावा में लहराया जिसके कारण सती को विवश होकर पीछे हटना पड़ा सती के पीछे हटने पर उसनागा ने अपने बाएं हाथ को जटके के साथ मुडा जिसके कारण उस वार से बचने के लिए शिव को अपना सिर जुकाना पड़ा जैसे ही नागा की तलवार बिना कोई हानी के हुमित तब ही आफसर देकर शिव हावा में उचला और उसने उतनी उचाई से नीचे की और वार किया हैदी प्रतिदुन्दी अपना ढाल ना पकड़े हुए होता तो वो एक ऐसा वार था जिससे सुरक्षा करना लगबग असंभव था किन्तु वो नागा वार से बचता हुआ सहजता से पीछे हटा जबकि उसने अपनी छोटी तलवार को आगे की और चलाया इसका लाब उठाकर सती ने बाए हाथ से अपनी पीट के पीछे से एक चाकू निकाला और नागा पर फेका उस नागा ने सही समय पर अपनी गर्दन जुकाई और उस चाकू को बिना कोई हानी पहुचाए दीवार में जाने दिया शिव और सती दोनों को अभी तक नागा पर एक भीवार करने में सफलता नहीं मिली थी हाला कि वे उसे धीरे धीरे पीछे हटने पर विवश करते जा रहे थे बस कुछी समय की बात थी कि वो दीवार से चिपक जाने वाला था पवित्र जीर की सौगंध अंतता वो मेरी पकड में होगा और उसके बाद नागा ने अपने बाए हाथ से बहुत ही भयंकर तरीके से तलवार लहराई वो तलवार शिव तक पहुचने के लिए बहुत चोटी थी और ऐसा लगा कि उसकी ये चाल बेकार गई शिव आगे बढ़ा उसे विश्वास था कि वो नागा के धार पर हमला करेगा लेकिन नागा इस बार उस चोटी तलवार की धुरी पर बने मूट को अपने अंगूठी से दबाते हुए पीछे की और जूल गया उस दोधारी तलवार में से एक धार दूसरी धार से जुड़कर लंबी हो गई जिसने उस तलवार की पहुँच कर दूगना कर दिया उस धार से शिव का कंधा कड़ गया धार पर लगे विश्ट ने शिव को ततकाल ही गतिहीन करते हुए उसके शरीर में बिजली का एक जटका दिया शिव सती चिलाई जबकि उसने नागा के दाहिने हाथ की तलवार पर अपनी तलवार लहराई इस आशाद में कि उसके हाथ से तलवार गिरा देगी टकर होने से कुछ छड़ पहले ही नागा ने अपनी लंबी तलवार नीचे गिरा दी जिसके कारण सती को जटका लगा जब वो संतुलन बनाये रखने का प्रयास कर रही थी तो उसके हाथ से तलवार छूट गई नहीं शिव चिलाया वो अपनी पीट के बल असहाय पड़ा कोई भिगती करने में असमर्थ था उसने देख लिया था कि सती क्या भूल गई थी राम जन भूमी मंदिर में एक पेड़ के पीछे चुपे हुए नागा को देखकर सती ने उस पर जो अपना चाकू भेका था पुचाकू नागा के दाहिने हाथ पर बंधा हुआ था गिरते हुए उस नागा ने सती के पेट पर अपने दाहिने हाथ से घुमा कर प्रहार कर दिया सती ने अपनी गलती समझने में बहुत देर कर दी थी लेकिन उस नागा ने अंतिम छड़ों में अपने हाथ को रोक लिया अता जो प्रहार प्रांगा तक हो सकता था वो बस सतही घाओ दे पाया था रक्त की बुंदे घाओ से चल चलाने लगी थी उस नागा ने अपनी बाई कोहनी से सती की ना को तोड़ते हुए और उसे धरती पर गिराते हुए एक कड़ा प्रहार किया दोनों शत्रों के गतिहीन हो जाने पर उस नागा ने तेजी से अपनी लंबी तलवार को दाहिने पैर से जटके से दबा कर उपर उचाला उसने अपने दोनों हत्यार लहराते हुए म्यानों में रख लिये उसके आँखे अभी भी शिव और सती पर जमी हुई थी उसके बाद अपने पीछे की दिवार की मुडेर को हाथ से पकड़कर नागा उचा उचल गया सती जैसे ही विश्का दुष्प्रभाव घटा शिव अपनी पत्नी की और भागता हुआ चिलाया सती ने अपने पेट को चकर रखा था उस नागा ने तेवरी चड़ाई क्योंकि घाव मातर सतही था उसके बाद नागा की आँखे चोड़ी होकर चमक उठी वो गर्वती है अपने अत्यधिक विशाल उदर को उपर की और सिकोड़ते हुए उस नागा ने पैर सरलता से उठाय और दीवार से पार हो गया कस कर दबाओ गहरा घाव समझते हुए शिव चिलाया शिव ने चैन की सास ली जिब उसे एहसास हुआ कि घाव हलका था यदेपी रक्त की हानी एवं सती की नाग पर लगी ठोकर उसे चिंतित कर रही थी सती ने उपर क्योड़ देखा उसकी नाग से रक्त बहे जा रहा था लेकिन आखें गुसे से दहेक रही थी उसने अपनी तलवार उठाई और गरजी पकड़िये उसे अपनी तलवार उठाते हुए शिव पीछे मुड़ गया और जब तक दीवार के पहुचता उसने तलवार अपनी म्यान में डाल ली थी वो बड़ी तेजी से दीवार के उपर चड़ गया सती ने उसके पीछे जाने का प्रयास किया कि तु ना जा सके उधर शिव दूसी तरफ भीर भरी गली में उतरा उसने नागा को एक अच्छी दूरी पर देखा जो अभी बड़ी तेजी से दोड़ता चला जा रहा था शिव ने उस नागा के पीछे दोड़ना प्रारंब कर दिया लेकिन वो जानता था कि ये संगर्ष पहले ही हार चुका था बहुत ही पीछे था अब वो उस नागा से इतनी घृणा कर रहा था जितनी उसने कभी किसी से नहीं की थी उसके पतनी का उत्पीड़क उसके भाई का हत्यारा और उसके बाद भी गहरे अंतर मन में वो उस नागा की युद्धकला के कौशल की असीम प्रतिभास अचंबित था वो नागा एक दुकान में बंधे हुए अश्व की और दोड़ रहा था यका यक हत्परब करते हुए वो बहुत ही ऊचा उचला उसका दाहीना हाथ फैला हुआ था और वो उस अश्व के उपर बहुत ही सरलता से जा बैठा बैठने के साथ ही उसने दाहीने हाथ के चाकों से अश्व की रसी को काट कर उसे मुक्त कर दिया चैकित अश्व के अपने पिछले दोनों पैरों पर खड़े हो जाने के कारण उसकी लगाम पीछे की और उड़कर आ गई नागा ने बड़ी सहजता से उसे अपने बाएं हाथ में पकड़ा ततकाल ही उसने अश्व की कान में कुछ फुसपसा कर उसे एड़ लगा दी अश्व ने नागा के शब्दों पर फुर्दी से कूद लगाई और सरपड भागने लगा एक आदमी दुकान से तेजी से बाहर आया और जोर से चिलाया रोको रोको चोर वो मेरा अश्व है उस नागा ने ये हो हला सुनकर अपने परिधान की परतों में हाट डालकर कोई वस्दों निकाली और बहुत ही बल से पीछे की और फेकी जबकि वो स्वैम निरंतर सरपड भागता जा रहा था उस वस्दों का प्रहार इतना अधिक था कि अश्व वाला लडखडा कर धर्टी पर चित जा गिरा पवित्र जील भला करे शिव उस आदमी की और तेजी से दोड़ता हुआ चिलाया इसके बारे में उसमें सोचा था कि वो गंभी रूप से घायल हो गया होगा जैसे ही वो उस अश्व वाले के पास पहुचा तो ये देखकर आश्यर चकित रह गया कि वेक्ती दर्द के मारे अपने सीने को मलता हुआ धीरे से उट खड़ा हुआ और बहुत जोर जोर से गाली देने लगा भगवान करे उस हरामी की कांक में हजार कुटे के पिस्सू भर जाएं क्या तुम ठीक हो उस आदमी के सीने का परिक्षा करते हुए शिव ने पूचा उस अश्व वाले ने शिव के शरीर को ध्यान से देखा उसके शरीर पर लगे घावों से रखत बहरा था ये देखकर वो भैसे चुप हो गया उस वस्तु को उठाने के लिए शिव नीचे जुका जिसे उस नागा ने उहुर सवार पर फेका था वो एक थैली थी जो ऐसी शांदार रेशम से बनी हुई थी जैसा उसने पहले कभी नहीं देखी थी कोई घात समझकर शिव ने उस थैली को बड़ी साधानी से परिक्षनल करने की भात ही खोला लेकिन उसमें सिक्के थे उसने एक सिक्का बाहर निकाला और ये देखकर आश्चे रेचकित रह गया कि वो सिक्का सोने का था उसमें कम से कम पचास सिक्के और वैसे ही थे वो उस दिशा में मुड़ा जिस दिशा में वो नागा सावारी करके भागा था वो आखिर किस प्रकार का दानाब है अश्व चुराता है और उसके बाद परियाब तो मातरा में इतना सोना छोड़ देता है जिससे की पांच और अश्व खरी दे जा सके सोना वो अश्व वाला धीरे से फुस्पुसाया फिर उसने शिव के हाथ से थैला जपट लिया और बोला ये मेरा है शिव ने उसकी और नहीं देखा वो अभी भी एक सिक्का अपने हाथ में पकड़े हुए था उस पर छपे अंकन का परिक्षण करते हुए वो बोला मुझे एक सिक्के की आवशकता है वो घुर्सवार डरते डरते बोला लेकिन क्योंकि वो शिव के समान बलशाली विक्ति से कोई लड़ाई नहीं करना चाहता था शिव घुपखा रहा उसके बाद उसने अपनी थैली से सोने के दो सिक्के निकाले और उस घुर्सवार को दे दिये जो अपने इस आशातीत भागेशाली दिन के लिए अपने नक्षत्रों को धनेवाद देता हुआ तेजी से एक और भाग निकला शिव लोट आया और उसने देखा कि सती सिर को ऊपर रखते हुए अपनी नाक को दबाए दीवार का सहारा लेकर आराम कर रही थी तुम ठीक हो सती ने प्रतियुत्तर में सिर हिलाया सूखे हुए रखत से उसका मुँ गंदा हो चुका था हाँ आपका कंधा ठीक नहीं लग रहा है वो देखने में जितना बुरा लग रहा था उतना है नहीं मैं ठीक हूँ तुम चिंता मत करो सती ने उस दिशा में देखा जिस दिशा में वो नागा भागा था उसने अश्वाले के उपर क्या फेका था उससे भरा हुआ एक थैला शिव ने सती को वो सिका दिखाते हुए कहा उसने सोने की सिक्के फेके शिव ने सहमती में सिर हिलाया सती ने तれऊरी चड़ाई और अबना सिर हिलाया उसने उस सिक्के को ध्यान से देखा उस पर मुगर पहने हुए एक विचितर व्यक्ति की मुखाकरती बनी हुई थी ये विस्मित करने वाली बात थी कि नागाओं के भात थी उसमें कोई विक्रती नहीं थी ये तो कहीं का राजा जान पड़ता है अपने मुख से रक्त साफ करते हुए सती ने कहा लेकिन इन अनोखे अंकन को देखो शिव ने सिक्के को दूसरी और पलट कर कहा उसके उपर एक छैतेज नवचंदर का प्रतीक चिन था लेकिन जो विचितर बात थी वो थी रेखाओं के जाल की जो सिक्के के आरपार बना हुआ था दो टेड़ी मेड़ी पंक्तियों मध में आकर जुड़ी हुई थी और एक अनियमित कोण बना रही थी तथा उसके बाद वे मकडी के जाल के समान वहां से फूट पड़ रही थी मैं चंदर्मा को समझ सकती हूँ लेकिन रिखाई किसकी प्रतीक हो सकती है सती ने पूछा मैं नहीं जानता शिव ने सुईकारा लेकिन वो एक चीज इसपश्ट रूप से जानता था उसके मन का बोध इसपश्ट था नागाओ को ढूड़ो बुराई की खोच के लिए वे ही तुम्हारे सूत रहे नागाओ को ढूड़ो सती अपने पती का मन पढ़ने में कुछ-कुछ सक्षम थी तो फिर हमें आने वाले विकर्शनों को अपने मार्क से दूर रखना चाहिए शिव ने उसकी ओर देखकर सिरहलाया लेकिन पहले तो मैं आयर्वती के पास लेकर चलता हूँ आपको उनकी अधिकाव शक्ता है सती ने कहा आपको हमारी लड़ाई से कुछ लेना देना नहीं है दक्ष ने अचंबे से पूछा आप समझ नहीं रहे हैं प्रभू आपने हमें अब तक की सबसे महान विजय दिलाई है अब हमें अपना काम पूरा करना है चंद्रवली शैली वाले बुरे जीवन को समाप्त होना है और इन लोगों से हमारी शुद्ध सूर्यवंशी शैली का अनुगमन करवाना है लेकिन महराज पीड़ा से चुरकारा पाने के लिए पट्टी बंधे हुए कंदे को थोड़ा हिलाते हुए विनम्र लेकिन द्रण शैली स्वर में शिव ने कहा मैं नहीं समझता कि ये लोग दुष्ट हैं मैं अब समझ चुका हूँ कि मेरा लक्ष भिन्य है दक्ष के बाएं बैठा दिली बहुत प्रसंद हुआ शिव के शब्द उसके लिए पीड़ा हारी लेप के समान थे शिव के दाएं सती एवं परवतेश्वर शांत बैटे थे नंदी एवं वीरभदर थोड़ी दूर पर ही पहरे पर खड़े थे लेकिन उसकता पूरवक सुन रहे थे दक्ष के समान ही एक मातर जो क्रोध में था वो था अयुद्ध्या का राजकमार भंगीरत सच क्या है ये जानने के लिए हमें किसी विदेशी बरबर के प्रमार पत्र के आवशक्ता नहीं है भंगीरत ने कहा चुप रहो दिलीप ने फुसफुसा कर कहा तुम नीलकंट का अपमान नहीं करोगे हाथ जोड़कर शिव के और मुड़ते हुए दिलीप ने कहना जारी रखा मेरे अविवेकी पुत्र को छहमा करे प्रभू वो बोलने से पहले सोचता नहीं है आपने कहा कि आपका लक्ष भिन्य है कृपे हमें बताएं कि आयोध्या आपकी मदद कैसे कर सकता है प्रकट रूप से चिड़े हुए भंगीरत को शिव ने गौर से देखा और उसके बाद दिलीप की उर्मुडा मैं नागाओ को कैसे ढूण सकता हूँ अचंबित एवं भैबीत दिलीप ने सहमकर गले में पहनी प्रभू रुद्र की प्रतिमा को पकर लिया उधर दक्ष ने अपनी दृष्टी उपर की प्रभू वे लोग पूरते हैं दुष्ट एवं बुरे हैं दक्ष ने कहा आप उन्हें क्यों डूणना चाते हैं आपने अपने प्रश्ण का उत्तर दे दिया है महराज शिव ने कहा वो दिलीप क्यों मुण गया मुझे विश्वास नहीं है कि आप नागाओ से मिले हुए हैं लेकिन आपके सामराज में कुछ लोग हैं जो मिले हुए हैं मैं जानता हूँ कि मैं उन लोगों तक कैसे पहुश सकता हूँ प्रभू थूख निगलते हुए दिलीप ने कहा ऐसी अफवा है कि ब्रंगा का राजा काली ताकतों से मेल जोल रखता है वो आपके प्रश्णों का उत्तर दे सकता है लेकिन उस विजित्र किंतु अत्यदिक सम्रद सामराज में किसी विदेशी का ही नहीं हमारा भी प्रवेश निशेद है वास्तों में मुझे लगता है कि ब्रंगा हमें उनकी भूमी में प्रवेश ना करने के लिए ही शुलक देता है इसलिए नहीं कि उन्हें युद में हमसे पराजित होने को कोई भय है आपके सामराज में कोई दूसरा राजा भी है ये कैसे संभव है आश्यर ये चकित शिव ने पूछा हम सूरिवन्शियों की तरह हट ही नहीं है हम सभी लोगों पर एकल विधी के ही पालन करने का दबाब नहीं डालते है पर तेक सामराज में उसके राजा के अपने अधिकार है उनकी अपनी विधी है और उनकी अपनी जीवन्शेली है वे आयोध्या को शुलक देते हैं क्योंकि हमने उन्हें महान अश्वमेद यंग के माध्यम से युद्ध में पराजित किया है अश्व बली हाँ प्रभू दिलीप ने कहना जारी रखा बली का अश्व इस भूमी पर किसी भी सामराज में मुक्त भाव से विचरन करता है यदि कोई राजा उस अश्व को रोकता है तो हम युद्ध करते हैं उन्हें पराजित करते हैं और उनके राज छेतर पर अधिकार कर लेते हैं यदि वे अश्व को रही रोक सकते हैं तो वो सामराज हमारा उपनिवेश बन जाता है और हमें शुलक देता है लेकिन उसके बाद भी उन्हें अपने नियम बनाए रखने के अनुमती होती है इस प्रकार हम मित्र राजाओं के एक राजिसंग की भाती है ना कि मिलुहा के समान एक कटर सामराजे अपने शब्दों पर लगाम लगाओ निरलज मूर्ख दक्ष भड़ा कुठा तुम्हारा राजिसंग मुझे तो बलात वसूली की भाती प्रतीत होता है वे तुम्हें शुल्क देते हैं क्योंकि यदिवे ऐसा नहीं करते तो तुम उनकी भूमी पर आकरमण करोगे और उन्हें लूट लोगे इसमें राजिसी धर्म कहा है मेलूहा में समराठ होना किसी को शुल्क प्राप्त करने का अधिकार नहीं देता है बल्कि सामराजी की सारी प्रजा की भलाई के लिए कारे करने का उत्तरदाय तुपरदान करता है और ये कौन निरने करता है कि प्रजा के लिए अच्छा क्या है आप किस अधिकार से लोगों को तो वो करने के अनुमती होनी चाहिए जो वे करना चाहते हैं तो फिर उसके बाद आवेवस्था होगी दक्ष चिलाया तुम्हारे नैतिक मूल्यों की तुलना में तुम्हारी मुर्खता कहीं अधिक इसपष्ट है बहुत हो गया शिव ने अपनी जुझलाहाट पर नियंतर लखने का प्रयास करते हुए कहा क्या आप दोनों ही समराट परस पर दोशार उपर क्रपया बंद कर देंगे दक्ष ने शिव के और आश्चर मिश्रित क्रोध से देखा पहले से अधिक आत्म विश्वासी शिव ना केवल नीलकंट की भूमिका को स्विकार कर रहे थे बल्कि उसमें जीने लगे है दक्ष का हरदय डूब गया परिवार का कोई सदर से पूरे भारत का समराठ हो और समस्त नागरिकों को सूरिवन्शिय जीवन शैली प्रदान करे वो जानता था कि उसके पिता के इस सपने की पूर्ती की संभावना प्रतिशर धूमिल होती जा रही थी वो स्वधीब वासियों को बहतर युद्ध कोशल एवं तकनीकी कारण युद्ध में पराजित तो कर सकता था लेकिन उनके पास परियाप्त सैनिक नहीं थे कि वे उस विजित भूमी पर निहंतरण कर सके इसके लिए उसे उस आस्था ग्यावशक्ता थी जो स्वधीब वासियों की नीलकंठ में थी यदि नीलकंठ उसके सोचने के तरीके से नहीं चले तो उसकी योजना का असफल होना अवश्यम भावी था आप ऐसा क्यों कहते हैं कि ब्रंगा वालों की मितरता नागाओं से है शिव ने पूछा मैं दावे के साथ तो नहीं कह सकता प्रभू दिलीप ने कहा लेकिन मैं अफवाहों की बात कर रहा हूँ जो किसी ने काशी में रहने वाले व्यापारियों से सुनी है सुदीप में यही एक मातर ऐसा राज़ है जिसके साथ ब्रंगा राज़ व्यापार करने की कृपा दिखाता है इसके अतरिक्त ब्रंगा राज़ के बहुत से शरणार थी हैं जो काशी में बस गए है शरणार थी? शिव ने पूछा वे किस से भाग रहे हैं? आपने बताया कि ब्रंगा बहुत ही सम्रद्ध भूमी है अफवाए हैं कि एक बहुत ही भायानक महामारी है जो ब्रंगा राज़ को बार बार अपनी चपेट में ले ले लेती है लेकिन इस बारे में मैं पूरी तरह से सुनिश्चित नहीं हूँ बहुत ही कम ऐसे लोग हैं जो ब्रंगा राज़ी के बारे में कोई बात निश्चित रूप से कह सकते हैं लेकिन फिर भी काशी नरेश इस बारे में अवश्य ही बहतर उत्तर दे सकते हैं क्या मैं उन्हें यहां आने के लिए बुलावा भेजनू प्रभू नहीं शिव ने कहा वो इस बारे में निश्यत नहीं था कि ये एक अन्य बेकार की दोड़ भाग थी या ब्रंगा राज्य का नागाओं से सच्मुछी कोई लेना दना था सती के मन में एक विचार उभरा तो वो दिलीब के और मुड़कर बोली शमा करें महराज लेकिन ये ब्रंगा राज ये वास्तों में है कहां ये पूर्व में अत्यधी दूरी पर है राजकुमारी सती जहां हमारी परम पावन नदी उत्तर पूर्व दिशा से आती उनकी पवि मेली टटोली और वो सिक्का निकाला जो उसे नागा से प्राप्त हुआ था और दिलीब को दिखाया क्या ये ब्रंगा राज जी का सिक्का है महराज हां प्रभू आश्चर चकित दिलीब ने उत्तर दिया एक और राजा चंदरकेतु हैं और दूसरी और उनकी भूमी की खिले प्रस्थान कर सकते हैं अहां ये तो बहुत अच्छा है वीरभद्र को चिलम पकडाते हुए शिव मुस्कुराया मैं जानता हूं वीरभद्र मुस्कुराया यहां की घास मेलूहा से काफी बहतर है चंदरवंशी निश्चित रूप से जानते हैं कि जीवन में उत्तम वस्तों का आनंद कैसे लेते हैं शिव मुस्कुराया गांजा उस पर अपना जादू भी खेर रहा था अयोध्या के बाहर एक चोटी सी पहाड़ी पर शाम की ठंडी हवा का दो मित्र आनंद ले रहे थे द्रश्य अद्भुत था घास उगी हुई हल्की ढलुआ पहाड़ी और प्रवाहित हो रही थी धीरे धीरे छितिज में डूपता हुआ सूरज उस प्रशांत चण की नटकी सुंदरता को और निखार रहा था मेरा नुमान है कि मिलूहा के समराट अंतता प्रसंद है शिव को चिलम वापस देते हुए वीरभद्र मुस्कुराया एक गहरा कश लेने से पहले शिव ने वीरभद्र को आख मारी वो जानता था कि चंद्रवंशियों के बारे में उसके बदले हुए विचार से दक्ष नाखुश था और नाकाओ को ढूरते समय वो स्वयम किसी भी प्रकार का भटकाव नहीं चाहता था उसने एक अत्यंत ही चतुर समझोत किया ताकि दक्ष की विजई भावना तुष्ट रहे और दिलीब भी प्रसनता का अनुभव करे शिव ने निर्णे दे दिया था कि अपसे दक्ष को भारत का समराट जाना जाएगा ना केवल देवगीरी के राजसभा में प्रात्ना के दावरान उनका नाम पहले लिया जा दिलीब का सामराज मिलुहा को नाम मातर एक लाक सौन मुद्राइस शुलक रूप देगा जिसके बारे में दक्ष ने घोशना की थी कि वही धन अयोध्या के राम जन्भूमी मंदिर को अनुदान में प्रदान कर दिया जाएगा इस प्रकार दक्ष का कम से कम एक सपना पू जोजनों हेतु उसने अपना सामराज और उसकी सुतंतरता बनाय रखी थी हम काशी एक सप्ता में जाएंगे वीरभदर ने पूछा हम तो ठीक है मैं यहां उब रहा हूं चिलम वापस वीरभदर को देते हुए शिव मुस्कुराया ये भगीरत तो बड़ा ही मनुरंजक व खर्मखेत में हमारे शिविर पर घीरा डाले पीछे की ओर से हमला करना वो बहुत ही शांदार विचार था हो सकता है कि वो काम भी कर जाता लेकिन द्रफुकु के पराकरम ने ऐसा होने नहीं दिया वो निश्चित ही काम कर गया होता यदि भगीरत के आदेश का अनुकरण उस दिराहे स्थल तक किया गया होता सच में चिलम से कश लगाते हुए शिव ने पूछा मैंने सुना है कि भगीरत चाहता था कि मुख्य युद्भूमी से दूर लंबे रास्ते से रात में चुपके से सेना ले जाई जाए जाए यदि उसने ऐसा किया होता तो हम उस दल की गतिविधी नहीं देख पाते हमारी प्रतिक्रिया में हुई देरी युद्ध में हमारी पराजे सुनिश्चित कर देती तो फिर कहां चूक हुई ऐसा प्रतीत होता है कि जब भगीरत ने बुलाया तो उस रात युद्ध परिशत उनसे मिलना नहीं चाहती थी पवितर जील तो उन्होंने भगीरत को धर्मखेत और हमारे शिविर के मद्ध की घाटी में निकट ही रहने का आदेश दिया जिसने हमें उनकी गदिविधी को देखने में मदद की परंद युद्ध परिशत ने ऐसा मुर्खता पूर निर्णे लिया है क्यों ऐसा प्रतीत होता है कि एवं उसके सेना पतियों का भी नहीं है उनका मानना था कि वो सैनिकों को लेकर आयोध्या भाग जाता और वहां स्वैम को राजा गोशित कर देता ये बहुत ही हास्या प्रत है दिलीप अपने ही बेटे पर विश्वास क्यों नहीं करता क्योंकि वो ऐसा मानता है कि भगीर अपने पिता के बारे में ऐसा ही सोचता है और वो गलत भी नहीं है है ना शिव मुस्कुराया और उसके बाद मामले को और भी बिगारते हुए वीरभद्र ने कहना जारी रखा समस्त असफलता का दोश भगीरत पर मर दिया गया कहा गया चुकि वो एक लाग सैनिकों को ले कतर दिये गये हैं वो प्रशान्त छण अचानक एक तारसब तक चीक से छिन भिन हो गया शिव और वीरभद्र ने सामने देखा तो उनकी दृष्टी एक घुरसवार पर पढ़ी जिसका अश्व सरपट भागा जा रहा था जबकि उसका साती काफी पीचे चूड़ गया था और रूचे स्वर में चीतकार कर रहा था सहायता कोई मेरी सहायता करो राजकुमार भगीरत भगीरत सरपट भागते अश्व पर नेंत्रण खो बैठा था और शिखर की और तेजी से बढ़ता जा रहा था वनिश्चित रूप से आसन ने मृत्यू के निकट था शिव उचल में शिव भगीरत के मार्क पर साथ साथ सरपट भाग रहा था वो प्रभावित हुआ कि संघारक परिस्थिति का सामना करते हुए भगीरत शांत एवं उसका ध्यान केंद्रित प्रतीत हो रहा था अपने अश्व को धीमा करने के प्रयास में भगीरत लगाम को बहुत कसकर खीच रहा था लेकिन इससे वो अश्व और बिदकता गया साथ ही अपनी गदी बढ़ा दी लगाम छोड़ दे उची घडगड़ाती सर्यू नदी की अनिश्टिकारी निकटता पर शिव ने चिला कर कहा क्या भगीरत चीखा उसका पूरा का पूरा प्रसिक्षन कहता था कि जब अश्व नियंत्रण से बाहर हो तो लगाम छोड़ना सबसे बड़ी मुर्खता होती है विश्वास करे राजकुमार लगाम को छोड़ दे भगीरत बाद में सुयम को इसकी व्याख्या देगा क्योंकि उसका भाग की निलकंट की और उसे मार्ग दर्शित कर रहा था ए एक विचितर धुन गुनगुनाना प्रारंब कर दिया वो अश्व अपनी गति को दुल की चाल मिलाते हुए धीरे धीरे शान्त होता जा रहा था शिखर निकट आता जा रहा था अत्यधिक निकट शिव वीरभदर ने चेतावनी दी शिखर कुछ सौ मीटर ही दूर है के वल कुछ ही मुईटर पहले भागीरत का अश्व अंततार रुग गया भागीरत और शिव ततकाल ही अपने अश्वों से नीचे उत्रे जबकि वीरभदर उनके निकट आ गया था लानत है टीले की चोटी की और जहागते हुए वीरभदर ने कहा ये सचमूच ही बहुत न कट नहीं था भागीरत अपने अश्व की और मुड़ा और उसे शरमिंदा करने के लिए जोर से उसके मुओ पर मारा its जीव की गलती नहीं है शिवं ने चिला कर कहा भागीरत ने धियूरी चड़ा कर शिव की और मुड़कर देखां वारते उसके चेहरे को डुलाते हुए गया जैसे कोई बच्चा बिना गलती के दंडित हुआ हो उसके बाद उसने साफधानी से उसकी लगाम निकाल दी और भगीरत को निकट आने का संकेत दिया उसके बाद उसने चमड़े में घुसी वो कील दिखाई जो अश्व के मुगे बहुत निकट थी भगीरत ये देखकर स्तब्द रह गया निशकर्ष स्पष्ट था शिव ने वो कील निकाली और भगीरत को देते हुए कहा कोई है जो आपको पसंद नहीं करता मित्र इस बीच भगीरत का सयोगी भी वहां आ पहुचा राजकुमार आप साकुशल है भगी पर इतना सुंदर नियंतरन करने वाले विक्ति को निकंट ने आज तक नहीं रेखा उनसे कहो निकंट का अनुरोध है कि काशी प्रवास में राजकुमार भगीरत भी चलेंगे तो ये निकंट के लिए सम्मान की बात होगी शिव जानता था कि दिलीप के लिए ये अनुरो खड़ा था उसका सामना ऐसे लोगों से हुआ था जिन्हों ने उसके विरुद को योजना बनाई थी ऐसे लोग जिन्हों ने उसके विचारों के श्रेय स्वयम ले लिये थे ऐसे लोग जिन्हों ने उसे ध्वस्त किया था लेकिन ये ये अनुखा था वो अपने सहस्वार के और मुड़ा एकांत चाहिए वो वेक्ति ततकाल ही वहां से चला गया अभी तक ऐसी अनुकंपा मैंने मातर एक ही वेक्ति से पाई है भगीरत ने कहा उसके आखे नमती और वो है मेरी बहन आनंदमई लेकिन उससे मेरा रक्त संबंद है मैं नहीं जानता कि आपकी इस उधा नमस्ति की मुद्रा में जुड़ गये थे मैं इसके लावा आपके किसी भी आदेश का पालूंग करूंगा यहां तक कि यदि मुझे अपना जीवन भी देना पड़े तो भी अब इतने भी नाट की एमद हो जाएं इतनी मेहनत कर आपके जीवन की रक्षा करने की तुरंद की बात होगी प्रभू मेरे चर्णों में नहीं मित्र मेरी बगल में बैठिये गाने का सवर तब बहतर सुनाई देगा शिम ने इसके कंधे पर थपकी दी तो भगीरत मुस्कुरा दिया अध्याय दो सर्यू की जल यात्रा राजकुमारी आनंदमई से कहो परवतेश्वर न उन्होंने मुझसे कहा था कि आप आने वाले हैं कप्तान ने नीचे जुक कर कहा क्या मैं आपसे चड़बर यहीं रुखने का आग्रह कर सकती हूं तब तक मैं उनसे पूछ लेती हूं जैसे ही कप्तान आनंदमई के कक्ष में प्रविश्वर पीछे की और मुड़ गया शिव ने उसे काशी जाने वाले अभियान का प्रभारी बनाया था शिव जानता था कि यदि वो आयोध्या के किसी प्रशाशक को ये भार सौपता तो संभवता वो अगले तीन वर्ष तक यही वादिवात करता रह जाता कि यातायात का प्रकार क्या होगा विशुद सूरिवन्शी कुशलता वाले परवतेश्वर ने एक सपताह में सारी विवस्था देख ली थी दल को मगधनगर तक सर्यू नदी में राजसी नौका पर पूर्व में नीचे की और यात्रा करनी थी जहां नदी शक्तिशाली गंगा में मिल जाती थी वहां से वे पश्चिम दिशा में गंगा की उपर जाने वाली धारा में काशी तक की नौका यात्रा करने वाले थे काशी एक ऐसा नगर जहां दिवे प्रकाश चमकता है आयोध्या के कुछ कुलीन लोगों ने मुर्खता पूर्ण आगरहों ने परवदेश्वर को परिशान कर दिया था जो नीलकंट के साथ यात्रा करने के अफसर ढून रहे थे उसने कुछ विचित्र आगरहों को सम्मान देने की योजना तो बना ली थी जैसे एक अंदविश्वासी कुलीन विक्ती चाहता था कि तीसरे प्रहर के प्रारंब के बार ठीक 32 मिनट पर ही उनकी नौका प्रारंब की जाए किन्तों उनके अलावा अन्य आगरहों को उसने मानने से पूरी तरह से इंकार कर दिया था जैसे एक अन्य कुलीन विक्ती का आगरह था कि उनकी नौका में केवल महिला कर्मचारी को ही रखा जाए सेनापती को पूरा विश्वास था कि आनंद मई भी कुछ अवश्य ही ऐसा विशेश प्रकार की विवस्था करवाना चाहती थी जैसे उसके सौंदर रेस्नान के लिए एक नौका भर दूद ले चलना कप्तान थोड़ी देर में वापस आई आप अंदर जा सकते हैं सेनापती परवतेश्वर बहुती फूर्ती से कदम बढ़ाते हुए अंदर गया अपना सिर जुकाया जैसे राजसी सम्मान में किया जाता है और बोला आप क्या चाहती हैं राजकुमारी आपको इतना संकूची होनी के आवशक्ता नहीं है सेनापती आप उपर देख सकते हैं परवतेश्वर ने उपर देखा राजसी बाग का दृष्ट दिखाती हुई एक सुन्दर खड़की की बगल में आनंदमाई अपने पेट के बल लेटी हुई थी मालिश करने वाली कानिनी राजकुमारी के सुनम में मोहक बदन पर अपना जादू बिखेर रही थी आनंदमाई की कमर मातर एक धीले से वस्तर से लिप्टी हुई थी उसका अनावरत शरीर परवतेश्वर के लिए एक आमंत्रा था सुन्दर द्रश्य है है ना आनंदमाई ने पूछा परवतेश्वर शर्म से सुर्ख हो गया उसका सिर जुग गया और उसने अपनी द्रिश्टी फेर ली आनंदमाई को ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे वो कोई दुर्लप प्रजाती का नर नाग है जो अभिसार नरति के प्रारंब में अपने प्रेमी के आगे सिर जुगाता है मानव अपनी जोडिदार की स्रेष्टता सुईकार रहा हो मैं चमा प्रार्थी हूं राजकुमारी मैं अत्यधिक चमा प्रार्थी हूं आपका अनादर करने का मेरा आशय नहीं था राजसी बाग को देखने पर आपको चमा प्रार्थी क्यों होना चाहिए सेना पती इसकी तो अनुमती है आज एवन ब्रह्मचारी प्रवतेश्वर नर्म पढ़ गया था यद्देपी ऐसा प्रतीत नहीं हुआ कि आनंद महीं उसके आशय को गलत समझ बैठी थी असुर तालका का वद करने जा रहे थे यह वही इस्थल है जहां महारशी विश्वामित्र ने प्रभु राम को बल एवं अतिवल की कला सिखाई थी जो शाश्वत उत्तम स्वास्त एवं भूक और प्यास से मुक्ति का पौरानिक मार्ग है मैं महारुकना चाहती हूँ और प्रभु की अराधना करना चाहती हूँ प्रभु तक पहुशने की प्रातना के लिए मातर एक निश्कपट हिरदय की आविशक्ता होती है प्रभितेश्वर ने कुछ पल के लिए सिर उठा कर देखा वो प्रभावित था यद्यपी आनंदमई की आख्यों उस पर उपहास करती सी प्रतीत हो रही थी वहौले से गरजा कुछ और राजकुमारी जी आनंदमई ने मुह बनाया उसे वो प्रतिक्रिया नहीं मिल पा रही थी जिसकी उसे कामना थी और कुछ नहीं सेना पती परवतेश्वर ने जोशीले ढंग से अभिवादन किया और कक्षित से बाहर चला गया आनंदमई परवतेश्वर को जाते हुई घूरती रही उसने जोरों से आहा भरी और अपना सिर जटक दिया कृपया सभी लोग एकत्र हो जाएं हम लोग पूजा प्रारंब करने वाले हैं पंडित ने कहा शिव का दल बल अतिबल कुंड पर था जहां गुरु विश्वामित्र ने प्रभुराम को पौराणी कलाओ की सिक्षा दी थी नील कंठ आप्रसन थे कि आयोध्या के बहुत से कुलीन लोग काशी की इस यात्रा में चापलूसी करके शामिल हो गए थे जिसे अत्यधिक गतिमान पांश नौकायानों का एक रक्षक दल होना चाहिए वो परवर्तित हो अब पचास नौकायानों का एक सुस्त कारवा बन चुका था सीधे साधे परवतेश्वर के लिए चंदरवंशी कुलीन वर्ग के लोगों के गुमा फिरा कर दिये गए तरकों को मना करने में कठिनाई होती थी किंदु शिव इस बात से प्रसन था कि भगीरत ने अपने शांदार तरीके से सदस्यों की संख्या में कटौती कर दी थी बड़ी चतुराई से उसने एक कुलीन विक्ति को सुझाव दिया कि उन्हें जल्द से जल्द काशी प्रस्थान कर जाना चाहिए और वहाँ पहुचकर निलकंट के लिए एक स्वागदल का गठन करना चाहिए ऐसा करने से वे उस परम शक्तिशाली ईश्वर की दयाद्रिष्टी के भागिदार बन सकते थे जब कुलीनों ने देखा कि उनमें से एक कुलीन फूर्ती से इसकार है तो वहाँ से चल पड़ा तो कई अन्य कुलीनों ने भी उसका अनुसरण किया वे सभी चाहते थे कि वे काशी जाकर निलकंट के आगमन के प्रथम संदेश वाहग बने कुछी घंटों में उनका रक्षादल कम होकर उतना ही रह गया जितनी शिव इच्छा कर रहा था नदी के तट से कोई 50 मेटर की दूरी पर पूजा की वेदिका बनाई गई थी ऐसी मानेता थे कि जो भी वेक्ति इस पूजा को पूर्ण भक्तिभाव से करेगा वो किसी भी प्रकार के रोग से पीडित नहीं होगा पंडित के बाद शिव सती, परवतेश्वर, आयुर्वती, भगीरत और आनंद मई सबसे भीतरी गेरे में बैठे अन्य जैसे नंदी, वीरभद्र, द्रपकु, कृतिका और सूरिवन्षियों एवं चंद्रवन्षियों की सेना के लोग उनसे थोड़ी दूरी पर बैठे गंभीर स्वर में ब्रहमर संस्कृत श्रोकों का उच्चारन ठीक उसी प्रकार कर रहा था जैसा उसके गुरू ने उसे सिखाया था सती असहज थी और उसे असहज करने वाली ये अनुबूती इसलिए हो रही थी कि उसे लग रहा था कि कोई उसे देख रहा है किसी विचितर कारण से उसे ये अनुबूती हुई जैसे प्रचंड ग्रणा का वेग उसी की और निर्देशित था इसी के साथ साथ उसे असीम प्रेम और अथा दुख की भी अनुबूती हुई चकराई हुई सी उसने अपनी आँखे खोल दी उसने अपना सिर बाई और घुमाया इस पूजा के मर्ग दर्शान उनसार की प्रतेक व्यक्ति अपनी आँखे बंद की हुए था उसके बाद उसने दाई और अपना सिर घुमाया तो देखा कि शिव टक्टकी बांधे उसे निहार रहा था उसके आँखे पूरी तरह खुली होई थी और उन आखों से प्रेम का प्रवाह हो रहा था शिव की मुक पर एक हलकी मुस्कान उमरी अपनी आखों से जताते हुए कि उन्हें अपनी पूजा पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए सती ने तेवरी चड़ाई लेकिन शिव ने अपने होठों को संकुचित कर उसकी ओर हावा में चुम्बन उड़ा दिया आश्यरे चकित सती की तेवरी और भी अधिक चड़ गई उसकी सूरिवन्शी समवेदन शीलता को आगहात लगा कि ऐसा करना तो नियम को भंग करना था शिव ने एक बिगड़ायल बच्चे के तरह मूँ फूलाने की मुद्रा की उसने अपनी आखे बंद की और अगनी की और मुड़ गया सती भी मुड़ गई उसकी आखे बंद थी वो इस बात पर हलके से मुस्कुरा उठी कि उसे एक बहुत ही प्यारे से पती के साथ का आशिरवात प्राप्त हुआ था लेकिन वो अभी भी अनुभाव कर रही थी कि कोई उसे देख रहा था बहुत ही प्रचंडरता से घूर रहा था नीलकंट की काफिले की अंतिम नौका सर्यू के मौर से मुड़ गई थी शत्रूओं के दरिष्टी से ओजल हो जाने पर वो नागा व्रक्षों के जुर्मुट से बाहर आ गया वो उस इस्थल तक तेजी से पहुचा जहां ब्राहमणों ने पूजा का आयोजन किया था उसके पीछे नागाओ की रानी एवं हतियारों से लैस एक सौ सिपाही थे वे उस नागा से थोड़ी दूरी पर रुख गए और उसे अकेला छोड़ दिया नागा रानी के प्रधान मंत्री करकोटक ने समयस जानने के लिए उपर आसमान के ओड़ देखा उसके बाद दूर खड़े नागा को देखकर वो संभ्रमित हो गया उसे ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि लोकाधीश जैसा की उस नागा के संबंद में कहा जागा था इस विशेश पूजा में इतनी रुची क्यों दर्शा रहे थे वास्तों में मात्र उसका ही नहीं बलकि अधिकतर नागाओ का मानना था कि उनके नेता के पास इतनी अधिक शक्ती एवं ग्यान था कुछ लोग तो उन्हें नागाओ की रानी से भी बहतर समझा करते थे महरानी करकोटक ने रानी से कहा क्या आप ऐसा सोचती हैं कि लोकाधीश को घर वापस चलने के महत्म पर बल देकर सुझाव देनी की आवशक्ता है जब मुझे तुम्हारे सुझाव की आवशक्ता होगी करकोटक तब मैं तुमसे पूछ लूँगी रानी ने फुस्पुदा कर मात्र इतना कहा करकोटक तदकाल ही पीछे हड़ गया हमेशा की तरह वो रानी की गुस्से से डर गया था रानी उस नागा की और मुणी उसके मन में करकोटक की बात घर कर गई थी उसे सुईकारना पड़ा की प्रधानमंत्री सही था नागाओं को अपनी राजधानी तदकाल लोड़ जाना चाहिए था नश्ट करने के लिए समय बहुत कम था राजसभा यानि नागाओं की राजसी परिश्यत की बैठक शीगरी आयूजित होनी थी ब्रंगाओं को स्वास्त के छेतर में समर्थन देने का मुद्धा पुना उभरने वाला था वो जानती थी कि उस समर्थन के कारण होने वाला अत्यधिक वै अनेक नागाओं को ब्रंगाओं के साथ उनकी मित्रता के विरुद्ध करता जा रहा था विशेशकर शांती से जीवन यापन करने वाले और अपना बहिशकत जीवन आराम से वितीत करने की इच्छा रखने वाले नागा क्योंकि जो कुछ भी उनके साथ हुआ था वो उन्ही के बुरे कर्मों का फल था किन्तु जो बदला वो लेना चाहती थी इस मित्रता के बिना वो असंभाव था और सरवादिक महातपूर बात ये थी कि ब्रंगा राज्जी को वो उस समय अकेला नहीं छोड़ सकती थी जब उन्हें नागाओं की मित्रता के आवशकता थी ये भी अंदेखी करने योगी बात नहीं थी कि वे द्रहता पूरवक उसके साथ अब तक निश्ठावान रहे थे दूसरी और लोगों की इश्वर यानि अपने भांजे को भी वो अकेला नहीं छोड़ सकती थी वो परेशान था उस नीच इस्तरी की उपस्तिती ने सामान तया उसके प्रशान्त रहने वाले आचरण को अशान्त कर दिया था वो अनावश्यक जोखी मुठा रहा था जैसे राम जन्मभूमी मंदिल में सती एवं शेव पर मुर्खता पूर्ण हमला करना यदि वो उसे मारना नहीं चाहता था तो उसने स्वयम को उस गंभीर संकट में डाला ही क्यों और यदि वो स्वयम ही मारा जाता तो उससे भी बुरा यदि वो जीवित पकड़ा जाता हाला कि उसने बाद में इस कारवाही को नायाचित थहराते हुए कहा था कि वो सती को नगर से बाहर निकालना चाहता था क्योंकि नगर के अंदर उसे बंदी बनाना असंभव था वो इस कारे में सफल भी हो गया था और उसने सती को काशी की यात्रा के लिए नगर से बाहर निकाल ही दिया था लेकिन वो अपने पती और पूरी पल्टन भर सेना के साथ थी उसका अपहरान करना असंभव था रानी ने देखा कि उसका भांजा थोड़ा आगे बढ़ गया वो भी करकोटा को सैनिको सहित वही खड़े रहने का इशारा करते हुए आगे बढ़ गई उस नागा ने अपने कमरबंद में बने हुए खोल से एक चाकू निकाला ये वही चाकू था जिससे सती ने राम जन भूमी मंदिर में उस पर फेका था चाकू की धार को अंगुठे पर चलाते हुए उसने ललक कर देखा तेज धार से उसकी तचा हलके से कड़ गई थी उसने गुसे में अपना सिर जोर से जटका उस चाकू को रेट पर ही दे मारा जिससे वो उसमें जागड़ा और फिर मुड़कर रानी की और बढ़ गया अचानक ही वो रुख गया अजीब तरह से हिचकी चाते हुए रानी इतनी दूर थी कि उसका कहा कुछ भी उसके भाजे को सुनाई नहीं पड़ पाया वो अपने विचारों से द्रण निश्चित होकर फुस फुसाई बस अब इसे जाने दो मेरे बच्चे ये इस योग की नहीं है जित छोड़ दो वो नागा उसी इस्थल पर जड़ सा हो गया था अनिश्चितता का बोज उस पर हावी था थोड़ी दूर पर खड़े सैनिक अपनी नेता को ऐसे कमजोर मानसिक इस्तिती में देख स्थब्द थे रानी को तब आश्चर हुआ जब वो पीछे मुड़ा और उसी इस्थान पर गया जहां उसने चाकू को गाड़ा था उसने बहुत ही सावधानी से उसे बाहर निकाला भग तिभाव से अपनी ललाट से लगाया और कमर मंद की खोल में वापस रख दिया रानी ने घ्रणा से भर कर गहरी सास छोड़ी और पीछे मुड़ी उसने करकोटक को आगे आने का संकेत दिया वो जानती थी कि अब उसके पास कोई विकल्प नहीं बचा था अंगरक्षकों के साथ उसे अपने भांजे को छोड़ना पड़ेगा जबकि उसे स्वयम अपनी राजधानी पंचवटी की और कूच करना होगा माल भाड़ा ये क्या मुर्खता है आयोध्या के प्रधान मंत्री सिया मंतक ने गरच कर कहा ये जल्यान स्वधीप के समराट का है इसमें बहुत ही महतपूर व्यक्ती है असल में इस प्रत्वी के सबसे महतपूर सिया मंतक मगद के पत्तन मंत्री अंधक की मारदर्शक नौका में था जो चंदरबंशियों के विशिष्ट नियाएक पत्र के अतरिक्त हर वस्तु की अंदेखी करता था सिया मंतक ने घबरा कर उस विशाल जल्यान को देखा जो नियलकंट को लेकर चल रहा था परवतेश्वर और भगीरत के साथ शिव जंगल में खड़े थे सिया मंतक ये बात जानता था कि शिव मगद में रुकना चाहते थे उन्होंने नगर के बाहर इसित नर्सिंग मंदिर में जाने की इक्षा प्रकट की थी सिया मंतक नेलकंट को किसी भी भाती निराश नहीं करना चाहता था वैसे भी यदि वो उस जल्यान के लिए माल भाड़ा देता तो ये एक नकारात्मक उधाराण बन जाता अगर एक समराट का जल्यान अपने ही सामराज में माल भाड़ा देता तो इससे शेश राज भी ऐसा करने लगते और ये एक गलत परंपरा का आरम होता अंधक के साथ कोई सौदे बाजी एक नाजुक मामला था मैं इसकी परवा नहीं करता कि वो जल्यान किसका है अंधक ने कहा और मैं इसकी भी परवा नहीं करता कि उस जल्यान में स्वयम प्रभुर राम है नियम है कि कोई भी जल्यान मगत के बंदरगाँ पर लंगर डालता है तो उसे माल भाड़ा देना पड़ता है एक सहस्त्र सौन मुद्राव की इस छोटी सी धनराशी के लिए समराड दिली प्यों चिंता करें ये धन की बात नहीं है ये सिधान्त की बात है सिया मंतक ने तर्क दिया मिल्कुल ठीक ये सिधान्त की बात है इसलिए कृपया भाड़ा दे शिव अपना धैरे खोता जा रहा था इतने लंबे समय से ये क्या बाते कर रहे है प्रभू भगीरत ने कहा अंधक पत्तन मंत्री है वो अवशी ही इस बात पर जोड़ डाल रहा होगा कि माल भाड़े की नियम का पारन किया जाए उधर सिया मन तक मेरे पिता के किसी भी जल्यान के लिए माल भाड़े के अनुमती दे नहीं सकते ये मेरे पिता के सुकुमार अहम का अपमान है अंधक एक मूर्ख वेक्ति है विधी का अनुसरण करने वाले वेक्ति को आप मूर्ख कैसे कह सकते है पर्वतेश्वर ने तेवरी चड़ाई इसके विपरित उसका आदर होना चाहिए कभी कभार परिस्थितियों को भी देखना चाहिए सेना पती राजकुमार भगीरत मैं समझता हूँ कि किसी भी परिस्थिति में विधी के अवहलना नहीं करनी चाहिए शिव नहीं चाहता था कि एक बार फिर उसे सूरिवनशी एवं चंदरवनशी तरीके के जीवनशैली से जुड़े तरक वितरकों को सुनना पड़े मगत का राजा किस प्रकार का है राजा महेंद्र भगीरत ने बूचा क्या इसका आर्थ विश्व को जीतने वाला नहीं है हाँ यही है प्रभू किन्तु वो अपने नाम के साथ न्याय नहीं करता है कभी मगत का महान सामराजी था असल में एक ऐसा समय था जब वो स्वधीब पर भी अधिपती सामराजी हुआ करता था और उसके राजा आधरनिय एवं सम्मानिय थे किन्तु जैसा बहुत से राजाओं के साथ होता है कि उनके आयोग वन्शत संपत्ती एवं सामराजी को टुकडे टुकडे करके गवा बैठते हैं मगत के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ वे मगत की पूर्वकालिन कीरती प्राप्त करने के लिए बहुत प्रयास करते रहे हैं किन्तु बुरी तरह असफल हुए है हमारा संबंद उनके साथ बहुत ही वहमनस से पूर्ण है सच में? क्यो? बात ऐसी है कि सुधीप का अधिपती सामराजी बनाने के लिए शुलकों और करों से प्राप्त राजस्व की हानी से प्रसन नहीं था हालेकिन तीन सो सालों तक बैर भाव बनाये रखना कुछ लंबा समय नहीं हो गया भगीरत मुस्कुराया छत्रियों की इसमराण शक्ति चिरायू होती है प्रभू और इसके साथ ही वे आयोध्या द्वारा पराजित होने के कारण अब भी दुख जेल रहे हैं सैधानती के रूप से मगद इस तत्य से लाभानित हो सकता है कि वो दो नदियों के संगम पर बसा है इस प्रकार सर्यों या गंगा के किनारे बंदरगाहों वाले नगरों में व्यापार करना बहुत सुगम हो सकता था लेकिन ये लाभ उन्हें नहीं मिल पा रहा है क्योंकि वे हम से अशुमेद में पराजित हो गए थे उनके माल भाड़ों एवं व्यापारिक केंदर प्रभारों आदी में अधिक्तम सीमा बांदी गई है और फिर सो वर्ष पूर्व हमारी शत्रुता को पुनह जीवन दान मिल गया और वो कैसे हुआ गंगा नदी की उपरी धार पर पश्चिम में एक राज्य है जिसका नाम प्रियाग है एतिहासिक दृष्टी से वो मगत का परम मित्र रहा है वास्तों में दोनों ही राज्यों के शास्किये परिवार एक दूसरे के निकट संबंधी रहे हैं और जब यमुना ने मेलूहा से अपनी दिशा बदल ली और स्वधीप में बहने लगी तो वो प्रियाग में गंगा से जाकर मिल गई भगीरत ने कहा उसने तो प्रियाग को भहती महातपूर बना दिया होगा शिव ने पूछा हाँ प्रभू मगद के समान ही वो नदी व्यापार के लिए एक महातपूर संगम इस्थल बन गया और मगद से भिन उनके माल एवं व्यापार प्रभारो आदी को किसी समझोते से बांधा नहीं गया कोई व्यापारी या राज यमना के नयनय खुले भीतरी प्रदेश में निवास या व्यापार करना चाहता था तो उसे प्रियाग को शुल्क देना पड़ता था इसके कारण प्रियाग की सम्रद्धी एवं शक्ती में आशातीत व्रद्धी हो गई अफवाहें भी उठी कि वे आयोध्या के आधिपत्र को चुनौती देने के लिए मगद के अशुमेध यग की योजना में समर्थन देने वाले थे किन्तु जब मेरे परदादा सूर्यवंशियों से पराजित हो गए और यमुना पर बांध बनाकर उसे मेलुहा के और मोड दिया गया तो प्रया का महतु पुना कम हो गया उन्होंने तब से आयध्या को इसका दोशी मान लिया विवास्तों में ऐसा मानते हैं कि उन्हें एक ध्वनसात्मक आगहाद देने के लिए हम वो युद जानबूच कर हार गए थे ओ, तो ये बात है हाँ, अपना सिर हिलाते हुए भगीरत ने कहा किन्तु यदि इमानदारी से कहा जाए तो हमारे परदादा इसलिए पराजित हुए क्योंकि उन्हें ने बहुत ही बेकार रणनेदी बनाई थी इस प्रकर आप लोग हमेशा से एक दूसरे से घ्रणा करते रहे हैं हमेशा से नहीं प्रभू एक समय था जब आयोध्या और मगतपरम मित्र हुआ करते थे तो क्या आपका यहां स्वागत होगा भगीरत ठटा मार कर हस पड़ा सभी लोग जानते हैं कि मैं आयोध्या का प्रतिनिजित्व कदापी नहीं करता हूँ ये एक ऐसी जगा है जहां मुझ पर संदेह नहीं किया जाएगा किन्तु राजा महेंद्र बहुत ही शक्की सुभाव के लिए प्रसिद्ध है हमें ये आशा करनी चाहिए कि हर समय गुपतचर हमारी गतिविदियों पर दरश्टी रखेंगे वो सभी महादपूर आगंतुकों के साथ ऐसा ही करते हैं ये कहने के बाद भी इतना समझने कि उनकी गुपतचर व्यवस्था उतनी दक्ष नहीं है मुझे किसी गंभेर समस्य की संभावना नहीं लगती क्या मेरे नीले गले से द्वार खुलने की कुछ संभावना है भगीरत थोड़ा परिशान दिखा राजा महेंद्र उस किसी भी वश्टू में विश्वास नहीं करते जिसमें मेरे पिता विश्वास करते हैं प्रभू चुकि आयोध्या के समराट नीलकंट में विश्वास करते हैं तो मगत के राजा उसमें विश्वास नहीं करते सियमंतक की सीडियों से उपर चड़कर आ जाने से उनके वारतलाप में बाधा पड़ गई वो नीलकंट के पास आया उसने बहुत ही जोशीले ढंग से अभिवादन किया और बोला समझवता कर लिया गया है प्रभू हम नीचे उतर सकते हैं किन्तो हमें यहां दस दिनों तक रुकना पड़ेगा शीव ने तेयोरी चड़ाई मैंने आस थाई ढंग से जल्यान का सौमी तो मगद के राजमहल के विश्टाम ग्रह के सौमी को हस्तांत्रित कर दिया है प्रभू हम लोग उनके विश्टाम ग्रह में दस दिनों तक रुकेंगे हम विश्टाम ग्रह को जो किराया देंगे उससे ही अंधब को माल भाड़े का मुक्तान कर दिया जाएगा जब हम यहां से प्रस्थान करने को इक्षा करेंगे तो जल्यान का सौमी तो पुरा महराज दिलीब के नाम पर कर दिया जाएगा हमें यहां दस दिन तक रुकना पड़ेगा ताकि विश्टाम ग्रह का सौमी परियाब्त धन कमा सके जिससे उसे लाब भी हो और पत्तन शुल्क का भी मुक्तान कर सके शिव ने विसमे से सिया मंतक को देखा वो नहीं समझ पा रहा था कि उसके इस विशित्र घुमावदार समझोते पर हसे या इस अधिकारिक समझ से प्रभावित हो जिसके कारण शिव के मगद में ब्रमण के उद्देश को तो पूरा किया ही साथ में अपने समराड का मान भी बनाय रखा बंदरगा का शुल्क दिया जाएगा लेकिन तकनीकी दृष्टे से समराड दिलीप के द्वारा नहीं वो नागा और उसके सैनिक चुपचाप उस जहाजी बेड़े का पीछा कर रहे थे जिसमें शिव सती और उसके परिचारक गड़ यात्रा कर रहे थे नागाओ की रानी प्रधानमंत्री करकोटक और रानी की अंगरक्षक नागाओ की राजधानी पंचवटी के लिए निकल चुके थे सेना की छोटी पल्टन होने के कारण शिव की तेज गती से चलने वारी जहाजी बेड़े की गती से चलने में उस नागा को मदद मिल रही थी वे बुद्धिमानी से नदी के किनारे से दूर रहे थे इतनी दूर की नौका से निगरानी करने वालों से छुपे रहें और इतने निकट की उन नाकाओं के मार्ग का आसानी से पीछा कर सके मगज से बचे रहने के लिए वे और भी अधिक अंदर की ओर चले गए और उनकी मंशा थी कि जब वे नगर से दूर निकल जाएं तो पुना निकटा जाएं अब थोड़ी दूर और मेरे स्वामी विश्वुदिम्न ने कहा उसके बाद हम नदी के ओर पुना जा सकते हैं उस नागा ने सहमती में सिर हिलाया अचानल जंगल की शान्ती एक तेज चीख ने भंग कर दी नहीं अपने हाथ के संकेतों से विश्वुदिम्न को आदेश देता हुआ वो नागा ततकाल अपने घुटनों के बल नीचे जुग गया संकट टल जानी की प्रतीक्षा में समस्त पल्टन शीख रही शान्ती से नीचे बैढ़ गई लेकिन संकट का प्रारंब अभी हुआ ही था एक औरत दुबारा चीखी नहीं करपा करो उसे छोड़ दो विशुदिम्न ने बिना आवास किया अपने सैनिकों को जुगे रहने का संकेत किया जहां तक उसका सवाल था उसे किवल एक ही कारवाही करने के आशकता थी उनके पदचिन्नों को पुना ढोरना उस छेतर का कोई बहुत लंबा गुमावधार रास्ता पकड़ना और नदी की ओर उनके पीछे चल पाड़ना अपना सुझाव देने के लिए वो अपने स्वामी की ओर मुड़ा लेकिन उस नागा की आँखे इस हिर्दय विदारक दर्शे पर टिकी हुई इस तंभित थी ये दर्श आंशिक रूप से व्रक्षो एवं जाडियों के जोर्मुट से छिपा हुआ था कुछी दूरी पर एक आदिवासी महिला लेटी हुई थी वो एक 6-7 वर्ष के बालग को अत्यधिक विगरता से जगड़े हुई थी दो हथियार बंद सिपाही जो संभवता मगत के थे उस बच्चे को उससे छीनने का प्रयास कर रहे थे वो महिला अपनी दूबली पतली काया के बावजूद आश्चर जनक रूप से विस्मैकारी शक्ति का प्रदर्शन कर रही थी और अपने बच्चे को निराशोन माद में पकड़े हुए थी लानत है मगत सेना का नेता चीखा उस औरत को धखके देकर अलग करो उजड़ों गंगा और नर्मदा के मधे जंगली एवं अशांत भूमी पर जंगलों में रहने वाले आदिवासी इधर उधर रहा करते थे उन महान नदियों के साथ साथ रहने वाले नगरिये सब ये लोगों के लिए ये आदिवासी पिछड़े लोग थे क्योंकि वे प्रकृति के साथ तालमेल बिठा कर रहने का हट करते थे अदिकतर सामराजीों ने उनकी कोई सुधी नहीं ली और शेत ने अपनी मनमर्जी से उनकी भूमी पर कब्सा कर लिया अपनी जनसंक्या बढ़ गई थी और खेती के लिए भूमी की आवशकता बढ़ गई थी और कुछ विशेश के क्रूर सामराज इन असाहाय समूहों पर दबाव डाल इन से बेगार मजदूरी करवाने के लिए दास बना लेते थे मगद के उस नेता ने अपने पैरों से महिला को बहुत जोर से ठोकर मारी तुम दूसरा बेटा जन सकती हो लेकिन मुझे ये लड़का चाहिए ये मेरे बैलो को चला कर मुझे विज़े दिलाएगा पिछले तीन वर्षों से प्रतेग दौर जीत रहे मेरे पिता अंतता अपने इस अंतहीन गौरव को पाने से रुख जाएंगे उस नागर ने उस मगदी नेता को बिना अपनी घ्रणा चुपाए देखा बैलो की दौर चंदरवनशी छेतरों में एक सनक के समान थी जिसमें दाउं लगते थे राजसी रुची होती थी और शड़ेंद्र होते थे सवारों को जानवरों को दौर में बनाये रखने के लिए चीख लें चिलाने और भरकाने के आशकता होती थी साथी साथ यदि सवार बहुत भारी होता था तो वो बैलों की गती को कम कर देता था इसलिए 6-8 वर्ष की आयो के बालक इसके लिए आदर्श समझे जाते थे वें डर के मारे चीख पढ़ते थे और उनका भार भी नगरने होदा था बच्चों को पशों से बान दिया जाता था तो सवार बच्चे या तो गंभी रूप से घायल हो जाते थे या मर भी जाते थे इसलिए अकете सवार बनाने के लिए आदिवासी बच्चों का आपरहन कर उन्हें दास बनाये जाता था यदि वे मर भी जाते थे तो किजी महात्पूर्ण व्यक्ति पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता था उस मगदी नेता ने अपने एक आदमी के और सिरह लाया जिसने अपनी तलवार निकाल ले उसके बाद उसने उस महिला को देखा मैं तुम्हारे साथ यतोचित करने का प्यास कर रहा हूँ अपने बेटे को छोड़ दो अन्यता तुम्हें चोट लग सकती है नहीं उस मगदी सैनिक ने उस मा के दाहिने हाथ को चीरते हुए अपनी तलवार चला दी बच्चे के चहरे पर रक्त की धार फूर पड़ी जिसने उसे इतना अधिक रुला दिया कि वो अब धानने योगी भी नहीं रहा वो नागा उस औरत को घूर रहा था उसका मुख विसमे से खुला था उस माता का रक्तिम हाथ एक और लटका हुआ जूल रहा था उसके बाद वो अपने स्वामी की और मुडा लेकिन वो नागा वहा नहीं था वो तौरिद गती से आगे की और बढ़ चुका था उसकी मा की और विशुदिम्न हरवडा गया और अपने सीर को जुकाए हुए ही अपने स्वामी के पीछे भागा माड ढलो इस औरत को मगदी नेता ने कहा उसमा के निकट वाले मगदी सैनिक ने तलवार को उचा उठाया वो उसे चलाने के तयार ही हुआ था कि अचानक वो नागा वरक्षो के पीछे से निकल कर सामने आ गया उसके हाथ में एक चाकू था इससे पहले कि वो सैनिक ये जान पाता कि क्या हुआ वो चाकू उसके हाथ में आकर धर्ज गया और उसके तलवार कोई आहित पहुचाने से पूरू धर्टी पर गिर पड़ी जब वो मगदी सैनिक पीड़ा से चिलाया तो उस नागा ने दो चाकू और निकाल दिये लेकिन वो पीछे के और मगदी सैनिकों की पल्टन को देख नहीं पाया था उन में से एक सैनिक का तीर कमान पर चड़ा हुआ था वो तीर उसके बाएं कंधे की हड़ी को तोड़ता हुआ उसके धर की कवच और कंधे की हड़ी के बीच में जाध हसा उस प्रहार का बल इतना अधिक था कि नागा धरती पर आगिरा और पीड़ा ने उसे गतहीन कर दिया अपने स्वामी को गिरा देख नागाओं की पल्टन जोर से चिलाती हुई दौर पड़ी स्वामी विशुदिम ने रो पड़ा वो उस नागा को खड़े होने में सहायता कर रहा था तुम कौन हो मूर्ख उस क्रूर मगदी नेता ने चिला कर पूछा इससे पूर्व वो पीछे हटकर अपनी पल्टन के पास पहुँच चुका था और मुड़कर नागा के उपर भी चिलाया भाग जाओ यहां से यदि तुम जीवित रहना चाहते हो अपने स्वामी को चोटिल देकर क्रोध से चिलाते हुए नागाओ के एक सैनिक ने कहा बंगा वाले बोलने के तनीके से समझ कर मगदी चीख है भगवान इंदर के नाम पर तुम नीच लोग यहां क्या कर रहे हो यह ब्रंगा है बंगा नहीं ऐसा लगता है कि मुझे इससे कोई मतलब होगा मेरे राज इससे भाग जाओ ब्रंगा वालों ने कोई प्रतिक्रिया नहीं की क्योंकि उन्होंने देखा कि विशुदिम्न की मदद से उनके स्वामी धीरे धीरे खड़े हो रहे थे उस नागा ने विशुदिम्न को संकेत किया कि वो पीछे हट जाए और वो अपने कंदे से उस तीर को बाहर निकालने का प्रयास करने लगा लेकिन वो बहुत ही गहरा धंसा हुआ था उसने उस तीर के डंडे को बीच से ही तोड़ दिया और एक और फेक दिया उस मगदी ने उस नागा की और डरावने धंगे से इंगित करते हुए कहा मैं उगरसेन हूँ मगद का राच कुमार ये मेरा देश है ये लोग मेरी संपत्ती है मेरे रास्ते से हट जाओ उस राजिसी बिगडएल की बात पर उस नागा ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी वो मुड़ा तो उसने एक हिरदय विदारक द्रश्य देखा जो उसने अब तक कभी नहीं देखा था उसके सैनिकों के पीछे वो मा लगबग अचेद पड़ी हुई थी उसके आखे बंद होने की कगार पर थी क्योंकि उसका बहुत सारा रक्त बहे गया था शरीर अत्यदी कंपन कर रहा था वो इतनी डरी हुई थी कि उसके मुझे आवाज भी नहीं निकल पा रही थी और तब भी वो हट करती हुई अपने पुत्र को देने से इंकार कर रही थी उसका बाया हात अभी अपने पुत्र के चारो और लिप्टा हुआ था और उसका शरीर अपने पुत्र के सामने उसे सुरक्षा देने वाली स्थिति में था क्या मा है वो नागा पीछे मुड़ा उसकी आखे क्रोध से जल रही थी उसका शरीर तना हुआ था उसकी मुठी कस के बंद थी वो डरावने धंग से शान्त स्वर में फुस-फुसाया तुम एक मा को चोट पहुचाना चाहते हो क्योंकि वो अपने बच्चे की रक्षा कर रही है उसको उमल स्वर से केवल धंकी ही प्रकट हो रही थी उसने उस वेक्ति को भी प्रभावित कर दिया था जो राजसी अभिमान में लिप्त था लेकिन उग्रसेन अपने चापलूस दरबारियों के सामने पीछे नहीं हट सकता था कोई पागल ब्रंगा जो बेमौसम होली का मुख़टा पहने हुए था उसे अपने शिकार से वंचित नहीं कर सकता था ये मेरा सामराज है मैं जिसे चाहूँ चोट पहुचाऊँ और तुम अपना खेत चुपाना चाहते हो तो यहां से भाग जाओ तुम उस शक्ति को नहीं जानते तुम एक मा को चोट पहुचाना चाहते हो क्योंकि वो अपने बच्चे की रक्षा कर रही है स्वर इतना प्रचंड और भायानक था कि उग्रसेंच चुप हो गया क्योंकि इसकी मोटी बुद्धी वाली खोपड़ी में आतंक घर कर गया था वो अपने अनुचरों की और मुड़ा उन लोगों ने भी वही भै महसूस किया जो उस नागा के स्वर ने उत्पन किया था स्थब्ध विश्वदिम्र ने अपने सौमी को घूर कर देखा उसने पहले कभी अपने सौमी को इतनी प्रचंड आवाज में बोलते नहीं सुना था कभी नहीं उस नागा की सांस बहुत तेज चल रही थी जो रुक रुक कर भीचे दातों से चंचंकार आ रही थी उनका शरीर क्रोल से अकड गया था और उसके बाद विश्वदिम्र ने सुना कि उस नागा की सांस धीरे धीरे फिर सामाने हो गई वो ततकाल ही जान गया उसके सौमी ने निर्णे ले लिया था उस नागा ने हाथ बढ़ा कर बगल से अपनी तलवार निकाल ली उसे वो अपने शरीर से दूर पकड़े हुए था अब वो हमला करने के लिए पूरी तरह तयार था उसके बाद उसने अपने आदेश को फुसफुसा कर कहा कोई दया नहीं कोई दया नहीं विश्वास पात्र ब्रंगा सैनिकों ने चिला कर कहा अपने सौमी के पीछे उन्होंने हमला बोल दिया वे दैनिय मगदियों पर तूट पड़े कोई दया नहीं अध्याय तीन मगद का पंडित वो भोर का समय था जब शिव ने नरसिंग मंदिर जाने के लिए विश्राम ग्रह को छोड़ा उसके साथ भगीरत, द्रपकू, सियामंतक, नंदी और वीरभद्र भी गए थे आयोध्या के तुलना में मगद बहुत ही छोटा सा नगर था व्यावसाई के असानिक सफलता और उसके परिणाम सोरूप अधिक संक्या में लोगों के आप्रवासन से तरस्त ना होने के कारण वो इस्थल हरियाले मारगो वाला एक सुन्दर नगर सोरूप बना हुआ था जबकि यहां देवगरी के समान शांदार, संस्था, गत, व्यवस्था या आयोध्या के समान गगंचुम्भी अट्टालिकाएं नहीं थी फिर भी ये मिलूहा की राजधानी के उबाव मानवी करण या स्वधीप की राजधानी की अव्यवस्था के दलदल में नहीं फसा था शिव और उसके अनुयाई दल को नगर से दूर वहां पहुँचने में आधे घंटे से अधिक समय नहीं लगा जहां वो भावे नरसिंग मंदिर स्थित था शिव ने उस वैभवपूर मंदिर के आहाते में प्रवेश किया शिव के निर्देशा अनुसार अनुयाई दल के सदसे बाहर ही प्रतिक्षा करने के लिए रुग गये लेकिन तभी जब उन्होंने मंदिर परिसर में किसी संदिक्द की संभावना को दूर कर लिया मंदिर चारो और एक विशाल काई वरगाकार बाग से घीरा हुआ था उस शैली से जो भारत की सुदूर पश्चिमी सीमाओं पर प्रभू रुद्र के देश की थी उस बाग के हिर्दा स्थल में बड़ी ही प्रवीरता से एक विशाल काई फवारा और कलात्मक जलमार्ग फूलों की क्यारियां बनी हुई थी और अदुतिय समानता वाली घास मद्ध से बाहर की और जाती हुई बिच्छी हुई थी दूर एक छोर पर नरसिंग मंदिर स्थित था सफेद संगमर्मर से बनी विशाल काई सीड़ियां मुख्य वेदिका की और ले जा रही थी वहाँ एक मिनार थी जो कम से कम सतर मीटर लंबी थी उस पर हर और देवी देवताओं की अलंक्रत मूर्तियां उतकीर्ण की गई थी शिव को विश्वास था कि उस भवे प्रेरक एवं इस पश्ट रूप से बहुमूली मंदिर का निर्मार उस समय किया गया होगा जब मगद के पास समस्त स्वधीप राज संग के संसाधन उपलब्द थे शिव ने अपनी पादुका सीडियों के पास उतार दी फिर वो सीडियों के उपर चड़ता हुआ मुख्य मंदिर में प्रवेश कर गया मंदिर के दूर किनारे पर मुख्य पवितर स्थल था जहां एक भवे सिंगहासन पर शिव के इश्ट देव प्रभु नरसिंग विराजमान थे प्रभुरुद्र से भी पूर्व काल में नरसिंग प्रभु का अवतार हुआ था शिव ने चिंतन किया कि यदि प्रभु की मूर्ति का आकार वास्तविक सुरूप का था तो वे अवश्य ही बहुत शक्तिशाली रहे होंगे वे आप्राक्रतिक रूप से उचे कदगे दिख रहे थे कम से कम आठ फीट के उनकी मानसलता ऐसी थी कि दानल तक भैबीत हो जाएं लंबे नाखुनों के साथ उनके हाथ आसाधरान रूप से बलवान थे जिसने शिव को ये सोचने पर विवश कर दिया था कि प्रभु के तो हाथ ही किसी संगहारक अस्तर से कम नहीं रहे होंगे लेकिन वो प्रभु का मुख था जिसने शिव को इस तब्द कर दिया उनके मुख पर होट कलपनातीत रूप से अतिविशाल थे उनकी मूचों के बाल आम आदमी की तरह नीचे की और नहीं गए होए थे प्रभु नरसिंग और कुछ नहीं बलकि मानो शरीर में मुख वालत है यदि वयाज जिवित होते तो अधिकतर चंधरवन्शी प्रभु नर्सिंग से उसी प्रकार भ्ह Tian bheed होते हैं और फिर भी ये आ प्रत्याशित लोग वास्तों में उनकी मूर्ति की पूजा करते हैं। क्या उनमें कोई सामेता नहीं हो सकती। सामेता खचरों में होती है। शिव ने उधर देखा जिधर से आवाज आई थी और आश्चरे चकित हो गया कि कैसे किसी ने उनकी मन की आवाज को सुन लिया। स्तंबो के पीछे एक और वासुदेव पंडित बाहर निकल कर आया। शिव अभी तक जितने भी पंडितों से मिला था उनकी लंबाई उन सब पंडितों में सबसे कम थी। मात्र पांच फिट से कुछ ज्यादा। लेकिन अन्य दृष्टिकोर से वो पूर्ण तयह अन्य व उसने कैसे शिव के विचारों को जान लिया था ये बताना उसके लिए कोई महत्ता नहीं रगता था। वो वारतालाब किसी और समय महान निलकंट। शिव शपत ले सकता था कि उसने अपने मन में उस पंडित का स्वर सुना था। शब्द तूट तूट कर आ रहे थे जैसे शिव ने पंडित के स्वर को पुनहा सुना पंडित धीरे से मुस्कुरा रहा था। वो बता सकता था कि निलकंट उसके विचारों को सुन सकते थे। आप व्याख्या नहीं करने वाले हैं है ना। शिव ने मुस्कुराते हुए पूछा नहीं आप निश्चित रूप से अ विचारित नहीं था, ये मातर उस पंडित विश्येश के चलितर की अस्तिर प्रक्रति का हे प्रतिविंब था, हो सकता है कि ये पंडित किसी अन्य जीवन में चंदरवन्शी रहा हो, मैं वासुदेव हूँ, पंडित ने कहा, आज मेरी कोई अन्य पहचान नहीं है, मैं पुत से वासुदेव हैं जन्म से कोई वासुदेव नहीं होता प्रभु नीलकंट आप इसे अर्जित करते हैं एक प्रतियोगी परिक्षा है जिसमें सूरिवन्षी एवंचंद्रवन्षी भाग ले सकते हैं यदि आप उसमें उत्तिग्ण होते हैं तो आप कुछ और नहीं हो सकते आपको अपनी सारी पहचान त्यागनी पड़ती है आप वासुदेव बन जाते हैं लेकिन आप वासुदेव बनने की योगिता अर्जित करने से पूर्व चंद्रवन्षी थे शिव मुस्कुराया जैसे वो मात्र एक कथन प्रकट कर रहा हो शिव के कथन को स्रीकारते होए वासुदेव पंडित मुस्कुराया शिव के मन में बहुत सारे ऐसे प्रश्ण थे जिनके उत्तर का वो इच्छुप था लेकिन एक प्रश्ण सबसे इस प्रश्ण था जो वो इस वासुदेव से पूछना चाहता था कुछ महीने पहले राम जन्मभूमी के मंदिर में वासुदेव पंडित ने मुझसे कहा था कि मेरा कारे बुराई का नाश करना नहीं बलकि ये पता करना है कि बुराई क्या है शिव ने कहा पंडित वासुदेर ने सहमती में सिर हिलाया मैं उस विचार को अभी आत्मसाथ करने का प्रयत्न कर रहा हूँ इस प्रकार मेरा प्रश्ण उससे संबंधित नहीं है शिव ने कहना जारी रखा मेरा प्रश्ण उनके कुछ और कहने से संबंधित है उन्होंने मुझसे कहा था कि सूरिवण्शी पुलिंग का प्रतीक है इसका क्या अर्थ है क्योंकि मेरे विचारों से इसका पूरुष और इस्त्री जाती से कोई लेना देना नहीं है आप इससे और अधिक इस प्रिश्ट नहीं हो सकते है मित्र आप बिल्कुल सही है इसका पुरुष एवं इस्त्री से कुछ भी लेना देना नहीं है असल में ये सूरी बंशियों एवं चंदरबंशियों के जीवन शैलियों से संबंदित है जीवन शैली? राजकुमार उग्रसेन मारे गए? भागीरत ने पूछा हा राजकुमार सियामंतक ने धीरे से कहा ये समाचार ऐसे स्रोथ से मिला है जिस पर मैं आख मूंद कर विश्वास करता हूँ प्रभु राम हमारी सहायता करें हमें इसी की आवशकता थी राजा महेंदर सोचेंगे कि आयोध्या ने ही इस हत्या के विवस्था की होगी और आपको तो पता ही है कि वे कितनी प्रतिशोधी हो सकते हैं मैं आशा करता हूँ कि वे ऐसा ना सोचे राजकुमार सियामंतक ने कहा ये हमारे लिए बहुत बुरा सिध्ध होगा राजा महेंदर ये भी सोच सकते हैं कि हमने उनके पुत्र की हत्या करवाने के लिए किराय के लोगों को लगाया होगा खेर ये बताओ कि वे गुप्तचर कहां हैं उनमें से दो वहां है गुप्तचरों की और अपनी आखों से संकेत करते हुए द्रपकों ने कहा ये बहुत ही अनाड़ी है वो पेगडवास्तों में उन्हें छुपा नहीं पा रहा है भगीरत धीरे से मुस्कुराया ये सुर्पदमन हो सकता है सियामन तक ने कहा स्वधीप में सभी लोग जानते हैं कि मगद राजे का छोटा राजकुमार निर्दई है उसने सिंगासन पर दावा करने के लिए इस हत्या की विवस्था की होगी नहीं भगीरत ने अपनी आखे संकुजित करते हुए कहा सुर्पदमन राजा महेंदर का बहुत ही योग पुत्र है कुछ राजाओं को जिने मैं जानता हूँ उसे भिन राजा महेंदर उसकी गलतियों के बावजूद उसकी योगिता को सम्मान देते है वास्तों में सुर्पदमन के पास सिंगासन है इसके लिए उसे अपने भाई की हत्या करनी के आश्यक्ता नहीं है लेकिन ऐसा कैसे संभव है कि अब तक जनता ने इसका शोक मनाना प्रारंब नहीं किया द्रपकु ने पूछा वे इस सूचना को गोपनी ये रख रहे हैं मुझे नहीं पता क्यों सियामंतक ने कहा संभव है कि वे एक विश्वस्नी कहानी की विवस्था कर सके लेकिन आप उनके पहचान को मगद में गोपनी क्यों रख रहे हैं सभी जो पौराणी गाथा में विश्वास रखते हैं वे निलकंट के अनुयाई नहीं है द्रपकु बगीरत ने कहा मगद के वर्तमान राजा निलकंट को नहीं मानते और यहां के लोग अपनी राजा के विश्वास पातर अनुयाई है प्रभू की पहचान को यहां गुप्त रखना ही उचित है क्या आप जानते हैं कि पशों की तुलना में मनुश्य किस कारण से विश्ष्ट होते हैं पंडित ने पूछा क्या शिव ने पूछा यह तद्ध है कि हम साथ कारे करते हैं हम किसी सहयूक्त लक्षे को प्राप्त करने के लिए मिल जुलकर कारे करते हैं हम अपने ग्यान को एक दूसरे में बाड़ते हैं इस प्रकार प्रतेक पुष्ट अपने पूरवजों के कंधों का सहारा लेकर अपनी यातरा प्रारंब करती है ना कि प्रारंब से मैं सहमत हूँ लेकिन केवल हम लोग ही ऐसे नहीं हैं जो समूह में काम करते हैं अन्य पशू जैसे हाथी या सिंगे भी ऐसा करते हैं लेकिन हां उतने बड़े स्तर तक नहीं करते हैं जितने बड़े स्तर पर हम करते हैं हां ये सही बात है लेकिन ये हमेशा ही मिलजुल कर काम करने के संबंद में नहीं है ये कभी कभी प्रतियोगिता के बारे में भी है ये हमेशा ही शान्ति के संबंद में नहीं है कई बार ये युद्ध के बारे में भी होता है शिव मुस्कुराया और उसने सहमती में सिरह लाया इस प्रकार सर्व प्रमुक बिंदू ये है कि हम मनुष्य वयक्ति किस तर पर कुछ भी नहीं है पंडित ने कहा हमारी शक्ति हम सबसे एक साथ प्रवाहित होती है उसी प्रकार जिस प्रकार हम एक दूसरे से घुल मिलकर रहते हैं हाँ, शिव सहमत हुआ और यदि हमें एक साथ मिलकर रहना है तो हमारे पास एक जीवन शैली होनी चाहिए क्या मैं सही हूँ? हाँ, हम सब के लिए कोई एक तरीका ताकि हम मिलजूल कर रहे हैं या एक दूसरे से प्रतियोगिता कर सकें अधिकतर लोगों का मानना है कि दुनिया में कई सो जीवन शैलिया है पंडित ने कहा प्रतेक संस्कृति सोचती है कि वो किसी ना किसी प्रकार दूसरों से भिन है शिव ने सहमती में सिरह लाया लेकिन यदि आप वास्तों में उन जीवन शैलियों का अध्यन करें और उनका सार निकाले तो केवल दो ही प्रकार बचेंगे पुलिंग और स्त्रिलिंग और इन जीवन शैलियों के क्या रत है पुरुश्वाचक जीवन शैलियों है कानून का जीवन कानून जो महान नेताओ द्वारा बनाया गया हो संभावतया एक विश्णो द्वारा जैसे प्रभुराम या फिर कानून जो धार्मिक परंपराओ द्वारा निर्धारित हुआ हो या ऐसा सामूहिक कानून जो आम जनता द्वारा बनाया गया हो लेकिन पुरुश्वाचक जीवन शैलियों बहुत ही स्पष्ट है कानून अपरिवर्तनी होते हैं और उनका पालन अवश्य ही कराई से किया जाना चाहिए इसमें आस्पष्टता की कोई संभावना नहीं होती जीवन पूर्वानुमे होता है क्योंकि जन साधारण वही करेगा जो विधी द्वारा उनके लिए नियत किया गया है मेलुहा इस प्रकार की जीवन शैली का एक आदर्श उधारण है इसलिए ये इस पष्ट है क्यों ऐसे जीवन शैली वाले लोग सत्य करतव एवं सम्मान के नियमों से बंधे जीवन यापन करते हैं क्योंकि उन्हें व्यवस्था में सफल होने के लिए इनकी ही आवशक्ता होती है और स्त्रीवाचक? स्त्रीवाचक जीवन शैली है संभावना का जीवन कुछ भी परम सिध्धान्त नहीं है कोई काला या सफेद नहीं है लोग पूर्व में आदेशित किसी कानून के अनुसार कारे नहीं करते हैं बल्कि उस समय विभिन प्रकार की संभावनाओं पर आधारित परिणामों के अनुसार करते हैं उधारण के लिए वे उस राजा का अनुसरण करेंगे जिसके बारे में उनकी सोच होगी कि सत्ता में रहने की उनकी संभावना सबसे अधिक है जैसे ही संभावना बदलती है तो उनकी निष्ठा भी बदल जाती है यदि ऐसे समाज में कानून होते हैं तो वे लचीले होते हैं एक ही कानून अलग-अलग समय में भिन भिन अर्थवाले बन जाया करते हैं। यहां मातर परिवर्तन ही स्थिर है। इस त्रिलिंग प्रकार की संस्कृति जैसे स्वधी पिरुदा भासों में सहज अनुभाव करते हैं और ऐसी विवस्था में सफलता का नियम क्या होता है। बिना किसी तुर्टी के अनुराख सुंदरता और सुंदरता और कोई भी जीवन शैली दूसरे से उत्रिष्ट नहीं है। सुथा यही सत्य है। दोनों ही तरह के संस्कृतियों का अस्तित्व होना चाहिए क्योंकि वे एक दूसरे को संतुलित करती हैं। कैसे। आप देख सकते हैं कि एक पुरुष वाचक संस्कृति जब अपने उतकर्ष पर होती है तो वो उस यूग के अनुकूल उन कानूनों के समूह विशेश के लिए सम्मानिय, इस्थिर विश्वस्निय एवं शांदार तरीके से सफल होती है। एक विवस्था कारे करती है और समाज निश्चित पूर्व आदेशित दिशा में सामंज से पूर्ण प्रगति करता है। आज आप सुर्वेंशियो को देखिए। लेकिन जब पूरुश्वाचक संस्कृति पतन के और अगरसर होती है तो वे कट्टरवादी एवं कठोर बनकर प्रलय का काराण बन जाते हैं। वे किसी भी अपने से भिन पर हमला करते हैं और उन्हें वे अपने सत्य में परिवर्तित करने का प्रेत्न करते हैं जिसके परिणाम सरूप हिंसा एवं गडबड़ी उत्पन होती है। ये विशेशकर तब होता है जब यूग परिवर्तित होता है। वे उन कानूनों को और भी अधिक कसकर पकड़ लेते हैं। ये दिपिवे कानून संभवतया उस यूग के योग ना हो फिर भी। पुरुषवाचक संस्कृति द्वारा लगो की गई वयवस्था का तब तक स्वागत होता है जब तक वे शक्तिशाली होते हैं। लेकिन जब वे अवनतिकी और अग्रसर होते हैं तब वे घुढण उत्पन्न करते हैं। असुर जो पुरुषवाचक जीवनशैली के अनु पुरुषवाचक जीवनशैली सभी प्रकार के विभेदों को समाविष्ट कर लेती हैं। विभेद प्रकार की आस्थाओं एवं विश्वास का शांती के एक साथ अस्त्वत्तु बना रह सकता है। कोई भी अपने प्रकार के सत्व को लागू करने का प्रयास नहीं करता है विविदता एवं सतंत्रता का उत्सा होता है जिसके कारण समाज को अत्यधिक लाप पहुचता है। देव जो इस्त्रीवाचक जीवनशैली के अनुयाई थे उन्होंने जब असूरों को पराजित किया तब विस सारी विश्ष्टताएं समाज में लाए थे। लेकिन जैसा कि अत्यधिक सतंत्रता या यो कहें कि उन्मुक्तता के साथ होता है। इस्त्रीवाचक संस्कृति अधोगती ब्रश्टाचार एवं व्यविचार से भी परे निकल जाती है। उसके बाद फिर से लोग पुरुश्वाचक जीवनशैली का स्वागत करते हैं। हाँ, काम वो लेकर आये थे क्योंकि उन्होंने नई पुरुश्वाचक जीवनशैली की रचना की। अनवश्यक रूप से विद्रोहों को रोकने के लिए उन्होंने बहुत ही बुद्धिमत्ता से देवों की शैली की कभी भी निंदा नहीं की। उन्होंने केवल अपने नियम को जीवन की नई शैली कहा सूरिवनशी मार्ग। लेकिन आप सचमुच ये कह सकते हैं कि इस्त्री वाचक एवन पुरुश वाचक जीवन शैली मात्र संस्कृति के इस्तर पर ही विद्धिमान होता। शीवन ने पूछा क्या ये सचमुच प्रतेग इस्तरी वं पुरुश में विद्धमान नहीं है। दोनों शैलियों को जानने की आवशक्ता से जुड़ा कारण ये है कि जब आप बुराई को जान जाएंगे तो अपने संदेश को जिस प्रकार के लोगों से बात करेंगे उसी के अनुरूब ढ़ाल सकेंगे। बुराई के विरुद्ध युद्ध में आपको सूरिवन्षियों को एक अलग प्रकार से समझाना होगा और चंद्रवन्षियों को बिल्कुल ही अलग प्रकार से। मुझे उनको समझाने की आवशक्ता क्यों पड़ेगी। मेरे विचार से सूरिवन्षियों एवं चंद्रवन्षियों में साहस का तनिक भी आभाव नहीं है। इसका साहस से कुछ लेना देना नहीं है मित्र। साहस की आवशक्ता तभी है जब युद्ध का प्रारंब हो चुका हो। सर्व प्रथम आपको बुराई के विरुद्ध युद्ध में लोगों को सम्मिलित होने के लिए मनाना पड़ेगा। आपको उन्हें प्रभावित करने के आशक्ता होगी ताकि वे बुराई के साथ अपनी आसक्ती को छोड़ सके। आसक्ती? बुराई से? भोचक्का हुआ शिव ने पूछा। पवित्र जील के नाम पर बताएं कि कोई क्यो बुराई से आसक्ती रखेगा। पंडित आपको इसकी व्याख्या नहीं कर सकता है निलकंट, आप नहीं समझेंगे। और जब आप बुराई को खोज निकालेंगे, तो आपको उसे समझने के लिए मेरी व्याख्या के आवशक्ता नहीं होगी। जै गुरु विश्वामित्र, जै गुरु वशिष्ट। अध्याय चार वो नगर जहां दिव प्रकाश चमकता है। राजकुमार सुर्पदमन, आश्चरेचे के भगीरत ने पूछा, यहां। हां राजकुमार, चिंतित सियामंतक ने कहा, भगीरत शिव की ओर मुडा, नील कंठे ने सिरहिला कर अनुमती दी। आयोध्या के राजकुमार सि कदराने दिया जाए। गर्व के दियो तक थे। वो सीधे शिव के पास गया, नीचे जुका और नील कंठे के पैरों पर अपना मस्तक रखकर साच टांग प्रणाम किया। प्रभु भारत में अंतता आपकी उपस्तिती बड़े सम्मान की बात है। आश्चरे चकित शिव में सहज बोथ था कि वो पीछे ना हटे। अनिथा आवश्ची इसे अनादर के रूप में देखा जाता। उसने सुर्पदमन को आशिरवात दिया। आईश्मान भवराज कुमार आपको कैसे पता चला कि मैं कौन हूँ। दिव प्रकाश को गोपनिये नहीं रखा जा सकता प्रभू। सुर्पदम प्रतिक्षित नीलकंट को जो सम्मान अप्रिक्षित था उस विदिवत सम्मान के साथ आपका स्वागत नहीं करने के लिए मैं आपसे करबद च्छमा मांगता हूँ। लेकिन मेरे पिता थोड़े हटी हैं। कोई बात नहीं। मैंने अभी तक किसी को ऐसा कोई काराण भी नहीं दिया कि वे मेरे सम्मान कर सकें। सुर्पदमन आप उस बारे में बात क्यों नहीं करते जो आप करने के लिए आए हैं। प्रभू मेरा मानना है कि आपसे कोई बात छुपी नहीं है। अपने कुछ मित्रों एवं अंग्रक्षकों के साथ मेरा भाई कुछ दिनों रहे किया। मैं जानता हूं राजकुमार भगीरत। सुर्पदमन ने कहा। इस हत्या के संबंध में मेरे पास एक अलग सिध्धान थै। सुर्पदमन ने अपनी कमर से बंधी हुई थैली खोली और ब्रंगा राज्य का एक सिक्का निकाला। ये उसी सिक्के के समान था जो सुर्पदमन को स्तब्ध होकर घूरा। वो विचार कर रहा था कि सुर्पदमन को कैसे पता चला कि निलकंट को कुछ मिला था। सुर्पदमन द्वारा गुप्तचरों का जाल बनाने वाली अफवाह अवश्य ही सत्य होनी चाहिए। मगद की अत्यधिक अक्षम गया होगा। शिव का प्रचन क्रोध और उसके वचन सुर्पदमन हत्प्रप्द रहे गया। नहीं प्रभू खेद है कि ऐसा नहीं हुआ। मुझे भय है कि वो उस बिल में दुबग गया जहां से आया था। शिव ने वो मुद्रा सुर्पदमन को लोटा दी। अब वो श लेना देना नहीं है। मैं निश्चित रुप से कह सकता हूं कि आप भी चंदरवंशी राज संग के दो स्तंभों के मद्य अनावश्रक युद्ध नहीं चाहते होंगे। विशेशकर अभी नहीं जब हमें सूर्पदमन के हाथों अत्यदिक छती पहुंची हो। अंतिम टि करती अयोध्या के मित्रवत मंतवे का विश्वास दिलाता हूं और कृप्रया मुझे अनुवती दे कि मैं आपके भाई की असमय मृत्यों पर अयोध्या की ओर से अधिकारिक रूप से सहानभूती प्रकट कर सकूं। सूर्पदमन ने सहमती में सिरह लाया। वो पुना धी से तेवरी चड़ा कर देखा। राशकुमार ने अभी तक ऐसा संकेत नहीं दिया था कि उसे अपने भाई से प्रेम था या वो उसकी मृत्यों का बदला लेना चाहता था। प्रभू चाहे वो जैसा भी था। वो मेरा भाई था। उसके रख्त का प्रतिशोद मुझे अव बश्चे बुलाओंगा। शिब का उन्याई दल्स शांतिपूरवक मगद से बाहर निकल गया। अन्यनेगरो अर्थात मेलुहा एवं स्वधीब सिभी ने जहां शिब का जाना हुआ यहां उसकी बिदाई के लिए किसी समारों का आयोजन नहीं किया गया था। अधिकतर आना और जाना दोनों ही गोपनी रखा गया था। हाला कि सुर्पदमन मगद राजी के बंदरगां पर गुपत रूप से निलकंट के प्रस्थान पर उन्हें नमस्ते करने के लिए आया था। जल्यान मेलूहा के काफिले की माने बनावाट में चल पड़ा था। मुख्य ज जल्यान जिसमें निलकंट एवमन के अन्य सही होगी थे वे चारो और से चार जल्यान से घिरा हुआ था। चाहे जिस और से भी शत्रु आए उन्हें शिव के जल्यान तक पहुँचने के पहले एक पूरे की पूरे युद्धपोत से युद्ध करना ही था। इस बनावट म को मार्ग दे कर बच निकलने का अवसर प्रदान कर सके। वह अग्रणी जल्यान एक चंद्रवंशी कप्तान के नेत्रत्व में था जो बड़े ही अजब धंग से किसी अनाडी सा कारे कर रहा था। संभावताया अपने जल्यान की शक्ति दिखाने के लिए वह उन्मत गती स बढ़ता जा रहा था। इसके कारण नेत्रत्व जल्यान एवं शिव के जल्यान के मद्ध दूरी बढ़ती जा रही थी। परवतेश्वर को नेत्रत्व नौका के कप्तान को साफधान करने एवं उसे धीमा करने के लिए जल्यान की सीटी को लगातार बजाना पड़ रहा उसकी अकुशलता से ठककर परवतेश्वर ने निर्णे लिया कि वो नेत्रत्व नौका में ही यात्रा करेगा ताकि वो उस चंद्रवंशी को नौकी इस रक्षा बनावट के आधार्वु सिद्धान सिखा सके अपने काम की महत्ता को समझते हुए परवतेश्वर तब व्यथित हो गया जब आनंदमई ने अवरणी है काराण से निर्णे लिया कि वो भी उस नेत्रत्व नौका में ही यात्रा करेगी हम लोग इतने धीमे क्यों चल रहे हैं आनंदमई ने पूछा जल्यान के अगर भाग के जंगले से परवतेश्वर मुड़ा दबे पाउं उसका अपनी बगल तकाना इसका आनंदमई को भान नहीं हुआ वो जंगल की और अपनी पीठ के खड़ी थी और हलके से कोहनी जंग करता हुआ कुछ समझ नहीं पाया और थोड़ा पीछे की और हड़ गया ये एक नौकी सुरक्षा बनावट है राजकुमारी परवतेश्वर ने बड़ी मेहनत से बताया जैसे किसी ऐसे बच्चे को जटिल गडित समझा रहा हो जो समझने के लिए तयार ना हो आपको ये सम मौलिक बातें बताने में निश्ची त्रोप से मुझे अपना पूरा जीवन नहीं लगेगा हमारी नेतरत नौका को सीमा से अधिक धीमा करने के बजाए हम इस नौका को मुख्य जल्यान से एक उजित लंबाई वाली रसी से बांग सकते हैं उसके बाद पीछे एक सैनी को न्यूक्त कर सकते हैं जो हमें संकेत देता रहे यदि कभी भी वो रसी जल में डूपती है तो उसका आर्थ होगा कि नितरत नौका धीमी है और उसे गती बढ़ानी चाहिए और यदि रसी तन जाती है तो सैनी को संकेत देना चाहिए कि नितरत नौका को धीमा किया जाए आ प्रवदेश्वर उसकी चतुराई भरे सुझाव से चकित हुआ। बहुत ही सुन्धर विचार। मैं अभी कप्तान को बताता हूँ कि वो इस सिचार का पालन करे। आनन्द मैं ने आगे बढ़कर अपने कोमल हाथों से प्रवदेश्वर को पकड़ा और पीछे के और खीच लिया। इतनी भी जल्दी क्या है पर्म। कुछ छणों से कोई अंतर नहीं पड़ेगा। थोड़ी दिर मुसे बात कीजिए। अपने नाम को तोड़ने मरोने और आ आनन्द मैं ने पूछा उसका स्वर थोड़ा रूखा था मैं किसी इस्त्री को छू नहीं सकता राजकुमारी विशेशकर आपको मैंने आजीवन ब्रह्मचरे का व्रत लिया है। आनन्द मैं हक्की भक्की रह गई वो पर्वतेश्वर को ऐसे घूर रही थी जैसे वो किसी दूसरे ग्रह का प्राणी हो। रुकिये आप ये बता रहे हैं कि आप 180 साल के कुवारे हैं। पर्वतेश्वर इस अनुचित वारतालाप पर पूरी तरह से खीज उठा वह मुड़ा और वहां से तेजी से निकल गया। आनन्द मैं खिलखिला कर हस्ती हुई दोहरी हो गई विशुदिम्री ने दबे पाउं चलने की आहट सुनी। उसने ततकाल ही तलवार निकाल ली और अपनी पल्टन को भी वैसा करने की आदेश दिये। राजकुमार उग्रिसेन और उसकी पल्टन के साथ मुणभेड के बाद उनकी पल्टन मगद के दक्षर में और घने छेत की और चली गई थी। वो नागा गंभी रूप से घायल था और इस विस्तिती में नहीं था कि अधिक दूर तक यात्र कर सके। उस नागा की जीवन को बिना जोखिम में डाले विजितनी तेजी से चल सकते थे चल रहे थे। क्योंकि अपने राजकुमार के हत्यारों को के सैनिक चपे-चपे की खाक चान रहे थे। अपनी तलवार नीची करो जड़बुद्धी। एक श्रक्तिशाली महिला आवाज फसफसाई। यदि मुझे तुम्हारी हत्या ही करनी होती तो जब तक तुम अपनी तलवार निकाल पाते उससे पहले ही मैं अपना काम कर चु का लिया। चुपचाप अपने अश्व को आगे बढ़ाते हुए नागाओ की रानी व्रक्षों के पीछे से प्रकट हुई। उसके पीछे उसके विश्वासी प्रधानमंत्री कर कोटक और सर्वोत्तम पचास अंग रक्षकों का दल था। मैंने तुम्हें एक सरल सा कारेम मातर सौपा था। रानी ने फुबकार कर कहा। क्या तो अपने सौमी की सुरक्षा तक नहीं कर सकते। क्या ये काम इतना कठिन है। देवी हड़बढ़ाया हुआ विश्विदम ने फुसबसाया। परिस्तिती अचानक ही नियंतर से बकवास बंद करो। अश्वी की लगा पर लोकाधिश यानि उसका भांजा लेटा हुआ था। पट्टियों से उसका शरीर ढखा हुआ था। उसका शरीर शितिल और कमजोर था। रानी ने अपने भांजे को चिंतित द्रश्टी से देखा। उसके स्वर में समवेदना थी। क्या अब हम आदिवासियों के भी मि हो गये हैं। उस नागा ने अपनी आखे खोली और मुस्कुराया वो धीमे से फुसपुसाया। नहीं महरानी फिर परमात्मा के लिए मुझे ये बताओ कि किसी जंगलवासिय की रक्षा करने के लिए तुम अपना जीवन क्यो संकट में डालते हो। तुम मेरी पीड़ा क् क्या वे मेरे भागे में पहले से ही परियाप्त नहीं है। मुझे छामा करो मुसी लेकिन क्या मैंने आपके सबसे बड़े तनाव का निप्टारा नहीं किया। हाँ तुमने किया है और इसी एक मातर कारण से मैं इतनी दूर से तुम्हारे लिए आई हूँ। तुमने सभी नागाओं के भगती अर्जित कर ली है लेकिन तुम्हारा कारे अभी पूरा नहीं हुआ है। तुम्हे अभी और बहुत से कारे करने है और किसी बिगड़ायल राजवन्शी को रोकना चुकि तुम समझते हो कि वो गलत है ये कारे उस सूची में कोई प्राक्मिता नहीं र रहा था लेकिन ये तुम्हारा करतव नहीं कि तुम उनको रोकते फिरो जो गलत करते हैं तुम प्रभू रुद्र नहीं हो वो एक बालक का अपहरन बैलों की दोड़ के लिए करना चाहता था रानी ने गहरी सास ली ऐसा हर जगा होता है ऐसा हजारों बच्चों के साथ होत रानी का शरीर तन गया शीगरी वो क्रोध से तमतमा उठी वैसी माताएं कम ही होती है विरल भाववेश के साथ उस नागा ने फुसपुसा कर कहा उन्हें सुरक्षा क्या वशकता है बहुत हो गया कितनी बार मैंने तुमसे कहा है कि इसे भूल जाओ रानी ने शीगरता से अपने मुखावटा पहना और तीर सी बाहर चली गई उसके सेवक से जुकाय खड़े थे क्योंकि वे उस भयंकर क्रोध से डरे हुए थे करकोटा आग गया देवी हम एक घंटे की भीतर यहां से प्रस्थान कर रहे हैं हम घर जा रहे हैं तयारी करो लोका धीश ऐसी स्थित करकोटा के जानता था लेकिन महारानी रानी ने जिस प्रचंडता से उसे घूरा करकोटा के बोलते बीच में ही रुक गया शीव का काफिला जब काशी के निकट पहुचा वो नगर जहां दिवी प्रकाश चमकता है तो उसे यात्रा करते हुए तीन सपता से अधी खोचरा पवित्र नदी गंगा के चिता कर्शक मोड पर वो नगर इस्थित था नदी ने फिर पूर्व दिशा की और बहने के पहले अलसाय से उत्तर दिशा की और से एक घुमावदार मार्ग अपनाया था यदि आकाश से देखा जाये तो ये घुमावदार मोड नवचंदर के प् ही वो नगर बसा था और पूर्वी तटपर पूरी तरह से खाली पड़ा था ऐसा कहा जाता था कि यदि कोई काशी के पूर्वी तटपर अपना घर बनाएगा वो दारुन भागे से पीडित होगा काशी के राजपरिवार ने इसी कारण पूर्वी दिशावाली समस्त भू कोद का भागी ना बने जैसे जैसे शिव का जल्यान उस प्रसिद असी घाट की और बढ़ता जा रहा था जो सम्रद नगर के सरोप्रमुख पोथ गोदामों में से एक था तो आनुष्ठानिक स्वागत आर्ती के लिए सीडियों पर खड़ी भीड ढोल नगारे बजाने कोई तो कारण है जो यहां घर जैसी अनुभूती हो रही है यह वह स्थल है जहां हमारी संतान को जन्म लेना चाहिए सती ने भी मुस्करा कर प्रतियुत्तर दिया हां यही वह स्थल होगा उतनी दूर से भगीरत देख पा रहा था कि अयुद्ध्या के कुलिन काशी के भद भगीरत अपनी बाई और मुड़ते हुए शिव ने पूछा इस नगर में कोई दुर्गी करण नहीं है पवित्र जील के नाम पर ऐसा क्यों है कि इन्हें किसी सुरक्षा की अवशक्ता नहीं है यह एक लंबी कहानी है प्रभू भगीरत ने कहा मेरे पास समय ही समय है मुझ कि इसके 80 सीडियां है ना ही इसकारण से कि एक 80 नाम की छोटी धारा इसके बगल में बैती है इसका नाम 80 इसले पढ़ा क्योंकि यहां 80 वध हुए थे वास्तों में 80 मात्र एक दिन में हुए थे प्रभू राम दया करें हैरान सती ने कहा वे अभागे कौन थे वे लोग इसके सबसे बड़े अपराद ही थे युद्ध अपराद के लिए असुर राजवश के 80 सदस्यों को प्रभू रुद्र द्वारा मृत्युदंड दिया गया था अनेक लोगों का माना है कि देवो एवं असुरों के मत्य अत्यधिक ठकाव युद्ध वो नहीं था जिसने अ प्रभू रुद्र ने हिंसा छोड़ दी जुतिहास के सबसे महान एवं सबसे भयंकर युद्धा थे उन्होंने देवी अस्त्रों को प्रतिवंधित कर दिया जिसने देव असुर युद्ध में अत्यधिक विध्वन्स किया था कोई भी उनके आदेश की अवहिलना करे तो देवी अस्त्रों के प्रतिबंद के बारे में भी जानते थे लेकिन इसके पीछे की कहानी नहीं जानती किस कारण से उन्होंने यह आदेश दिया था मैं यह नहीं जानता देवी भगीरत ने कहा मैं जानता हूं शिव को ध्यान आया यह वो छण रहा होगा जब प्रभुरुद्र ने यह भी कहा था कि असी घाट और काशी पवित्र हो चुके थे उन्होंने इसका कारण वर्णित नहीं किया लेकिन तत्कालीन लोगों ने ऐसा मान लिया था कि यह इस कारण से हुआ था क्योंकि यह वो इस्थल है जहां युद्र समाप्त हुआ था प्र सती ने कहा काशी के राजाओं ने जो प्रभुरुद्र के महान अनुयाई थे असी घाट पर ना केवल किसी भी प्रकार के वद्या हत्या को प्रतिपंधित कर दिया बलकि किसी भी सामराज के लोगों की अंतियश्टी के लिए इसे सारवजिनिक कर दिया जहां बिना जाती स समुदा या लिंग विभेत के कोई भी आ सकता था समय के साथ काशी के बारे में लोगों की ये आस्था बन गई कि ये वह इस्थल है जो आत्मा की मुक्तिक अद्वार है इसे अत्यधिक संख्या में लोग अपने जीवन के अंतिम दिनों में यहां आकर रहने लगे थे इस लिना दिना है कि यहां कोई दुर्ग की दीवार नहीं है शिव ने पूछा इसका कारण यह है कि स्वदीब के सबसे प्रभावशाली वेक्ति भी अपनी मृत्यों के साथ यहां आते थे कि इस इस्थल पर उनके पाप धुल जाएंगे और उन्हें मुक्ति मिल जाएंगी ब आज परिवारों ने आम जंता के समक्ष प्रतिग्याली कि वे और उनके संतती कभी भी किसी प्रकार के युद्व में प्रतिभागी नहीं होंगे अपनी वचन बद्धता को प्रमारित करने के लिए उन्होंने दुर्ग के परकोटों को तुडवाया और नगर के चारो और उतकर्ट प्रतिपद्धता ने काशी को लगबग पवित्र बना दिया इस नगर पर कोई भी आकरमन नहीं कर सकता था क्योंकि वो प्रभू रुद्ग्यपति अपमान की भाती होता यह शांती की दिव भूमी बन गई और इसलिए सम्रद भी राज संगों के दमित लोग यह यहां सांतवाना पाने लगे व्यापारी समझ गये कि व्यवसाय करने के लिए सबसे सुरक्षित इस्थल्द है शांति एवं सदीव समराजे में किसी भी राजसे गुटनेर पेक्ष्टा ने काशी को वास्तों में इस थिरता के कारण एक सुख दायक स्थान बना दिया क्या कैसी कारण से यहां बहुत से ब्रंगा लोग मिल जाते हैं हाँ प्रभू और कहां वे सुरक्षित रह सकेंगे काशी में सभी लोग किसी भी प्रकार की हानी से बस सकते हैं लेकिन ब्रंगा वालों ने काशी के धायर एवं अतिती सतकार की भी परिक्षाली है क्या सच मुच म प्रकट रूप से वे लोग ऐसे हैं जिनके साथ रहना कठिन है काशी एक सर्वदेशिक नगरी है जहां किसी पर भी अपनी जीवन शैली परिवर्तित करने के लिए दबाव नहीं डाला जाता लेकिन ब्रंगा वाले अपना एक छेतर चाहते थे क्योंकि उनके कुछ फिशेश प्रकार की रीतिरी वाज है काशी के राजपरिवार ने अपने नागरी को को सुझाव दिया कि चुकि ब्रंगा वाले स्वदेश में बहुत प्रतारनाओं से गुजरे हैं अधा काशी निवास्यों को उनके साहनबूती शील रहना चाहिए लेकिन अधित्तर लोगों को ये बहुत कठिन लगा वास्तों में कुछ वर्षपूर्व अफवाहें फैली थी कि परिस्थितियां इतनी बिगड़ गई थी की काशी नरेश ब्रंगावास्यों के निशकासन का आदेश देने वाले थे फिर उसके बाद क्या हुआ शिव ने पूचा सोने की धातों ने वो कर दिखाया जो सुआशय नहीं कर सका ब्रंगा राज आज सबसे अधिधनी राज है प्रकट रूप से ब्रंगा के राजा ने काशी के दस वर्षों की करवसूली के बरावर मूले का सोना भेजा और परिणाम सुरुब निशकाशन आदेश को भूला दिया गया भला ब्रंगा का राजा अपना धन उन लोगों की सहायता के लिए क्यों व्याय करेगा जिनोंने अपने ही देश को छोड़ दिया हो मैं नहीं जानता प्रवो मेरे विचार से हम इसे ब्रंगा वालों की एक विशिष्ट गुड़ के रूप में देख सकते हैं असी घाट पर जलियान धीरे से किनारे लग गया और शिव ने उनके स्वागत के लिए वहां जमा हुए जनसाधारान की ओर देखा परवतेश्वर पहले ही उस स्थल की विवस्था में जुड़ चुका था जहां से शिव को नीचे उतरना था उसने देखा कि द्रफो को कुछ दूरी पर नंदी और विर्भत्र को आदेश दे रहा था काशी के पुलिस प्रमु की खोज में भगेरत पहले ही गलियारे में उतर चुका था सती ने शिव को हलके से थटा पाया वो उसे देखने के लिए मुड़ा तो सती ने अपनी आँखों से बड़े हौले से संकेत किया शिव ने उस दिशा में देखा जिदर सती ने संकेत किया था उस अंगामे से कुछ दूरी पर एक शालीन चत्री के नीचे गंभीर व्रद खड़ा था जिसने अपने कुलीनों और अयोध्य के अभिजात वर्ग के लोगों को निलकंठा के स्वागत के लिए आगे रहने दिया था शिव ने अपने हाथ विनमरता से नमस्ति की मुद्रा में जोड़े और थोड़ा जुकर काशी के नरेश अथिधिग्व का अभिवादन किया प्रतियुत्तर में अथिधिग्वने ने निलकंठ के सम्मान में पूरी तरह से जुकर अभिवादन किया सती उस दूरी से निश्चित तोर पर नहीं कह सकती थी लेकिन उसे ऐसा प्रतीत हुआ कि राजा के आँखों में आसूत है अध्याए पांच एक छोटी गल्ती सती ने नींद से जगाने के लिए धीमे से चूमा तो शिव बुद्बुदाया उसने सती के मुख को अपने हाथों से बड़ी कोमलता से थामा या तो मेरी आँखे मुझे ब्रम में डाल रही है या फिर तुम सच मुझ दिन प्रती दिन सुन्दर होती जा रही हो अपने पेट को सहलाते हुए सती मुस्कुराई इतनी सुबे सुबे बाते बनाना छोड़ दो फिर से उसे चूमते हुए शिव अपनी कोहनी के बल उठा तो इसका आशा है कि अपसे प्रशंसा करने का समय भी निश्चित समझा जाए धीरे से शरिया से उठती हुई सती हास पड़ी आप जाकर हाथ मुग क्यों नहीं धो लेते मैंने निवेदन किया है कि जलपान हमारे कक्ष में ही भेज दिया जाए आहा अंतता तुमने मेरे तरीकों को सीखना प्रारंब कर ही दिया शिव व्यवस्थित एवं सिष्टता से भोजन कक्ष में एकत्रहो भोजन करने से सदा ही घरणा करता था जैसा कि सदी को भाता था जब शिव काशी के राजमहल में अपने कक्षिक से संबद आरामदायक सनानागार में चला गया तो सती बाहर के और देखने लगी प्रसिद मेखला मार्ग जो पवितर मार्ग भी कहला था वहां से इस पश्ट दिखाई दे रहा था वो एक बहुती भवे प्रेणा स्प्रद द्रश्य था संकुलिद भीर भरी काशी नगरे से भिन वो मार्ग काफी चोड़ा था जिसमें चैरत एक साथ चल सकते थे उस मार्ग के दोनों और व्रक्षों का आसाधरन प्राचुर्य था ऐसा प्रतीत होता था जैसे वहां भारती उप महादीब की समस्त प्रकार की वनस्पतियों का अस्तित हो उन व्रक्षों के बाद अनेका अनेग मंदिर बने हुए थे वो मुखी पत कुछ-कुछ अर्द वैलया कार होता हुआ 30 किलोमेटर से भी अधिक लंबा था लेकिन उनके इनारों पर मात्र पूजा इस्थल ही बने हुए थे और किसी भी प्रकार के घर नहीं थे चंद्रबंशी को ये कहना बहुत भाता था कि काशी के इस पवित्र स्थल पर लगभग सभी भारती इश्वरों के आवास थे और निस संधे ये विश्वास इस सच्चाई पारा भारित था कि भारती तीन करोड से भी अधिक देवी देवताओं की पूजा करते थे लेकिन कोई भी इस तथ्य को आसानी से कह सकता था कि सभी प्रसिद देवी देताओं के मंदिर इस पवित्र स्थल पर स्थापित थे और जो सबसे अधिक भावे मंदिर था वो सबसे प्रशंसित महान महादेव प्रभुरुद्र को समर्पित था यही वो मंदिर था जिसे सती अपलक निहार रही थी यह मंदिर ब्रह्म घाट के निकट निर्मित किया गया था पौरानिक कथाओं में ऐसा प्रमार मिलता है कि प्रभुरुद्र के जीवनकाल में ही देवों ने उनके लिए मंदिर बनाने की योजना बना ले थी और वे इसे असी घाट के निकट बनाए चाहते थै जो प्रभुरुरुद्र के नियाए प्रदान करने का इस्थल था लेकिन महान महादेव असुर संगहारक ने आदेश दिया था कि उनका कोई भी इसमारक असी घाट के निकट ना बनाया जाए उनकी सरवादिक गहन पंक्तियां थी यहां नहीं और कहीं बहुए लेकिन यहां नहीं किसी को भी यह समझ में नहीं आया था ऐसा क्यों था लेकिन फिर भी किसी ने भयांकर को नमन करता हुआ शिव सहमत हुआ ओम रुद्राय नमा ओम रुद्राय नमा राजा अधितिग्व ने अच्छा किया जो पिछली रात हमें अकेला छोड़ दिया असी घाड पर उन आयोजनों के बाद हमें निश्चित ही विश्राम करने के आवशक्ता थी हाँ वे भले विक् कानिनी ने कहा मेरे विचार से हम अधिए कर नहीं, कानिनी ने है क्या उन्होंने सचमुझे ऐसा कहा? यही शब्द थे आनन्द मही ने कहा, कि वे किसी इस्तरी को इस पर्ष नहीं कर सकते विश्च कर मुझे," कानिनी ने विशेशग्यों की भाती पुनर्योवना वाला तेल आनंदमाई के सिर पर डालते हुए मालिश करते हुए कहा इसका आर्थ है राजकुमारी आजीवन ब्रह्मचरी के व्रत को तोड़ने पर विवश कर देने वाली मातर दो ही महिला है या तो वो अपसरा मेनका है या फिर आप दो दैवी अपसरा से समानता करने पर आनंदमाई की भाहतन गई मेरी छमा प्रातना सुईकार करे ने वी कानिनी ने चाहिकते हुए कहा आपकी तुलना में मेनका क्या है आनंद महीं हसी लेकिन ये तो मेनका की चुनोती से कहीं अधिक चुनोती है राजकुमारी कानिनी ने कहना जारी रखा मुनी विश्वामितर ने अपने जीवन के उत्रार्ध में प्रतिंग्या ली थी उन्होंने प्रेम के आनंद का पूर्व में अनुभव किया था मेनका को उन्हें मातर याद दिलाना था उनके लिए रचना नहीं करनी थी दूसरी और सेनपती बाल ब्रह्मचारी हैं मैं जानती हूँ लेकिन जब कोई वस्तु बहुत अधिक सुन्दर हो उसे प्राप्त करना आसान नहीं होता है कैसा हो सकता है कानिनी ने अपनी आखे संकुचित की आप विजश्री प्राप्त करने से पूर्व यू निराश नहो राजकुमारी आनंद मैं ने तेवरी जड़ा ली मैं संदे मैं नहीं हूँ कानिनी ने आनंद माई को घुरा और मुस्कुराई स्पष्ट था राजकुमानी का हर्दे प्रेम से स्पंदित हो रहा था। उसमें आशा की थी कि प्रवते इश्वर को अपने अच्छे भविशे का भान समय रहते हो जाए। आपकी राजधानी बहुत ही सुन्दर है अपनी यातरा का तीसरा हिस्सा तै कर लिया था। शिव काशी नरेश अथित्धिग्व के विक्तिगत कक्ष में सती के साथ बैठा हुआ था। द्रपुकु नंदी और वीरभद्र काशी के लठैत राजसी पहरदारों में सेयोग के द्वार पर खड़े थे। द्रपुकु निलकंट के मारदर्शन के लिए संपूर नगर पर उस पवित्र मारग पर पंक्तिबध होने वाला था क्योंकि उनके आगमन पर किवल कुलीनों को ही असी घार पर उनसे मिलने का उसर प्रदान किया गया था। वास्तों में यह आपका ही नगर है प्रभू। जुकर नमन कर परिवार ने असी घार पर एक पूजा का आयोजन किया था जिसमें उन्होंने व्यभारिक तोर पर भगवान रुद्र एवं उनके उत्रादिकारियों को हमेशा के लिए हमारा वास्तविक राचा मान लिया था। वैसे तो मेरा परिवार उस राज-परिवार से भिन है जिन सेवा करने में मुझे गर्व होगा प्रभू आश्चर एवं क्रोध के मिलोजले प्रभाव से शिव का लगमक दम घुटने लगा ये सभी लोग पागल हैं नेक नियत हैं लेकिन पागल एक तो राजा बनने की मेरी कोई मंशा नहीं है महराज शिव मुस्कुराया दूसरी बात ये कि मैं निश्य त्रोप से प्रभूरुद्र का उत्राधिकारी कहलाने की योगिदा नहीं रखता हूं फिर आप एक अच्छे राजा हैं और मैं आपसे निवेदन करता हूं कि आप प्रजा की सेवा करते रहें लेकिन प्रभू वैसे मैं कुछ निवेदन करने का प्रभू मीरा पूरा का पूरा राज महल आपका है दीवी सती और आप सवैव के लिए यहां निवास कर सकते हैं शिव धीमे से मस्कुराया नहीं मैं नहीं समझता कि हम इतनी लंबी अवधी के लिए यहां रुगेंगे साथ ही मैं आपके नगर में ब्रंगा की नेता से मिल प्रतीत हो रहा है कि वहां पर एकत्रित भीर नियंतर से बाहर जा रही है द्रपकू परवतेश्वर पवित्र मार्ग पर बनी उस उची वेदिका पर भगीरत द्रपकू और काशी पुलिस प्रमुक का त्रात्या के साथ था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि नीलकंट के एक जलाक पाने के लिए काशी नगर के दो लाख नागरिक वहां तूट पड़े थे और खेत की बात यह थी कि काशी पुलिस उस मीड का प्रबंदन करने में अप्रसिक्षित प्रतीत हो रही थी में लोग इतने विनमर्थे की लगता था कि गलती पुलिस वालों की हो सामानतया उसका असर काशी की सब भी नागरिकों पर ही काम करता था लेकिन ऐसे आउसर जहां पर प्रतेइक विक्ति आगे आने और प्रबु को इस परश करनी की होड में था ऐसे में वहां सूर्वंशियों जैसे द्रण हाथों के आवशकता थी मैं इसे संभाल लोंगा सेनपती द्रपकु ने नीचे प्रतिक्षा कर रहे है नंदी को आदेश देने के लिए वेदिका से छलांग लगाते हुए कहा लेकिन वो बल प्रियोग बिल्कुल ना करें त्रातिया ने कहा वो जैसी परसिती होगी उसी के अनुसार वेवहार करेगा त्रातिया परवतेश्वर ने चुड कर कहा द्रपकु का आदेश सुनने के बार नंदी एक पल्टन के साथ उस दिशा में बढ़ गया द्रपकु को अपने कटे हुए हाथ के कुंदे का प्रियोग करते हुए आशर जनक फूर्ती के साथ वेदिका पर पुना चड़ गया कारे हो गया सिनपती द्रपकु ने कहा भीड को पीछे धगेल दिया जाएगा पर्वतेश्वर ने सहमती में सीर हिलाया और शिव और उसके दल के सदस्यों को देखने के लिए मुड़ गया भीड का नाम पुकर रही थी और शिव भीड में उपस्तित प्रते एक विक्ति का अभिनंदन सुईकार कर रहे थे सती का हाथ पकड़े चोड़ी मुसकान विखेरते शिव धीरे धीरे टहलते हुए चले आ रहे थे सती की सहचली कृति का सती से कुछ कदम पीछे थी जबकि अथी थिग्व एक सच्चे भक्ति की निष्ठा से अपने परिवार एवन मंत्रियों संग पीछे पीछे चल रहे थे नायक तरातिया काशी का एक हडबढाया हुआ पुलिस वाला वेदिका के निकट चीकते हुए कुदा तरातिया ने उसकी ओर नीचे देखकर कहा कहो कावस ब्रंगाओ की बस्ती में दंगे आरंब होने वाले हैं मुझे बताओ की वास्तों में क्या हुआ है उन्होंने एक ब और उनके हाथों किसी ना किसी की घटना का होना तैही था क्या हुआ प्रवतेश्वर ने पूछा ये ब्रंगा वाले हैं उन्हें पता है कि काशी में मौरों को मारना प्रतिबंदी थे क्योंकि वे भगवान रुद्र के सबसे पसंदीदा पक्षियों में से एक है एक व्या नगर को अपना घर मान कर सभी शांति पूर्वक रहते हैं लेकिन ब्रंगा वाले जान बूज कर हम सब को कुरोधित करना चाहते हैं ये दंगा वास्तों में अच्छे अंत के लिए एक बुरा मार्ग है बस इसे हो जाने दे परवतेश्वर उस पुलिस अधिकारी की बास तब दसा जो कुछ समय पूर भी अहिंसा के गुलो का परचार कर रहा था यदि उन्होंने कोई अपराद किया है तो उन्हें आपके न्यायाले द्वरा दंडित किया जाना चाहिए आपके नागरिकों को दंगा करने और उन निर्दोशों को चोट पहचाने का कोई अधिका इस विशे में मैं कुछ नहीं कर सकता और नाहीं कुछ करूंगा यदि आप कुछ नहीं करेंगे तो मैं करूंगा परवतेश्वर ने चितावनी दी तरातिया ने रोश से परवतेश्वर की ओर देखा और फिर नीलकंट के अनुगामियों को देखने के लिए मुड़ गया परवतेश्वर ने तरातिया पर कठोर द्रश्टी डाली उसे निर्णे लेने में कुछ ही पल लगे द्रपकु आपको मेरा आदेश है परवतेश्वर ने कहा सुनिश्चित करें कि जैसे ही प्रभू विश्विनात मंदिर पहुँचे भीन छड़ जाए राजकुमार भगी करने का कोई अधिकार नहीं है उनके पास सारे अधिकार हैं भगीरत ने बीच में टोकर ऐसे दर्ब से कहा जो किसी राजवंशी के पास ही होता है क्या प्रभुराम के शब्दों को भूल गए हैं जब कोई पाप किया जा रहा हो तो उसे देखना और कुछ ना करना उतना ही बुरा है जितना की वो पाप करना सेना पती आपका ही कारे करने जा रहे हैं आपको तो उसके लिए क्रतिग्यता ग्यापित करनी चाहिए पर वतेश्वर एवं भगीरत कावस के साथ शीकरता से उस वेधिका से नीचे उतरे उन्होंने वीरबदर को आदेश दिया कि वो सौ बड़े निवास स्थलों में परिवर्दित कर दिया था ब्रंगा के लोग अतिधिक अलंकरत और कलात्मक बूटों से उतकीन हुए बहुतलिया आवास में रहते थे पूरे काशी एवं विश्वनात मंदिर में राजमहल के अलावा कोई अन्य अवसरों से बड़े नहीं थे आवास के चारों और बाग बगीचे थे जो रूची पूर्ण भूदरशे वाले एवं रूड़वादे धंग के एक समान थे यह विचितर रूप से लगव मगद के नरसिंग मंदिर जैसे थे प्रवेश द्वार पर एक पटे लगा हुआ था जो वहां के निवासियों की न अनुषासित जीवन शैली एवं अपने बच्चों को अपनी आखों के सामने बड़े होते देखने के आनंद के लिए विचंदरवन्शी शैली की अव्यवस्था को जेल रहे थे मैं निश्चित तोर पर कह सकता हूँ कि ये उनकी प्रथाओं के प्रती क्रोध मात्र नहीं है काशी के जन साधाराण एवं ब्रंगा वालों की जीवन शैली के मूलबूत्र अंतर को समझाते हुए वीर्भद्र ने कहा उनकी सम्रद्धी की प्रती ईर्शय ने भी ब्रंगा ब्रंगा वालों की बस्ती की और चला जाता था वहां से निकल भागना असंभा हुई था उन संकरी गलियों में भी आसानी से घेरे जा सकते थे विबागान ब्रंगा वालों को कुछ सुरक्षा आवश्य प्रतान करते थे क्योंकि हमलावर भीर को ब्रंगा वालों की आवास पत्रों की तरह कारे करने और गंभी रूप से घायल करने में सक्षम थे यहां तक कि यदिवे शरीर के सम्वेदन शील हिस्सों पर लगे तो प्राणगा तक भी सिद्धों सकते थे इस बीच काशी की भीर्ड ने उनके घीरे आहाते में कुट्ते छोड़ दिये जिन्हें ब्र पत्रों रसोई घर में काम आने वाले चाको और कपड़े धोने वाले डंडों से लैस थे साथ ही उनके संख्या ब्रंगा वालों की तुलना में एक पर सो के बराबर थी ऐसे में उनके बचने की संभावना बहुत ही कम थी ये सब ब्रंगा वालों के लिए कुछ अच्छा न मगीरत कावस की और मुड़ा तो वह तकाल ही डरकर घबरा गया क्योंकि काशी में मगीरत का बहुत यश था आप भीर से सहमत नहीं है है ना मगीरत ने पूछा कावस ने कुरुद दृष्टी डाली मैं ब्रंगा के लोगों से घ्रणा करता हूँ वे नीच लोग हैं वो में इसका समधान बताएं उन्हें घेरे हुए काशी के कुरुद दुनागरिकों के और संकेत कर कावस ने कहा यह जुंड तब तक पीछे नहीं हटेगा जब तक ब्रंगा वाले किसी ने किसी प्रकार से दंडियत नहीं किये जाएंगे राजकुमार भगीरत ब्रंगा वालो कि अपने हत्यारों का हम लोग उन्हें केवल घायल करेंगे जान से नहीं मारेंगे बिल्कुल सही प्रवतेश्वर ने कहा भीड को न्याय मिल जाएगा और वे पीछे हट जाएंगे ब्रंगा वाले घायल होंगे लेकिन जीवित रहेंगे मैं जानता हूं यह पूंड दया उचित नहीं है लेकिन कभी कभी गंभीर गलती को रोकने के लिए चोटी सी गलती करना ही एक मात रूपाय रह जाता है मुझे इसका पूरा उत्तरदायत लेना होगा और परमात्मा को उत्तर देना होगा भगीरत हलके से मुस्कुराया परवतेश्वर के चित्त में कुछ च प्रवतेश्वर ने अपने सामने सूरिवश्यों को एक अत्रुद किया मेलूह वासियों अपनी तलवार का प्रयोग मत करना इन लाठियों का प्रयोग करो उनके सिर्चोड शरीर के अन्य अंगों पर चोट करो अपनी धाल को सकती से कचुए की बनावड में रखो उस चाह में मेलुहावाजी शीवरता से युद्ध की बनावट में आ गए कावस को जो इस प्रकार के व्यूह कोशल से अन्भिग गिता मद में रखा गया जहां वो सबसे सुरक्षित था जैसे ही सैनिकों ने ब्रंगा के बागान के और कूच किया तो पत्थरों की ओला वरिष्टी हो हो सके उससे सोचा था कि भवन के अंदर पत्थरों का प्रयोग नहीं हो सकता यहीं पर अनुमान लगाने में भयंकर गल्ती हुई कितनी सुन्दर मूर्थी है प्रभुरुद्र की विस्तमैकारी लेकिन प्रिणादाई मूर्थी को देखका सती हलके से काप उठी शिव एव लाल बलुवा पत्थर से निर्मित वो सनरशना आश्रेजनक रूप से साधी थी उध्यार के एक सबसे दूर छोड़ से लगभा 20 मीटर उची विशालकाई वेदिका विवन चूम रही थी उस पर अन्य मंदिरों से भिन कोई नकाशी या अलंकरार नहीं था जैसा कि शिव अब तक के मंदिरों में देखा था वेदिका पर उपर जाने के लिए सो सीडिया बनाई गई थी जो भक्तकड़ वेदिका के उपर पहुचेंगे वे मंदिर के शिखर को देकर हैरान रह जाएंगे जो पुना लाल बलुवा पत्थर का बना हुआ था और असंभवे 80 मीटर वेदिका के समान ही मुख्य मंदिर में कोई भी नकाशी नहीं थी उस शिखर को इस्तिर रखने के लिए सोस्तंभ बनाए गये थे आनि मंदिरों से भिन पवित्र पुन्यागार केंद्र में था ना कि दूर एक छोर पर उस पवित्र स्थान के अंदर ही एक मूर्ती थी जो पूरे भारत के भक्तगणों को आकर्शित करती थी और मूर्ती थी दुर्जे प्रभूरुद्र की पौराणी गठाओं में ऐसा वर्णन मिला था कि प्रभूरुद्र अधिकतर अकेले ही कारी किया करते थे उनके कोई ग्यात्मित्र नहीं थे जिनकी कथाय मंद्रों की प्रभू की कहानी अच्छी तरह से जानती हैं उस सहायक ने उत्तर दिया आएं वो कृतिका को उस पवित्र इस्थल के दूसरी ओर ले गई कृतिका को तब आश्यर हुआ जब उसने देखा कि उस पवित्र इस्थल का एक और प्रभ्रेश द्वार था जो पीछे की ओर से ब गुप्त रूप से एक चाको इस तरह चुपा हुआ था जो पहली द्रिश्टिय में किसी को दिखाई नहीं देता था मोहिनी हमेशा सही उमंगी और घातक थी कृतिका मुस्कुराई यह उप्युक्त प्रतीत हो रहा था कि देवी मोहिनी एवं प्रभुरुद्र की मूर्थ पीट से पीट सताय हुए बनी हुई थी उनके संबंद जटिलता के परिचायक थे युगल होकर भी बहुती भीन द्रश्टि को रखने वाले कृतिका ने देवी मोहिनी को शाष्टांग प्रणाम किया जबकि कुछ लोगों ने उन्हें विष्णों के रूप में सम्मानित क कर दिया था लेकिन कृतिका उन अधिसंख्यूकों में से थी जो एमानती थी कि देवी मोहिनी अच्छाई की प्रचारक उपादी की सुपात रहें पवित्र इस्थल के दूसरी और शिव प्रभुरुद्र की प्रितिमा को टक्टकी लगाये देख रहा था प्रभु प्रभ प्रभुरुद्र का हाथ उसके मूट के पास था पश्चतेया शिल्पकार इस बात का महत्व दर्शाना चाहता था वैसे तो इतिहास के सबसे भायाना की उधाने हिंसा त्याग दे थी लेकिन उनके बनाए नियमों को तोड़ने का साहस करने वालों को पार्ट पढ़ाने के उनकी तलवार उनके हाथ के निकट ही थी शिल्पकार ने विश्वास्तनी अधंग से प्रभुरुद्र के शरीर पर उन्हें सुशोभित करने वाले युद्ध के गर्वेले निशानों को उब होए रहा था उनमें से एक निशान उनके मुख के आरपार उनकी दाई कनपटी से लेकर उनके बाएं जबड़े तक चला गया था प्रभु की लंबी दाढ़ी और मोचे थी जिनकी बहुत से लटे बड़ी मेहनत से गुंगराली बनाई गई थी और उनमें मोर्ती जड़े गये थे भारत देश में अपनी दाढ़ी में मोर्ती पहने हुए मैंने कभी किसी को नहीं देखा शीव ने अतितिग्व से कहा प्रभु के जन्मिस्थान परिहा के लोगों में ये प्रथा रही है प्रभु परिहा हा प्रभु परियों की भूमी भारत की पश्यमी सीमा से बहुत दूर और हमारे महान हिमाले से बहुत दूर ये भूमी स्थित है शीव प्र सिवाए मन को कुछ भी इस पश्टिया के इंद्रित नहीं कर सकता प्रभु रुद्र को अपने लक्षियों की प्राप्ति के लिए भैका वातवरन बनाना था शिव ने अपने मन में स्वर सुना ऐसा प्रतीत हुआ कि वह स्वर दूर से आ रहा है लेकिन इसंदे वह इस पश् हैं तो अपने सरवाधिक सिधान तवाधी अनुयाई की हताश पुकार को आप क्यों नहीं सुन सकते सरवाधिक सिधान तवाधी अनुयाई सर मूख हो चुका था शिव पीछे मुड़ा चिंतित पुस्तक के अध्याय पठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवाद यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं वो शिव रचनत्रई की दूसरी पुस्तक नागाओं का रहसे है जिसके रचनाकार हैं अमीश्त्रिपाठी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन अध्याएच है पहाड भी तूट सकता है आण लो परवतेश्वर चिलाया भगीरत और परवतेश्वर जब ब्रवतेश्वर जब ब्रंगों के भवन में गुसे तो उनका स्वागत पत्थरों की बहुचार से हुआ एक रोशंदान सहित उस भवन के प्रवेश द्वार पर एक बहुत बड़ा प्रांगण था बनावट बहुत युत्कृष्ट थी जिसमें प्राकरतिक रूप से सूरी की रोशनी एवं ताजी हवा का बाधा रहिद आवागमन होता रहता था उस प्रांगण को वर्शा से बचाने के लिए बड़ी चतुराई से सिकुड जाने वाली एक छट का निर्माण किया गया था यद्यपी वर्तमान में वो प्रांगण सूरीवंशियों के लिए मृत्य की नदी के समान था वो चारों और से छज्जों से घिरा हुआ था जहां से ब्रंगा वाले उन पर पत्थरों की वर्शा कर रहे थे एक तीखे प्रचेपास्त्र ने परवतेश्वर के बाएं कंधे को आगात पहुँचाया उसे अनुभाव हुआ जैसे उसके गरदन की हड़ी चटक गई हो क्रोध से आगबबुला हो उसने अपना डंडा उचा उठाया और गरज उठा हर हर महादेव सूरिवंशियों ने चिल्ला कर कहा वे इश्वर थे मात्र पत्थर उन्हें रोक नहीं सकते जो भी रास्ते में आये चाहे वे औरते ही क्यों नहीं हो उन सब को डंडों से पीटते हुए सूरिवंशियों सीडियों पर बढ़ गए किन्तु वे उस गुस्से में भी परवतेश्वर के निर्देशों को भूले नहीं थे सिर्पर वार नहीं करना है उन्होंने ब्रंगावालों को घायल किया लेकिन किसी के प्राण नहीं लिए सूरिवंशियों के अन्वरत एवं अनुशासित हमले के सामने ब्रंगावाले टिक ना सके और पीछे हटने लगे बस कुछ समय की बात थी कि सूरिवंशी भवन के उपरी हिस्से तक पहुँच चुके थे प्रवतेश्वर को ये देखकर विचितर सा लगा कि वहां कोई नेता नहीं था ब्रंगावाले किसी अन्यमित भीड की तरह थे वो भी त्रासाज रूप से पूर्ण रोपे और अक्षमों की तरह जब तक सूरिवंशी सबसे उपरी तल पर पहुँचे वास्तों में सभी ब्रंगावाले भूमी पर पीड़ा से छट पटाते हुए पड़े हुए थे घायल किंतु जीवित और उसके बाद ही परवतेश्वर ने शोरगुल सुना अनेका अनेक ब्रंगावालों की पीड़ा से चीखने चिलाने की आवाज हो हलने के बीच भी भाय उत्पर ने कर देने वाले उसको लाहाल को इस पश्ट सुना जा सकता था ऐसी आवाजे मानो सेकडो शिशु हताशा में चीख रहे थे जैसे उनका जीवन उसी पर निर्भर था परवतेश्वर ने अत्यधिक विकट प्रकार के बलिदान के अनुष्ठानों के बारे में अफवाहें सुनी हुई थी जो ब्रंगावाले किया करते थे उसकी भयावहता की कलपना करते हुए किसी आशंका से वो उस द्वार की ओर दोड़ पड़ा जहां से वे आवाजे आ रही थी सेनापती ने पैर के एक ही धक्के से उस द्वार को तोड़ कर खोल दिया उसने वहाँ जो देखा उससे वो घ्रणा से सिहर उठा सिर कटे मोर का धर कक्ष के एक नीचे कोने में टंगा हुआ था और उसका बहा हुआ रख्त एक बरतन में कत्र था उसके चारों और कई औरते जमा थी सभी पीडा से छट पटाते हुए शिशों को पकड़े हुए थी कुछ शिशों के मुख पर रखत लगा हुआ था बायाकरांत परवतेश्वर ने डंडे को गिरा दिया और अपनी तलवार उठा ली अचानक ही उसके बाई योर से एक धुनली सी जलग दिखी इससे पहले कि वो कोई प्रतिक्रिया कर पाता उसे अपने सिर पर तीवर पीड़ा अनुभा हुई दुनिया अंधकार में हो गई भागीरत अपनी तलवार निकालते हुए चीख पड़ा सूरिवंशियों ने भी ऐसा ही किया जिस व्यक्ति ने परवतेश्वर को डंडे से मारा था उस पर वो अपनी तलवार से प्रहार करने ही वाला था कि एक इस्तरी चीखी कृपया ऐसा ना करें भागीरत रुप गया सपश्ट रूप से वो इस्तरी गर्वती थी वो ब्रंगा व्यक्ति अपने ढंडे को फिर से उपर उठाने ही वाला था कि वो इस्तरी फिर से चीखी नहीं भागीरत को ये देखकर आश्चरी हुआ कि उस व्यक्ति ने उस इस्तरी की बात मान ली अन्य ब्रंगा इस्तरियां पीछे की और उस घणासपद करमकांड को करने में अब भी जुटी हुई थी रुको भागीरत ने चीख कर कहा वो गर्वती इस्तरी भागीरत के पैरों में गिर गई नहीं नहीं हे वीर हे वीर राजकुमार हमें ना रोकें मैं विंती करती हूँ हे पुजारी ना प्ये क्या कर रही है उस ब्रंगा विक्ति ने कहा सुयम को अपमानित ना करें भागीरत ने उधर पुना देखा और वास्तविक अनुमान तक पहुचा वो भौचक्का था वही शुशु रो रहे थे जिनके मुँ में रक्त नहीं था उनके अंग पीडा दायक संताप से अकड़े हुए थे मानो उनके नन्हे शरीर को डरावनी ताकते नीचोड रही थी जैसे ही मोर का रक्त उस शुशु के मुँ में डाला गया वो शान्त हो गया भगीरत इस तब धोकर फुस्पुजाया ये क्या है कृपया ब्रंगा की पुजारी ने प्रात्ना की हमें अपने शिश्वों के लिए इसके आवशकता है इसके बिना वे मर जाएंगे मैं भीक मांगती हूँ हमें उनकी जान बचानी चाहिए भगीरत मोग खड़ा था आश्यरे चकित राजकुमार दिर्भद्र ने कहा सेनपती भगीरत ततकाल ही प्रवतेश्वर का परिक्षर करने के लिए जुग गया उसके हिर्दय की धड़कन चल रही थी लेकिन आणी कमजोर थी सूरिवंशियों हमें सेनपती को अयुराले ले जाने के आवशकता है जल्दी हमारे पास समय बहुत कम है अपने सेनपती को उठा कर सूरिवंशी बाहर के और दोड़ पड़े परवतेश्वर को चिकितसाले ले जाया गया आयुरुवती शल्य चिकितसाले से बाहर आई, चंदरवन्शी वैद्यों को प्रवतेश्वर के चोट से निपटने के बारे में कुछ ग्यात नहीं था आयुरुवती को अविलंबु बुलावा भीजा गया था, शिव और सती ततकाल उठ खड़े हुए आयुरुवती के मुख पर उदासी देखकर सती का हरदय डूब गया, वे कितनी जल्दी ठीक हो जाएंगे आयुरुवती, शिव ने पूछा आयुरुवती ने एक गहरी स्वास ली, प्रभू, डंडे से सेनापती के सबसे अहितकारी स्थल कनपटी पर प्रहार किया गया है, वे गंभीर रूप से आंतरिक रक्त स्राव से पीडित है, रक्त की हानी उनके लिए प्रानगा तक सिद्ध हो सकती है, शिव ने अपना सकती जिब तक रोगी अचेत हो, उस शल्य चिकित्सा में अंग विशेश पर पीड़ा हार को का प्रियोग किया जाता है, ताकि चेतना युक्तवेक्ति हमें अपनी हल्चल से मार्ग दर्शन दे सके, जब परवतेश्वर अचेत हैं, तब उनके मस्तिश्की की शल्य चिकित मेरे पास एक मात्र समाधान है प्रभू, आयुर्वती ने कहा, लेकिन मैं नहीं जानती कि वो काम करेगा भी या नहीं, हाँ हमें प्रयत्म करना चाहिए, आयुर्वती तेजी से अपने सहायकों को ढूमने चली गई, शिव चिंतित मुद्रा में सती की और मुड़ा, वो ज मारे पास अधिक मात्रा में सोमरस नहीं है, हम अयुराले में इसे नहीं रख सकते हैं, आ रहा है प्रभू, आयुर्वती ने धानस बदाया, मैंने मस्तरक को अपने निवास से लाने के लिए भेज दिया है, शिव जुझलाहट में फुप्खारा और परवतेश्वर के और मुड़ गया, बस थोड़ी देर रुके रही है मित्र, हम आपको बचा लेंगे, बस रुके रही है, हाथ में एक लकड़ी की बोतल पकड़े हाफता हुआ मस्तरक पहुझा, देवी तुमने सही तरीके से तयार किया है, हाँ देवी, आयुर्वती परवतेश्वर के उसकी श्वास को सहच करने के लिए लगा हुआ था, रक्त का स्राव बंध हो चुका है प्रभू, आयुर्वती ने कहा, अब उनके हालत बिगड़ नहीं रही है, सेनपती की नाक से जुड़े उपकरण को देखकर शीव पूरी तरह से हिल गया था, पर वतेश्वर जैसे व पर वतेश्वर अपने आप स्वास नहीं ले सकते हैं, यदि हम इस उपकरण को हटाते हैं तो वे मर जाएंगे, तो फिर आप उनके मस्तिश्क का उपचार क्यों नहीं करती, मैंने आपको बताया था ना प्रभू, कि रोगी की अचेता वस्था में मस्तिश्क की शले चिकि नहीं की जा सकती, ये बहुत ही जोखिम भरा है, मेरे उपकरणों से उनके किसी महतबून कारपणाली को हानी पहुच सकती है, सुमरस, उसने रगत स्राव तो बंद कर दिया है प्रभू, उनकी इस्तिती अब इस्तिर है, लेकिन ऐसा नहीं लगता कि वो उनके मस्तिश्क का उपचार कर रहा है, अब हम क्या करें, आयुर्वती चुप रही, उसके पास कोई जवाब नहीं था, कम से कम ऐसा जवाब जो व्यवहारिक हो, कोई न कोई तरीका तो अवश्य होगा, परोग शुरूप से एक संभावना है प्रभू, आयुर्वती ने कहा, संजीवनी व्र व्रक्ष, वो यहां नहीं होता है प्रभू, वास्तों में ये व्रक्ष हिमाले की तलहटी में प्राकृतिक रूप से पाये जाते हैं, मेलुहा में हमने उसके उद्यान लगाए हैं, लेकिन उसे प्राप्त करने में महीनों लग जाएंगे, और जब तक उसे यहां लाएंग लग रहा था कि जब परवतेश्वर अहुराले में अपनी मृत्य से लड़ रहा थे तब नंदी उसे बाहर चलने के लिए कह रहा था, लेकिन वो जानता था कि नंदी नीलकंड का निकट मित्र था, सबसे महातपूर बात ये थी को एक इस्तर दिमाग वाला व्यक्ति था, यदि वो उसे कहीं जाने के लिए कह रहा था, तो अवश्य कोई महातपूर बात होगी, भगीरत नंदी के पीछे चला गया, भगीरत अपने आश्चरे को छुपा नहीं सका जिम नंदी उसे ब्रंगा वालों की भवन मिले गया, ये क्या हो रहा है प्रधान अधिपती, प्रणगा वालों की हड़ियां उबरी होई थी, चेहरा बेदाग था और अपने दूबले पतले शरीर पर उसने कलफ लगी सफेद धूती लपेट रखे थी, साथ ही वो एक दूधिया रंग का अंगवस्तरम भी कंदे पर डाले हुए था, उसके चेहरे के भाव ऐसे थे ज रोकना चाहते हैं, वो एक सहज भूल थी, हमारी हार्दिक चमायाचना स्विकार करें, तुम समझते हो कि तुम्हारे अबराद स्विकार कर लेने और चमा मांग लेने से सेनापती के जीवन की रक्षा हो जाएगी? नहीं, जीवन की रक्षा नहीं होगी, मैं जानता हूँ, उन्होंने अटल विश्वास से मेरे समूचे कबीले की रक्षा की है, उन्होंने मेरी पत्नी और मेरे अजन में शिशु की रक्षा की है, ये उनका एक बड़ा रिणभंपर है, जिसे हमें चुकाना ही है, चुकानी की बात ने भगीरत को और अधिक रोधित कर दिया, तुम समझते हो कि तुम्हारा ये घ्रणासपद स्वण ने तुम्हें इस कुकर्म से बचा लेगा, तुम मेरे शब्दों को ध्यान से सुनो, यदि सेनापती को कुछ भी होता है, तो मैं स्वयम यहां आकर एक एक करके तुम सबको माड़ा लूगा, एक एक को, समझे तुम, किलो स्वार्ण रखा हुआ है, लेकिन इससे हम अपने दुख से मुक्ति नहीं खरीच सकते, जीवन से महात्पोर कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं, आप इस बातका आर्थ तभी समझ पाते हैं, जब प्रतिदिन मृत्यों का सामना करते हैं, भगीरत ने कुछ नहीं कहा, दिवोदास आगे बोला, सेनापती प्रवतेश्वर एक वीर एवं सम्मानिय वेक्ति है, उनके लिए मैं अपनी वो प्रतिग्या तोड़ दूँगा, जो मैंने अपने पूरवजों के नाम पर ली थी, चाहे वो मेरी आत्मा को जीवन भर लानत देता रहें, भगीरत ने त थैली को संदे की दृष्टी से देखा, ये क्या है, आपको ये जाननी की आवशकता नहीं है कि ये क्या है, राजकुमार, आप बस जान लें कि सेनापती प्रवतेश्वर की रक्षा करेगा, ये क्या है, आयुर्वती उस रेशम की थैली को देख रही थी, जो भगीरत ने अभी अभी दी थी, इससे कोई अंतर नहीं पढ़ता, भगीरत ने कहा, उनकी कनपटी और नासा पुटो पर लगा दे बस, संभवतेया इससे उनकी जान बच जाए, आयुर्वती ने अपनी तेवरी चड़ाई, देवी आयुर्वती प्रयास करने में हानी ही क्या है, भगी प्रवती तक्टकी लगा कर भगीरत को देखती रही, उनके मन में सैक्रो प्रश्न उभर रहे थे, लेकिन उसे सर्वप्रथम वही कारे करना था जो उस पश्ट था, वो भली बाती जानती थी कि वो ले परवतेश्वर की जीवन की रक्षा करेगा, परवतेश्वर ने धीम ने से अपने आखे खोली, आउसकी स्वास आस्तिर थी, मितर शिवन धीरे से कहा, प्रभू, उठने का प्रयास करते खोए परवतेश्वर भी बुस्पुसाया, नहीं उठियो मत, परवतेश्वर को हलके से लिटाते हुए शिवन ने कहा, आपको आराम क्या शक्ता है, आप सशक्त नित्रत्व करने वाले हैं लेकिन उतने भी शक्तिशारी नहीं परवतेश्वर फीकी सी मुस्कान मुस्कुराया शिव जानता था वो प्रश्ण जो सेनपती के मन में सबसे पहले आएगा सभी ब्रंगा वाले सुरक्षित हैं आपने आसाधारा कार किया है मित्र मैं नह प्रवती भयाना कर्मकान चल रहा था उसके बारे में मत सोचे मित्र इस समय आपको आराम करने के आवशक्ता है आईरुवती ने कठोर आदेश दिया है कि कोई विग्ण ना डाला जाए मैं आपको एकांत मैं केला छोड़ दूँगा आप थोड़ा सोने का प्रयास करें आन प्रवतेश्वर को निर्णय लेने देंगे कि क्या करना चाहिए मैंने सुना है कि उनको कनपटी पर चोट लगी है और आंतरिक रक्तस्राव भी हो रहा था हां भगवान अग्मीदेद दया करें वो तो घहा तक हो सकता था हां लेकिन ब्रंगा वालों की किसी आउशदी ने उनके प्रधान दिवोदास ने दी थी उसका काशी में आगमन कुछ घंटे पूर भी हुआ और तब ही उसने इस घटना के बारे में सुना बहुत दयालू प्रतीत होता है आनंदमई ब्रंगा के प्रधान में रुची नहीं रखती थी क्या परवतिश्वर जाग गए हैं हा आनंदमई खिलकिला कर हस पड़ी मुझे शमा करना मेरे भाई मुझे तुमसे पूछना चाहिए था भगीरत ने एक नाठी मुद्रा बनाई कोई तुमारे भाई को चोट नहीं पहुचा सकता वो चंद्रवंश्यों का सबसे प्रतापी योद्धा है किसी ने भी तुमें च भवतेया आहत मिलेगी आनंदमई ने सहमती में सिरह लाया जैसे वो प्रवतेश्वर के कख्ष में गई आयुर्वती तभी दूसरे कख्ष से बाहर आई राजकुमार हाँ देवी आयुर्वती भगीरत ने नमस्ते करते हुए पूछा प्रभु नीलकंठ और मुझे आपसे राजकुमार आपने वो औशदी कहां से प्राप्त की ब्रंगा वालों से शिव ने कठोरता से भगीरत की आँखों में देखा भगीरत अनुमान लगा सकता था कि निलकंठ को उसके शब्दों पर विश्वास करने में समस्या रही थी मैं जूट नहीं कह रहा हूँ को जब और फीर क्या है मुझे पता चल चुका है कि वो संजीवनी व्रक्ष की छाल से बनाई गई थी लेकिन किसी संजीवनी आउशदी के साथ समस्या यह है कि भे बहुत तेजी से खराब हो जाती है जब तक कि उसे किसी जीवित संजीवनी व्रक्ष से ताजा ताजा ना बना लिया गया हो इसका उपयोग नहीं किया जा सकता यह उशदी इस्थिर की हुई थी वो एक मिश्रण के रूप में थी हम उसका उपयोग कर सकते थे मुझे शमा करें देवी गई वो व्रक्ष केवल नर्मदा नदी के दक्षण में उकता है नागाओं के छेत्रा दिकार में आयोध्या के राजकुमार पर तुशारा पात हो गया वो जानता था कि निलकंट क्या सोच रहे थे प्रभू मुझे वो आशदी ब्रंगा के प्रधान दिवदास से मिली थी मैं अयोध्या की सौगंद खाकर कहता हूँ मैं अपनी प्यारी बहन की भी सौगंद खाकर कहता हूँ मेरा नागाओं से कोई लेना देना नहीं है शिव लगातार भगीरत को घूरे जा रहा था मैं दिवदास से मिलना चाहता हूँ प्रभू आप मेरा विश्वास करें दिवदास को बुलाएं शिव ने कहा मुझे पता चला है प्रभू की समराट अथितिक्व ने पहले से ही दिवदास को कल प्राता आपकी सेवा में उपस्तित होने का आदेश दे दिया है शिव ने भगीरत को घूरा उसके आँखे थोड़ी संकुचित हुई मैं दिवदास के यहां आने का प्रबंध अभी इसी समय करता हूं प्रभू भगीरत ने कहा और कक्षित से बाहर के और दोड़ पड़ा प्रवतेश्वर की शया के निकट आनंद मैं चुपचाब बैठी थी सेनपती गहरी नींद में थे स्वास धीमे धीमे चल रही थी राजकुमारी ने प आप हैं तो एक मुनश्य ही जैसे किसी सहच प्रवर्ति से चालित हो प्रवतेश्वर ने अपना हाथ खेच लिया वो नीद में कुछ बुद बुदाया उसका स्वर स्पष्ट नहीं था कि आनंद मैं के कानों तक पहुँच सके वो सामने की और जुकी मैं अपनी प्रतिग् दश्रत प्रतिग्या ये नाम उस प्रतिग्या को दिया गया था जो प्रभु राम ने कभी पिता से ली थी ये उस वचन को कहा जाता था जिसे कभी नहीं तोड़ा जा सकता था आनंद मैं ने अपना सिर हिलाया और गहरी स्वास छोड़ी प्रवतेश्वर एक बार फिर अभी नहीं तोड़ूगा अपनी प्रतिग्या आनंद में मुस्कुराई हम देखेंगे प्रभु तकाल ही जुक कर निलकंट के पाउँ छूते हुए दिवदास पुला आयुश्मान भव दिवदास शिव ने उसे लंबी आयू का आशिरवात देते हुए कहा आप से मिलने क इतना बड़ा सम्मान मुझे मिला है प्रभू हमारे बुरे दिन बीद गए आप तो हमारी सारी समस्याओं का समधान कर देंगे हम अपने घर जा सकते हैं घर जाना चाते हो तुम अभी भी घर जाना चाते हो ब्रंगा मेरी आत्मा है प्रभू यदि महामारी नहीं पहली होत शिव ने तेवरी चड़ाई उस बिंदू पर आने से पहले जो उसकी चिंता का विश्य था तुम्हें एक अच्छे वेक्ति हो दिवोदास तुमने मेरे मित्र की जान बचाई है यहां तक कि अपना जीवन खत्रे में डाला यह तो सम्मान की बात थी प्रभू वहाँ जो कुछ भी हुआ मुझे पता है सेनापती परवतेश्वय ने मेरे कबीले के लोगों की अटल मृत्यू से रक्षा की है हमें उनके लिए कुछ तो करना ही था और इसके लिए मैं कोई भी मूली चुका सकता था यह तो तुम पर निर्भर करता है मित्र जब तुम इसका उत्तर दो तो अपनी आचार सन्हिता को याद रखना दिवोदास ने तेवरी चड़ाई तुम्हें नागाओं के आशदी कैसे प्राप्त हुई शिव ने पूछा दिवोदास जम गया मुझे उत्तर दो दिवोदास शिव ने धीमे से पूछा प्रभू मैं जानता हूँ कि वो अफशदी केवल नागाओं दोरा बनाई जा सकती है प्रश्ण ये है दिवोदास कि तुम उस तक पहुँचे कैसे दिवोदास निलकंट को जूट नहीं बोलना चाहता था फिर भी वो सच बोलने से भैबीत था दिवोदास सच बताओ शिव ने कहा मुझे सबसे अधिक रोध जूट बोलने पर आता है सच बोलो मैं तुम्हें वचन देता हूँ कि तुम्हें कोई हानी नहीं होगी मुझे केवल नागा लोग चाहिए प्रभू मैं नहीं जानता कि मैं ऐसा कर सकता हूँ या नहीं मेरे कबीले वालों को प्रतेग वर्ष इस आवशदी की आवशदी की आवशदी पड़ती है कुछ दिनों की देदी से कैसी अववस्था फैल जाती है वो तो आपने देखा ही है वे सब इसके आभाव में मर जाएंगे प्रभू मुझे बताओ कि ये घ्रणित लोग कहा मिलेंगे मैं तुम्हें वचण देता हूँ कि प्रतेग वर्ष मैं तुम्हें आवशदी दूँगा प्रभू ये मेरा वचण है दिवदास तुम्हें सदय वो आवशदी मिलती रहेगी यदि शेष जीवन भर मैं एक मात्र यही कारे करता रहूं तब भी आवशदी के आभाव में तुम्हारे कबीले का कोई भिवक्ती मरने नहीं दिया जाएगा दिवदास जिजका फिर निलकंठ से जुड़ी दंतकता में उसकी आस्था ने उसे अंजान भै को जीत लिया मैं किसी नागा से कभी नहीं मिला प्रभू हम में से अनेग लोग ऐसा मानते हैं कि उन्होंने ब्रंगा राजे को शापित किया हुआ है हमारे देश में प्रतेक वर्ष ग्रिश मृतों में निरफवाद महामारी फैलती है एक मात्र आउशदी जो हमारे जीवन की रक्षा करती है वो वही आउशदी है जो नागा लोग हमें देते हैं राजा चंद्रकेतु नागाओ को अवर्णी ये मात्रा में स्वर्ण एवं असंख्य आद्मियों की आपूर्ती करते हैं बदले में वे उन्हें आउशदियां देते हैं शिव भुचक का रह गया तुम्हारे कहने कार्थ है कि राजा चंद्रकेतु नागाओं के साथ सौधा करने के लिए विवश है वे उनके बंधक है वे एक धर्मात्मा राजा है प्रभू यहां तक कि हम जैसे कुछ लोग जो वहां से बच निकले हैं और ब्रंगा के बाहर शर्णरार्थी बने हुए हमारे राजा उन्हें भी जीवन यापन करने के लिए स्वर्ण देकर साहता करते हैं हम परतेक वर्ष यही औशदी लेने के लिए ब्रंगा राजी में जाते हैं शिव चुपरहा दिवदास के आँखों में थोड़ी सी नमी थी हमारे राजा एक महान विक्ति है प्रभू उ मेरी सूचना के अनुसार वे स्वयम और कुछ उनके विश्वासी सलाकार है प्रभू कोई अन्य नहीं मेरे शुशु के जन्मे के बाद हम ब्रंगा राजी के लिए रवाना होंगे मेरे साथ तुम्हें चलना होगा प्रभू दिवदास चौकर चीख पड़ा हम अपनी भू को ढूरना ही होगा दिवदास ने शिव पर गहरी दृष्ट जाली वह तूटा हुआ और चक्राया सथा मेरा विश्वास है कि मैं सहायता कर सकता हूं शिव ने कहा क्या यह जीवन जीने योग्य है प्रतेक वर्ष हताशा की हद तक आउशदियों के लिए भीक मांगना यह ना जानते हुए कि तुम्हारे कबीले को क्या व्यमारी है। हमें समस्या क cash करना है मैं यह कर सकता हूँ लेकिन तुम्हारी सहायता के बिना नहीं प्रभू दिवदास सोचो मैंने सुना है कि मोर के रख्त के कई अन्य दुश प्रभाव होते हैं क्या हुआ होता यदि तुम नागाओं के अफशदी लेकर समय पर नहीं पहुचे होते तुम्हारे कबीले का क्या हुआ होता तुम्हारी पत्नी तुम्हारा अजर्मा बच्चा क्या तुम इस समस्या का समधान सदैव के लिए नहीं करना चाते दिवदास ने धीमे से सहमती में सिरह लाया तो फिर मुझे अपने राजज्य में ले चलो हम तुम्हारे प्रजा को और ब्रंगा की भूमी को नागाओं के चंगुल से मुक्त करा देंगे ठीक है प्रभू मैं सौगंद खाकर कहता हूँ कि मेरा नागाओं से कोई लेना देना नहीं है प्रभू भगीरत ने कहा उसका सिर्जुका हुआ था नंदी जो शिव के कक्षे के द्वार पर खड़ा हुआ था वो सहान भूती पूर्वक राजकुमार भगीरत को देख रहा था मैं सौगंद खाता हूँ प्रभू मैं आपके विरुद कभी नहीं जा सकता भगीरत ने कहा कभी नहीं मैं जानता हूँ शिव ने कहा मैं आप पर फिर कभी संदेह नहीं करूंगा प्रभू भगीरत बोला शिव ने भगीरत को अपने निकट खीच कर गले लगा लिया अपनी उपस्तिति से हम पर क्रपा करने के लिए एक बर पुना धन्यवाद मुनिवर मिलूहा की प्रदान मंतरी कनकला ने महार्शी ब्रगू के चरणों को इसपर्श करती हुए कहा मुझे अब आग गया दे आईश्मान भव पुत्री ब्रगू ने हलके से मुस्कराते हुए कहा मिलूहा की राजधानी देवगिरी में एकांध प्रिय महार्शी के अचानक आगमन पर कनकला अचंबित थी लेकिन उनके समराण दक्ष थोड़े भी अचंबित नहीं लग रहे थे कनकला जानती थी कि सबतरशी उत्राधिकारी को रहने के लिए किनकिन वस्तू के आशकता थी इसलिए उसने उनके कष्ट को ठीक हिमाले की उस गुफा की भाती तयार किया था जहां महार्शी ब्रगू निवास करते थे सिवा एक पत्थर की शया के जिस पर अभी महार्शी बैठे हुए थे कोई अन्यवस्तू वहां नहीं थी पहाडों की कष्टकारी ठंड और नम वातावरान जैसी अनुरूपता देने के लिए जमीन और दिवारों पर ठंडे जलका छिड़काव किया गया था सभी खड़कियों पर मोटे मोटे परदे डालकर सूरी के प्रकाश को मध्यम कर दिया गया था फलों से भरी हुई एक टोकरी उस कक्ष में रग दी गई थी महार्शी मात्र उसी का भोजन करते थे और सबसे महात्वपूर्ण भगवान ब्रह्मा की एक मोर्ती कक्षी की एक दीवार के कोने में उत्तर दिशा में थापित कर दी गई थी महार्शी भ्रगु ने कनखला के वहां से चले जाने के प्रतिक्षा की और फिर वे अपने शांत सुमधुर स्वर में दक्ष से बात करने के लिए मुड़ गए क्या आप निश्चित रूप से ये कह सकते हैं राजन दक्ष धर्ती पर बैठे हुए थे महार्शी भ्रगु के चड़नों में हा मुनिवर ये मेरे पौत्र के लिए है इस दुनिया में मैं इतना अधिक निश्चित किसी अनिवस्तू के लिए नहीं हुआ हूँ ब्रगु के मुख पर हल्की सी मुस्कान फैल गई किन्तु आखों में अपरसनता ही जलक रही थी राजन मैंने देखा है कि अपने संतान मोह के कारण काई राजा राश्च्र करप्रती अपना धर्म बुला देते हैं पर मैं आपसे आशा करता हूँ कि आप पुत्री मोह में अतिधिक अनुरागी होकर भी राश्च्र करप्रती अपने कर्तव्यों को नहीं बुलाएंगे नहीं मुनिवर सती मेरे लिए इस दुनिया में सबसे महातपूर्ण है लेकिन मैं अपने धे के लिए अपने कर्तव्यों को नहीं भूलूँगा अति उत्तम राजन यही कारण था कि मैंने आपके समराड बनने का समर्थन किया था मैं जानता हूँ मुनिवर धेय से अधी कुछ भी महातपूर्ण नहीं होता भारत से अधी कुछ भी महातपूर्ण नहीं है राजन कि आप ऐसा नहीं सोचते हैं कि आपके दामाद इतने मुद्धिमान हैं कि जब वे उसे देखेंगे तो प्रश्ण नहीं पूछेंगे नहीं मुनिवर वे मेरी पुत्री से प्रेम करते हैं वे भारत से प्रेम करते हैं वे उद्देश को हानी पहुचाने वाला कोई कार्य नहीं करेंगे वासुदेवों ने उन्हें प्रभावित करना प्रारंब कर दिया है राजन दक्ष इस्तब्द रहें गया कि उसे कोई शब्द सूजा ही नहीं भ्रगु ने अनुभव किया कि इस वारता को आगे बढ़ाने का कोई लाब नहीं नहीतार्थों को समझने के लिए दक्ष सरल मना थे उन्हें उस धेये के लिए स्वयम ही संगर्ष करना होगा यदि आपका मत यही है तो फिर कार्या को आगे बढ़ाएं महार्षी ने कहा लेकिन आप किसी भी प्रशने का उतर नहीं देंगे कि वे कहां से आए किसी को भी नहीं ये स्पष्ट है ना दक्ष ने सहमती में सिरह लाया वो महार्षी भ्रगु के शिव एवं वासुदेवों से जुड़े उस कथन से अभी भी इस्तब्ध थे अपनी पुत्री को भी नहीं राजन भ्रगु ने कहा जैसी आपकी आगया मुनिवर भ्रगु ने सिरह लाया उन्होंने गहरी स्वास ली ये उन्हें परिशान कर रहा था दक्ष को अपनी विरासत की रक्षा करने के लिए कड़ा संगर्श करना पड़ा ये आवश्यम भावी था भ्रगु का मानना था कि भारत का भवशी ही दाओं पर था वैसे किसी भी हालत में डरने वाली कोई बात नहीं है मुनिवर दक्ष ने चतुराई से कहा जैसा वो स्वयम महसूस नहीं कर रहा था ब्रहस्पती के साथ चाहे जो भी हुआ हो गोपनियता सुरक्षित है वो सैक्डो वर्षो तक जीवित रहेगा भारत सम्रद्ध होता रहेगा और विश्व पर साशन करता रहेगा ब्रहस्पती मूर्ख था भ्रगु ने कहा उसका स्वर तीखा हो रहा था वस्तुता इससे भी हदिक कहा जाए तो संभवताया वो देश द्रोही था दक्ष ने कुछ नहीं कहा सदैव की तरह वो भ्रगु के क्रोध से भैवीत था भ्रगु शान्त हो गया मैं विश्वास नहीं कर सकता कि मैंने अपनी शिश्या तारा का उससे विवाह तक करने का मन बना लिया था उस बेचारी बच्ची का जीवन बरवाद हो गया होता तारा कहा है मुनिवर मैं आशा करता हूँ कि वो सुरक्षित और प्रसंड है वो सुरक्षित है मैंने उसे प्रभुरुद्र के देश में रखा है उन में से कुछ लोग मेरे प्रती सच्चे बने रहे किन्तो प्रसंडता की जहां तक बात है ब्रगु ने ठकावर्ट से अपना सीर हिलाया वो अभी भी उससे प्रेम करती है मुर्खता वश हाँ तब भी जब वो जीवित नहीं है ब्रहस्पती के संबंध में बात करने का कोई अर्थ नहीं है दक्ष ने कहा अनुमती देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद मुनिवर हर्दय की गहराई से मेरा बहुत-बहुत धन्यवाद ब्रगु ने सीर हिलाया और नीचे जुकते फे फुस-फुसा कर कहा सावधानी बढ़ते राजन युद अभी समाप्त नहीं हुआ है ये ना सोचिक ही आप एक मात्र ऐसे हैं जो निलकंठ का उपयोब कर सकते हैं अध्याय साथ प्रसव पीडा दशाओ मेग घाट पर राजिसी प्रांगण के एक किनारे पर शिव खड़ा हुआ था अपने अन्य प्रमुक कुलीन सदस्यों के साथ उनके पास ही महराज दिलीप और अथितिग्व खड़े थे काशी के नागरेक उस प्रांगण से दूर खड़े हुए थे वे बहुत उत्साहिद नहीं थे जबसे निलकंठ ने उस नगर को अपना आस्थाई निवास बनाया था तब से निरंतर उनका नगर आकरशन का केंद्र बना हुआ था जिसके कारण अब उन्हें आदत सी पड़ चुकी थी काशी के कूटनी दग्यों के लिए वो एक व्यस्त दिन था दिलीप का आगमन प्राताकाल ही हुआ था स्वदीप के समराट के लिए सभी मानकिये सिष्टाचारों का पालन किया गया था उसी के अंतरगत राजिसी प्रांगर के उपर एकल श्वेत पताका जिस पर नव चंद्र बना हुआ था उसे लगा दिया गया था अब भारत के समराट दक्ष के प्रतिक्षा कर रहे थे शिष्टाचार प्रकरिया बहुत जटिल थी अंतता ये निरने ले आ गया कि लाल सूर्यवंशी पताका राजिसी प्रांगर के सबसे उच्चस्थ स्थान पर लगाई जानी चाहिए आखिरकाल नीलकंठ ने दक्ष को भारत का समराट घोशित कर दिया था दिलेप की सम्वेदन शीर्ता का समान करते हुए काशी के शिष्टाचार अधिकारियों ने चंद्रवंशी पताका को भी प्रांगर में सूर्यवंशी पताका से थोड़ा नीचे की और लगा दिया था शिवकों निस्वंदे इन समारोहों से कोई लेन देना नहीं था वो नदी के उस पार बने आस्थाई नवागार्ट के मजदूरों में रुची ले रहा था जहां दिवोदास के नेतरत्व में ब्रंगा के लोग पिछले तीन महीने से जी जान से काम में जुटे हुए थे गंगा की लहराती धारा के पूर्वी हिस्से में निवास ना करने के अंधविश्वास के कारण वो इस्थान ब्रंगा लोगों के काम करने के लिए प्राकरतिक रूप से सरवाधिक सुरक्षित था वो एक विशेश प्रकार के जल्पोत का निर्मान कर रहे थे जो ब्रंगा के नदी के आरपार बनाए गए विशालकाय द्वारों को पार कर उनकी भूमी में प्रवेश कर सकता था शिव इसकी कलपना नहीं कर सकता था कि गंगा जैसी चोड़ी नदी के आरपार कैसे बांध बनाया जा सकता है लेकिन दिवदास ने कहा था कि उन विशेश प्रकार के जल्पोतों क्या वशकता होंगी शिव को याद था कि शंशेई अथिथिक्व ने ब्रंगा वालों की इस योजना का विरोध किया था उसने कहा था मात्र इसलिए कि आप कलपना नहीं कर सकते इसका ये अर्थ नहीं कि वो अस्तित्व में नहीं है लेकिन अतितिक उन्हें इस कारे के लिए ब्रंगा वालों को पूरवी घाट पर राजभवन या उनके मैदानों का उप्योग कर लेने से मना कर दिया था इसलिए ब्रंगा वाले एक खतरनाक हाल ही में सूखे नदी के तट पर काम कर रहे थे दिवदास ने निलकंट को जैसे ही वचन दिया कि वो उनके साथ ब्रंगा देश को जाएगा ठीक उसी के दूसरे दिन से कारे आरंब कर दिया गया दिवदास अपने वचन का पका है वो एक नेक आदमी है अंतता दक्ष के जलियान के घाट पर रुखने की आहट ने शिव को फिर वर्तमान में लाकर खड़ा किया था उन्होंने देखा कि सीड़ियों को रसी वाली गिर्री से नीचे किया जा रहा था राजिस्ती सिटाचार आदी के बारे में सोचे बिना ही दक्षत्वरित गती से मार्ग पर उद्रा और भागता सा शिव की ओर बढ़ा उसने जुक कर अभिवादन किया और हाफते हो पूछा पुत्र हुआ है प्रभू भारत के समराट का स्वागत करने के लिए शिव उट खड़ा हुआ उसने एक आपचारी नमस्ते किया और मुस्कुराता हुआ बोला हमें भी पता नहीं है महराज जन्मी की बेला कल तक ही आप आएगी ओ अती सुन्दर तब फिर मुझे देरी नहीं हुई मैं बहुत डरा हुआ था कि आनंद भरा दिन नहीं देख पाऊंगा शिव ठाहा का मार कर हस पड़ा ये कहना बहुत कठिन था कि कौन अधिक रोमान चित था पिता या पिता महा आपको पुर्णा देखकर बहुत प्रसनता हो रही है पूर्वक जी अपनी कूर्शी से उठकर उस अंधे वेक्ति के पाऊंच होने के लिए जुकते हुए शिव ने कहा था बलकि उन्होंने विकर्म से आशिरवात की इच्छा भी प्रकट कर दी थी पूर्वक समराठ दक्ष के काफिले के साथ काशी आया हुआ था वो ततकाल पीछे हड़ गया जैसे उसे इंद्रिय अबोध हो गया कि शिव क्या करने वाले थे नहीं नहीं प्रभू आप नील आशिरवात प्राप्त करने के अधिकार से आप मुझे बंचित नहीं कर सकते अता आप कृपया शिगरता करे इतनी देर जुके रहने से मेरी पीठ में दर्द होने लगा है शिव के सिरपर अपना हाथ रखते हुए पूरवक हांस पड़ा आपको को इनकार नहीं कर सकता है आईश्मान भवा दिरगायू होने का आशिरवात पाशिव संतुष्ट खड़ा हो गया तो अब आप अपने पुत्र के साथ समय बिताना चाहते हैं जी हाँ प्रभू किन्तो हम एक बहुत ही संकट पूर्ण यात्रा पर जाने वाले हैं क्या आप इस बारे मिनिश्चित हैं कभी मैं भी एक युद्धा था प्रभू मैं अभी तक बलवान हो यदि कोई नागा मेरे सामने आ खड़ा हो जाए तो मैं उसे मार सकता हूँ शिव मुस्कुराया द्रपकु की और मुर्ते पे उसकी भौहें उठी अपने हाथ से संकेत देते हुए कि वो उसकी सुरक्षा क करेगा द्रपकु भी मुस्कुराया मेरे बेटे ऐसा मत समझो कि मुझे इंद्रिय बोध नहीं कि तुम क्या कह रहे हो पूर्वक ने कहा चाहे मैं अंधा हूँ लेकिन तुमने मेरा हाथ पकड़कर ही तलवार घुमाना सीखा है मैं अपनी रक्षा कर लूँगा और तुम् कि तो आज उतमें फिर से वही उत्साह जलकने लगा था आप अपने पुत्र को भूल जाये पूर्वक जी शिव ने कहा आपको अपना अंगरक्षक बनाकर मुझे अती प्रसंदता होगी मुझे डर लग रहा है शिव अपनी कक्ष में सती शया पर लेटी हुई थी एक थाल करने का ये अर्थ नहीं था शिव निकट आया और मुस्कुराया मेज पर थाली रखने के बाद उसने सती के मुख पर लाट से हाथ फैरा मैं जानता हूं मैंने हट की है कि आयरुवती ही प्रसव का परिवेक्षन करें वो विश्व में सबसे अच्छी वैद है कुछ भी अस्विकारों को पीड़ा देता है ऐसे सिध्धांत पर क्यों विश्वास करो जो दुख दे तुमने अपनी और अपने शिशु की दिखभाल करने के लिए वो सब कुछ किया है जो किया जाता है अब आस्था रखो सती चुप रही उसकी आँखों में अभी भी उन अनिष् पूरवभासों की परचाई जिल मिला रही थी जो से अनुबूत हुई थी शिव ने सती के मुख पर पुना हाथ फेरा प्रियो मेरा विश्वास करो तुम्हारी ये चिंता तुम्हें कोई साहता नहीं देगी सकारात्मक और सुकारी सोचो हमारे बच्चे के लिए सबसे देटी पैदा होगी अरे हां इसके बारे में तो मैं भूली गई थी सती मुस्कुराई लेकिन मुझे पता नहीं क्यों ऐसा अनुभाव हो रहा है कि बेटा होगा नहीं शिव हसा सती भी सात में हसी और उसने शिव के हाथों से अपना मुख सटा दिया शिव ने रोटी प्रमों के मद्य से अस्थ होता हुआ सूरी दिखाई दे रहा था लाल बुलवा पत्थर और भी अधिक चमक रहा था जिससे विसमेकारी प्रिणादायक पातावरण बन रहा था आप क्या सोचते हैं वासुदेव ने पूछा मैं किसी वस्तूप पर तब तक विश्वास न नेती है इसमें कोई संदे नहीं है शिव ने पंडित के और भी कुछ बोलने के प्रतिक्षा की जब नहीं बोले तो शिव ने पुना कहा आपने मेरे प्रश्ण का उत्तर अभी भी नहीं दिया क्या सचमुछ ही पूर्व जीवन के पाप होते हैं जिनके लिए हम इस जीवन में दुख पाते हैं मैंने आपके इस प्रश्ण का उत्तर नहीं दिया क्योंकि मेरे पास इसका उत्तर नहीं है किन्तो यदि लोग इस बात पर विश्वास करते हैं कि उनके पूर्व जीवन के पाप उन्हें प्रभावित करेंगे तो क्या वे कम से कम इस जीवन में एक पाका मार कर हस पड़ा वो भूल गया था कि पंडित उसके मन की सोची हुई बात को सुन सकता था और वो भी पंडित के मन की बात को सुन सकता था यह कैसे होता है ऐसा कैसे है कि मैं आपके मन की बात सुन सकता हूं ये सच में सीधा सा विज्ञान है, रेडियो तरंगों का विज्ञान, ये सिधान्त नहीं है, पंडित मुस्कुराया, ये निश्चिती सिधान्त नहीं है, ये एक तथ्य है, जिस प्रकाश आपको देखने में सहायता करता है, उसी तरह रेडियो तरंगें आपको सुनने में स यात्रा करती हैं और कम दूरी तक ही जा पाती है रेडियो तरंगे तीवर गती से दूर तक प्रकाश की भाती यात्रा कर सकती है शिवक अपने काका की बाद याद आई जिनके बारे में उसे सदैव यही लगता था कि वे उसके मन की बात सुन लेते थे जब वो किशोर था को प्रसिक्षन देने में सफल रहे हैं कि वे इन रेडियो तरंगों को सुन सके इसके इसके लिए सालो अभ्यास करना पड़ता है इसलिए हमें आश्यर हे हुआ है कि आप यह बिना किसी अभ्यास कहीं कर लेते हैं मैं भाग शाली हूँ ऐसा मेरा अनुमान है इसमें भाग की बात को इस पश्ट रूप से रेडियो तरंगों के रूप में प्रियास के आवशकता होती है कई लोग अंजाने में बिना प्रसिक्षन के ही कर लेते हैं किन्तु रेडियो तरंगों को पकड़ना और दूसरे के मन की बात को पड़ना ये पूरी तरह से भिन होता है ये सरल ही है हमें शक्तिशाली प्रेशकों की सीमा में रहना होता है मंदिर आप असाधरान बुद्धिमाने निलकंट पंडित मुस्कुराया हां मंदिर हमारे प्रेशकों की भाति कारे करते हैं इसलिए मंदिर जिनका हम उपयोग करते हैं वे कम से कम 50 मीटर के उचाई के होते हैं जो भी हमारे मध्य हो रहे है वारतला आपको सुनना चाहे और बहुत ही कम वासुदेव होंगे जो हमारे समय के संद्रक्षक महान निलकंठी की बाते ना सुनना चाहे शिव के तेवरियां चड़ गई पंडी जो कह रहे थी यदि वो सच था तो वो पूरे भारत वर्ष में कि किसी भी वासुदेव से बात कर सकता था मगत के वासुदेव पंडित कृपा कर ये बताएं कि आपके कहने का क्या आर्थ है कि लोग बुराई में आ सकते होते हैं शिव ने बहुत जोरदार ठाहा का सुना ऐसा प्रतीत हुआ कि वह स्वर थोड़ी दूर से आ रहा था मगत क नरसिंग मंदिर के वासुदेव ने कहा आप अत्यधिक प्रतिभावान और चतुर हैं प्रभुनीलकंट शिव मुस्कुराया हे महान वासुदेव मुझे इस खुशामत के बजाए आपके उत्तर की प्रतिक्षा है चुप्पी उसके बास शिव ने मगत से आता हुआ अत्य किक्षंच से क्या लेना देना है मैंने पूछा था कि लोगों को बुरायी से आ सकती क्यों रखनी चाहिए इसका लेना देना है इसका उस sådhast多少 हैसका उपसिद्धांथ गाल वो ये है कि हम में से प्रतेग का ये उत्तरदाइत हुए है कि हम सब अपने अंदर इश्वर को ढूणे नहीं मित्र ये तो सदाचार है मैंने पूछा कि इसका उपसिध्धान्त क्या है मैं समझ नहीं पाया पंडी जी प्रतेग वस्तु को संतुलन के आवशक्ता होती है निलकंट पुरुष वाचको को स्प्री वाचको के आवशक्ता होती है उर्जा को द्रवेमान के आवशक्ता होती है अता विचार करें हर हर महादेव इसका उपसिध्धान्त क्या है कथन को क्या संतुलित करता है शिव ने तेवरी चड़ा ली एक विचार उसके मन में उबरा उसे वो पसंद नहीं आया अयोध्या के वासुदेव ने शिव से आग्रह किया अपने विचारों को आने से नरो के मित्र उन्मुक्त प्रवाही सत्य को पहचानने का एक मातर उपाय है शिव ने मुँ बनाया लेकिन ये सत्य नहीं हो सकता सत्य को पसंद करना आवश्यक नहीं होता है इसे मातर बूला जाता है आप इसे बूले सत्य आपको पीड़ा दे सकता है किंटु वो आपको मुक्त कर देगा लेकिन मैं नहीं मान सकता सत्य किस्ती को विश्वास करने के लिए कहता नहीं है वो मात्र अस्टित्व में रहता है मुझे बताएं कि आप क्या सोचते हैं हम मैंसे प्रतेक में एक एश्वर का वास है उसका उपसिद्धान्त क्या है? हम मेंसे प्रतेक में बुराई भी है बिल्कुल सही हम मेंसे प्रतेक में एक वीश्वर है और हम मेंसे प्रतेक में एक दुष्ट है अच्छाय और बुराई का सचा युद्ध तो अपने अंदर ही लड़ा जाता है और बड़ी बुराई हमारे अंदर छिपी बुराई से संबंध बना लेती है यही कारण है कि लोग बुराई से अनुरक्त होते हैं मेरा ऐसा विश्वास है कि जब आप हमारे इस काल की सबसे बड़ी बुराई को खोज लेंगे तब आपको इस व्याक्या की आवशक्ता नहीं रह जाएगी कि बुराई आखिर इतनी गहराई से हमसे जुड़ी है अपने सामने उपसित पंडित को शिव ने टक्टकी लगा कर देखा इस वारतलाप ने उसे हिला कर रख दिया था उसका कारे के वर बुराई को खोजने तक ही सीमित नहीं था संभवतया वो तुलनात्मक दृष्टी से सरल होता आखिर वो कैसे बुराई के प्रती आसकती से लोगों को मुक्ती दिलवा सकेगा आपको सभी प्रश्णों के उत्तर अभी के अभी प्राप्त करनी के आविशकता नहीं है मित्र काशी के वासुदेव ने कहा शिव हौले से मुस्कुराया वो असहज था उसके बाद उसने दूर से आता एक स्वर सुना जिसे वो पहचान नहीं सका एक प्रभाव शाली स्वर जिसे सुनकर ऐसा प्रतीत हुआ कि कभी तेजस्वी रहा होगा तेजस्वी फिर भी प्रशांत और शदी निसंदे काशी के पंडित ने कहा और शीगरता से उठ खड़ा हुआ वो एक रिश्मी थैले थामे शीखरी वापस आ गया शीव की तेउरियां चड़ गई अपनी पत्नी के पेट पर इसे लगा दे ना मित्र काशी के पंडित ने कहा आपका बच्चा जन्म से ही तंदुरुस्त एम हम शक्तिशाली होगा ये क्या है इसकी पहचान का कोई माहत्व नहीं है महातपूर्ण ये है कि ये प्रभावकारी सिद्ध होगी शीव ने उस थैली को खोला उसके अंदर गाढ़ा रक्तिम भूरे रंग का लेप था धन्यवाद यदि ये मेरे बच्चे की सुरक्षा सुनिश्चित करता है तो मैं आपका सदा भारी रहूँगा वो स्वर जिसे शिव पहचान नहीं सका था वो स्वर जिसने काशी के पंडित को आदेश दिया था बोला आपको करतक गिता प्रकट करने की कोई आवशकता नहीं है प्रभु नीलकर्ट आपके किसी भी काम आना हमारा करतव और हमारा सम्मान है जै गुरु विश्वामित्र, जै गुरु वशिष्ट शिव खिड़की के पास खड़ा था राजभवन की उस उची दिवार से वो भीर्ड भरे नगर और उससे दूर चोड़े पवित्र मार्कों को देख पा रहा था उसी के किनारे ब्रह्म घाट के निकट वो व्रहत विश्वनात मंदिर खड़ा था शिव उसे टक-टकी बांधे देख रहा था उसके दोनों हाथ प्रातना करने की मुद्रा में जुड़े होए थे भगवान रुद्र मेरे बच्चे की रक्षा करें कृपा करें कुछ भी अघटे नघटे उसने हलके से खासनी की ध्वनी सुनी तो पीछे मुड़ा भारत का सबसे महातपूर्ण वेक्ति सती एवं शिव के बच्चे का समाचार सुनने के लिए सांस रोके प्रतिक्षा कर रहा था दक्ष घबराहाट में व्यगर हो रहा था वो बहुत डरा हुआ था विवास्तों में सती की चिंता करते हैं चाहे वे और कुछ हो या ना हो वे एक निश्ठावान पिता आवश्य हैं भावशू ने वीरिनी दक्ष का हाथ पकड़े हुए थी समराण दिलीप शांत मैठे हुए थे वे अपने बच्चों भागीरत और अनंदमई को देख रहे थे जो प्रफुलित से किंतु हलके स्वर में वारतालाब करने में निमग न थे भागीरत को दिलीप टक्टकी बांधे देख रहे थे पिछले तीन महीनों में स्वस्थ हो चका परवतेश्वर उसी कक्ष के एक कोने में खड़ा था राजा अथित्थिक्व कक्ष में एक छोड से दूसरी छोड तक चहल कदमी कर रहे थे वे इस बात से दुखी थे कि नीलकंटी की प्रथम संतान के प्रसव का तरदाइत वो उनके वैद्यों को नहीं दिया गया था लेकिन शिव कोई जोखिम नहीं उठाना चाहता था केवल आयरुवती ही देख भाल कर सकती थी शिव पीछे मुड़ा उसने नंदी को दीवार से सट कर देखा तो उसे अपनी आँखों से संकेत किया जी प्रभू शिव के पास आते हुए नंदी ने पूछा मैं बहुत असहाय अनुभाव कर रहा हूँ मुझे घबराहाट हो रही है नंदी ततकाल कक्षे से भाग कर बाहर गया थोड़ी देर में वो वीरभद्र के साथ वापस आ गया दोनों मित्र खड़के के निकट चले गए ये सच बहुत ही अच्छा है वीरभद्र ने कहा सच में शिव ने पूछा वीरभद्र ने चिलम जलाई और शिव को दी उसने गहरा कश्की जा हम शिव फुस फुसाया हाँ मुझे अभी भी घबराहट है वीरभद्र ने हसना शुरू कर दिया आपको क्या लगता है क्या होगा लड़की लड़की सच में लड़की योद्धा नहीं हो सकती क्या बकवास करते हो सती को देखो वीरभद्र ने सिरिह लाया बात तो सही है और नाम क्रितिका क्रितिका आपको मेरे लिए ऐसा कुछ करने की कोई आवशक्ता नहीं है मित्र मैं तुम्हारे लिए नहीं कर रहा हूँ मूर्क शिव ने कहा यदि मुझे ऐसा करना होता तो मैं अपनी बेटी का नाम भद्र रखता समझे मैं ये कृतिका और सती के लिए कर रहा हूँ मेरी पत्नी के जीवन में कृतिका एक स्थर आधार रही है मैं उसकी प्रिशनसा करना चाहता हूँ वीरभदर मुस्कुराया वो एक भदर मैला है है ना वो तो है तुम भागेशाली हो अरे भाई वो भी कम नहीं है मैं कोई बेकार पती थोड़े हूँ वास्तों में उसे और अच्छा पती मिल सकता था भदर ने हासी हसी में शिव की कलाई पर थपकी दी और दोनों मित्रों ने ठाहा का लगाया शिव ने चिलम पुना वीरभदर को वापस पकड़ा दी अचानक भीतरी कक्ष को दौर खुला आयर्वती भाग कर शिव के पास गई पुत्र हुआ है प्रभू एक बल्वान सुंदर और तेजस्वी बालक शिव ने आयर्वती को अपनी बाहों में उठा कर घुमा दिया और प्रसनता से हस पड़ा बालक भी चलेगा लजाती सकुचाती आयर्वती को नीचे उतार शिव आंतर कक्ष के और दौर पड़ा आयर्वती ने किसी और को उस कक्ष में जाने से मना कर दिया सती अपनी शिया पर लेटी हुई थी उसके निकट दो परिचारिकाएं घूम घूम कर काम कर रही थी सती का हाथ पकड़े हुए बगल में एक कुरसी पर कृतिका बैठी हुई थी शिव ने अब तक जितने नौजात शिशु देखे थे उन सबसे सुन्दर शिशु सिती के पास लेटा हुआ था सफेद कपड़े के एक छोटे से टुकड़े में उसे कस कर लपेटा गया था और वो सो रहा था सती हलके से मुस्कुराई ये पुत्र है लगता है कि मैं जीत गई प्रियतम ये सच है शिव फुस्फुसाया वो अपने पुत्र को छूने से डर रहा था लेकिन मैं भी कुछ हारा नहीं सती हस पड़ी लेकिन शीगरी शान्त हो गई टाके पीड़ा दे रहे थे हम इसे क्या कहकर पुकारेंगे निश्चित ही से कृतिका तो नहीं बुला सकते है हाँ उसका तो प्रेश्ट भी नहीं उड़ता सती की दासी मुस्कुराई कृतिका तो इस्त्री का नाम होता है लेकिन मैं अभी तुमारे नाम पर ही इसका नाम रखना चाहता हूं कृतिका शिव ने कहा मैं सेहमद हूँ सती ने कहा लेकिन नाम होगा क्या शिव ने कुछ छड़ के लिए सोचा मिल गया हम लोग इसे कार्तिक बुलाएंगे अध्याए आठ अभिसार नरत्या जैसे ही जाने की अनुमते मिली दक्ष उस आंतरक कक्ष के और दौर पड़ा वीरिनी उसके पीछे पीछे थी पिता जी आपका पहला पौत्र सती धीमे से बोली दक्ष ने उत्तर नहीं दिया उसने धीमे से कार्तिक को उठाया और सती की जुझलाहट की परवाह किये बिना उस सफेद कपड़े को खोल कर शैया पर गिरा दिया जिससे उस शिशु को कसकर लपेटा गया था दक्ष ने उसे उपर उठा लिया और उलट पुलट करके देखने लगा वो अपने पौत्र की हर छवी को प्रशंसा भरी द्रश्टी से निहार रहा था भारत के समराट की आँखों में आसु धारा प्रवाह बह रहे थे शी बहुत ही सुंदर है अत्यधिक सुंदर है चौक को तब आश्चरे हुआ जब कार्तिक वीरिनी की बाहों में जाते ही शान्त हो गया रानी ने कार्तिक को उसी सफेद कपड़े पर रखा और पुनाह लपेट दिया फिर उसने उसे सती की बाहों में दे दिया उसका नन्नास असिर सती के कंधे पर विश्राम कर रहा था कार्त एक किलकारी मार कर पुनास हो गया ऐसा प्रतीत हो रहा था कि जैसे दक्ष के आसुओं को बहने का कोई काराण मिल गया हो उसने शिव को कसकर आलिंगन बद्ध कर लिया मैं समस्त इतिहास में सरवाधिक प्रसन वेक्ति हो प्रभू इतना प्रसन जितना आज तक कोई नहीं हु कर दिया एक बार फिर से सब कुछ ठीक है वीरिनी ने दक्ष को भूरा उसकी आखे संकुचित थी श्वास तेज थी उसने अपने दाथ पीसे लेकिन चुप रही दिवदास के आदमियों दौरा बनाये जा रहे हैं जल्पोत की प्रगति का परिक्षर करने के बाद भगीरत नदी के किनारे पर टहलता हुआ वापस आ रहा था चूंकि देर हो चुकी थी अता उसने अपने अंग्रक्षकों को भेज दिया था आखिरकार ये काशी था ऐसा नगर जहां सभी लोग आश्रे पाने की इच्छा रखते थे गलियों में मौत का सन्नाटा चाया हुआ था सन आता जा रहा था एक तलवार बहुत धीमे से बाहर निकाली गई भागीरत अचानक की तेजी से घूमा उसने अपना चाकू बाहर निकाला और हमलावर की और उच्छाल दिया चाकू हमलावर के पेट में जगोसा प्रहार उस हमलावर को शितिल करने के लिए परियाब्त था वो अत्यधिक पीडा में हो सकता था लेकिन मृत नहीं कनकियों से भगीरत ने एक और आकरते देखी वो अपने दूसरे चाकू तक पहुचा लेकिन वो खत्रा तो दिवार के पास जागिरा था एक छोटी तलवार उसके सीने में गड़ी हुई थी वो मृत था भगीरत ने बाएं मुड़कर देखा तो वहां नंदी था कोई और है उसने फुसफुसा कर पूछा नंदी ने इंकार में सिर हिलाया भगीरत तेजी से पहले हमलावर के पास पहुचा उसे कंदे से जिजोडते हुए भगीरत ने पूछा किसने बेजा है तुम्हें वो हमलावर चुप राजकुमार को देखा उसने तलवार निकाली हुई थी और कोई भी नए हमले से दोचार होने के लिए सावधान था भगीरत ने सीर हिलाया और उट खड़ा हुआ धनिवाद नंदी मैं भागिशाली था जो आप आस पास ही थे यह भाग की बात नहीं थी राजकुमार मेरा नुमान है कि मैं गलत था भगीरत ने सिरह लाया यह मेरे पिता नहीं थे कम से कम सीधे तौर पर तो नहीं ही सीधे तौर पर नहीं आपके कहने का क्या आर्थ है उनके पास हिम्मत नहीं है लेकिन वे इस बात को उजागर करते रहते हैं कि मैं उनके पक्ष में नहीं उन्हीं केवल इतना करना है कि मुझे इस समीकरन से बाहर निकाल फिकना है। ऐसा प्रतीद कराएं जैसे कि मेरी मृत्यों दुरगटना थी। ये नंदी ने उन मृतक हमलावरों की और संकेत करते हुए कहा। कभी भी दुरगटना की तरह नहीं दिखेगा। मैं जानता हूँ इसका अर्थ केवल इतना ही है कि वे हताश हो रहे हैं। क्यों? मेरे पिता का स्वास्त अच्छा नहीं है। मेरे विचार से उनका सोचना है कि उनके पास समय नहीं है। यदि मेरे जीवित रहते उनकी मृत्ती हो जाती है तो मैं ही सिंगासन की बाग रोर संभालूँगा। नंदी ने सिर हिलाया। भगीरत ने नंदी को थप थपाया। मैं आपका रिण हुमित्र सदैव के लिए करतग्य। जब तक मैं जीवित हूँ नंदी मुस्कुराया। और आप लंबी आयू तक जीवित रहेंगे राजकुमार। जब तक मैं आपके आसपास हूँ आपको क कुछ नहीं होगा। आप पर जो भी हमला करेगा उसके और आपके बीच मैं खड़ा रहूंगा। और आपको छुपाने के लिए मेरा शरीर ही काफी है। अपनी भारी भरकम कमर पर मस्करी करने के लिए नंदी के प्रयास पर भगीरत हज दिया। क्या आपको किसी का नाम मि नहीं है कि वे कोई सुराख प्राप्त कर सकेंगे। शिव के मुझ से निकला। दूसरी बार मेरे जीवन के रक्षा करने के लिए मैं आपका रिड़ी हो प्रभू। मेरा कोई रिड़ नहीं है। शिव ने कहा। फिर नंदी के और मुड़कर बुला। धन्यवादमित्र व किसी को भी इस बार में जानने की कोई आवशकता नहीं है। क्यों कि मुझे विश्वास है कि मेरे पिता इसकी जाच करवाने का प्रयाज भी नहीं करेंगे। अने कुलीन इसे उनकी मौन स्विक्रति के रूप में देखेंगे। वे मेरे उपर अधिक आक्रमक प्रहार करें ना कि दुरगटना जैसे दिखने वाले प्रहार। इस समचार के बाहर जाने से प्रतिदुंदी दावेदार को सिवाए उकसाने के और कुछ नहीं होगा। लगता है अनेक कुलीन आपके पीछे पड़े हैं। राजसभा के आधे लोग मेरे पिता के संबंधी हैं प्रभू मैं सभी सोचते हैं कि सिंगाजर पर उनका अधिकार है। शिव ने गहरी सांस ली। जब तक आपके पिता यहां हैं आप अकेले मत रहिए। और आप मेरे साथ ब्रंगा की यातरा पर आ रहे हैं जो यहां से बहुत दूर है। भगीरत ने सहमती में सिरह लाया। शिव ने भगीरत के कंधे पर थप थपाया। सुनिश्चित करें कि आप स्वयम को जीवित रखेंगे। आप मेरे महातुपूर है। भगीरत मुस्कुराया। मैं आपके लिए जीवित रहने का प्रयास करूंगा प्रभू। शिव धीमे से मुस्कुराया और नंदी भी। महाराज म उपहार के रूप में दक्ष बहुत अधिक मात्रा में सोम्रस चूर्ण को देखकर शिवस तब्द था। दक्ष चाहते थे कि जन्म से ही प्रतेएक दिन कार्तिक को सोम्रस दिया जाये था कि वो शक्तिशाली बलवान युद्धा के रूप में बढ़ा हो। वे इतनी मात्र मंदार प्रवत के विध्वन्स के बाद सोम्रस की आपूर्ति में अवश्य कमी आई होगी। मैं नहीं समझता कि ऐसे में मेरे बेटे को इतना सोम्रस देना उचित होगा जिबकि आपका पूरा सामराज इस से लाभानवित हो सकता है। मुझे उसकी चिंता करने दे मेरा अब एक नाती है एक स्वस्त संपूर्ण सुंदर नाती जो बड़ा होकर भारत का समराड बनेगा। काशी के नादरिकों में बच्चों के ठीक साथवे दिन निरत्य एवं संगीत के साथ खुशी मनाने की प्रथा थी। शिव ने अपने मेजबानों की प्रथाओं का स सरा मेंका के मध्य होने वाले प्रेम प्रसंगे के चाड़ों का अबिन है। उत्तंक्त इस निरत्य के लिए अपेक्षित उतने कठिन चलनों को कैसे कर पाएगा। इस प्रकार के अनुमानों से अंजान आनंदमाई ने उत्तंक का जुकर अभिवादन किया। उसके बाद व फिर से परवदेश्वर के और मुड़ कर देखा। उसने अपनी आखे थोड़ी संकुचित कि और लगा कि वह अपनी सांसे रोके हुए था। किया वह इर्श्या कर रहा है। आयोध्या की राजकुमारी ने निरत्य निर्देशन बहुत ही अच्छी तरह से किया था। उसन सब्धो कर देखा उनके जबड़े खुले हुए थे। एक पूर्व सैनिक को राजकुमारी आनंदमई को इतने निकट इस पर्ष करनी के अनुमती कैसे दी जा सकती थी। लेकिन उसके बाद वे उस अभिने की गुडवत्ता से खीचे चले गए थे। विश्वामित्र और म तंक की और संकेत करते हुए सारा श्रे उस शारेरिक रूप से विक्रत पूर्व सैनिक को दे दिया। तंक ने जो प्रशिक्षा पाई उससे वो बहुत खुश हुआ। पहली बार उसे लग रहा था कि उसके जीवन का भी कोई अर्थ था। उपस्तित लोगों में पर्वते परवतेश्वर के परहारों को पहचान पा रहा था और बहुती शांदार ढंग से प्रतिकृ या कर रहा था। परवतेश्वर बहूत खुश ц और फिर उसने अभिवादन किया वो परवतेश्वर की विख्यात वीरता का सम्मान करता था निलकंट के साथ यात्रा करने वाले सुरिवंशी दल में आपको सम्मिल्ट करना सम्मान की बात होगे दलपती पूर्वक परवतेश्वर ने कहा पूर्वक मुस्कुराया दर्शकों में ये पहली बार था जब उसे दलपती कहा गया था सब्मान मेरा हुआ है सिनपती और चंद्रवंश्यों के दल में मुझे ना भेजने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मुझे नहीं लगता कि मैं उनकी अक्षमता को जेल पाऊंगा कक्ष के एक खिनारे खड़ा भगीरत अपनी हसी को रोक नहीं पाया हम लोग देखेंगे कि निलकंट के लिए कौन अधिक श्रम करता है पूर्वक जी भूले नहीं कि आप चंद्रवंश्य छेतरा दिकार में हैं और उसने परवतेश्वर को एक श्रम दिश्टी से देखने के बाद आनंदमई की ओर देखा वो एक चमकीली हरी चोली और छोटी सी दोती पहने हुई थी वो रंग इतना चटक था कि आनंदमई जैसी एक सुन्दर और आत्म विश्वा से इस्त्री ही उसे पहन सकती थी उस से पूछे कि आखिर वो चाहता क्या है भाई की ओर दूर से अभिवादन करते हुए आनंदमई सीधे परवतेश्वर के पास गई उत्तंक उसके पीछे था वो परवतेश्वर के अत्यधिक निकटा गई जिसकी कारण उसे पीछे हट जाना पड़ा मेरे सबसे प्यारे मिलूहा के अंदर अलग-अलग राज नहीं है राजकुमारी हमारे पास केवल एक सेना है परवतेश्वर ने कहां आनंदमई की भ्रकुटी तन गई इसका आर्थ है कि किसी एक को पसंद करने का उसर नहीं है क्योंकि मिलूहा का केवल एक सेना पती है मैं मानती हूं परवते विश्वर जल्द से जल्द इस वारतलाब को स्वाप्त करने का तरीका ढोना चाहता था। मैंने सोचा था कि आप कभी नहीं पूछेंगे। उत्तंक के और संकेत करते हुए आनंद में मुस्कुराई। वो नव्युवक मगद से आया हुआ एक शरणार थी है। इसका नाम उत्तंक है। ये सदेव ही एक युद्धा बनना चाहता था। लेकिन घुर सवारी में चोट लग जाने के कारण इसका कंधा चोट गरस्त हो गया। मुर्खता पूर्ण गुलो से आसकत राजकुमार सुपर्दमन ने इसे सीना से निकाल दिया। अधिकतर दुखी आत्माओं की तरह ये भी काशी आ गया। उसके पैर खुले हुए थे, उसके हाथ हधियार के निकट थे, वो युद्ध के लिए तयार था, इस पश्रूप से उत्तंकों को अच्छा प्रसिक्श्वन दिया गया था। उसके बाद परवतेश्वर की आँखे उसके कंधे बराकर ठहर गई। चोट के कारण खूबर ब शक्ता है जो दूसरों को मारते हैं और जीवेत रहते हैं, तुम्रत्य की साधना में क्यों नहीं रम जाते हो, आप ये कहना चाह रहे हैं कि नर्तक युद्धा नहीं हो सकते, आनंद मही ने आतरास किया, परवदेश्वर ने आखे तरेर कर देखा, प्रभु नीलकंठ एक विख्यात नर्तक थे और साथ ही प्रिचंड युद्धा भी, वो पीछे मुणा और उसने लकडी से बनी दो तलवारे और धाले उठा ली, एक उसने उत्तंक की और उचाल दी, उसने अपने तलवार को पकड़ा, धाल को ठीक किया और मगदवासी को संकेत किया कि वो अनन्दमई ने पूछा जैसे उसे आघात लगा हो, वो जानती थी कि उत्तंक परवतेश्वर के सामने कुछ भी नहीं था, आप कुछ समझते क्यों नहीं, वो हमारे साथ ऐसे ही क्यों नहीं आ सकता, भगीरत ने आनन्दमई को पीछे से टोका और वो चुप हो गई, भगी परवतेश्वर ने अपने आखे संकुचित की, उसे उत्तंक की भावना पसंद आई, लेकिन अब उसे उसकी चमता का परिक्षन करना था, जो दुभूमी में चमता के बिना भावना सामानेता एक गरदनाक मृत्यू की ओर ले जाती है, परवतेश्वर धीर धीर आगे बढ वो उत्तंक के प्रहार की आशा कर रहा था, लेकिन वो व्यक्ति खड़ा रहा था, परवतेश्वर ने महसूस कर लिया था, कि वो मगदवासी सुदक्षात्मग नीती अपना रहा था, उत्तंक के कंधे की चोट उसे उपर की ओर उचे प्रहार से प्रतिबंधित करती थी, जो परवतेश्वर के समान उचे विक्ति पर प्रहार करने के लिए आवश्यक था, सेनपति ने हमला बोल दिया, वो पूरी तरह आपारम पर एक हमला था, अपनी धाल को मध्यम उचाई पर रखते हुए, वो केवल उपर की दिशा में वार करता जा रहा था, उत्तंक को पी दीने की उचाई पर ही वार करता जा रहा था, परवतेश्वर आसानी से अपनी धाल से उन प्रहारों का बचाओ करता जा रहा था, दीरे दीरे लेकिन निश्ची तरुप से परवतेश्वर उत्तंक को दिवार के और धकेलता जा रहा था, कुछी छड़ों में उत्तंक के प उसी समय उत्तंक की पीड दिवार से टकरा गई, उसकी ड़ाल हिली तभी परवतेश्वर ने दाई योड़ से तलवार चलाए और उत्तंक की सीने पर जोरदार प्रहार किया। वास्तविक तलवार के साथ ये मृत्यों का प्रहार होता है। प्रवतेश्वर फुसाया, उत्तंग ने सहमती में सिरह लाया, इस पश्ट्रूप से पीड़ा होने के बावजुद उसने अपने सीने को सहलाने की कोशिश नहीं की, प्रवतेश्वर शांती से चहल कदमी करता हुआ कक्षि के मध में पहुँचा और जोर से उसे पिकारा, एक लेकिन उसे मालूम था कि हस्तक शेप करना उचित नहीं है, ऐसा करना सेना पती का और उससे लड़ने का प्रयास कर रहे, उस सेने का अपमान होगा, तुम उस आदमी को यहां क्यों लाई, बगीरत ने पूछा, उत्तंग सुन्दर निरते करता है, मैंने सोचा था कि बगीरत आखे सिकोर्टे वे बहन क्योर मुणा, ये पूरा सत्य नहीं है, मैं जानता हूँ कि तुम क्या कर रही हो और ये उचित नहीं है, प्रेम और युद्ध में सब कुछ उचित है बगीरत, लेकिन मैं सचमुश ही नहीं चाहती कि उत्तंग को चोट पहुँचे, तो अधर दूसरी और प्रवतेश्वर चिंतित था, उसे डर था कि अगर एक बार और द्वन्दो युद्ध हुआ तो वो उस सैनिक के सीने की हड़ी तोड़ बैठेगा, लेकिन उसे इस मुर्खता पूंड दुसाहास को रोकना ही था, यदि ये वास्तवी की युद्ध होता, तो उत्तंक अब तक दो बार मर चुका होता, उसने उत्तंक पर पुना प्रहार किया, उसे तवाश्र हुआ जब उत्तंक एक और हड़ गया, जिसके कारण परवतेश्वर अपनी ही गती में आगे की और बढ़ता चला गया, उसके बाद उत्तंक मुणा और उसने आकरामक ब गया, इसके कारण उसकी तलवार उसके घायल कंदे की उचाई से अधिक हो गई जैसा सामानेतया संभव नहीं था, इस प्रकार उसने परवतेश्वर की गले पर चोट कर दी, वो प्रहार घातक था, यदि वो अभ्यास वाली तलवार ना होकर असली तलवार होती तो, परव शात्मक शैली को छोड़कर आकरामग बन गया था और इसलिए जीत गया था, धाल के साथ अपनी आसकती को छोड़ दो, परवतेश्वर ने कहा, जब तुम कड़ा प्रहार करते हो तो तुम्हारे पास प्राण हरार करने की छमता है, उत्तंक अभी भी हाफ रहा था, वो हलक रोते नहीं है, मिलुहा के सैनिकों की तरह व्यवहार करो, भागीरत ने लंबी स्वांस लिया और आनंद मई की और मुणा, इस बार तुम भागिशाली रही, आनंद मई ने सहमती में धीरे से अपना सेरी लाया, कि उसका हरदा बहुत तेजी से आगे की योजना की और आवशक्ता है, कार्तिक के जन्म के पश्चात दस दिन बीच चुके थे, समराड दिलीप और उसके अन्युयाई के दल अयुद्या के लिए रवाना हो चुके थे, शिव गंगा के तर्ट पर जलपोत के निर्माड को देखने के लिए गया हुआ था, दक्ष और वीरिनी सती के व्यक्तिकत कक्ष में बैठे हुए थे, मा गर्व से कार्तिक के पलने को जुला रही थी, वीरिनी ने दक्ष की और देखा लेकिन कुछ कहा नहीं, मिलुहा की चिंता मुझ पर छोड़ दो पुत्री, दक्ष ने कहा, तुम केवल कार्तिक की देख भाल करो, सती को इस प्र प्रक्षित जितना पहले कभी नहीं था, मैं नहीं समझता कि अपने लोगों की देख भाल करने की मेरी योगिता पर तुम्हें संदेह करने की कोई आवशकता है, पिता जी मैं आपकी योगिता पर संदेह नहीं कर रही, या आपकी निष्ठा पर, मैं बस इतना कहना चाह र नाती है, ये प्रभुराम के नियमों के विरुद्ध है, दक्ष जोर से हसा, मेरी प्यारी पुत्री प्रभुराम के नियम जी कहीं नहीं कहते हैं, कि एक समराड अपने जनाती को सोमरस चून नहीं दे सकते हैं, निसंदेह बिल्कुल वैसी ही शब्दावली नहीं होगी पि तुम्हारे कहने का क्या आर्थ है कि हम उस इधानत का पालन नहीं कर रहे हैं, ग्रोधित होते हुए दक्ष ने पूछा, क्या तुम मुझे नियमों का उलंगन करने वाला बता रही हो, पिता जी कृप्रे अपना स्वर धीमा रखे, कार्तिक जाग जाएगा, और यदि आप कार्ति को एक सामानी मिलुहा वासी की तुलना में अधिक पसंद कर रहे हैं, तो हाँ, आप प्रभुराम की नियमों का उलंगन कर रहे हैं, वीरिनी ने घबरा कर करें, वीरिनी के आग्रह कौन सुना करते हुए दक्ष ने जोर से कहा, मैं प्रभुराम की नीतियों का कर रहा हूं, हाँ, आप कर रहे हैं, सती ने कहा, क्या आपके पास सूरिवंश्यों के लिए परियाप्त मात्रा में सोमरस उपलब्द है, और कार्ति को एक अन्यकम सौभागिशाली मिलुहा वासी की तुलना में अधिक लाप नहीं पहुचा रहा है, जब तक आप ऐसा वच कीमत पर लाब उठाना पसंद नहीं करेगा, मैं उसे सिखाऊंगी कि राजधर्म क्या होता है, उनकी अपनी पुत्री ही उन पर दोशान रोपड कर रही थी कि वे अपने राजधर्म का पालन नहीं कर रहे थे, दक्ष गुस्से में फट पड़ा और उसने चिलाते हुए कह मैंने अपने राजधर्म की विवस्था कर रखी है, कार्तिक रोता हुआ जग पड़ा, सती खड़ी हुई और उसने कार्तिक को अपनी गोद में उठा लिया, जो अपनी मा की जानी पहचानी सुगंध पाकर जल्दी ही शान्त हो गया, सती अपने पिता की और मुड़ी और मैं तुम्हें यही बताना नहीं चाहता था, दक्ष ने कहा, लेकिन चूकि तुम कार्तिक को सोमरस से वंचित रखना चाहती हूँ, तो तुम्हें बता दू कि सोमरस के उतपादन का एक अन्य उद्यम अस्तित्व में है, महार्शी भ्रगु ने कई वर्ष पहले ही उसे इस सिर पकड़े हुए थी, इस प्रकार मेरी प्यारी पुत्री, दक्ष ने व्यंग से कहा, मैंने अपने राजधर्म का पालन किया है, समस्त मेलूहा के लिए सैकड़ों सालों तक चल सकने वाली मातरा में सोमरस उपलब्ध है, अब तुम अपने इश्वर के इस प्रिय को कार् दक्ष ने गूम रहे थे, क्या तुमने मेरी बात सुनी, दक्ष ने पूछा, तुम कार्ति को प्रति दिन सोमरस दोगी, प्रति दिन, सती ने सहमती में सिर हिलाया, शिव नदी के सूखे तट पर खड़ा था, जहां ब्रंगा वालों ने आस्थाई कारिशाला बनाई हुई करके जल्यान को देखकर वो विस्मित था और परवतेश्वर भी, वे दोनों ही एक साथ लकडी से निर्मित उस विशाल चबूतरे पर टहल रहे थे, जिस पर वो जल्यान रखा हुआ था, स्वधीप वासियों के जल्यानों की तुलना में उसका आकार एवम उसकी संरशना अति उच्चकोटी की थी, वे लगभग मेलुहा वासियों के जल्यान के आकार के थे, लेकिन जो अंतर था वो था जल्यान के तल में बनी हुई पेंदी, पानी के नीचे पेंदी को अत्यधिक संकरा बनाया गया था, जो नीचे की ओर दो-तीन मीटर तक गई हुई थी, इसक कुछ निच्चित रूप से नहीं कह सकता, लेकिन क्या ये जल्यान के स्थिरता को कम नहीं कर देता है, इसके उपर चड़ाया गया ये अतरिक्त भार इसे वजनी बना देगा, शिव ने धातो की चादरों को इस्पर्ष करते हुए कहा, जो लकड़ी में कीलो की सहायता से ठ बढ़ा देता है, लेकिन ये भार जल्यान की गती को भी कम कर देगा, हाँ ये बात तो है, ना जाने ये विचित्र खाचे किसलिए बनाए गए हैं, परवतेश्वर ने उन गहरे खाचों पर हाथ फेरते हुए पूछा, जो पेंदी के बढ़े हुए हिस्से में धातों की च काम करने से ब्रंगा वाले ठकर चूर हुए जा रहे थे, दिवदास ने आयुर्वती से सहायता करने की मांग की थी, आयुर्वती ने खुशी खुशी ब्रंगा वालों के लिए अपने दल के सदश्यों द्वारा तयार किया हुआ उर्जा प्रदायक पे दिया था, सूर्य वंशियों के साथ ऐसा क्या है जो आप लोग प्रशंसा नहीं सुन सकते, दिवदास ने पूछा, शिव और आयुर्वती जोर से हस पड़े, परवतेश्वर को इसमें हसने वाली कोई बात नहीं लगी, प्रभुराम ने कहा था कि विनमरता ही महान विक्ति की पहचा है, यदि हम अपनी बिनमरता भूल जाते हैं, तो हम प्रभुराम का अनाधर करते हैं, परवतेश्वर ऐसा मत समझे कि दिवदास जो कह रहा था, उसमें कुछ भी ऐसा था जिससे प्रभुराम का अनाधर हो, आयुर्वती ने कहा, हम सभी प्रभुराम का अधर करते हैं, मे करने की अधिक्रूची है सबसे पहली बात यह कि इसकी सरनशना करना बहुत ही कठीन कारे होगा आपको भार इवा माकार को बिल्कुल सही रखना होगा अनेथा जल्यान नहीं टिकेगा इसलिए मुझे आपके अभियंताओं की प्रिशंसा करने पड़ेगी मुझे बड़ाई स तो आप देखेंगे कि यह कैसे काम करता है शिव ने तेयोरी चड़ा ली इसके आभाव में कोई भी जल्यान ब्रंगा की भूम्मी में प्रवेश नहीं कर सकता वो द्वस्त हो जाएगा विशाल काई गंगा पर द्वार परवतेश्वा ने पूछा मैंने सोचा था कि एक मि विख्यात अभियंताओं के आवशकता होती है तो वो द्वार कैसे काम करता है शिव ने पूछा अच्छा यही रहेगा कि आप उसे काम करते देखें प्रभू दिवुदास ने कहा वैसी भवे संरशनाओं के वर्णा नहीं किया जा सकते वे मात्र देखे जा सकते हैं ठीक कि उसी समय एक इस्तरी अपने एक महीने के बच्चे को गोद में लेए वहाँ आई वो ब्रंगा की पुजारिन थी वो इस्तरी जिसने भगीरत को ब्रंगा के भवन में हमला करने से रोका था शिव ने उस बच्चे को देखा और मुस्कुराया इतना प्यारा बच्चा है व शिव मुस्कुराया इसका नाम प्रसिद आचारे शुक्र की पुत्री के नाम पर रखा गया है याशिनी ने सहमती में सिरह लाया जी हाँ प्रभू ये बहुत ही संदर नाम है जब ये बड़ी होगी तो मेरा विश्वास है कि ये विश्व को अपना महान ग्यान बाटेगी शिव ने कहा और उस बच्ची को यशिनी को सौब दिया अपने बच्चों के व्यवसाइक जीवन के बारे में सपना देखना तो हम ब्रंगा वालों के लिए बहुत महत्वकांग्शी है प्रभू याशिनी ने कहा हम लोग बस इतनी ही आशा कर सकते हैं कि वे भविश्व को देखने के लिए जीवित रहे शिव ने सानभूति में सिरह लाया जब तक मैंसे बदल नहीं देता मैं रुकने वाला नहीं यशिनी धनिवात प्रभू दिवदास ने कहा मैं जानता हूं कि आप सफल होंगे हम अपने जीवन की परवाह नहीं करते लेकिन हमें अपने बच्चों को सुरष्षित रखना है जब आप सफल होंगे तो हम सदैव के लिए आपके कृतग्ये हो जाएंगे लेकिन दिवदास सुयम प्रभू भी तुम्हारे कृतग्ये है आईरुवती ने बीच में ही टोका शिव और दिवदास दोनों ही आईरुवती की और मुड़े दोनों ही चकित थे क्यों दिवदास ने पूछा तुम्हारी आउशदी ने कार्तिक के जीवन की रक्षा की है आईरुवती ने वर्णन किया यह आप क्या कह रही है ऐसा है कई बर गर्भ में ना भी रज्जु शिशु के गरदन में लिपट जाती है कुछ मामलों में शिशु जिनम तक की यात्रा नहीं कर पाता उसका दम घुट जाता है और वो मर जाता है मैं निश्चित तोर पर नह अंदर तक फैल गई और उसने कार्थिक को उन कुछ पलों के लिए परियाप्त शक्ति प्रदान कर दी जिससे वो बहारा पाया तुम्हारी आउश्यदी ने उसका जीवन बचा लिया कौन सी आउश्यदी दिवदास ने पूचा नागाओ की आउश्यदी आईरुवती ने अपने तेवरी चढ़ा कर कहा जैसे ही मैंने सुंगा तो उस लेप को पहचान गई केवल तुम ही वो दे सकते थे सही है ना लेकिन मैंने नहीं दिया था तुमने नहीं दिया था शिव की और मुड़ते हुए आईरुवती ने पूचा तो फिर आपने वो अश्यदी कहां से प्राप्ति की प्रभू शिव भौचक्का रह गया था जैसे किसे ने उसकी सबसे मूल्यवान याद को क्रोरता से कुचल दिया था प्रभू ये क्या है शिव ने पूछा आयुर्वती ने पूछा शिव अत्यधिक क्रोध में था वो अचानक ही मुड़ गया नंदी भद्र मे में था जैसे आदेश था नंदी और विर्भदर अपनी पल्टन के साथ बाहर ही रुख गये थे पंडी जी वह आखिर है कहां और उसके बाद शिव को अनुभा हुआ कि उसे चिलाने की कोई आवशक्ता नहीं थे उसे केवल इतना करना था कि अपने विजारों को प्रसारि नहीं मिला आपने वो नगाओं के और शदी कहां से प्राप्त की पूरी तरह से निशब्दता थी अपने बारे में बताएं आपके और नगाओं के मद्ध क्या संबंध है वो कितना गहरा है किसी वासुदेव ने प्रतिक्रिया नहीं दी पविद्र जहील के नाम पर उत्तर दें या मैं आपका नाम ईश्वर के शत्रों में जोड़ दू शिव ने एक शब्द भी नहीं सुना वो प्रभुरुद्र की प्रतिमा की और मुड़ा किसी विचित्र कारण से वो प्रतिमा उतनी भायानक प्रतीत नहीं हुए जितनी उसे याद थी वो शांत प्रतीत हुई निर्मल लगभग ऐसी ही कि वो शिव से कुछ कहना चाहती हो शिव पीछे मुड़ा और उसने अंतिम बार चिला कर पूछा वासुदेव अभी उत्तर दे या मैं कुछ बुरा ही अनुमान लगा लो कोई उत्तर ना पाकर शिव मंदिर से आंधी तुफान सा बाहर निकल गय अध्याए नौ आपा कर्म क्या है क्या हुआ शिव वो चोटा बालक पीछे मुड़ा तो उसने देखा कि उसके काका पीछे खड़े थे उस बालक ने जल्दी से अपने आसु पोच लिए क्योंकि गुण कभीलों में आसूं को कमजोरी की निशानी माना जाता था उसके काका मुस्कुराए वे शिव के पास बैट गए और उन्हें बाहों में भर लिया वे कुछ समय तक यूँ ही चुपचाब बैठे रहे उनके पावों में मान सरोवर का जल हिचकोले लेता हुआ इस पर्ष कर रहा था बहुत अधिक सर्दी थी किन्तु ने परवाह नहीं थी तुम अठक गये क्योंकि आसों से गला रुंद गया था उसे अनुभव हो रहा था कि उसका ललाट फिर काप रहा था उसी बेचारी इस्तरी के बारे में काका ने पूछा बालक ने सहमती में सिरह लाया और तुम क्या सोचते हो मैं नहीं जानता कि इससे अधिक क्या सोचना है कि आयू कम है और मैं बहुत ही दुरबल हूँ मैं कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकता था उसकी सहायता करने के बजाए संभवतया मैं स्वयम ही घायलो गया होता संभवतया ऐसे ही भी है लेकिन क्या इससे कोई अंतर पढ़ता है उस छोटे से बालक ने उपर क्योड़ देख चाहे उसकी बहुत कम संभावना थी कि वो बच गई होती लेकिन तुमने प्रयत नहीं किया तो फिर उसके पास कोई ऐसा अफसर ही नहीं था क्या कोई अफसर था शीव ने सहमती में सिरह लाया इसके लावा तुम्हारी मा ने क्या कहा उस इस तरी ने अपनी जान बचाया के लिए ही प्रितिकार नहीं किया था हाँ ये सच हो सकता है और मा ये भी कहती है कि यदि वो इस्तरी अपनी जान बचाने के लिए व्यवहारी खुई तो वही करके मैं गलत कैसे हो सकता हूं ये एक महात्पूर बिंदु है पाप उसके विरुद किया जा रहा था और उसके ब मैं सोचता हूं कि इससे कोई अंतर नहीं पड़ता कि उस स्तरी ने प्रितिकार किया या नहीं चाहे जो भी हो मुझे उसके लिए संगर्ष करना चाहिए था क्यों शिवने सामने देखा कि आप भी ऐसे सोचते हैं कि मुझे व्यवहारी कोना चाहिए था और वहां से भाग इधर उधर घुमाते हुए नीचे की ओर देखा उसके ललाट पर बहुत धमक हो रही थी क्योंकि ये मुझे अनुचित लगता है उसके काका मुस्कुराए यही उत्तर है ये अनुचित लगता है क्योंकि जो तुमने किया वो तुम्हारे कर्म के विरुद्ध था तुमें उसस्त्री के कर्म से कुछ भी लेना देना नहीं था उसस्त्री ने जो किया वो उसका विकल्प था तुम्हें अपने कर्म की चिंटा करनी चाहिए थी शिव ने उपर क्यों देखा बुराईयों के विरुद संघर्ष करना तुम्हारा कर्म है इसे कोई अंतर नहीं पड़ता कि बुराई ऐसे लोगों के साथ हो रही है जो उसके विरुद संगर्श नहीं करते सदैव ये याद रखना तुम दोसरों के करमों के परिणाम के साथ जीवन यापन नहीं करते हो शिव ने सहमती में हलके से सिर हिलाया क्या ये पीडा देता है काका ने शिव के ललाट पर दोनों आखों के मध्य में गहरे लाल दाने जैसे आकार की और संकेत करते हुए पूछा शिव ने उसे जोर से दबाया दबाने से उसे आराम मिला नहीं किन्तों इसमें जलन होती है अत्यधीक जलन होती है विशेश कर जब तुम अपरसन होते हो शिव ने सहमती में सिर हिलाया काका ने अपने अंगरखे में हाट डाला और एक छोटी सी थैली निकाली ये बहुत ही अनमोल औशदी है मैं इसे बहुत लंबे समय से अपने पास रखे हुए हूँ और मुझे लगता है कि तुम वो सुपात रहो जिसे मिलना चाहिए शिव ने वो थैली ले ली खोलने पर उसे थैली के अंदर रक्तिम भूरा गाढ़ा लेब दिखा क्या ये जिलन्द को समाप्त कर देगा काका मुस्कुराए ये तुम्हे तुम्हे तुम्हेरे प्रारब्द के मार्क पर ले जाएगा शिव ने तेवरी चड़ा ली वो परिशान था मानसरोवर के दूर विशालकाय हेमालाय की और संकेत करते हुए उसके काका ने कहना जारी रखा मेरे बच्चे तुम्हारा प्रारब्द इन विशालकाय परवतों से भी बहुत विशाल है लेकिन उसे सच करने के लिए तुम्हें इन विशालकाय परवतों को पार करना होगा उसके काका ने फिर और कुछ भी वर्णन करने के आवशकता नहीं समझी, उन्होंने थोड़ा रक्तिम भूरा लेप लिया, और शिव की ललाट पर उसकी आँखों और बालों के मत एक सपष्ट लंबी रेखा के रूप में लगा दिया, शिव को ततकाल ही जलन में कमी लगी, उसके बाद उसके काका ने वही लेप उसके गले में भी लगाया, फिर उन्होंने शेश बचे लेप को लिया और शिव की दाई हतेली पर रख दिया, उसके बाद उन्होंने एक उंगली को हलके से काटा, और उस लेप में रक्त की कुछ बूंदे ये फुस फुसाते हुए गिरा दी, हमाब के आदेश को कभी नहीं भूलेंगे प्रमुरुद्र, ये एक वाई पुत्र की रक्तिम शपत है, शिव ने सिर उठा पहले अपने काका को देखा और फिर अपनी हाथेली को, जिस पर वो विजित्र भूरा रक्तिम लेप उसके काका के रक्त से सना हुआ र आराम को अनुभाव कर रहा था, क्या आपके पास ये उशदी और भी है, मेरे पास जितनी थी, मैंने तुमें सब दे दी मेरे बच्चे, वासुदेवों के पास नागाओं की उशदी थी, सती ने हैरानी से पूछा, वो अपने पीता के साथ सुबह हुई परिशान कर देने मुझे भटकाया गया, संभवतया उनका नागाओं के साथ कोई समझाता हो, क्या इस देश में किसी पर भी विश्वास नहीं कर सकते, सती के अंतर मन ने उससे कहा कि वासुदेव दुष्ट नहीं हो सकते, ये बात समझ में नहीं आई, शिव आप संभवतया एक निसकर्ष क और भाग रहे हैं, भाग रहा हूं? निशकर्ष की और? शिव ने गुस्से में तमतमाते हुए कहा, तुम जानती हो आयरुवती ने क्या कहा था? वो आवशदी केवल नागाओं की भूमी में बनाई जा सकती है, हम जानते हैं कि ब्रंगा वालों ने उसे कैसे प्राप्त कि उनकी विवश्ताओं का बलात लाब उठाया जा रहा है, वासुदेवों के लिए क्या तरक दिया जा सकता है? उन्हें अपने मंदिरों को बनवाने के लिए नागाओं की सहायता चाहिए? सती चुप रही, शिव खड़की के और गया और उसने विश्वनात मंदिर को कड़ सती ने कहा, इस प्रकार वासुदेव ने जो आपको आउश्दी दी उसकी दो व्याख्याएं हो सकती हैं, शिव पूछे मुण गया, या तो वे मूर्ख हैं या वे ये सोचते हैं कि आपके पुत्र का सुरच्छित जन्म इतना महत्पोड हैं कि वे आपके गुस्से का जोक जूशो को हानी पहुचती, शिव चुप रहा, नागा लोका धीश अपने नेजी कक्ष में खड़की के पास बैठा हुआ था, वो उस गायक मंडली के गीतों को सुन सकता था जो हर सब्ताह पंचवटी की गलियों में शाम को इसी समय जुलूस की शकल में गाते हुए जाते थे, रानी उन शोक गीतों को प्रतिबंधित करना चाहती थी, वो उन्हें पराजयवादी कहकर तिरस्कृत करती थी, लेकिन नागाओं की राजसभा जो चैनीत राजसी परिश्यत थी, उसने रानी की इस मुहिम के विरुद मत दिया था, जिसके कारण वो गीत अब भी गा और फिर भी तुमने मुझे तज दिया, मैंने तुम्हें सम्मान दिया, तुम्हारे नियमों से जिया, तुम्हारे रंगों में रंगा, और फिर भी तुमने मुझे तज दिया, तुमने मुझे वीरान किया, तुम अपने करतव्यों में चूके, और फिर भी मैं एक दानव ह बताओ स्वामी मैं क्या करो गिनोना गीत नागाओं के विचारों में बाधा डालते हुए रानी ने कहा ये हमारी कमजोरी और हमारे बंधनों को और पुष्ट करता है मौसी नागा ने खड़े होते हुए कहा आप आई हैं मैं सुन न सका तुम सुन भी कैसे सकते हो ये घरणा उत्पन करने वाले गीत दुनिया को डुबो देते हैं सकारात्मक सोच को डुबो देते हैं बदला लेना एक सकारात्मक सोच नहीं है महरानी नागा मुस्कुराया साथ ही गायक मंडली खुशी वाले गीत भी गाते हैं रानी ने अपना हाथ हवा में लहराया मेरे पास इससे अधिक महातपूर कुछ चर्चा करने के लिए है हाँ मौसी रानी ने गहरी स्वास ली तुम वासुदेवों से मिले नागा ने अपनी आखे सिकोडी वो इस बात पर आश्यरे चकित था कि रानी को ये समचार पाने में इतना समय लगा हाँ क्यों रानी ने गुस्से को कठिंता से रोकते हुए बुचा महरानी मैं समझता हूँ कि हम उनकी सहायता का उप्योग कर सकते हैं वे हमारा समर्थन कभी नहीं करेंगे वे चाहे हमारे दुश्मन ना हो लेकिन वे हमारे साथी भी कभी नहीं होंगे मैं असहमत हूँ मैं सोचता हूँ कि हमारा दुश्मन एक है वे हमारे पक्ष में आएंगे मकवास सभी वासुदेव उस प्राचीन पौरानी गाथा के कट्र समर्थक है नीले गले वाला कोई विदेशी इस देश की रक्षा करने वाला है लेकिन एक अन्य मोती जड़े दाड़ी वाले ने इस देश की रक्षा की थी नहीं की थी क्या इस कबाईली की तुलना महान प्रभु रुद्र से मत करो संभवतया विनाशी इस देश की नियती है हमें ब्रंगा वालों को उनकी वार्षिक खेब भी भेजनी है इस घ्रणित देश में वे ही एक मात्र सभ्य लोग हैं एक मात्र लोग जो हम सब को मारना नहीं चाहते ब्रंगों को भेजा जाने वाला हिसा प्रभावित नहीं होगा महरानी मैंने मात्र अपना नीजी हिसा दिया है भूमी देवी के नाम पर बताओ क्यों तुम भी अचानक उस निलकंठ में विश्वास तो नहीं करने लगे मैं क्या विश्वास करता हूँ इससे कोई अंतर नहीं पढ़ता महरानी अंतर इससे पढ़ता है कि भारत के लोग क्या विश्वास करते हैं रानी ने तीखी नजर से नागा को घूरा ये वास्तविक कारण नहीं है यही कारण है मुझसे जूड मत बोलो नागा चुप रहा तुमने उस नीच औरत के लिए किया है ना राणी ने रिशकर्ष निकाला नागा परिशान था लेकिन उसने अपना स्वर शान्त रखा नहीं और कम से कम आपको तो उनके लिए ऐसी बादें नहीं करनी चाहिए महारानी क्यों नही क्योंकि मेरे अलावा एक मात्र आप हैं जो सचाई जानती हैं कभी कभी मेरा मन कहता है कि काश में नहीं जानती अब उसके लिए बहुत देर हो चुकी है राणी ने खिल्ली उडाते हुए कहा ये सच है कि इश्वर एक विक्ति को सभी गुर नहीं देते तुम सचमुची स् सबसे बड़े दुश्मन हो दक्षी भूमी पर बैठे होए थे देवगीरी में महार्शी भ्रगु के अनियत प्रकट होने से वह हैरान थे मिलुहा के समराट ने महार्शी से दर्शन देने की कोई प्रात्ना नहीं की थी ब्रगु ने दक्ष पर आप रसनता से कठोर द्रश सबी लोग मेरे विरुधी क्यों हैं मैं ही क्यों ब्रगु ने दक्ष के मन की बात पढ़ते हुए गहराई से देखा महार्शी सदेव से ही जानते थे कि दक्ष दुर्बल है लेकिन समराट ने सीधे आदेशों की कभी भी अवग्या नहीं की थी और फिर ब्रगु ने अनेक आदेश दिये भी तो नहीं थे विमात्र एक बात से चिंते थे किसी अन्य मामले में उन्होंने दक्ष को वही करने दिया था जो वे चाहते थे आपको समराट किसी कारण से बनाया गया था भ्रगु ने कहा कृपया ऐसा कुछ ना करें जिससे मुझे स्वयम अपने निर्ण जाया नहीं मुनिवर मैं सौगंद खाकर कहता हूं मुझसे असरते ना बोलें मैं सौगंद खाकर कहता हूं मुनिवर भ्रगु ने दक्ष के मन की बात पढ़ली विसंतुष्ट थे आप इसकी चर्चा किसी से नहीं करेंगे क्या ये सपष्ठ है दक्ष शांत बने रहे जल्यानों में से एक को छोड़कर सभी के पाल मोड दिये गए थे बंदरगाहा के सबसे निकट वाले जल्यान के पाल खोल दिये गए थे जिससे वहां उपस्थित सभी एक भव्य द्रश्य का आनंद ले रहे थे ये अच्छे लग रहे हैं दिवोदास शिव ने कहा धनिव दिवोदास के तुम्हें विश्वास है कि जहाज चल पाएगा यहां इस जहाज के सभी पाल खुले हुए हैं और हवा काफी तेज है और फिर भी वो जहाज को रत्ती भर भी हिला नहीं पा रहा है इस पश्ट था कि राजा को नौकायन के बारे में बहुत कम जानकारी थी यह बहुत ही अच्छा बिंदो है महाराज दिवोदास ने कहा लेकिन यह जहाज इसलिए आगे नहीं बढ़ रहा है क्योंकि हम नहीं चाहते कि वो बीना हमारे ही चल पड़े पालों को इस प्रकार लगाया गया है कि वे हवा के ठीक विब्रित दिशा में हो क्या आप मुख दिवोदास ने कहा ठीक है शिव ने कहा तो फिर मैं गंबीर हूँ हम ब्रंगा के लिए तीन दिलों में कूच कर रहे हैं समस्ता तयारिया कर ली जाएं सती अपने कख्षकी खड़की से गंगा को एक टक निहार रही थी उसने देखा कि राजा अथितिगव अपने अनुया था सती ने उसे बहाँ में भर लिया आपकी बहुत याद आएगी उसने सती के मुख को अपनी और किया चूमा और मुस्कुराया यह वह बात नहीं है जो तुम सोच रही थी सती ने उसके सीने पर धीमे से थपकी मारते हुए कहा क्या आप मेरे मन की बात भी पढ़ सकते हैं काश ऐसा हो पाता मैं कोई गंभीर बात नहीं सोच रही थी यही सोच रही थी कि अधितिक वो पूर्वी राजभवन में अकसर क्यों जाते रहते हैं और अजीब बात है कि वो भी केवाल अपने परिवार को ही लिके जाते हैं हाँ मैंने भी यह अनुभव किया है मुझे ल जानता आशा करता हूं कि अधिक लंबा समय नहीं लगेगा काश मैं भी चल पाती मैं समझ सकता हूं लेकिन कार्तिक ऐसी यात्राओं के लिए अभी बहुत ही छोटा है सती ने शया पर सोते हुए कार्तिक की और देखा वो इतनी तेजी से बड़ा हो गया कि अपने पलने मे समा भी नहीं पा रहा था ये आपकी तरह लगता है शिव मुस्कुराया केवल छे महिने ही हुए हैं लेकिन ये दो वर्ष की आयू का बालक लगता है सती को शिव की बात माननी पड़ी एक मेलुहा वासी होने के नाते जो कभी मायका में नहीं रही उसने कभी 16 वर्ष से कम आयू का बालक नहीं देखा था संब्भव ये सम्रस का प्रभा हो सती ने कहा सम्भव है आयूर्यवती ये देखकर आश्यर चकिति की पहली बार सुम्रस लेने पर ये बीमार नहीं हुए वो सचमुछ ही आश्यर जनक था लेकिन हो सकता है ये इसलिए संभव हो क्योंकि वो एक विशेश बालक है वो तो ये है ही मैंने आज तक ऐसे शिशु को नहीं देखा जो छे महीने में चलने लगे सती मुस्कुराई ये हमें गर्व प्रदान करेगा मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि ये अवश ही ऐसा करेगा सती ने उपर देखा और शिव को पुना चूम लिया किवल नागाओं के मार को खोज ले और मेरे पास शीघर वापस आ जाए मैं अवश याओंगा प्रिये जहाजों में समस्त प्रकार की रसद आदी समगरियों को लाद दिया गया था रास्ते में किसी भी बंदर गहा पर उनके रुकने का इरादा नहीं था गती ही सार था परवतेश्वर के आत्मसयम के काराण सूर्वंशियों एवं चंद्रवंशियों के एक संयुक्त धलकी स्थापना हो सकी थी पांच जल्यानों में इससे अधिक सैनिकों को लेकर जाना कठिन था गनिमत यह थी कि सेना का समगर नेत्रत्व द्रपकु के हाथ में था शिव ने असी घाट की सेड़ियों से उन जल्यानों को देखा अगर नित्या के रूप में द्रपकु अपने पिता पूर्वक के साथ अगर मार्गदर्शी जल्यान में था नीलकंट के जो महातपोर्ण साथ ही थे उन्हें मुखे जल्यान में रखा गया था जो अन्य चार जल्यानों से घीरा हुआ सब में सुरक्षित छेतर में यात्रा करेगा परवतेश्वर भगीरत आनंदमई आहिरुवती नंदी और वीरभदर उस जल्यान के जंगले में खड़े हुए थे उत्तंक को उस जल्यान में पाकर शिव को विसमे हुआ आनंदमई ने अवश्री हिट किया होगा ज़ि कोई ऐसी इस्त्री थी जो परवतेश्वर को ब्रह्मचरे तोड़ने के लिए प्रलोभीत कर सकती थी तो वो आनंदमई ही थी प्रभू अथितिग्व ने शिव की विचारों में व्यवधान डालते हुए कहा काशी के राजा निलकंठ के चरण स्पर्ष करने के ले जुगे शिव ने अथितिग्व के सिर को हलके से स्पर्ष किया आईश्मान भव अपने जुडे हुए हाथों के साथ अथितिग्व फुसफुसाया मैं आपके शीग्री काशी आगमन की विंति करता हूँ प्रबू आपके बिना हम अनाथ है आपको मेरी आवशक्ता नहीं है महराज आपको कभी भी किसी की भी आवशक्ता नहीं रही थी उसे एक व्यक्ति में आस्था रखे जो आपको सरवधिक प्रेम करता है और वो आप स्वयम है शिव नम आखो वाली सती की और मुड़ा वो कार्तिक का हाथ पकड़े हुए थी कार्तिक हवा के थपेडों से काप रहा था कार्तिक ने शिव के और ऊपर संकेत किया के माथे को चूम लिया उसके बाद उसने कार्तिक को अपनी वाहों में एक ओर किया और सती को आलिंगन बद करने के लिए आगे बढ़ा कुछ सूरवधिक आदतों को तोड़ना कठिन था सती ने शिव को हलके से आलिंगन बद किया क्योंकि वो लोगों के सामने प्रेम के ऐसे प्रदर्शन से लज्जित हो रही थी शिव ने सती को जगड़े रखा था शिव के प्रती प्रेम ने सती की सूरवन्शी आदत पर आखिरकार विजय प्राप्त कर ली उसने उपर के और देखा और शिव को चूम लिया जल्दी वापस आएं अवाश्य अध्याए दस ब्रंगा के द्वार नाओ में पानी बहुत ही तेजी से भर रहा था शिव हताशा भरे प्रियासों से नाओ को नेंद्रित करने का प्रियास कर रहा था अपने पतवारों से उस उफंती नदी से युद्ध कर रहा वो अपने मितर के पास पहुँचने के लिए कड़ी मेहनत कर रहा था ब्रहस पती संघर्ष कर रहा था अचानक आशरे से उसकी आँखे खुली की खुली रह गई ऐसा प्रतीत हुआ कि एक रसी कहीं से आई और उसके पहरों में लिपड गई वो तेजी से खीचा जाने लगा शिव सहायता कृप्या मेरी सहायता करें शिव बहुत ही तीवरता से नौका खे रहा था बेतहाशा रुक्य मैं आ रहा हूँ अचानक एक तीन सिरों वाला विशाल काय सर्प पानी से बाहर निकला शिव ने देखा कि ब्रहस्पती पर लिपटी हुई रसी रेंगती हुई उपर की और चड़ी जा रही थी और उसे लपेट कर निर्दैता से कुचलती जा रही थी वो सर्प था नहीं शिव हरबडा कर जाग उठा उसने विसमे में चारो ओर देखा उसका ललाट जोर से धमक रहा था उसका गला अस्रह रूप से ठंडा था सब ही लोग सो रहे थे वो महसूस कर रहा था कि जल्यान गंगा के पानी के साथ लयात्मक धंग से हलके हलके हिल रहा था वो अपनी कक्ष में बनी खिड़की तक चल कर गया ताकि हलकी ठंडी हवा उसकी हिरदय गती को धीमी कर सके उसने अपनी मुठी बांधी और जल्यान की दीवार पर टिका दी मैं उसे अवश्य ढूर लूँगा ब्रहस्पती उस सर्प को इसका भुगतान करना ही पड़ेगा शिव और उसके दल को काशी छोड़े हुए दो सप्ताह बीच चुके थे चूकि वे नदी के नीचे की धार में चल रहे थे इसलिए बहुत कम समय में ही दूर निकल गए थे और उन्होंने अभी अभी मगद नगर को पार किया था हम लोग ब्रंगा राज लगभग तीन सपताह में पहुच जाएंगे प्रभू परवतेश्वर ने कहा शिव काशी के और जाती नदी के धारा को एक टक देख रहा था वो मुस्कुराता हुआ मुड़ा आपने दिवोधा से बात की जी हाँ वो अभी कहा है वो मस्तूल के पास है प्रभू वो पालो को सही इस्थिती में लाने का प्रयास कर रहा है ताकि हवा को अच्छी तरह से प्राप्त कर सके स्पस्ट्रूप से वो भी ब्रंगा राज जल्दी से जल्दी पहुँचना चाहता है शिव ने परवतेश्वर की और देखा नहीं मैं नहीं मानता मैं समझता हूँ कि वो मेरी इस खोज में अपनी भूमी का जल्द से जल्द पूरा कर लेना चाहता है ताकि वो अपनी पत्नी और बेटी के पास वापस जा सके वो वास्तों में उन्हें याद करता रहता है जैसे आप सती और कार्ती को याद करते हैं प्रभू शिव मुस्कुराया और उसने सहमती में सिर हिलाया वे दोनों ही जल्यान के जंगले पर जुके हुए थे और प्रशान्त गंगा को देख रहे थे डॉल्फिन का एक दल नदी में उभरा और वे एक के बाद एक हवा में उचल गई बड़ी ही सुन्दर ढंग से वापस पानी में गिरने के बाद वे एक बार फिर से उचल गई वे एक दूसरे से समकालिकता प्रदर्शित करते हुए इस प्रकार का सुन्दर निर्ट्य कर रही थी शिव को उन डॉल्फिनों को देखना बहुत अच्छा लग रहा था वे सदैव ही खुश और चिंता मुक्त प्रतीत होती थी उन मुक्त नदी में चिंता मुक्त मत से काव्यात्मक है ना परवतेश्वर मुस्कुराया जी हाँ प्रभू चिंता मुक्त और उन मुक्त कहने से याद आया आनंद मही कहा है मेरे विचार से राजकुमारी उत्तंक के साथ हैं प्रभू वे उसके साथ अभ्यास कक्ष में अक्सर जाती रहती है संभवतेया वो एक अन्य निर्ट का अभ्यास कर रहे हैं परवतेयश्वर नदी की और देखता रहा वे बहुत अच्छा निर्ट करती हैं है ना जी हाँ प्रभू सच कहें तो आपवादिक रूप से अच्छा ये एक उचित तिपड़ी होगी प्रभू आप उत्तंक की निर्ट के लागए बारे में क्या सोचते हैं परवतेयश्वर ने शीव को देखा और पुना नदी की और देखने लगा मेरे विचार से सुधार की संभावना है प्रभू लेकिन मुझे विश्वास है कि राजकमारी आनंदमई उसे अच्छी तरह से सिखा देंगी शीव परवतेयश्वर पर मुस्कुराया और उसने अपना सिर हिलाया हाँ मैं समझता हूँ वो अवश्षी है ऐसा करेंगी नीलकंठ एवं उसके दल को ब्रंगा राजी की और जाते हुए एक महीना बीच चुका है महारानी लोकाधीश नागा ने रानी से कहा इस स्थान से वो दूर प्रवाहित होती हुई शांत गुदावरी नदी को देख सकता था और रानी ने पूछा मुझे काशी जाने के लिए आपकी अनुमती चाहिए क्यों तुम उनके साथ व्यापारिक संबंद बनाना चाहते हो रानी ने हसते हुए कहा जैसे किसी ने गुदगुदी कर दी हो वो नीलकंट के साथ नहीं गई है रानी पूरी तरह से अकड़ गई कृपा करे महरानी ये मेरे लिए महात्यपूर्ण है तुम क्या हासिल करना चाहते हो मेरे बच्चे रानी ने पूछा ये एक दुसासी खोज है मुझे उत्तर चाहिए उससे क्या अंतर पड़ जाएगा वो मुझे शांती प्रदान करेगा रानी ने गहरी स्वास ली ये खोश तुम्हारे पतन का कारण बनेगी ये मुझे पूर्ण करेगा महारानी रानी ने अपना सिर्ह लाया प्रतीक्षा करो जब तक राज जबा खतम नहीं हो जाती ये सुनिश्चित करने के लिए मुझे तुम्हारी आवशक्ता है कि ब्रंगा को हमारा समर्थन देने वाला प्रस्ताव असफल न हो जाए नागा नीचे जुका और उसने रानी के पैर्च हुए धन्यवाद मौसी लेकिन तुम अकेले नहीं जाओगे मुझे विश्वास नहीं है कि तुम अपना ख्याल रख पाओगे मैं तुम्हारे साथ हाऊंगी नागा धीमे से मुस्कुराया धन्यवाद शिव कदल ब्रंगा राजी के द्वारों से केवल एक सप्ताह की दूरी पर था जल्यानों ने अपनी समय सारणी के अनुसार ही यात्रा की थी परवतेश्वर और दिगोदास ने द्रपकु को उसकी नेत्रत्व नौका में एक किष्टी दी हुई थी जिससे द्वारों के पास पहुचने पर वो उन्हें बता सके परवतेश्वर ने ये सपष्ट कर दिया था कि निलकंट कोई रक्तपात नहीं चाहते ब्रंगाराज के प्रतिभन्धि छेत्रादिकार में परवेश करने के लिए दिगोदास को समझहा वारता पूर्णत करने थी उसने समझ लिया था निलकंट को बिना दिखाए ब्रंगा की सीमा में परवेश करना असंभव था कि ब्रंगावाले भी पौरानी गाथा में विश्वास रखते थे परवतेश्वर ने उसे सुझाव दिया कि उसे ये करने से पहले ही वारता संपन्य करने का प्रयास करना होगा दिवदास को दरपुकों के साथ पताका लहराने के लिए भी कह दिया गया था जब कि परवदेश्वर मुख्य जल्यान में वापस चला गया वो प्रभु महादेव की सलाह लेना चाहता था ब्रंगावालों के सीमा प्रहरियों से कैसे निप्टा जाए परवदेश्वर जुकना नहीं चाहता था फिर भी उद्देश्शी की सम्वेदन शीलता को देखते हुए ये अनिवार था कि ब्रंगावाले उन पांच जल्यानों को अपने लिए खतरा ना समझे परवदेश्वर के नौका चालक दलो ने तीवर गती से चलने वाली नौका को मुखे जल्यान से बांद दिया था और वो सोयम उस जल्यान के पीछे हिस्से पर चड़ गया वो तब आश्यर चकित रहे गया जब उसने वहां आनंदमई को देखा आनंदमई की पीठ उसकी औ आनिकी ये लक्षपट को हटा दिया गया था और उसके स्थान पर विशेशग्यों वाले बहुत ही छोटे आकार वाले लक्षपट को लगा दिया गया था भगीरत एवं उत्तंक उससे कुछ दूरी पर खड़े हुए थे उत्तंक आनंदमई की और मुड़ा याद रखें ज जाओ उत्तंक एक और हड़ गया पर वतेशवर जो पीछे खड़ा था वो ये देखकर भौँचका था आनंदमई उचित तरीके से खड़ी थी एक प्रसिक्षित लड़ाका की तरहे उसके पहले थोड़े फैले हुए थे ताकि मुद्रा स्थिर बनी रहे उसका दाया हाथ बगल में विश्राम की स्थिती में लटका हुआ था उसने अपने बाए हाथ में छे चाकूओं को मूट से पकड़ रखा था जो उसके दाएं कंधे के निकड़ था उसकी श्वास धीमी थी और शांत थी आदर्श उसके बाद उसने अपने दाए हाथ को उठाया और बड़ परवतेश्वर ने लक्षिपट को भी नहीं देखा वो वहीं खड़ा होकर उसके इस अद्भुत कारनामे को प्रसंता की द्रिश्टी से देखता रहे गया था उसका मुख विसमे से खुला था फिर उसने देखा कि उत्तंग एवं भगीरत ताली बजा रहे थे उसने परवतेश्वर का ध्यान कहीं और ही था वो आनंदमई के नंगे टांगों को घूर रहा था ये कम से कम ऐसा प्रतीत हो रहा था आनंदमई ने अपने कूलों को ढटाई से एक और करते हुए कहा देखो कुछ तो आपको पसंदाया पर्व परवतेश्वर ने धीमे से जा सकता है है किरेक और हो ने मात्रत अपना से लाया किन्तू वह सचमुछी लंबी तलवार आपक्ल देश्वर ने का हातकि करने में। अधिक सक्षम हो जाते हैं भगीरत और उत्तंक अब तक निकट आ चुके थे भगीरत ने उत्तर दिया उत्तंक पिछले एक महिने से उसे सिखा रहा है सेनापती वह बहुत ही जल्दी सीखने वाली शिश्या है प्रवतेश्वर आनंदमई की और मुड़ा और सिर्को थोड़ा जुकाया आपके साथ द्वन्दॊ-्युद करना मेरे लिए सम्मान की बात होगी राज-कुमारी आनंदमई ने अपनीव हैं उचकाई आप मुझे से द्वन्दॊ-्युद dia न चाहते हैं आप क्या प्रामारीत करना चाहते हैं आनंदमई के ये तेवर देखकर प्रवदेश्वर आश्यर चकित था आपके साथ दुन्द युद करना मेरे लिए सम्मान की बात होगी और आपके कौशल को परखने का मुझे आउसर प्राप्त होगा मेरी कुशलता की परिक्षा आप सोचते हैं कि इसके लिए ही मैं युद की कला सीख रही हूँ ताकि आप मेरी परिक्षा ले सके और स्वयम को मुझसे बहतर साबित कर सके मैं पहले से ही जानती हूँ कि आप बहतर हैं आप परिश्रम ना करें परिटेश्वर ने अपने गुस्से को काबू में रखने के लिए एक गहरी स्वास भरी देवी मेरे कहने का ये तातपर एक अदाप ही नहीं था मैं तो बस आनंद में ने उसे बीच में ही टोग दिया एक इस फूर्तिवान व्यक्ति के लिए कभी-कभी आप आश्चर जनक रूप से मूर्ख हो सकते हैं सेनपती पता नहीं मैं क्या सोच रही थी भगीरत ने बीच बचाव करने का प्रयास किया सुनगे मैं नहीं समझता कि कोई आवशकता लेकिन आनंद में पहले ही पीछे मुड़ चुकी थी और तुफान की तरह से वहां से जा चुकी थी बहुती सुन्दर नारंगी सूर्य गंगा से उपर उग चुका था नदी की ओर देखते हुए सती अपने कक्षी की खड़की के पास बैठी हुई थी कार्तिक पीछे कृतिका के साथ खेल रहा था सती ने पीछे मुड़कर अपनी सक्षी और कृतिका को देखा वो मुस्कुराई कृतिका लगभग कार्तिक की दूसरी मा के सवान है मेरा बेटा बहुत भागिशाली है सती नदी की और पुना मुड़ गई उसने कुछ हरकत देखी ध्यान से देखने पर जो उसने देखा उसकी तियोरियां चड़ गई समराट अथितिगु अपने रहसे में राजभवन की और चल पड़े थे प्रकट रूप से काशी के भविशी के लिए एक और पूजा करने उसे कुछ ठीक नहीं लगा उस दिन समस्त काशी नगर रक्षा बंधन का परव मना रहा था ये दिन वो था जब प्रतेख बहन विपत्ती के समय सुरक्षा की आशा में अपने भाई की कलाई में रक्षा सूत्र बांधेती थी ये पर वो मिलुहा में ही मनाया जाता था अंतर के वर इतना ही था स्वधीप में बहन अपने भाईयों से उपहार भी मांग सकती थी और भाईयों के पास पहार देने के लावा और कोई अन्यवे कल्प नहीं था कि इस समय उन्हें काशी में नहीं होना चाहिए मेलुहा में महिलाएं इस्थानी राज़िपाल को राखी बांदे जाती है और उन्हें सुरक्षा प्रदान करना राज़िपाल का करतावे था प्रभुराम दारा ये इस पर शुरूप से स्थापित किया जा चुका है राजा अथितिग वे इस परंपरा का पालन क्यों नहीं कर रहे हैं और उस राज़भावन में क्यों जा रहे हैं और भगवान राम के नाम पर वे इतना सामान लेकर क्यों जा रहे हैं क्यों ये किसी रस्म के संबंद में है कि पूर्वी तटके बुरे भागे से चुटकारा मिल सके या ये उपहार है आप क्या सोच रहे हैं राजकुमारी सती पीछे के और मुड़ी तो उसने देखा कि कृतिका उसे ही एक टक देख रही थी इस पूर्वी राज़भावन का रहसे मुझे जानना है किन्तु वहाँ किसी को जाने के अनुमती नहीं है आप ये जानती है यहां तक कि नीलकंट को वहाँ नहीं ले जाने के लिए राजा ने कुछ विजित्र भाहने बनाये थे मैं जानती हूँ लेकिन कुछ है जो सही नहीं है और राजा वहाँ आज इतने उपहार क्यों ले जा रहे हैं मुझे नहीं पता राजकुमारी सती कृतिका की ओर मुणी मैं वहाँ जा रही हूँ कृतिका ने चौक कर सती की ओर देखा देवी आप नहीं जा सकती है राजभवन के उचे स्थानों पर पहरे लगाए गए है ये दीवारों से घेरा हुआ है वे किसी भी नौका को आते देख सकते हैं इसलिए मेरा तैर कर जाने का इरादा है कृतिका अब घबरा गई थी गंगा को तैर कर पार करना कठे नहीं क्योंकि वह बहुत चौड़ी थी देवी मैं पिछले कई सपताहों से योजना बना रही थी कृतिका मैंने कई बार अभ्यास भी किया है नदी के बीच में रेत का एक तठ है जहां मैं बिना किसी को दिखाई दियर विश्राम कर सकती हूं किन्तु आप राजभावन में प्रवेश कैसे करेंगी अपने कक्षी की उचाई से मैंने सनरशनात्मक बनावट का एक अनुमान लगा लिया है पूर्वी राजभावन के प्रवेश में बहुत ही अधी पहरेदार है मैंने ये भी देख लिया है कि मुख्य महल में पहरेदारों को प्रवेश की अरुमती नहीं है उस महल के दूर छोर पर एक जलनिकासी की बड़ी नाली है जिसे बिना किसी की देख है मैं उसे तैर कर पार कर सकती हूँ किन्तु मैं जा रही हूँ कार्टी का दिहान रखना यदि सब कुछ ठीक ठाक रहता है तो मैं रात होने से पहले वापस आ जाऊंगी जहास गंगा के अंतिम घुमाप और मुड़ा तो वह ब्रंगा के प्रसिद द्वारों से कुछ ही दूरी पर था हे पवितर जील शिव इसमे से फुस फुसाया यहां तक के मेलुहा वाले जो अपने प्रसिद अभियांतर की एवं विख्यात स्मार्कों को देखने के आदी थे वे भी अचंबित थे दिन की दोपहरी में वे द्वार चमक रहे थे और कई नई खोजी गई धातू से ही बने होए थे अर्थात लोहे से यह द्वार पूर्वी नदी के आरपार बना हुआ था इस अरोध का निर्मार दुर्ग की दिवार के सासाथ सो किलो मीटर तक था यह इसलिए बनाय गया था ताकि कोई भी वेक्ति छोटी नौका के टुकडे टुकडे करके दूसरी और ले जाकर पुना उन टुकडों को जोड़कर यात्रा ना कर सके ब्रंगा की सीमा पर किसी सड़क मार्ग की व्यवस्था नहीं थी गंगा ही एक मातर मार्ग के रूप में उपलब्द थी और यदि कोई मुर्ख था वश घने जंगल से होते हुए ब्रंगा में प्रवेश करने की कोशिश करता तो ब्रंगा राजी के किसी व्यक्ति से मिलने से पूर्व निश्चित रूप से जंगली पशों और बीमारियों का शिकार बन जाता उस अवरोध का आधार लोहे से बने पिंजरे के समान था जो उस विशाल काई गंगा के पानी को बहने दे रहा था जबकि किसी व्यक्ति या बड़ी मशली आधी को आर पार जाने से रोक रहा था उस अवरोधक पर पांच जगों पर खाली स्थल छूटे हुए थे ताकि पांच जहाज एक साथ अंदर आ सके ये देखने में प्रथम दृष्टी में असंगत प्रतीत हो रहा था क्योंकि ऐसा लगता था मानो इससे पहले कि ब्रंगा वाले कुछ प्रतिकरिया दिखा पाते तीवर गती से चलने वाली नौकाएं उन खुली जगहों से आसानी से अंदर जा सकती थी ये देखने में विचितर प्रतीत होता है भगीरत ने कहा वे प्रवेश दौर नहीं है भगीरत शिव ने कहा वे फंदे हैं शिव ने ब्रंगा के एक जहाज के और संकेत किया जो अभी अभी दौर में प्रविश्ट हुआ था उस खुले भाग के प्रारंब में एक गहरा तालाब बना हुआ था जिसका तल और उधक सावाउन की लकड़ी से बना हुआ था जिसमें वो जहाज तैर कर अंदर गया था वही पर चत्राई से बनाई गई एक पंप विवस्था थी जो उस तालाब में गंगा के पानी को आने दे दी थी ये जहाजों को एक उचित उचाई प्रदान कर रहा था और उसके बाद उन्होंने ब्रंगा के दौारों का भेंकर जादू देखा दो मोटे मोटे लोहे के चबूतरे बहुती तेजी से तालाब की दोनों शिराओं से विस्तार लेते हुए जहाज के निकटाई तल के नीचे की और विस्तरत किये हुए खाचों में आकर जम गए उन चबूतरों के किनारों पर पहिये लगे हुए थे जो जहाज के लोहे के आधार में बनी नालियों में समा गए शिव ने प्रवतेश्वर की ओड़ देखा तो इसलिए दिवोदास ने हमारे जल्यान के तल के नीचे वो अधार बनाया था प्रवतेश्वर ने विस्मे में सिरह लाया वे चबूतरे इतने त्वरिद बल से विस्तरत हुए कि यदि हमारे जल्यान के नीचे लोहे का अधार नहीं बना होता तो नीचे का हिस्सा चकनाचूर हो गया होता उसके बाद वे जंजीरों को एक विजितर प्रकार के यंतर से जोड़ दिया गया था जो विभिन प्रकार की मिश्रित घिर्नियों वारा था किन्तो उन्होंने उन चबूतरों को इतनी गती से चलाने के लिए किस पशू का उपयोग किया है भगीरत ने पूछा ये बल तो किसी भी पशू के भूते की बात नहीं है यहां तक हाथियों को एक जुंड की भी नहीं शिव ने ब्रंगा के जहाजों के और संकेत किया वे घिर्निया बहुत ही तीवर गती से चलने लगी थी जिसके कारण जंजीरों ने पहले जहाज को कसा और फिर उसे आगे के और खीचने लगा चबूद्रे पर लगे पहिये जहाज को बिना अधिक घर्षण बलके सामने की और जाने में सहायता करने लगे जिसके कारण जहाज विसमेकारी गती से चलने लगा हे भगवान भगीरत पुना फुस फुसाया उसे देखिए कौन सा पशू उन घुर्णियों को इतनी गती से घुमा सकता है ये एक यंत्र है शिव ने कहा दिवदास ने मुझे बताया था कि कोई संकलन करता यंत्र है जो विभिन प्रकार के पश्यों की उर्जा को कई घंटों तक संकलन करता है और उसके बाद कुछी सेकेंडों में उन्हें मुक्त कर देता है बागीरत ने अपनी तेउरी चड़ा ली देखें शिव ने कहा पत्थर के एक विशालकाई बेलनाकार वस्तु बड़ी गती से नीचे की और आ रही थी उसके तुरंद बाद वैसी ही बेलनाकार वस्तु थी जो घिरनी द्वारा धीमे धीमे ऊपर की और खीची जा रही थी क्योंकि बीस बैल जो उस यंतर से जुड़े हुए थे वे दीरे दीरे उस यंतर का चक्कर लगा रहे थे वे बैल घंटो के मेहनत से उस यंतर को उरजावान करते रहे हैं शिव ने कहा वे विशालकाई पत्थर एक निशी तुचाई पर बांद दिये जाते हैं जब उन चबूतरों को फैलाना होता है या किसी जल्यान को खीचना होता है तो उस पत्थर का बंधन हटा देते हैं वो तीजी से नीचे की और गिरता है उसका आवए एक अत्यतिक बल मुक्त करता है जो उन चबूतरों को फैला देता है भगवान इंदर के नाम पर बगिरत ने कहा ये बहुत ही सरल लेकिन शानदार बनावाट है शिव ने सहमती में सिरह लाया वो प्रवेश द्वार पर ब्रंगा कारयाले की और देखने के लिए मुड गया उनके जल्यानों ने प्रवेश द्वारों के निकट ही लंगर डाल दिया था दिवदास ब्रंगा के प्रभारी अधिकारी से बात करने के लिए पहले ही बाहर निकल चुगा था तुम इतनी जल्दी फिर से वापस क्यों आ गए तुमारे पास इस साल तक के लिए परयाद तौशदिया है दिवदास पहरा प्रमुख उमा के बोलने के तरीकों को सुनकर हैरान था वो सदय भी सक्त थी लेकिन अक्षर नहीं थी वो इस बात से खुश था कि उसकी नियुक्ती प्रवेश दौर पर थी यदेपी वो उससे कई सालों से नहीं मिला था फिर भी वे दोनों एक दूसरे के लंबे समय से मित्र रहे थे उसने सोचा था कि उसकी मित्रता का लाब उठा कर वो ब्रंगा राजे में प्रवेश पा सकता था क्या बात है उमा? दिवदास ने पूछा मैं प्रमुक उमा हूँ, मैं काम पर हूँ मुझे शमा करें प्रमुक, आपका अनादर करने का मेरा कोई रादा नहीं था मैं तुम्हें वापस अंदर जाने नहीं दूँगी जब तक कि तुम कोई उचित कारण नहीं बताते मुझे मेरे ही देश में प्रवेश करने के लिए कारण के आवशकता क्यों होगी ये तुम्हारा देश अब नहीं रहा है तुमने इसे छोड़ने का विकल्प चुना था तुम्हारा देश काशी है बहीं चले जाओ प्रमुखुमा तुम जानती हो कि मेरे पास कोई विकल्प नहीं था ब्रंगा में मेरे बच्चों को जो खत्रा था वो तुमें पता है तुमें लगता है कि जो लोग ब्रंगा में रहते हैं उन्हें कोई खत्रा नहीं है तुम सोचते हो कि हम अपने बच्चों से प्यार नहीं करते उसके बाद भी हमने प्रिदेश में रहने के लिए विकल्प चुना तुम अपने चुने होई विकल्प के परिणामों से पीड़ा पा रहे हो दिवदास ने महसूस किया कि इस प्रकार की बातों का कोई अंतर नहीं था मुझे राजा से राश्ट्रे महात्पूर की बात करनी है उमा ने अपने आखे संकुचित की सच में मुझे अनुमान है कि राजा के पास काशी के साथ कुछ अन्य महात्पूर व्यावसाइक सौदे करने होगे है ना दिवदास ने गहरी स्वास ली प्रमु खुमा ये बहुत ही महात्पूर है कि मैं राजा से मिलू तुम्हें मुझे भरोसा अवश्य करना चाहिए यदि तुम अपने किसी एक जहाज में नागाव की राणी को लेकर आ रहे हो तब तो ठीक है वरना मैं इतना महात्पूर कुछ भी नहीं समझती कि तुम्हें अंदर आने दिया जाए मैं नागाव की राणी से भी अत्यदिक महात्पूर वेक्ति को लेकर जा रहा हूँ काशी ने सचमुची तुम्हारे मस्खरेपन को बढ़ा दिया है उमा ने उपहास करते हुए कहा मेरा सुझाव है कि तुम सीधे पीछे मुड़ जाओ और अपनी दिविता को कहीं और दिखाओ काशी के उपर व्यंग भरी दिवर्थी बातों को सुनने के बाद दिवोदास को विश्वास हो चला था कि वो एक बदली हुई उमा का सामना कर रहा था एक गुसैल और कसैली उमा का जो तर को सुनने में आयोग्य थी उसके पास कोई दूसरा चारर नहीं बचा था उसे निलकंट को बुलाना ही पड़ा वो जानता था कि उमा को पावरानी गाथा में विश्वास था मैं अभी ऐसे विक्ति के साथ पुना वापस आता हूँ जो नागाव की रानी से बहुत अधिक महतपूर है उसने जाने के लिए मुडते हुए कहा वो छोटा जहाद ब्रंगा के कारियले पर जा लगा दिवदास सबसे पहले उतरा उसके बाद शिव परवतेश्वर भागीरत द्रपको और पूरवक थे कारियले के बाहर खड़ी हुई उमा ने घहरी स्वास ले तुम आसानी से हार नहीं मानते हो है न ये बहुत ही महातपूर है प्रमुक उमा दिवदास ने कहा उमा ने भागीरत को पैचान लिया क्या यही वो वेक्ति है तुम ऐसा सोचते हो कि मैं आयोध्या के राजकुमार के लिए नियम भंग करूँ वो स्वदीब के राजकुमार है प्रमुक उमा इसे ना भूले हम आयोध्या को शुलक देते हैं तो तुम आव आयोध्या के भी अधिक विश्वासी हो गए हो तुम कितनी पर ब्रंगा का प्रिताग करोगे प्रमुक उमा आयोध्या के नाम पर मैं सम्मान पूर्वा काप से कहता हूँ कि हमें अंदर जाने दे भागिरत ने अपने गुस्य को काबू में रखने का भरपूर प्यास करते हुए कहा वो जानता था कि निलकंट कोई रक्तपात नहीं चाहते थे अश्युमेद समझोते की शर्टे बहुत इस्पष्ट थी राचकुमार हम आपको सालाना शुल को देंगे और अयोध्य कभी ब्रंगा में प्रवेश नहीं करेंगा हमने अपने हिस्से की समझोते का पालन किया है मुझे आदेश है कि आपने हिस्से की समझोते का पालन करने के लिए आपकी साहय तक की जाए शिव आगे बढ़ा यदि मैं कुछ उमा के धैर का अंत हो चुका था वो आगे बढ़ी और उसने शिव को धक्का दे दिया निकल जाओ यहां से उमा दिवदास ने अपनी तलवार म्यान से बाहर निकाल ली भगीरत परवतेश्वर द्रपको और पूरवक ने भी ततकाल ही अपनी तलवार निकाल ली इस ईश निंदा के लिए मैं तुम्हारे समस्त परिवार का वधकर डालूँगा द्रपको ने सोगंद ली रुको शिव ने कहा अपने आदमियों को रोकते हुए उसके हाथ दोनों और फैले हुए थे शिव उमा की और मुड़ा उमा उसे ही घूर रही थी हैरान अंगवस्तरम जो उसने शरीर को गर्म रखने के लिए लपेटा हुआ था वो नीचे किसा गया इसके कारण पूर्व में कहे अनुसार उसका नीला कंठ दिख रहा था उमा के आसपास के प्रंगा सनिक तत्काल ये अपने गुटनों पर आ गए थे उनके सिर जुके हुए थे और आखों में आसू प्रवाहिद हो रहे थे उमा लगातार भूरती जा रही थी उसका मुँ आधा खुला हुआ था शिव ने अपना गला साफ किया मुझे अंदर प्रवेश करनी के आशकता है प्रमुखुमा क्या मैं आपसे सहीयो का निवीदन कर सकता हूँ उमा का चहरा गर्म लोहे के समान लाल हो गया आप कहा थे अब तक शिव ने अपनी ब्रकुटी तान ली उमा आगे बढ़ी उसके आखों में आसू थे वो अपनी छोटी से मुठी को शिव के प्रवल सीने पर मारती हुई रोते हुई बोलती गई आप अब तक कहा थे हम आपकी कब से प्रतिक्षा कर रहे हैं हम दुख जेहल रहे हैं आप अब तक कहा थे शिव ने उमा को आराम पहुचाने के इरादे से पकड़ने का प्रयास किया लेकिन वो शिव के पैर पकड़े हुए नीचे के और गिर गई दर्दनाक आवास करती हुई आप अब तक कहा थे चिंतिद दिव दास एक अन्य ब्रंगा मित्र के और मुड़ा जो सीमा पर न्यूगती था उसके मित्र ने धीमे सुर में कहा पिछले महीने प्रमुक हुमा ने अपनी एक मातर संतान को महामारी में गवा दिया अनेक बर्षों के मनत के बाद उमा को गर्ब ठहरा था वो पूरी तरह से तूट चुकी थी दिव दास ने उमा को सोहनबूती से देखा वो उसके गुसे को समझ रहा था वो इसकी कलपना भी नहीं कर सकता था कि उसकी क्या स्थिती होती यदि वो अपनी संतान को खो बैड़ता शिव जिसने पूरी तरह बात सुन ली थी वही बढ़ गया उसने उमा को अपनी बाहों में भर लिया जैसे वो अपनी ताकत उसे ब्रदान कर रहा हो आप पहले क्यों नहीं आए उमा लगतार होती जा रही थी शोक में डूब कर यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं वो शिव रशनत्रही की दूसरी पुस्तक नागाओं का रहस्य है जिसके रचनाकार हैं अमीश्त्रिपाथी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन अध्याए 11 पूर्वी महल का रहस्य गंगा के मध्य में रेद के टीले पर सदी आराम कर रही थी वो नीचे जुकी हुई थी ताकि पूर्वी महल से उसे देखा ना जा सके उसका भूरा परिधान एक छद्म आपरण था उसने अपनी स्वास को इस्थिर करने का प्रयास किया और अपनी मांस्पेशियों को आराम देने के लिए विश्राम किया हाथ से उसने पीछे बंधी अपनी तलवार और ढाल की जाच की वे उसकी पीट पर सुरक्षित थे वो नहीं चाहती थी कि वो गंगा में बह जाए और जब वो महल में प्रवेश करे तो निसाहाय हो जाए उसने अपनी बगल से एक छोटी सी थैली निकाले उसमें रखे फल को जल्दी से खाया खाने के बाद उसने खाली थैली पीछे रखली और फिर चुक्चाब गंगा में उतर गई कुछ छणों के बाद सती धीरे धीरे पूर्वी घाट के और सरक्ती जा रही थी महल के बहुत भारी पहरे लगे घाटों से दूर जहां राजा की नौकाए बंधी हुई थी एक जल्निकासी की नली थी इसे काशी से ये गंगा से देखना असंभव था लेकिन अपने निवास सती इसे देख सकती थी उसके महल की उचाई काशी में सबसे अधिक थी ये सोच कर कि जल्मार के पीछे की और होगा वो पतियों के बीच धीमे धीमे सरकती जा रही थी अंतता वो धीमे से उस जल्निकासी की नाली में सरक गई और तेजी से शक्तिशाली हाथ चलाते हुए महल की और तैरने लगी जल निकासी की नाली आश्यर जनक रूप से साफ थी संभवतया महल में अधिक लोग नहीं थे महल की दिवार के निकट वो नाली धर्ती के अंदर अद्रश्य हो गई थी सती ने पानी के अंदर डुपकी लगई धातूओं की छड़ों से महल के पास नाली को सुरक्षित किया गया था सती ने अपनी थाली से एक रेती निकाली और एक छण को काटने लगी जब उसका दम घुटने लगा तो अपने फेफ़रे में प्राण वायू भरने के लिए बाहर निकलाई उसने फिर से डुपकी लगाई और उस जंग लगी पुरानी छड़ को काटने लगी केवल पांच बार प्राण वायू के लिए बाहर निकल कर सती दो छड़े काटने में सफल हो गई जिससे उसे अंदर प्रवेश करने के लिए परियाप्त जगा मिल गई थी सती पश्चिमी दीवार के साथ सत पानी से बाहर निकली तो स्वयम को एक अती सुंदर उद्यान में पाकर ठगी से रह गई वहाँ कोई भी नहीं था संभवतया इस दिशा में किसी घुस पैठिये के आने की आशा नहीं की गई थी वहाँ एक और उद्यान की भूमी पर सुंदर हरी घास और फूल लगे हुए थे वहीं दूसरी और रक्षो को जंगल की तरह अपने आप बढ़ने के लिए छोड़ दिया गया था इससे वो उद्यान किसी जंगल सा प्रतीत हो रहा था मनोहर और प्राकरतिक सती ने उस उद्यान को सूखे पत्तों पर पाव पढ़ने से बचते बचाते तेजी से पार किया वो एक और के प्रवेश द्वार तक पहुँची और अंदर प्रवेश कर गई महल का डरावना वातावरान उसे प्रभावित करने लगा था कहीं कोई आहट नहीं थी कोई भी बाधा डालने या चुनोती दिने वाला नहीं था वो उस विलासिता पूर्ण महल के अंदर बढ़ती गई ऐसा लगा मानों वहां कोई रहता नहीं था आचाना कि उसने बहुत हौले से हसने का स्वर सुना वो उसी दिशा में सरक गई वो गलियारा एक खुले आंगन में जा खुला सती एक स्तंभ के पीछे चुप गई राजा अतितिक वो मध्ध में एक सिंगासन पर बैठे हुए थे ठीक बगल में उनकी पतनी खड़ी थी और एक बेटा भी तीन पुरानी विश्वास पातर सेविकाए हाथ में पूजा की थाली लिया खड़ी थी जिनने सती ने इससे पहले कभी नहीं देखा था उनकी थालियों में राखी परवसे संबंदित सभी प्रकार की सामगरियां पवित्र बंधन सहीत रखी हुई थी वे यहां राखी क्यों बंधवा रहे हैं वे राखी यहां क्यों बंधवा रहे हैं और उसके बाद एक स्त्री आ गयाई सती की श्वास भैसे थम गई नागा पांच जहाजों का समस्ते चालक दल पत्तन और जहाज के दाएं भाग में खड़ा हुआ था वे सारा कारिकरम विसमे एवं आश्चरे से देख रहे थे शिव के लोग ब्रंगा के द्वारों को देखकर बिल्कुल अचम्भित थे उन्होंने चबूतरों को भैवीत कर देने वाले उस बल के साथ अपने जहाज के निकट आते देखा उसके बाद जंजीरों से कुंडुलियों को सुरक्षित किया गया ब्रंगा वालों ने संबंधित अधिपतियों से संकेत मिलने पर उनके जहाजी बेड़े को खेचना प्रारंब कर दिया शिव जहाज के पिछले हिस्से में खड़ा होकर प्रवेश द्वार के कार्याले को देख रहा था जो ब्रंगा यंतर के साथ काम नहीं कर रहे थे वे घुटनों के बल बैठे हुए निलकंट को सम्मान दे रहे थे लेकिन शिव उस निराश हो चुके इस्तरी को देख रहा था जो दीवार से सटी उपडू बैठी हुई अभी भी रोय जा रही थी शिव की आँखों में आसू थे वो जानता था कि उमाने मान लिया था कि भागे ने उसकी बेटी को धुखा दिया उसने ऐसा मान लिया था कि यदि निलकंठ एक महीने पहले आये होते तो उसकी बच्ची आज भी जीवित होती लेकिन स्वयम निलकंठ भी इस बारे में निश्चित नहीं थे मैं क्या कर पाता वो लगातार उमा को देख रहा था पवित्री जील मुझे शक्ती दो कि मैं इस महामारी से संघर्ष कर सकूँ मैदानी करमचारियों को संकेत मिल गया था उन्होंने संकलन करता यंत्र को खोल दिया जिससे घिरनिया तेजी से घूमने लगी और जहाज तीवरता से आगे बढ़ने लगा तेजी से पीछे छूड़ती उमा की झालक को देकर शिव फस पसाया मुझे च्छमा कर देना सती इस्तप्द थी काशी के राजा के साथ एक नागा इस्त्री नागा इस्त्री वास्तों में एक ही शरीर में दो इस्त्रिया थी चाती से नीचे का शरीर एक था लेकिन दो दो कंधे चाती के पास एक दूसरे से जुड़े हुए थे दोनों कंधों से जुड़ा एक एक हाथ विपरीध दिशामे जूल रहा था उस नागा के दो सिर्थ एक शरीर दो हाथ चार कंदें और दो सिर प्रभुराम ये कैसी दुश्टात्मा है सती ने जल्दी ही ये समझ लिया था कि प्रतेक सिर उस एक ही शरीर पर नियंतरन करने के लिए संगर्श कर रहा था एक सिर थोड़ा सरल्मना प्रतीत हुआ जो आगे बढ़कर राजा को राकी बांदना चाहता था दूसरा सिर चंचल और शरारती था जो अपने भाई के साथ मस्खरी करना चाहता था शरीर को पीछे के और खीच रहा था माया अथितिग्व ने कहा मस्खरी करना बंद करो और मेरी कलाई पर राकी बांदो वो शरारती सिर हसा और उसने अपने भाई की इच्छा का मान रखने के लिए शरीर को आदेश दिया अथितिग्व ने बड़े गर्व से बंदी राखी अपनी पत्नी और बेटे को दिखाई उसके बाद उसने पास में खड़ी एक सीविका की थाली से कुछ मिठाईयां उठाई और अपनी बेहन को दी उसके बाद एक तलवार के साथ एक अन्य सेविका सामने आई अथितिग्व ने शरारती बहन को देखा और वो तलवार उसे दे दी अच्छी तरह से अभ्यास करो तुम में सचमु सुधार हो रहा है सेविका ने उसके बाद राजा को एक बीड़ा दी जो एक प्रकार का तार वाद दे था अथितिग्व ने दूसरी बहन की ओर देखा और उसे बाद दे दिया तुम्हें बजाते हुए देखना मुझे अच्छा लगता है हात असमंजस में देखे कि किस उपहार को पकड़े और किसे नहीं अब उपहारों पर और उनके प्रियोग पर जगड़ा मत करो इन दोनों के लिए दिन में समय बाट लो ठीक उसी समय एक सेविका ने सती को देख लिया वो जोर से चिला पड़ी सती ने ततकाल ही अपनी तलवार बाहर निकाल ली माया ने भी वैसा ही किया लेकिन उसके दोनों से एकमत नहीं हो पा रहे थे वो स्वयम भी इच किचा रही थी अंतता सीधा सिर जीत गया वो अपने भाई के पीछे जाकर छुब गई अतितिग्व की पत्नी और उसका बेटा अपनी जगहा पर जमे रहे उधर अतितिग्व सती को गहरी दृष्टी से घूर रहे थे उनकी आँखें निडर थी और हाथ अपनी बेहन को सुरक्षात्मा घेरे में लिये हुए थे महराज इसका क्या अर्थ है सती ने कहा मैं मात्र अपनी बेहन से राखी बनवा रहा हूँ देवी अतितिग्व ने कहा आप एक नागा को शरण दे रहे हैं आप अपने लोगों से ये छुपा रहे हैं ये गलत है ये मेरी बेहन है देवी किन्तु वो एक नागा है मैं परवा नहीं करता मैं केवल इतना ही जानता हूँ कि वो मेरी बेहन है उसकी सुरक्षा करना मेरा कर्तब्ध है किन्तु उसे नागा के देश में होना चाहिए उसे उन राक्षसों के साथ क्यों होना चाहिए प्रभुरुद्र इसकी अवेश्य अनुभती नहीं देते प्रभुरुद्र ने कहा था कि एक विक्ति को उसके कर्म से पहचाना जाना चाहिए ना कि उसके रूप से सती चुप रही, परिशान, माया अचानक यागे बढ़ी, उसका आकरामक विक्तित्व सामने आ गया था सरल मना विक्तित्व शरीर को पीछे के और खीचरे में संखर्श करता प्रतीत हो रहा था मुझे जाने दो, आकरामक सिर ने कहा, सरल मना ने अपने हथियार डाल दिये, माया आगे बढ़ी और उसने अपनी तलवार गिरा दी, वो किसी प्रकार के संकट का संदेश नहीं देना चाहती थी आप लोग हमसे घ्रणा क्यों करती हैं, उस नागा के आकरामक सिर ने पूछा, सती अचंबित खड़ी थी मैं तुमसे घ्रणा नहीं करती, मैं मात्र इतना ही कह रही हूँ कि उन नियमों के पालन होने चाहिए सच में, तो जो नियम हजारों साल पहले किसी दूसरे देश में उन लोगों ने बनाए, जो हमें नहीं जानते या हमारी परिस्थितियों को, वे हमारे जीवन के प्रतेक पहलों उपर लागू होंगी, सती चुप रही आप सोचती हैं कि प्रभुराम इसे ऐसे पसंद करते, प्रभुराम ने अपने अनुयाईयों को नियमों का पालन करने का आदेश दिया था, उन्होंने ये भी कहा था, कि नियम पत्थर पर बनी लकीर नहीं है, एक समान एवा मिस्थिर समाज के लिए उनकी रशना की जाती है, लेकिन यदि नियम सोयम ही अन्याय का कारण वने, तो आप प्रभुराम का अनुसराण कैसे करेंगी, उनका पालन करके या उनका उलंगन करके, सती के पास कोई उत्तर नहीं था, भाई ने प्रभु नीलकंठ और आपके बारे में बहुत कुछ बताया है, माया ने कहा, आप भी तो विकर्म है, सती तन गई, मैंने उन नियमों के पालन किये जब तक में लागू थे, और विकर्म कानून क्यों बदले गए, शिव ने उन्हें मेरे ले नहीं बदला, आप जो चाहती है उस पर विश्वास करें, लेकिन कानून के बदलाव ने आपकी भी सहायता क है, है ना, सती चुप रही, परेशान, माया ने कहना जारी रखा, मैंने निलकंट के बारे में बहुत सी कहानिया सुनी है, मैं आपको बताती हूँ कि उन्हों ने इसे क्यों बदला था, विकर्म कानून चाहे हजारों साल पहले बनाए गए हो, लेकिन आज के दिन और इस य नागा बुलाएंगे, हमें दयती कहेंगे, हमें नर्मदा के दक्षर में फेक देंगे, जहां हमारी उपस्तिती आपकी श्वेत कमल जैसे जिन्दगी को दूशित ना करें, इस प्रकार क्या तुम यह कहना चाह रही हो, कि सभी नागा नैतिकता के अदर्श हैं, हम नहीं ज जगह में केवल तीन सेविकाओं के साथ हमें रहना पड़ता है, हमारे जीवन में एक मात्र सुगत छण हमारे भाई का कभी कबार यहां आना होता है, इससे अधिक हमें और क्या दंड दिना चाहती हैं, और क्या आप क्रपा करके मुझे इसकी व्याख्या करेंगी कि हमें कि इसलिए दंडित किया जा रहा है अचानक ऐसा लगा कि सरल मना द्रण निष्चाई हो गई थी और माया अचानक ही अधितिग्व के पीछे चिप गई अधितिग्व ने जुकर कहा क्रपा करें देवी सती मैं आपसे विंती करता हूं किसी को इस बारे में न बताएं सती शांत बनी रही वो मेरी बहन है अध्याय बारा ब्रंगा का हरदय ब्रंगा नदी में जल एवं खीचण की अत्यधिक मात्रा थी इस कारण वो एक इकाई की तरह नहीं बहपा रही थी वो पूर्वी समुद्र में विलीन होने से पूर्व बहुत तेजी से अनेक उप नदियों में विभक्त हो गई थी जो ब्रंगाओं की भूमी में अपनी प्रचुरता दिखा रही थी इसी कारण विश्व के सबसे बड़े डेल्टा की रशना हुई थी इस प्रकार की अफवाहें थी कि बार से बैकर आई कछारी मिटी एवं पानी की प्रचुरता की कारण वो भूमी इ देहनत करने की आवशक्ता नहीं थी उन्हें बस बीजो को छित्राना होता था और बाकी का काम वो मिट्टी कर देती थी ब्रंग रिदाई ब्रंगा नदी की मुख्य उपनदी पद्मा पर स्थित था ब्रंगा के द्वारों को पार करने के बाद दो सप्ता से कुछी दिन अ देवगिरी के समान थी जहां देवगिरी तीन वेदिकाओं के ऊपर बनाया गया था वहीं ब्रंग रिदाई को प्राकरतिक रूप से एक उचे मैदान पर इस्थापित किया गया था जो पद्मा नदी से लगबग एक किलोमेटर की दूरी पर था ताकि बार्ड से सुरक्ष के कारण उनके भवन बहुत ही अच्छे से बने हुए थे और उनका रख रखाओं भी बहुत अच्छा था जबकि उनके मंदिर गगंचुंबी एवं भावे थे आम जनों के उप्योग के लिए बहु संख्य जनोप्योगी भवन एवं प्रतिष्ठान आदि सदियों से बने दिया था जीवन के लिए उत्सा बहुत ही कम बचा रहे गया था नगर के पत्तन पर कई स्थरों पर नौका लगाने की मेवास्था थी क्योंकि साल के अलग अलग समय पर पद्मा का जलस्तर बढ़ता घड़ता रहा था इस समय जब शीत रितु अपने चरम पर थी पद्मा है पूरवक जी शीव ने कहा बार बार की महामारी ने ब्रंगाओं के लिए प्रजीदिन मृत्यू का मुख देखना सुनिश्चित कर दिया था जीवन के लिए उत्सा बहुत ही कम बचा था नगर के पत्तन पर कई स्थरों पर नौका लगाने की विवास्था थी क्योंकि सा प्रवतेश्वर द्रपकु पूर्वक और दिवोदास उसके लिए पत्तन के उस इस्तर पर मिलने के लिए प्रतिक्षा कर रहे थे यह बहुत ही विशाल का पत्तन है पूर्वक जी शिव ने कहा मुझे बोध हो रहा है प्रभू पूरवक मुस्कुराया मेरे विचार से समान दक्षता की योगिता है मैं नहीं समझता कि वे दक्षता की कोई परवाह भी करते हैं पिता जी द्रपकु ने कहा मुझे बोध हो रहा है कि उनके लिए बड़ी चुनौती ये है कि वे जीवित कैसे रहें ठीक उसी समय एक छोटे कत का गोल मटोल ब्रंगा सीडियों पर भागता हुआ नीचे की और आता दिखा उसने अनेक प्रकार के अवार्णिय स्वर्ण आभूशल पहने हुए थे उसने परवतेश्वर को देखा और अपने घुटनों के बल बैठ गया उसने अपना सिर उसके पैरों में रख दिया और बोला प्रभू आप आ गए आप ही गए हम तर गए प्रवतेश्वर ने नीचे जुकर उस व्यक्ति को रुखाई से उपर उठाया मैं नीलकंठ नहीं हूँ उस ब्रंगा ने उपर की और देखा वो हैरान परिशान दिखा प्रवतेश्वर ने शिव की और संकेत किया वास्तविक प्रभू के सामने नत्मस तक हो जाओ वो व्यक्ति भाग कर शिव के पैरों तक पहुचा मुझे शमा करे प्रभू मेरे इस कठोर अपरात के लिए करपा कर बंगा वालों को दंड ना दे उठो मित्र शिव मुस्कुराया तुम मुझे कैसे पहचान सकते हो जब तुमने मुझे पहले कभी देखा ही नही वो ब्रंगा खड़ा हो गया उसके आँखों से लगतार आंसु बह रहे थे ऐसी विनम्रता इतनी सत्ता के बाद भी ये केवल आप ही हो सकते हैं हे महान महादेव मुझे लज्जित ना करो तुम्हारा नाम क्या है मैं बप्पी राज हूँ ब्रंगा का प्रधान मंत्री प् शिव ने अनुसरण किया उनके पीछे भगीरत प्रवतेश्वर आनंदमई आयुर्वती दिवोदास द्रपको पूर्वक नंदी और वीरभद्र थे जैसे ही शिव वहां पहुचे तो पंडितों के एक समोहुने तीवर शंखध्वनी की थोड़ी दूर पर खड़ा महादेव के स्वागत के लिए तयार किया गया था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि ब्रंग रिदाई नगर का समस्त जन्मानस चार लाक जनसंख्या नीलकंट के स्वागत के लिए एकत्र हो गए थे उस भीड के आगे राजा चंदरकेतु का मर्म स्परशी स्वरूप उपस्थित उसके छरहरे शरीर पर दोधिया सफेद रंग की धोती और अंग वस्त्रम थे स्वर्ण के विख्यात भंडार एवं अत्यधिक सम्रद्ध सामराज्य का राजा होने के बावजूद चंदरकेतु के शरीर पर चुटकी भर भी स्वर्ण आभूशर नहीं था उनके आखे परा ब्रंगावालों ने वैसा ही किया आयुश्मान भव महराज शिव ने राजा को लंबी आयू का आशिरवात देते हुए कहा चंदरकेतु ने उपर की और देखा वो अभी गुटनों के वल बैठा हुआ था उसके हाथ नमस्ते के मुद्रा में जुड़े हुए थे उसकी विवे की युद्ध को अवश्य रोग देना चाहिए नागा राजसभा में चारों और देखते हुए वासुकी ने कहा सहमती में अनेक सिरहले वासुकी नागाओं के पूरवजों में से एक विख्यात नागा राजा का वंशच था उसकी वंशावली के कारण उसे सम्मान प अवशक्ता नहीं उन्हें सहायता देकर दुश्मनों का वहमनत से बेकार बना रहेगा क्या आप नागा लोग इसी प्रकर काम करेंगे राणी ने पूछा जब आवशक्ता नहीं तो मित्रों को त्याग देंगे किसी पक्षी के समान प्रतीत होते चेहरे वाली सुपरणा ब दी गई है हमें भागे को सुईकार लेना चाहिए और पश्चताप में अपना जीवन बिताना चाहिए साथ ही ब्रंगा वासियों को भी ये प्रमर्श देना चाहिए रानी ने अपना होट काट लिये करकोटक ने गहरी दृष्टी से रानी को देखा वो जानता था कि उसकी रानी इस प्रकार की हारी हुई प्रवर्तियों से घ्रणा करती थी लेकिन वो ये भी जानता था कि आस्तिक ने जो कहा वो बहुसंख्यकों का मत था मैं सहमत हूँ इर्वत ने सुपर्णा की ओर देखने से पहले ही कहा और मैं गरूर लोगों से ये समझने की अपेक्षा नहीं करता वे लोग युद्धिक के सदेवी भूखे हैं ये टिपड़ी चुप गई गरूर लोग या पक्षी के चेहरे वाले नागा शेश नागाओ के दुश्मन रह चुके थे वे एक पौराणिक नगर नागापुर में रहा करते थे जो पंचवटी में सुदूर पूर्व में था लेकिन दंडक वन का ही हिस्सा था लोकाधीश ने बहुत साल पहले मध्यस्ता की और ततकाली नेता सुपर्णा ने रानी की एक विश्वास सहायक के तौर पर राजसभा में भाग लिया था उसकी प्रजा अब पंचवटी में ही रहती थी रानी ने द्रहता से कहा यह अनवश्यक है श्री इर्वत कृपया यह मत भूले कि देवी सुपर्णा ने गरून लोगों को नागाओं के परिवार का हिस्सा बनाया है अब हम सभी सहोधर हैं कोई भी देवी सुपर्णा का अपमान करता है तो उसे मेरे प्रचंड कुरोध को जहिलना पड़ेगा इर्वत में तत्काल ही अपनी बात बंद कर दी रानी का गुस्सा कुख्यात था धरकोटक ने इधर उधर चिंता से देखा इर्वत चर्चा से हड़ ग सभी लोग लोकाधीश की और मुड़ गए हाला कि वो राजसंभा का सबसे युवा सदस्य था लेकिन वो सबसे अधिक सम्मानिय भी था हम लोग इसे गलत तरीके से देख रहे हैं यह हमारे युद्ह या हमारे मित्रों के बारे में नहीं है यह भूमी देवी के सिध्धानत के रूप में सम्मानित थी भूमी देवी के सिध्धानतों पर सवाल उठाना धर्म द्रोह की समान था उनका एक सपष्ट दिशा निर्देश था कि एक नागा जो भी प्राप्त करें बदले में उसका मुगतान करें यही एक तरीका है जिसे हम अपने पापकर्मों को समाप् सकते हैं राज सभा के अधिकतर सदस्यों की तेवरियां चड़ गई वे इस बात को नहीं समझ सके कि लुकाधिश इस बात से क्या सिध्ध करना चाहते थे जिबकि रानी करकोटक और सुपरना हौले से मुस्कुराएं मैं आप से अनुरोद करता हूं कि आप अपनी थैलियो में जाग कर देखें कि आपकी थैले में कितने सिक्के हैं जिन पर राजा चंदरकेतु की मुहर लगी हुई है हमारे राज्य में कम से कम तीन चौथाई स्वर्ण ब्रंगा राज्यों से ही आया है उन्होंने एक मित्र होने के नाते हमें ये समर्थन में भेजा है लेकिन इस ताकि नागाओं को याद रहे कि ये सिक्के उन्हें कौन दे रहा है मेरा साधारण आकलन बताता है कि हमने अगले 30 सालों की आउशदियों की आपूर्थी करने लाएक स्वर्ण प्राप्त कर लिया है यदि हमें भूमी देवी के सिध्धानतों को सम्मान देना है तो मेरा कह कि हमारे पास उनको आपूर्थी करते रहने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं है राज सभा के पास कोई विकल्प नहीं था भूमी देवी के निर्देशों पर वे सवाल कैसे उठा सकते थे प्रस्ताव पारित कर दिया गया प्रभू हम महामारी को कैसे रोके चंद्रके में कहा मेरा मानना है कि वे भारत में समस्याओं की जड़ हैं और आपकी महावारी की भी मैं जानता हूँ आपको पता है कि वे कहां रहते हैं मुझे उनको खोजना है चंद्रकेतु अकड़ गया उसकी विशात पूर्ण आखे कुस समय के लिए बंद हुई उसके बाद वो बपी राज की और मुड़ा कृपिया हमें कुस समय के लिए एकांत देने प्रिधान मंतरी बपी राज ने तर्क करने का प्रियास किया लेकिन महराज राजा ने आखे सीकोडी और प्रिधान मंतरी को घूरता रहा बपी राज ततकाली कक्ष से बाहर चला गया एक चर्म पत्र उठाया और शिव की और बढ़ने लगा प्रभू चंदरकेतु ने कहा ये पत्र है जो मुझे नागाओं की रानी से कुछ दिनों पूर्व ही प्राप्त हुआ है शिव ने धीमें से अपनी भौहें चड़ाई मैं आप से खुले मन से इसे सुनने की विंती करत हूं प्रभू उस चर्म पत्र को उठाने एवं पढ़ने से पहले चंदरकेतु ने कहा मित्र चंदरकेतु इस साल की आउशदियों की आपूर्ती में देरी के लिए मैं च्हमा प्रारती हूं राज्यसभा के साथ समस्या अभी भी बनी हुई है लेकिन चाहे परिस्थिती ज सकता है वो मचद मातर होगा हमसे आप औशदियां प्राप्त कर सकते हैं आपका क्या विचार है कि आपके लोगों को क्या जीवित रखेगा सूज बूच से चुने चंदरकेतु ने सिर उठाकर शिव को देखा इस पर नागा रानी की मुहर थी शिव के पास कोई उत्तर नह करना होगा नागाओं के राजधानी पंचवटी पर दिवदास यदि मैं तुम से सहमत भी हो जाओं तो भी हम इस बात को नहीं बूल सकते कि जो चीज हमें जीवित रख रही है वो हैं उनकी औशदियां जब तक महामारी का अंत नहीं हो जाता हम नागाओं के बिना जीवि जीवित रखने के लिए मैं प्रतिदिन संघर्ष कर रहा हूं राजकुमार भगीरत प्रतिशोद मेरे ले किसी विलासिता से कम नहीं इसका भार मैं नहीं उठा सकता यह प्रतिशोद नहीं है यह तो न्याय के बारे में है पर्वतेश्वर ने कहां नहीं से ना पती चंदर रखने के बारे में मैं कोई मूर्ख नहीं हूं मैं यह अच्छी तरह से जानता हूं कि यदि मैं आपको पंचवटी जाने के मार्ग के बारे में बताता हूं तो प्रभू एक विशालकाई सीना के साथ हमला कर देंगे नागाओं का विध्वन्स हो जाएगा उनके साथ उनक चंदरकेतु को घूरा जो उसने सुना वो उसे अच्छा नहीं लगा लेकिन वो जानता था कि ब्रंगा का राजा जो कह रहा था वही उचित था उसके पास कोई विकल्प नहीं था चंदरकेतु ने अपने दोनों हाथ जोड़े जैसे विंती कर रहा हो प्रभू आप मेरे ने की कथाएं याद हैं मुझे याद है कि पाउरानी गाथाओं को पूरा होने में समय लगता है और समय ही एक मातर ऐसी वस्तु है जो मेरे लोगों के पास नहीं है शिव ने गहरी स्वास ली आप बिलकुल सही है महराज अभी इसी समय में और शदियों की आपूरती की प्रति कर दिया मैं जाने की आग्या चाहता हूं महराज शिव ने कहा मुझे सोचने क्या शकता है चंदरकेति शिव के चरुणों में गिर पड़ा करकर क्रोधित ना हो प्रभू मेरे पास कोई विकल्प नहीं है शिव ने चंदरकेति को उठा कर खड़ा किया मैं जानता हूं केवं निचले घेरे के मिलन बिंदू पर दो सर्पों के सिर थे तीसरा घेराओ पूर्व क्योर निकल रहा था जिसका एक सर्प के नुकीले सिर से अंत होता था और उसकी दूई शाकित जीव डराते हुए बाहर निकली हुई थी शिव धीमे सिगर जा क्या ये नागा रानी इसे उप्योग कर सकता है नहीं प्रभू कोई नहीं ये सच नहीं है महराज प्रभू जो मुझे पता है अचानक चंदर के तु रुग गया निसंदे लोकदीश भी इस मुहर का उप्योग करते हैं नागा इतिहास में शासक के अलावा वे एक मात्र ऐसे हैं जिसे इस मुहर के उप्योग की अनुमती है शिव ने चिड़ चिड़ाते हुए कहा लोकदीश उसका नाम क्या है मैं नहीं जानता प्रभू शिव ने अपनी आखे संकुचित की मैं अपने लोगों की सौगंध लेकर कहता हूं प्रभू चंदर केतु ने कहा मैं नहीं जानता मुझे केवल इतना पता है कि उसकी अपचारी कुपादी लोकाधीश है प्रभू भगीरत ने कहा हमें राजा चंदर केतु पर जोर डालना चाहिए भगीरत प्रवतेश्वर और दिवदास ब्रंग रिदाई महल के शिव के निजी कक्ष में बैठे हुए थे मैं सहमत हूं प्रभू तिश्वर ने कहा किवल नागाओं की पास ही वो ओशदी है उन ओशदीयों को प्राप्ट करने का एक मात्र तरीका यह है कि हम नागाओं के छेतराधिकार पर नियंत्रड कर लें और यदि ब्रंगा के राजह हमेंIES पंच्वत्पती का पता नहीं बताते तो हम नागाओं के छेतर पर कैसे नियंतरड कर पाएंगे शिव दिवदास के और मुड़ा नागा औशधियों को प्राप्त करने का अवश्य कोई अन्य तरीका होगा एक बहुत ही विचितर तरीका है प्रभू दिवदास ने कहा क्या लेकिन ये अत्यन्ती खराप तरीका है प्रभू मुझे उसका निर्णे करने दो क्या है वो तरीका मधुमती नदी के उस पार जंगल में एक दस्यू है मधुमती वो भी ब्रंगा नदी के एक उपनदी है प्रभू यहाँ से पश्यम के और मैं समझ रहा हूँ ऐसी अफवा है कि उस दस्यू के पास नागा औशधी बनाने का एक तरीका है ऐसा पता चला है कि वो इसे एक गोपनिय पौधे की सहायता से तयार करता है जो महा नदी के उस पार कहीं मिलता है यह नदी दक्षिर पक्षिम में प्रवाहित होती है तो फिर यह दस्यू इसे बेचता क्यों नहीं किसी दस्यू को धन में तो रूची होती ही है वो एक विचित्र दस्यू है प्रभू ऐसी अफवा है कि वो जन्व से ब्रहमर है लेकिन लंबे समय से उसने हिंसा के लिए ग्यान के पत्कों त्याग दिया है हमें से अधिकतर लोगों का मानना है कि उसे मानसिक गंभीर समस्याएं है वो धन कमाने से इंकार करता है उसे चछत्रियों से घ्रणा है और यदि कोई भी योद्धा उसके छेतर में जाने की हिम्मत करता है तो वो उसे मार डालता है यहां तक कि कोई चछत्रिय है यदि भूले भटके भी वहां पहुत जाता है तो वो उसे मार डालता है और नागा औशधी को किसी को भी देने से इंकार करता है यहां तक कि उसे कितना स्वर्ण भी देने का वचन दिया जाए तब भी वो उन उशधियों को केवल अपरादी साथियों के लिए उप्योग करता है शिव ने अपनी तेयोरी चड़ा ले कितना विचित्र है वो एक दानव है प्रभू वो तो नागाओं से भी बुरा है ऐसी अफवा है कि उसने अपनी माता का भी सिर्धर्ण से अलग कर दिया था हे इशवर जी हां प्रभू आप उस जैसे पागल व्यक्ति से बात कैसे कर सकते हैं क्या इसके अलावा नागा औशदी प्राप्त करने का कोई अन्य तरीका है मुझे तो ऐसा नहीं लगता तो फिर विकल्प का चुना हो गया हमें उस दस्यों को पकड़ना चाहिए उस दस्यों का नाम क्या है दिवदास बगीरत ने पूचा परशुराम परशुराम परवतेश और हैरानी से चिल्दा पड़ा ये तो छटवे प्रभु विष्णू का नाम है जो हजारों साल पहले हुआ करते थे मैं जानता हूं सेन पती दिवदास ने कहा लेकिन मेरा विश्वास करें इस दस्यू में छटवे प्रभु विष्णू का एक भी गुर नहीं है अध्याय तेरा इच्छा वड के नर्भक्षी माहर्शी ब्रगु यहां आश्चर चके दिलीप ने पूचा भारत के सभी कुलीन वर्गों को पता था कि भ्रगु मेलुहा के राजगुरु थे और वे सूरिवंशी सत्ता के पक्के पक्षधर थे आयोध्या में उनके अचाना की प्रकट होने की कारण दिलीप आश्चर चकित थे लेकिन साथ ही ये एक दुरलब सम्मान भी था क्योंकि भ्रगु इससे पहले दिलीप की राजधानी कभी नहीं बधारे थे जीहा महराज स्वधीप के पर्धानमंत्री सियामंतक ने कहा दिलीप ततकाल ही उसका प्षकी और भाग पड़ा जहां उस महान रशी को सियामंतक ने ठहराया हुआ था जैसी आशा थी भ्रगु का कक्षि ठंडा रखा गया था पूरी तरह से कम प्रकाश और नमी वाला ठीक वैसा ही जैसा उनका हिमाले का अपना निवास था दिलीप ततकाल ही भ्रगु के चरणों में गिर पड़ा मुनिवर भ्रगु मेरे नगर मेरे महल में ये तो मेरे लिए अत्यन्त सम्मान की बात है भ्रगु धीमे से बोलते हुए मुस्कुराए सम्मान मेरा है हे महान समराट आप भारत की प्रकाश हैं दिलीप अब और भी अधिक आश्यर चकित हो गया उसने अपनी भोहों को उपर उठाया मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ गुरू जी भ्रगु ने दिलीप को गहरी दृष्टी से देखा मुझे नीजी रूप से कुछ भी नहीं चाहिए राजन इस संसार में सब कुछ मोह माया है भ्रहम है जो असीम सत्य है वो इस बात कानुभाव करता है कि हमें किसी भी वस्तू के अविशकता नहीं है क्योंकि किसी भ्रहम को अपने पास रखना कुछ भी न रखने के समान है दिलीप मुस्कुराया उसे ये समझ में तो नहीं आया कि भ्रगु ने क्या कहा लेकिन उस प्रभावशली ब्राहममर से असेहमती जताने से वो बहुत बहभी था आपका स्वास्तियप कैसा है भ्रगु ने पूछा दिलीप ने एक नम सूती कपड़े से अपने होटों को पूछा जिसके कारण राजवैद द्वारा लगाई गई और शदीप पुछ गई पिछली सुभाज वदीप के समराट को खासी में रखताया था वैद्यों ने उसे बताया कि उसके पास अब कुछी महीने शेश्ट है आप से कुछ भी चुपा नहीं है मुनिवर भ्रगु ने सिर्ह लाया पर कुछ कहा नहीं दिलीप बहादूरी से मुस्कुराया मुझे कोई खेद नहीं है मुनिवर मैंने अपना पूरा जीवन जी लिया है मैं संतुष्ट हूँ सत्य है वैसे आपका पुत्र कैसा है दिलीप ने अपनी आखे संकुचित की जूट बोलने का कोई लाब नहीं था पे महारशी भ्रगू थे जिने सब्त रिशी उत्राधिकारी माना जाता था ऐसा लगता है कि उसे मेरा वद करने की आशकता नहीं है भाग ये उसके लिए स्वयम ये कारे करेगा वैसे भी प्रारब्द से कौन लड़ सकता है भ्रगू आगे की और जुके भाग ये मातर निर्बलो को नियंतरित करता है राजन जबकि शक्तिशाली अपनी इच्छानुसार विधाता के लिखे को ढाल लेता है दिलीप ने अपनी तेउरी चड़ा ली ये आप क्या कह रहे हैं गुरू जी आप अभी और कितने वर्ष तक जीवीत रहना चाहते हैं क्या ये मेरे हात में है? नहीं, मेरे हात में है दिलीप धीरे से हसा सोमरस का प्रभाव नहीं होगा मुनिवर मैं मेलूहा से बहुत अधिक मातरा में इसकी तस्करी की है मैंने इस बात को बहुत कठिंता से जाना कि ये रोगों का उपचार नहीं कर सकता है सोमरस शब्तरिश्यों का सबसे महानता मविश्कार था राजन लेकिन वो एक मातर नहीं था आप कहना चाहते हैं कि हाँ दिलीब थोड़ा पीछे हटा जल्दी जल्दी सांसे भरते हुए बोला और बदले में बस एक रिड़ की तरह याद रखे यदि आप मुझे ये आशिरवाद देंगे गुरुजी तो मैं सदैव के लिए आपका रिड़ी रहूँगा मेरा नहीं भ्रगु ने कहा भारत का रिड़ी बन कर रहे हैं के और चल पड़ा उनके साथ 500 आदमी भी थे जो उस दल के आधे थे जो काशी से उनके सास्थ चले थे वे केवल सूरिवन्शी थे शिव को उस भयानक दस्यू एवं उसके दल से निपटने के लिए अनुशासित युद्धाओं की आशकता थी उसे शंका थी कि बहुत अधिक मात्रा में सेना उस दस्यू दल को बाहर निकालने में एक बाधा सिद्ध हो सकती थी चार जहाज और 500 चंदरवंशी सेना को ब्रंग रिदाई की आव भगत में छोड़ दिया गया था निसंदे आयुरवती भी उस जहाज पर थी उसकी स्वास्ते संबंधी दक्षिता के निश्चित ही आवशकता थी क्योंकि दिवोदास ने विशेस कर एक भीशन रक्तपात वाले टक्राव को चेतावनी दी हुई थी कुछ दिनों की यात्रा के बाद जहाज ब्रंगा नदी के उस हिस्से में पहुँचा जहां से मधुमती निकलती थी वे मधुमती की निचली धारा में चले गए ये ब्रंगा राजे का सबसे पश्चिमी किनारा था जो बहुत ही कम जनसंख्या वाला प्रदेश था नदी के दोनों तटो पर घने जंगलों के साथ भूमी कुछ अधिकी निर्जन हो गई थी किसी दस्यों के लिए एक आदर्श स्थान शिव ने कहा जी हाँ प्रभू द्रपको ने सहमती में सिरह लाया ये भूमी सब्भिता के इतनी निकट है कि छापा मारा जा सके प्रवदेश्वर ने पहले से ही हम सब को ये निर्देश दे दिये हैं शिव ने सहमती में सिरह लाया डॉल्फी ने जल में निर्टे कर रही थी घने सुंदरी व्रक्षों पर पक्षी चहक रहे थे नदी के एक किनारे पर बड़ा सा शेर आलस में सुस्ता रहा था वो बहुत ही सुंदर प्राकरतिक द्रश्य था प्रतेग पशु गंगा और ब्रहमपुत्र के उपहार का आनंद ले रहा था शिव बहुत ही सुंदर प्रतेशे प्रभू द्रपकु ने कहा शिव ने उत्तर नहीं दिया वो तटो को गहरी द्रश्टी से एक टक देख रहा था प्रभू द्रपकु ने कहा आपने कुछ देखा हमें कोई देख रहा है मैं महसूस कर सकता हूँ हमें कोई देख रहा है पूरवी महल में अनधिकार प्रवेश के बाद से यहां तक कि कृतिका को भी नहीं उधर अतितिक्व प्रतेक मामले में नियम से सती का सुझाव लिया करता था चाहे वो कितना ही मातवहिन क्यों न हो सती के सुझाव स्वधयव ही बुद्धिवानी भरे होते थे उसके सुझाव चंदरवन्शियों की निरंकुष स्वतंतरता एवं अस्तिवेस्तता की ओर जुकाओं में कुछ सुधार और नियंदरन ला रहे थे इस बार जो समस्य आई थी हाला कि वो जटल थे केवल तीन शेर इतनी अस्तिवेस्तता कैसे पहला सकते हैं सती ने पूछा अधितिक्व ने अभी अभी उसे इच्छावर के ग्रामीलों की ओर से आय सहायता के आग्रह के बारे में बताया था वे लोग पिछले कई महीनों से नर्भक्षी शेरों के जानलेवा खत्रे के भह में जी रहे थे काशी तक उनके आग्रह बहुत समय से आ रहे थे काशी ने आयोध्या से सहायता करने का अनुरोत किया क्योंकि वे काशी क समलित नहीं होते इसमें कोई संदेह नहीं था कि काशी में ऐसा कोई उलेखनी या योध्धा नहीं जो उनकुछ शेरों के विरुद्ध भी उन्हें नेत्रत प्रदान कर सके हम क्या करें देवी किन्तों आपने तो काशी पुलिस का एक दल महीने भर पहले भेजा था है ना जी शेर एक अच्छी तरह से ढखे हुए गड़े में जा गिरे यह जिसमें बड़े-बड़े नुकीले भाले हो लेकिन उन्हें तब आस्चरी हुआ जब अधिकतर शेर बच गए और उन्होंने एक विध्याले पर हमला कर दिया जहां ग्रमणी बच्चे सुरक्षा के द्रिश्टी से एक साथ रखे गए थे सती ने हैरान रहाने वारी नजरों से देखा अधिय थेग्व ने आसु भरी आँखों से देखकर फुसफुसाते हुए कहा पांच बच्चे मारे गए श्री राम धया करें सती फुसफुसाई वे पशु बच्चों की शरीर को कहीं बाह पाशु केवल दो ही कारणों से लोगों की जान लेते हैं भूख या आत्म सुरक्षा किंतु वो क्यों मारेंगे किंतु वे क्यों मारेंगे और उसके बाद मुनत शरीरों को वहीं क्यों छोड़ देंगे इसमें आखों देखी के अलावा भी कुछ है मैं नहीं जानता देव है कि मेरी पुलिस को जंगल में जाकर उन शेरों का शिकार करना चाहिए जो वे करना नहीं चाहते ऐसा नहीं है कि वह यह नहीं करना चाहते देवी वे नहीं जानते कि कैसे करें विक काशी के नागरिक हैं हम शिकार नहीं करते सती ने ठंडी स्वास लेकिन वे लड़ाई कर साथ सैनिक 40 मेरे साथ जाएंगे और बीस पहले से इच्छावड में हैं इनसे काम हो जाना चाहिए अतितिक्व नहीं चाहते थे कि सती जंगल में कोई जोखिम उठाए वो सती को एक बहन सा प्रेम करने लगा था देवी में आपको कुछ होते नहीं देख सकता मुझे कुछ नहीं होगा सती ने बात बीच में कार्ड दी आप का आवस्था है ना अतितिक्व ने सहमती में सिरह लाया देवी ऐसा बिल्कुल भी ना सोचे कि मुझे आपकी योगिता को लेकर कोई संशे है लेकिन आप मेरी बहन समान है मैं आपको ऐसे संकट मूल लेनी के अनुमती नहीं दे सकता मैं नहीं समझता कि आपको जाना चाहिए और मैं सोचती हूँ कि मुझे अवश्य जाना चाहिए निर्दोश लोग मारे जा रहे हैं श्री राम मुझे यहां रहने के अनुमती नहीं देंगे या तो मैं काशी अकेले जाओं या फिर चालिस सेनिकों के साथ आपकिस विकल्प को चुनना पसंद करेंगे जहाज मधुमती नदी के साथ साथ चल रहा था परशुराम की ओर से कोई हमला नहीं हुआ कोई दानवी नौका नहीं आई जो शिव के जहाज पर आग बरसाए पहरेदारों को घायल करने वाले कोई तीर भी नहीं कुछ भी नहीं परवतेश्वर और आनदमई जहाज के पिछले हिस्से में जंगले का साहरा लेकर खड़े हुए थे वे मंद गदी से बहती हुई मधुमती में सूरी के उदै होने के प्रतिविंबी को एक टक निहार रहे थे प्रभु सही है परवतेश्वर ने कहा वे हमें देख रहे हैं मैं महसूस कर सकता हो इससे मुझे चिड़ होती है सच में आनदमई मुस्कुराई पूरे जीवन में लोग मुझे घूड़ते रहे हैं मुझे कभी चिड़ नहीं होई परवतेश्वर आनंदमई की और मुड़ा जैसे वो अपने कहे का वरणन करना चाहता हो लेकिन जैसे ही उसे मस्करी समझ में आई तो मुस्कुरा उठा हे भगवान इंद्र आनंदमई ने पुकार कर कहा मैंने आपको मुस्कुराने पर विवश्च कर दिया क्या बड़ी उपलब दिया परवतेश्वर की मुस्कान और खिल गई हाँ ऐसा है मैं तो किवल ये बताना चाह रहा था कि ये दस्यू लोग हम पर आकरमण क्यों नहीं अब इस छड़ को तो नश्ट ना करो आनंदमई ने कहा उसने परवतेश्वर की कलाई पर अपने हाथ के पिछले हिस्से से हलके से चपत लगई जानते हैं कि जब आप मुस्कुराते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं आपको ऐसा अक्सर करना चाहिए और जब आप शर्म से लाल हो जाते हैं तो और भी अच्छे लगते हैं आनंदमई हस पड़ी परवतेश्वर अब और भिलाल हो गया राजकुमारी जी आनंदमई शमा करें मुझे आनंदमई बुलाएं ये मैं कैसे कह सकता हूँ बहुत सरल है कहें आनंदमई परवतेश्वर चुप हो गया आप मुझे आनंदमई क्यों नहीं बुला सकते मैं नहीं बुला सकता राजकुमारी ये उचित नहीं है आनंदमई ने गहरी स्वास ली मुझे बताएं परवतेश्वर उचित को कौन परिभाशित करता है परवतेश्वर ने इपनी भौहों को ऊपर उठाया प्रभु श्री राम के नियम और प्रभु श्री राम का एक अपराद के लिए धंड देने का वो मौलिक नियम क्या था एक भी निर्दो, श्विक्ति धंडित नहीं किया जाना चाहिए एक भी अपरादी दंड से नहीं बचना चाहिए तो फिर आप उनके नियमों का उलंगन कर रहे हैं परवतेश्वर की तेवरी चड़ गई वो कैसे? एक इस्तरी को दंड देकर जिसने कोई अपरादी नहीं किया परवतेश्वर की तेवरी जियों की तेवरी चड़ी रही कई कुलीन लोगों ने 2500 साल पहले प्रभुश्री राम के नियमों को तोड़ कर एक अपराद किया था उन्हें उस अपराद का कोई दंड नहीं मिला उन्हें किसी ने भी दंडित नहीं किया और मुझे देखे मेरा उस अपराद से कुछ भी लेना देना नहीं है तब मेरा जन्म भी नहीं हुआ था और उसके बाद भी आप मुझे आज उसके लिए दंडित कर रहे हैं मैं आपको दंडित नहीं कर रहा राज कुमारी मैं कैसे कर सकता हूं हाँ आप मुझे दंडित कर रहे हैं आप जानते हैं कि आप कर रहे हैं मैं जानती हूँ कि आप कैसा महसूस करते हैं मैं अंधी नहीं हूँ जान बूचकर मुर्क बनने का बहाना ना करें ये आप मान जनक है राजकुमारी जी यदि प्रभु श्री राम होते तो आप से क्या करने को कहते आनन्दमई ने बीच में ही टोग दिया परवतेश्वर ने अपनी मुठी भीच ली गहरी स्वास लेते हुए उसने नीचे की ओर देखा आनन्दमई क्रपया समझने का प्रयत्न करें यदि मैं चाहूं तो भी नहीं कर सकता ठीक उसी समय द्रपकु वहाँ आ पहुचा सेनपती जी प्रभु निलकंठ आपकी उपस्तिती का निवेदन करते हैं परवतेश्वर अपने स्थान पर जड़ बना रहा वो अब भी आनन्दमई को घूर रहा था सेनपती जी द्रपकु ने दुबारा कहा परवतेश्वर फुस फुस आया मुझे शमा करें राजकुमारी जी मैं आपसे बाद में बात करूँगा मेलुहा का सेनपती मुणा और वहां से चला गया द्रपकु उसके पीछे था आनन्दमई ने द्रपकु के आकार को जाते हुए देखकर फुपकार मारी क्या सही समय पर आटपका क्या आपको जाना ही पड़ेगा देवी कार्तिक को हलके हलके थपकी देते हुए क्रतिका ने पूचा सती ने क्रतिका के और हत बुद्धी हो देखा निर्दोश लोग मारे जा रहे हैं क्रतिका क्या मेरे पास कोई विकल्प है क्रतिका ने कार्तिक के और देखने से पहले सहमती में सिरह लाया मेरा बेटा समझ जाएगा सती ने कहा वो भी ऐसा ही करेगा मैं एक छत्राणी हूँ दुरूबल की सुरक्षा करना मेरा धर्म है धर्म सबसे पहले आता है उसके बाद ही कुछ और कृतिका ने एक गहरी स्वास भरी और फुस फुसाई मैं आपसे सहमत हुदेवी सती ने बड़े लाड से कार्तिक के मुख पर हलके से अपना हाथ फेरा मैं आशा करती हूँ तुम इसकी अच्छी देखभाल करोगी ये मेरा जीवन है मैंने कभी मातरत तो सुकु को ना जाना था मैंने कभी ये कलपना भी नहीं की थी नदी के ठंडे पानी में घुटनों के बल बैठा हुआ था उसने अंजुली भर पानी उलीचा और धीरे धीरे बह जाने दिया वो धीमे धीमे कुछ बड़बडा रहा था उसके बाद उसने अपनी हथेलियों को मुख पर फेरा नागा रानी उसके बगल में घुटनों के बल बैठी थी उसने अपनी एक भाव उपर की प्राथना? मुझे नहीं पता यदि प्राथना को कोई प्रभाव पड़े तो मैं नहीं समझता कि उपर कोई ऐसा है जिसे सचमुच ही मुझ में कुछ रुची है रानी मुसकुराई और उसने फिर से नदी की और देखा लेकिन कुछ छड़ ऐसे होते हैं जब आप उस असीम की कृपा से इंकार नहीं कर सकते नागा फुस पुसाया रानी उसकी और मुड़ी और उसने सहमती में अपना सिर हिलाया दीमे दीमे उटते हुए उसने अपना मुखौटा फिर से पहन लिया मुझे सूचना मिली है कि वो काशी से निकल कर इच्छावण के और चल दी है नागा ने गहरी स्वास भरी वो दीमे से उठा और अपना मुखौटा लगा लिया वो केवल चालिस सैनिकों के साथ जा रही है नागा की श्वास तेजी से चलने लगी कुछ दूरी पर एक सो बरंगा सैनिकों के साथ विशुदियू ने बैठा हुआ था ये वो छण हो सकता था दो लाख लोगों की जन संक्या वाले नगर में उसे बंदी बनाना लगबग असंबह हुई था इच्छावड की दूरी ने उसके आवसर को नाटकी धंग से बढ़ा दिया था और अंतता पहली बार उन्हें संक्या का लाब भी था उस नागा ने धीमे धीमे अपनी सांसों को सामान्य कर लिया अपनी आवाज को शांत करने के प्रयास में वो फुस फुसाया ये तो एक अच्छी खबर है रानी मुस्कुराई और उसने नागा के कंधे पर हलकी थपकी दी घबराओ नहीं मेरे बच्चे तुम अकेले नहीं हो मैं तुम्हारे साथ हूं हर कदम पर नागा ने सहमती में सिर हिलाया उसकी आँखे संकुचित थी वो दूसरे प्रहर का प्रारंब था जब सती कावस के साथ अपनी पल्टन का निरत्रत्व करते हुए इच्छावण गाउं के अंदर प्रविष्ट हुई गाउं से दूर एक विशाल काय चिता को देख वो हैरान रहे गई उसने तेज गती से अपना आश्व दोड़ाया उसके सैनिक उसके पीछे दोड़ पड़े एक आदमी उनकी और भागता हुआ आया उसकी श्वास फूल रही थी चहरे पर भै था और वो हाथ हिला रहा था कृपया यहां से चले जाएं सती ने उसे अंसुना कर दिया और उस विशाल चिता की और बढ़ती चली गई आप मुझे अंदेखा नहीं कर सकते मैं इच्छावण का प्रधान हूँ सती ने ग्रामीडों के चहरे देख लिये थे हर एक व्यक्ति के चहरे पर भै की गहरी लकीरे स्पष्ट दिखाई दे रही थी जब से आप लोग यहां आये हैं परिस्थितियां और भी बिगड़ गई है वो प्रधान चिल दाया सती ने उस ब्रामीड को देखा जिसने मरने वालों की आत्मा की शान्ती के लिए अभी अभी पूजा समाप्त की थी वही एक मातर व्यक्ति था जो नियंतरन में प्रतीत हो रहा था वो उसके पास पहुची काशी के सैनिक कहा है ब्रामीड ने उस विशाल चिता की और संकेत करते हुए कहा वहाँ है बीस के बीस सभी? सती ने हैरानी से पूछा उस ब्रामीड ने सहमती में सिर हिलाया कलराज शेरों ने उन्हें भी मार दिया हमारे इन गाउवालों की तरहा ही आपके सैनिकों को भी कुछ नहीं पता था कि वे क्या कर रहे है सती ने चिता के आसपास देखा वो गाउं से थोड़ी दूरी पर एक खुला छेतर था जो सीधा जंगल से लगा हुआ था बाई और थोड़ी दूरी पर कुछ कंबल और जली हुई लकलियां पड़ी हुई थी जो निश्चित रूप से शिवर के आवशेश थे उस इस्थान पर हर और रक्त ही रक्त बिखरा पड़ा था वे यहां सोय थे सती ने दहशत से पूछा ब्राहमर ने सहमती में सिर्ह लाया नर्भक्षी शेरों के होते हुए यह तो आत्मघाती छेत्र था प्रभु श्री राम के नाम पर रात में वे यहां क्यों सो रहे थे ब्राहमर ने ग्राम प्रधान की और देखा ये उनका निर्णय था ग्राम प्रधान ने सुरक्षात्मक लहजे में कहा जूट न बोलें ब्राहमर ने कहा ये उनका निर्णय नहीं था मुझे जूटा कहने की हिम्मत मत करना सुर्याक्ष ग्राम प्रधान ने कहा मैंने उनसे बस इतना कहा था कि किसी भी घर में उनकी उपस्तिती शेरों को आकरशित करती है और जिसके कारण लोग मारे जाते किसी घर में ना रुकने का निर्णय उनका था क्या आप वास्तों में ऐसा सोचते हैं कि शेरों की रुची केवल सैनिकों में है सुर्याक्ष ने पूछा आप बिल्कुल गलत हैं सती ने सुनना छोड़ दिया था वो उस पूरे छेतर का सरवेक्षन कर रही थी जहां काशी के सैनिक मारे गए थे अत्यधिक मातरा में रक्त एम रक्त पिंडों के बाद भी वो इस पश रूप से शेर और संभवतेया कुछ शेरियों के मार को देख पा रही थी कम से कम साथ अलग-अलग निशान दिख रहे थे उनके पास जो सूचना थी वो निश्चित रूप से गलत थी पीछे मुड़ी और गरजी कितने शेर थे यहां दो ग्राम प्रधान ने कहा हमने दो से अधिक कभी नहीं देखे तीसरा शेर जंगल में फसकर मर चुका है सती ने उसे अंदेखा कर दिया और सूर्याक्ष की ओर देखा ब्रामर ने प्रतिक्रिया दी उनके पदचिन्यों को देखते हुए कहा जा सकता है कि वे कम से कम पाँच से साथ रहे होंगे सती ने सहमती में सिरह लाया सूर्याक्ष एक मातर ऐसा विक्ती था जो यह जानता था कि वो क्या बोल रहा है गाउं की ओर मुड़ते हुए सती ने सूर्याक्ष से कहा मेरे साथ आएं साथ इसका अर्थ है कम से कम पाँच शेर निया शेरों का एक मानकी जुंड किन्तु जो मर चुका है यदि उसे गिने तो इस जुंड में तीन शेर थे ये विचितर बात है सामानेते हाँ एक जुंड में किवल एक ही शेर रहता है कुछ है जो ठीक नहीं है जितना हमें बताया गया वो उससे भी अधिक चालाक है शिव ने कहा गत सब्ताओं से अब तक हमने जो चाले चली वे असफल रही सूरत सीधा सिर पर चढ़ा हुआ था जहास को एक तट के निकट लंगर डाल कर रोक दिया गया था नदी अत्यधिक कीचर साथ बहाल आई थी जो जगह जगह जमा होकर प्राकरतिक बांध से बन गए थे इसी कारण मधुमती अकसर अपने प्रवाह का मार्ग बदल दी रही इसी का परिणाम था कि वरतमान में बहने वाली नदी के प्रवाह के मध में कई इस्थानों पर रेत के टीले बन चुके थे ये वनस्पती ही छेतर परियाबत रूप से ऐसे इस्थान उपलब्द कराते थे जहां भायानक युद्ध लड़ा जा सकता था शिव ने अपने जहाज को ऐसे ही एक तट के किनारे लगा रखा था वो ये मान कर एक वरक्ष पर तीर चला रहा था कि इससे उत्तेजित होकर परशुराम खुले में आ जाएगा लेकिन योजना अब तक सफल नहीं हो पाई थी जी हाँ प्रभू परवतेश्वर ने सहमती दी केवल अंधी घ्रणा के कारण उसे आकर्मन करने के लिए उकसाया नहीं जा सकता शिव ने नदी के किनारे को घूर कर देखा मेरे विचार से इसका कारण ये जल्यान है परवतेश्वर ने कहा हाँ वो ये नहीं जान सकता कि हमारे पस कितने आदमी है परवतेश्वर सहमत हुआ प्रभू हमें उससे लुभाने के लिए कुछ अधिक जोखिम उठाना पड़ेगा मेरे पास एक योजना है शिव धी में से फुस पुसाया इससे आगे भी एक तठ है वहां मैं एक सो आदमियों के साथ जाने की योजना बना रहा हूँ जब मैं सैनिकों को घने जंगल में अंदर ले जाओं तो जहास को पीछे लोटना होगा ताकि परशुराम को ऐसा लगे कि हम लोगों के बीच में अन्बन है जल्यान हमें छोड़कर ब्रंगा राजी को लोट रहा है मैं जंगल में और अंदर चला जाओंगा और उसे किनारे पर आ जाने के लिए विवश्च करूँगा और जब मैं उसे वहां पहुचा दूँगा तो एक अगनी बार चला कर संकेत दे दूँगा उसके बाद भगीरत जल्दी से जल्यान को वापस यहां ला सकता है तीवर गती से चलने वाली छोटी नौगाओं को उतार कर चार सो लोगों के साथ वो तड़ पर आकर उन्हें कुचल सकता है केवल दो मुख्य बिंदू को याद रखने के आवशकता है प्रभू उनके पीठ नदी की ओर होनी चाहिए ताकि जब छोटी नौकाय तड़ पर पहुचे तो वे भाग न पाए और निसंदे जहाज को केवल पालों पर निर्भर नहीं रहना चाहिए बल्कि पतवारों पर भी यहाँ पर गती का ही महत्व है शिव मुस्कुराया बिल्कुल सही और एक बात हम तट पर नहीं होंगे केवल मैं होंगा मुझे जहाज पर आपकी आवशकता नहीं प्रभू परवतेश्वर चीख उटा मैं आपको ये संकट मोल लेने नहीं दूँगा परवतेश्वर मैं उस कमीने को उकसा लोंगा लेकिन मैं चाहता हूँ आप मेरी पीछे से मेरी सहायता करें यदि छोटी नौकाएं तेजी से नहीं आई तो हम सब का संगहार निश्चित है हम लोग उसे बंदी बनाने का प्रयत्न कर रहे होंगे ना कि उसे जान से मारने का लेकिन वो हम पर ऐसा स्यम नहीं बढ़तेगा लेकिन प्रभू परवतेश्वर ने कहा मैंने निर्णे ले ले लिया है परवतेश्वर मुझे आपके आवशक्ता जलियान पर है मैं मात्र आप पर विश्वास कर सकता हूँ कल निकलना होगा हम अपने शिवर यहां लगाएंगे सती ने विद्याले के उस भवन के और संकेत करते हुए कहा जहां कोई नहीं रहता था उसमें दर्वाजे नहीं थे और शेरों से सुरक्षा की विवस्था नहीं थी लेकिन सुरक्षात्मक उचाई पर एक छट बनी हुई थी जिस तक सीड़ियां जाती थी तीसरा प्रहर आधा बीच चुका था रात का अंधेरा बस छाने ही वाला था शेर अकसर रात को ही हमला करते थे सभी ग्रामीर अपने अपने घरों के अंदर बंद थे पिछली रात हुए काशी के सैनिकों के नरसंगार ने सबको हिला दिया था उन्होंने सोचा कि संभवतय उनका ग्राम प्रधान सही था काशी के सैनिकों की उपस्तिती ही अप्शकुन थी ग्राम प्रधान सती के पीछे पीछे चल रहा था और इसके पीछे सूर्याक्ष था आपको यहां से चले जाना चाहिए बाहर के लोगों का यहां रहना प्रेतात्माओं को गुस्ता दिला रहा है सती ने उसे अंसुना कर दिया और कावस की और मुड़ी अपने लोगों को छट पर ले जाओ अवशो को भी छट पर चड़ा लो कावस ने श्रहमती में सिर्हलाया और तेजी से आदेश का पालन करने चला गया ग्राम प्रधान बोलता जा रहा था देखें वे लोग अब तक केवल पशुओं को मार रहे थे अब वे मनुश्यों को भी मारने लगे हैं केवल आपके सैनिकों के कारण आप यहां से चले जाएं और प्रेतात्मा शान्त हो जाएंगी सती ग्राम प्रधान की और मुड़ी उन्होंने मानव रख्त का स्वाद चक लिया है अब इससे बचना संभव नहीं है या तो तुम इस गाउं को त्याग दो या फिर हमें यहां तब तक रहना पड़ेगा जब तक की सभी शेर मारे नहीं जाते मेरा सुझाओ है कि तुम सारे ग्राम वासियों को एकत्र करो और कल गाह चोड़ने की तयारी करो हम अपनी माधर भूमी का तयाग नहीं कर सकते मैं तुम्हें अपने गाव वालों की मृत्यों का कारण बनने की अनुमती नहीं दे सकती मैं कल रवाना होंगी और तुम्हारे लोगों को भी अपने साथ लेकर जाओंगी तुम जो चाहे कर लो मेरे लोग इच्छावड का त्याक नहीं कर सकते कभी नहीं सूर्याक्ष बोल पड़ा यदि ग्राम वासियों ने मेरी बात सुनी होती तो हम लोग बहुत पहले ही यहां से चले गए होते और ये संताप कभी नहीं हुआ होता यदि आप में अपने पिता के तुलना में आधा पांडिते होता ग्राम प्रधान ने गुस्से में कहा तो आप प्रितात्माओं को शांत करने और शेरों को भगाने के लिए पूजा कर चुके होते पूजा प्रात्ना उन्हें नहीं भगा सकता है मूर्क प्रधान क्या आपको इसकी गंद नहीं आती उन शेरों ने इस जगह को चिन्धित कर दिया है वे सोचते हैं कि हमारा गाउं उनका छेतर है अब हमारे पास केवल दो विकल्प हैं लड़े या मरें सपष्ट है हम लड़ना नहीं चाहते तो भागना ही पड़ेगा बहुत हो गया जुलाते हुए सती ने कहा इसमें आश्चरी की बात नहीं कि शेरों ने आप लोगों को निशाना बनाया है अपने अपने घर जाए हम लोग कल मिलेंगे सती उस विद्याले के भवन में उपर जाने वाली सीडियों के उर चल पड़ी बीच रास्ते में जलावन लकडियों का धेर देख उसे प्रसनता हुई वो धेर के उपर से उचल कर निकल गई और उपर चड़ती रही जैसे ही वो च्छत पर पहुची तो उसने अक्ट्यदिक मातरा में जलावन लकडियों को देखा वो कावस के और मुड़ी रात भर के लिए परयाप्त है जी हाँ देवी सती ने एक बर फिर जंगल को ध्यान से देखा और धीमे स्वर में बोली जैसे ही सूर्य डूबे सीडियों पर रखे लकडियों में आग लगा दो उसने दूर सामने के और देखा वही पर एक बकरा बना हुआ था जहां काशी के सैनिकों को शेरों ने मारा था उस उचाई से वो इस्थान इसपष्ट दिख रहा था जिससे तीर चलाया जा सकता था उसने अनुमार लगा लिया था कि वो कम से कम कुछ शेरों के उपर तीर चला सकती थी इस आशा में की चारा काम करेगा सती छथ पर बैढ़ गई और प्रतीक्षा करने लगी अध्याय चौदा मधुमती का युद्ध शिव पर्वतेश्वर भगेरत द्रपकू और दिवदास जहास के पिछले हिस्से में बैठे हुए थे आकाश में चंद्रमा नहीं निकला था जिसके कारण पूरा छेतर अंधकार में था जहींगरों के किटकिटाते स्वर के अलावा जंगल पूरी तरह से शान्त था इसलिए वे आपस में धीरे धीरे बाते कर रहे थे समस्तिया ये है कि हम उनको कैसे विश्वास दिलाएं कि हमारे बीच विद्रो हो गया है और उसे समस्ति जहाजियों से नहीं बलकी मातर सौ लोगों से ही लड़ना है शिव फुस्पुसाया उसकी गुप्तचर सदैव हमारी निगरानी करते होंगे दिवदास ने हलके से कहा हमारा नाटक विश्वस्नी होना चाहिए हमें एक मिनट के लिए भी भटक नहीं सकते शिव अचानक ही रुका उसने हाथ से उन सब को बाते करते रहने का इशारा किया वो धीमे से उठा रेंग कर जहास के बाड़े तक गया और एक कायर बाहर निकल शिव ने चिला कर कहा बहादर की तरह लड़ इस अचानक आई बाधा से पशु आधी चीखने चिलाने लगे और जंगल में हो हला मच गया लकडबंगा चीखा बाग दहाड़ा हिरन मिम्याए नदी में छपाक की आवाजे हुई संभवतया कोई घायल साथी को बचाने का प्रयास कर रहा था शिव ने सोचा कि पेड़ों की शाखाएं तूटने का स्वर उसने सुना जैसे किसी ने उन्हें तोड़कर पीछे हटने का उक्रम किया हो जैसे ही उसके अन्याई उसके पास भागे हुए आये तो शिव ने फुस फुसा कर कहा मुझान लेवा घाव नहीं था हमें परशुराम जीवित चाहिए याद रहे ये हमारे कारे को और कठिन बनाता है लेकिन हमें वो जीवित चाहिए और उसके बाद उन्होंने एक बहुत ही ताकतवर आवाज उस जंगल से सुनी तुम उस जहाज से बाहर क्यों नहीं निकल आते डरपोप कीड़े तब मैं दिखाता हूँ कि बहादुर कैसे जंग करता है शिव मुस्कुराया ये बड़ा ही मनुरंजक होने वाला है ततकाल उन जलावन लकडियों तक गया और कुछ लकडियां उठाकर सीडियों के बीच जल रही अगनी में डाल दी इस बीच सती पंजे के बल चलकर मुडेर के पास गई थी बकरा मायूस हो पूरी रात में मियाता रहा लेकिन अब चुप था उसने जंगल के उपर सावधानी से देखा रात के घने अंधेरे से आसपास सब घुप था लेकिन विद्याले में जल रही आग के लपटों से कुछ प्रकाश फैल रहा था वो बकरा अभी भी वहाँ था वो अब खड़ा नहीं था उसके पिछली टांगे ठख चुकी थी और वो हताश से कांप रहा था क्या वे यहाँ है देवी चुपके से रेंग कर सती के पास आते हुए कावस ने पूछा हाँ सती फुस फुसाई उन्होंने बहुत धीमी से आती एक भारी भरकम दहार सुनी ऐसी आवास जो जंगल में किसी भी जीवित जन्तु को भैबीत कर दे कावस ने जल्दी से पल्टन के शेज जवानों को जगा दिया उन्होंने अपनी तलवारे निकाल ली और सीडियों के तरफ वाले रास्ते के और रेंग कर चले गए ताकि एक मात्र इस्थल की सुरक्षा कर सके जहां शेर हमला कर सकते थे उसके बाद सती ने कुछ धीमी से घसीते जानी जैसी आहट सुनी उसने अपनी आखों पर जोर दे कर देखा एक दो तीन चार ये उनका पूरा जुन रही था चौथा शेर कुछ घसीता हुआ ले जा रहा था हे प्रभू सती दहशत में फुस फुसाई जो शरीर घसीता जा रहा था वो गाउं के पंडित सूर्याक्ष का था उसका हाथ थोड़ा थोड़ा छटपटा रहा था वो अभी भी जीवित था लेकिन नाम मात्र का है सबसे बड़ा शेर जो सपष्ट रूप से उनका नेता था वो पूरा का पूरा दिखा वो आसाधरन रूप से विशाल था आज तक सती ने इतना बड़ा शेर नहीं देखा था फिर भी उसका आयाल घहना नहीं था वो सपष्ट रूप से किशोर था संभवतया एक साल से अधिक बड़ा नहीं था उसके बाद एक चिंतित कर देने वाला विचार उसके मन में उभरा उसने नित्रत्व करने वाले पशु की तवचा को ध्यान से देखा उसके शरीर पर बागो वाली धारियां थी वो किशोर कदापी नहीं था उसने चकित होकर देखा तो उसका दिल धाक से रह गया पपर शेर क्या? कावस फुस फुस आया एक दुरलब पशु शेर एवं बागिन से जन्मा एक पशु ये अपने माता पिता से दोगना बड़ा होता है और उसमें उनके मकाबले कई गुना उगरता होती है वो बबबर शेर चहलकदमी करता हुआ उस बकरे के पास पहुचा उस बकरे के अगले पैर भी जुग गए वो निश्चित मृत्यों की प्रतीक्षा में आतंक से भूमी पर गिर परा लेकिन उस बबबर शेर ने उस पर हमला नहीं किया अपनी पोच से उस पर प्रहार करता हुआ वो उसके चारो और घूमा वो चारे के साथ खेल रहा था जो शेर सूर्याक्ष को घजीटा हुआ ले जा रहा था उसने उसके शरीर को नीचे गिरा दिया वो उसके पैर को अपने दांतों से काटने के ले जुका सूर्याक्ष को पीड़ा से चिलाना चाहिए था लेकिन उसकी गर्दन से रक्त का तेजी से रिसाव हो रहा था उसके पास शक्ती नहीं बची थी अचाना कि बबबर शेर सुर्याक्ष के पैरों को चबाने वाले उस दूसरे शेर पर गुराया वो शेर भी प्रतिक्रिया में गुराया लेकिन पीछे हड़ गया बबर शेर निश्चित रूप से सुर्याक्ष को अभी खाना नहीं चाहता था यह बबर शेर इस समू का नेता हाल ही में बना है दूसरे शेरों में अभी इतनी ताकत है कि विरोत प्रकट कर सके बबर शेर फिर से उस बकरे के पास गया शेरनिया उसके पीछे थी उस बबर शेर ने अपनी पिछली टांग उठाई और अपना छेतर चिन्हित करते हुए वहाँ पेशाप की उसके बाद वो दहारा वो दहार बहुत जोरदार और शक्तिशाली थी संदेश पश्ट था वो उसका छेतरा दिकार था वहाँ यदि कोई भी आता तो उसे इसकी चुनाती सुईकार नहीं पड़ेगी सती ने चुपचाप अपने धनुश को उठा लिया यदि बबर शेर मर जाये तो उसका जुन्ड की आकरमकता कम हो जाएगी दुर्भाग वश जब उसने तीर छोड़ा तब ही वो बबर शेर सुर्याक्ष के शरीर के और जुग गया तीर उसके पास से होता हुआ पीछे खड़ी शेरनी की आँख में जागुजा वो पीड़ा में अजीब सी आवाज निकालते हुए जंगल की और दोड़ पड़ी अन्य शेर एम शेरनिया भी उसके पीछे भाग खड़े हुए लेकिन बबर शेर नहीं भागा बल्कि पीछे मुड़ा इस दखल पर गुराते हुए उसने अपने दातों को खोखार रूप से खोला उसने अपने पंजे से सुर्याक्ष के चेहरे पर एक करारा प्रहार किया प्रान घा तक प्रहार सती ने फिर से तीर चड़ाया और चला दिया वो तीर बबबर शेर के कंदे में जागुसा वो दहाड़ा और पीछे हड़ गया शेर नी बहुत ही जल्दी मर जाएगी सती ने कहा लेकिन वो बबबर शेर फिर से आएगा कावस ने कहा अत्यती गुसे के साथ जितना पहले कभी नहीं था बहतर होगा कि हम लोग गाउवालों के साथ कल यहां से निकल जाए सती ने सहमती में सिर हिलाया रात के अंधेरे को चीरता हुआ सूरज बस अभी निकला ही था आप लोगों को यहां से जल्द से जल्द चला जाना चाहिए आपके पास कोई विकल्प नहीं है सती ने कहा उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि इतने स्पस्च संदेश पर भी उसे गाउवालों से तर्क करना पड़ रहा है दुतिय प्रहर आरंभ हो गया था वे सूर्याक्ष की जल्ती हुई चिता के समीब खड़े हुए थे दुर्भाग की वश उस वीर विक्ति के लिए कोई प्रातना करने वाला नहीं था वे अब वापस नहीं आएंगे एक ग्राम वासी ने कहा जो हमारे प्रधान कह रहे हैं वही सही है शेर वापस नहीं आएंगे क्या बकवास है सती ने तर्क दिया बबबर शेर ने अपना छेतरादिकार चिन्हित कर दिया है या तो आप उसे मार डालें या फिर ये स्थान छोड़ दें इसके अलावा कोई तीसरा विकल्प नहीं है वो आप लोगों को इस भूमी पर स्वच्छन्द गूमने नहीं देगा वो अपने जुंड पर नियंतराण खो बैठेगा एक ग्रामिण महिला तर्प करने के लिए आगयाई सूर्याक्ष के रक्त से प्रितात्माय अंश्रिता प्रसंद हो चुकी है अधिक से अधिक हमें एक और बलीदान देना पड़ेगा और वे चले जाएंगे एक और बलीदान अचंभित सती ने पूछा हाँ ग्राम प्रधान ने कहा पूरे गाउं की भलाई के लिए गाउं का महतर स्वयम अपने परिवार के साथ बलीदान देने का इच्छुक है सती मुणी तो उसने देखा कि वे एक छोटे कदवाला दुबला पतला लेकिन स्वस्त्य वेक्ती था इसी के पास जलावन लकणियां एकतरित करने और पिछले कई दिनों से दाह संसकार करने का कष्ट साध्यकार भी था पीछे उस जैसी नाटी और कमजोर उसकी पतनी खड़ी थी जिसके चेहरे पर आसाधारान संकल्प भाव था दो बच्चे उसकी धोती पकड़े हुए खड़े थे जिनकी उम्र दो या तीन साल से अधिक की नहीं होगी वे मातर लंगूटिया पहने हुए थे जो भाव के माता पिता ने उनके लिए चुन रखा था उससे वे बिलकुल ही अंजान थे सती प्रधान के और मुड़ी उसकी मिठिया भीची हुई थी तुम इस गरीब और इसके परिवार का बलिदान देना चाहते हो क्योंकि वे शक्तिहीन है ये अनुचित है नहीं देवी उस महतर ने कहा ये मेरा चैन है मेरा भाव क्या है पूर्व जन्म के मेरे कर्मों के कारण इस जन्म में मेरा जीवन नीची जाती में हुआ है मेरा परिवार और मैं गाउं के अच्छाई के लिए अपनी अच्छा से बलिदान देंगे वो सर्व शक्तिमान हमारे अच्छे कर्मों को देखेगा और अगले जनम में हमें आशिरवात देगा मैं तुम्हारी वीरता की कदर करती हूँ सती ने कहा लेकिन ये शेरों को रोक नहीं पाएगा वे तब तक नहीं रुकेंगे जब तक कि वे आप सब को यहां से भगा नहीं देते या फिर एक एक करके मार नहीं डालते हमारे रख्त उन्हें संतुष्ट करेंगे देवी प्रधान ने ऐसा कहा है मुझे इस पर पूरा भरुसा है सती ने उस महतर को घूर कर देखा अंधा अंधुविश्वास कभी वितर्क से पराजित नहीं किया जा सकता उसने उन बच्चे के और देखा वे एक दूसरे को कुछ चुगो रहे थे और ठीटोली कर रहे थे बे अचानक ही रुक गए और सती के और देखने लगे बेचरच कर रहे थे कि वो बाहर से आये उस तरी उन्हें ऐसे क्यों गूर रही थी मैं ऐसे होने नहीं दे सकती मैं यहीं रहूंगी और मैं यहां तब तक रहूंगी जब तक कि प्रतेक शेर मारा नहीं जाता लेकिन तुम स्वैम का या अपने परिवार का बलिदान नहीं दोगे क्या यह इस पश्ट है उस महतर ने सती को गहरी दृष्टी से देखा यह विचितर सुझाव उसके मन में नहीं आ रहा था सती कावस की और मुणी कावस ततकाल है सैनिकों को विद्याले की और लेकर चल पड़ा कुछ सैनिक तरक कर रहे थे इस पश्ट था कि वे घटना से प्रसने नहीं थे परशूराम के गुपतचर पेड़ों पर बहुत उचाई से निगरानी कर रहे थे शिव और भगीरत जहास के उपरी हिस्से पर थे ऐसा लग रहा था कि वे बहस कर रहे थे मधुमती में उतर चुकी तीन छोटी नौकाएं हलके हलके हिलडूल रही थी अंतता शिव ने गुसे की मुद्रा बनाई और एक छोटी नौका की और उतरने लगा जिसमें द्रपकु, नंदी, वीरभदर और तीस सैनिक थे उसने उनके पीछे की और दो और छोटी नौकाओ को देखा जिसमें सैनिक भरे हुए थे शिव ने संकेत दिया और वे तटकी और चल पड़े दूसरी और ऐसा प्रतीत हुआ कि जहाज अपना लंगर निकालने के तैयारी कर रहा था एक गुप्तचर ने दूसरे को मुस्कुराते हुए देखा सौसैनिक चलो चलकर परशुराम को बताते हैं मदुमती की भरपूर जलराशी और ब्रंगा की उर्वर भूमी ने शड़ेंतर कर अतियंती सघन और भयंकर जंगल का निर्माड कर लिया था शिव ने उपर आकाशी और देखा उन सघन पत्यों के मध्य से बहुत कम धूप छंचन कर आप आ रही थी किरणों की दिशा से शिव ने भाप लिया कि सूरे अस्ताचल की यात्रा आरंब कर चुका था उसके दल ने अभेद से जंगल को काट काट कर उस दस्यों की खोज में आठ घंटों की पैदल यात्रा पूरी कर ली थी दो घंटे पहले शिव ने मध्यान भोजन के लिए विश्राम लिया था यद्देपी शारीरी ग्रूप से सभी सैनिक भली प्रकार थे किन्तु वे बेचैन थे उन्हें किसी घटना करम की प्रतिक्षा थी ऐसा प्रतीत हो रहा था कि परशूराम यहां भी मुढभेर से बच रहा था अचानक ही शिव ने अपना हाथ उपर उठाया उसका दल वहीं रुख गया द्रपकु तेजी से शिव के पास पहुचा और फुस्फुसा कर बोला क्या बाते प्रभू शिव ने अपनी आखो संकेत किया और फुस्फुसाया यह छेतर चिन्हित किया हुआ है द्रपकु ने ध्यान से देखा वो समझ ना सका इस जहाड़ी पर वो काटने का निशान देखो शिव ने कहा द्रपकु ने और ध्यान पूरवग देखा वे पावेश्य ही इस रास्ते पर हमारी ले जाल बिचाया गया है क्या आपको पकव विश्वा से प्रभू शिव को धीरे से अपना धनुश निकालते देख द्रपकु ने पूछा शिव अचानक ही मुड़ा उसने शीगरता से तीर निकालकर अपने धनुश पर चढ़ाया और सामने कोई सो मीटर की दूरी पर परशुराम के नेतरत्व में उसका दल खड़ा था कम से कम एक सो आदमी तो थे ही जो संख्या में सूरिवन्श जितने थे शिव के सैनिक जंगल से बाहर के और दोड़ते हुए आकर एक विशिष्ट आकार में खड़े होते जा रहे थे मैं परशुराम ने वेंग पूरवक कहा उसकी तीखी दृष्ट शिव पर टिकी थी अपने आदमियों को तयार कर दो शिव ने भी उसकी आँखों में देखा परशुराम शक्तिशाली था यद्दे पी वो शिव से उचाई में थोड़ा कम था लेकिन उसके मान स्पेशियां ग अक्षम थी उसके पीछे तरकष्ट में तीर भरे हुए थे लेकिन दूसरी और एक ऐसा हथियार था जिसने उसे प्रसिद्ध किया था वो हथियार जिससे वो दैनिये पीड़तों के लिए सिर्धर से अलग कर देता था वो था उसका फरसा उसने केसरिया रंग की एक साधार धोती पहन रखी थी और उसके शरीर पर कोई कवच नहीं था ब्रामर के वंशच होने के प्रमाण सुरूप चोटी को छोड़कर उसका पूरा सिर्ध मुंडित था और जन्यू उसके बाएं कंधे से होता हुआ दाई उर लटका था उसके चेहरे पर एक लंबी दाड़ी थी शिव ने अपनी बगल में देखा वो अपने सैनिकों के पंक्ती में आ जाने की प्रतिक्षा कर रहा था उसे कुछ गंधाई वो क्या है ऐसा प्रतीत हुआ कि वो मिट्टी का तेल था जो मेलुहा वासी प्रहर कंदील जलाने में उप्योग करते थे उसने नीचे की और शिव ने अपने अगल बगल देखा उसके सैनिक अपने स्थान पर आ चुके थे तैयार तुम या तो न्याय के सामने अपना सिर जुका दो या फिर उसकी जौला को अपने भीतर महसूस करोगे तुम क्या चाहते हो परशुराम भदी तरह हसा और उसने अपने एक आदमी को बाहर निकाला उसमें आग लगाई और धनुश पर चढ़ा कर उपर आकाशी और चला दिया वो तीर सूरी वजशियों से बहुत पीछे की और चला गया अरे ये क्या था सूरी की किरनों के काराण शिव को वो तीर कुछ छणों के लिए नहीं दिखा वो शिव के सैनिकों से बहुत दूर पीछे की और गिरा और उससे मिट्टी के तेल में आग लग गई आपकी ज्वाला तेजी से फैल गई और उसके इस घेरे ने एक अभेद सीमा बना दी सूरी वजशी उस तटपर पूरी तरह से फंस गए थे वहां से पीछे हटना संभव नहीं था तुम अपन ओए गए काम से परशुराम के आदबियों ने पतली नौकाओं को एक दूसरे से सटा कर नदी से बने उस घुमावदार तटके आरपार बांध रखा था उसमें बहुत अधिक मात्रा में मिट्टी का तेल डला हुआ था जैसे ही उस तीर ने एक को इस परश किया तो विसफ कपा देने वाली विंग्यात्मक हसी हसते हुए देखा इनामोद प्रमोदों को हम अपने तक ही रखें शिव मुडा और उसने दरपको को सहमती में सिर हिलाया जिसने ततकाल ही आदेश दे दिया एक तीर आकाश की और छोड़ दिया गया जो उपर जाकर नीली लप्टों मे फट पड़ा परवतेश्वर को बुला लिया गया था लेकिन शिव को समझ में नहीं आ रहा था कि मेलुहा का सिनपती मधुमती नदी के इस अगनी द्वार को लांग कर कैसे उन तक पहुच पाएगा छोटी नौकाएं उसे पार नहीं कर सकती थी और जहास तटके उतने नि पीचे गिरा दिया उसी प्रकार सभी तीरंदाजों ने भी किया और उन्होंने अपने अपने अंग हथियार निकाल लिये पर शुराम ने अपना फरसा निकाल लिया वो इस पश्ट रूप से क्रूर एवं निकट की भिरंत चाहता था नहीं ब्रंगा वालो ये तुम्हारा अंति मौसर था मैं तुम्हारा अंत बहुत ही धीमा और पीडा दायक बनाने वाला हूँ शिव ने अपना धनुश गिरा दिया और धाल आगे कर ली और अपने सैनिकों से बोला तैयार हो जाओ उनकी तलवार वाली बाहों पर हमला करो घायल करो लेकिन जान से मत मारना वे ह बढ़े चले गए पर शुराम सबसे आगे था उसके पास सुयम की सुरक्षा के लिए ढाल नहीं थी भारी फरसे को चलाने के लिए उसे दोनों हाथों के आवशकता थी वह सीधे शिव की और हमला करने के दोड़ पड़ा लेकिन द्रपकु बाई और उचला और उसने हमला क दिया वो दस्यू छड़ भर के लिए द्रपकु के हमले से चक्राया वो जटके से पीछे की और मुडा और तलवार के प्रहार से अपना बचाओ गया फिर उसी गती में उसने अपना फरसा उठाकर घुमा दिया द्रपकु ने अपनी धाल आगे कर दी जो उसके नकली बाए हाथ की कूटी में उसकी सुरक्षा के लिए फसी हुई थी वो दहला देने वाला फरसा कासे की बनी उस धाल के थोड़े हिस्से को काटता हुआ अंदर घुज गया अचंबित से द्रपकु ने धाल पीछे की और उचाली और अपनी तलवार नीचे की उसने परशुराम के न दस्यू का तलवार वाला हाथ कोहनी से अलग हो गया वो ठक धरशाई हो गया अक्षम लेकिन जीवित शिवततकाल मुड़ा और उसने उस दूसरे आदमी के प्रहार को नाकाम करने के लिए अपनी तलवार उपर उठाई नंदी ने अपने शत्रों के दाहिने कंदे में भोक की हुई अपनी तलवार बाहर निकाल कर अपनी धाल से धका दे दिया उसे आशा थी कि वो दस्यू नीचे गिर जाएगा और आत्मसमरपड कर देगा लेकिन उसे तब आश्चरी हुआ जिब दस्यू ने अपनी धाल गिरा दी और बड़ी सफाई से तलवार उस हाथ में ले दो को मौत के घाट उतार दिया था और तीसरे को मृत्यू से बचाने की कोशिश में लगा हुआ था लेकिन वो तीसरा द्रण प्रतिग्य था उसने अपने घायल हुए हाथ को भूला बाएं हाथ में तलवार उठा ली हाफते हुई वीरभदर ने अपनी धाल दस्यू के सि दिल के आरपार हो गई लानत है जुझलाहट से वीरभदर ने कहा तुमने आत्मसामरपड क्यों नहीं किया युद्य के मैदान के एक अन्य किनारे पर शिव ने अपनी ढाल बगल से उस आदमी पर चलाई जिससे वो मुट्भीड कर रहा था उस दस्यू ने अपना सिर प्रवतेश्वर के शंक की दोनी थी वे आ रहे हैं तलवार से अपने शत्रु को निर्दैता से घायल करते हुए शिव ने अपनी ढाल उस दस्यू के सिर पे दे मारी इस बार सफलता पुर्वक उसने उसे पूरी तरह से ठंडा कर दिया फिर उसने उपर देखा और तो थी लेकिन एक बड़े जहास के लिए नहीं परश्वराम ने आस लगा रखी थी कि सूरिवंशी अपने जहास को बेकार नहीं करेंगे क्योंकि उसका अर्थ था कि वे ब्रंगा वापस नहीं जा पाएंगे उसने सूरिवंशी दल के बारे में और उसके सेनपती परवते परश्वर ने ऊपर से ही चलांग लगा दी उसकी कमर में बंधी रसी ने उस उचाई से उसके धरती पर गिरने की गती की तीवरता को तोड़ दिया जैसे ही वो धरती के निकट पहुचा तो उसने अपनी तलवार ऊपर की और हवा में लहराई जिससे वो रसी कड़ गई औ 400 सूरिवंशी सैनिक सिनापती के पीछे थे जहास के आजाने थे च्छडबर के लिए द्रपकू का ध्यान बढ़ गया जब उसने परशुराम के फरसे पर अपनी तलवार चलाई तो यह नहीं देखा कि उस दस्यों ने पीछे से अपना चाकू निकाल लिया था परशुराम परशुराम ने अपने बाएं हाथ से एक सधे हुए युद्धा की तरह चाकू द्रपकू की गर्दन में घोब दिया पिगड़ा ने च्छडबर के लिए सूरिवंशी दलपती को गतिहीन कर दिया परशुराम ने चाकू को और नीचे धहसाते हुए उसकी मूट अंदर तक जा रहा था उस परिस्थिती की निरथकता को भागते हुए अंतता अनेक दस्यू आत्म समर्पड कर रहे थे युद्धु भूमी के मध्य में परशुराम ने डगमगाते हुए द्रपकू की गर्दन से चाकू को खीच लिया उसने अपने फरसे को दोनों हाथों से पकड़ उसे पीछे की ओर ले गया और बड़ी करूरता पूरवक लहराया वो फरसा द्रपकू की कवच को काटते हुए धर्द से बहुत जोर से टकराया वो काफी गहरा धस चुका था वो तोचा और मांस को चीरता हुए हड़ी तक पहुच गया था वो पराकरमी दलपती जमीन पर जीवित था दलपती ने तभी भी संगर्श के प्रियास हितु बुरी तरह से कमजोर हुई तलवार वाली बहां को उठाने का प्रियास किया परशुराम आगे बढ़ा और उसने द्रपकू के हाथ को नीचे दबा दिया वो दलपती के अंगों की कमजोर होती गतियों को समझ पा रहा था मरते होए वेक्टी द्वारा हार ना मानने के प्रियास का वो सटीक उधारान था कि उसकी तलवार अभी भी कसी हुई ऊची उठी हुई थी परशुराम विस्मिद था उसे अपने विरोधियों की जान लेने के लिए अपने फरसे से एक से अधिक प्रहार करने क कभी भी हावशक्ता नहीं पड़ी थी उसके सैनिक बहुत ही तेजी से युद्ध हारते जा रहे थे लेकिन ऐसा प्रतीत हुआ कि उसे इसका अनुमान नहीं था वो अपने पैरों के निकट उस चांदार विक्ति को मरते हुए दे के स्तंभित था परशुराम ने अपने माए हाथ में धस गया जिसके कारण उसका फरसा सुरक्षित नीचे गिर गया भगीरत ने दिवदास एवं दो सूरिवंशी सैनिकों की सहायता से उस दस्यों को जमीन पर गिरा कर बिना किसी अत्रिक्त चोट के काबों में कर लिया शिव और परवतेशवर द्रपकु की और दोर पड़े उसके शरीर से बहुत अधिक रक्त बह रहा था वो मुश्किल से ही जीवित जान पड़ रहा था शिव पीछे के और मुड़ा और चिलाया आयुर्वती को बुलाओ जल्दी सूरि के डूबने में अब भी कुछ घंटों का समय बचा हुआ था सती विद्याले क चत पर थी और तातकालिक रूप से बनाये जा रहा है धनुश एवं बाणो का परवेक्षन कर रही थी काशी के सैनिक ना तो निकट से शेरों से संघर्ष में पूरी तरह सक्षम थे और नहीं वे तीर चलाने में ही दक्ष थे सती आशा कर रही थी कि यदि वे एक ही दिशा में तीर चला सकेंगे तो कुछ तो लक्ष पर गिरेंगी सती ने सीडियों के पास की लकडियों की मातरा का दुबारा परिक्षन किया सैनिकों ने लकडियां लाकर रग दी थी जो रात भर के लिए काफी होती उसने आशा की कि वो छट से जुंड की कुछ शेरों को मारने मे भी थे बहुत बड़ा जुंड नहीं उसने उपर आकाश की और देखा और प्रातना की कि कुछ भी अघटित नगटे अधिहाय पंद्रा लोकाधीश छितिज पर चढ़ा सूरज बहुत तेजी से नीचे डूपता जा रहा था गोधूली बेला आकर्शे गेरुए रंग में र प्रिवेक्षन कर रहा था जहाज में उपलब्द कास से जंजीर से परशुराम के दल के सदस्यों को हाथ पैर जकड कर रेतीले तट पर बैठाया गया था उन जंजीरों के एक सिरे को जमीन में गहरे गाड़े गए खूटे से बांध दिया गया था वो भी संभवत या परि वागना असंभव था दिवदास भगीरत के पास आया राजकुमार मैंने जहाज कर लिया है और उसकी मरमत करने में हमें कम से कम छे महीने का समय लगेगा भगीरत चिंजित हो उठा तो फिर हम लोग वापस कैसे जा पाएंगे तट के दूसरे किनारे पर आयूराले के तंब में थी जहां ऐसी कोई आशा नहीं थी शिव अपने घुटनों के बल बैठा द्रपकु का हाथ थामे हुए था आयुर्वती जानती थी कि कुछ भी नहीं किया जा सकता था चोटे अत्यधिक गहरी थी वो नंदी और प्रवतेश्वर के साथ पीछे खड़ी थी द्रपकु क पूरवक उसकी दूसरी और घुटनों के बल बैठा हुआ था वो एक बर फिर से निराशा में डूबा हुआ सा लग रहा था द्रपकु अपना मूँ बार बार खोल कर कुछ कहने का प्रयास कर रहा था शिव आगे के और जुका क्या बात है मेरे मित्र द्रपकु बोल नहीं पाया उसके मूँ से रक्त लगाता रिस्ता जा रहा था वो अपने पिता की और मुड़ा और फिर शिव की और ऐसे हिलने डुलने की कारण उसके हिर्दे से रक्त पिछकारी की धार सा बाहर निकला और उस प्रवाह से उपर उढ़ाई गई सफेद चादर लाल हो गई शिव अब का दिल धक से रह गया उसका सिर अपने मृत बेटे के कंधे से जा गिरा उसका शरीर अपका रहा था शिव ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और पूरवक के कंधे को सपर्श किया पूरवक ने सिर ऊपर उठा कर देखा उसका पूरा चेहरा अपने पुतर के रग्त से रंजित हो चुका था उसकी आँखों से धारा प्रवाह आसू बह रहे थे शिव ने जब वो द्रश्य देखा तो उसका हरदय चकना चूर हो गया एक गरवीला एवं आत्म विश्वासी पूरवक कहीं खो चुका था अब वो मेलूहा के कुड़द्वार में उससे मिला वही त उटा हुआ व्यक्ति बन चुका था उसकी प्रभू श्री राम करपा करें उसकी जीवीत रहने का एक मातर कारण उससे बलात छीन लिया गया था शिव का दिल डूब गया इस पूरवक को वो न देख सका और फिर उसके हिरदय में क्रोध का जौला मुकी फट पड़ा तेश्वर को तब आश्रे हुआ जब नंदी ने ततकाली आगे बढ़कर शिव को पकड़ लिया नहीं प्रभू ये गलत है शिव ने गुस्से से नंदी को एक और धकेला और तेजी से बाहर निकल गया वो उस और दोड़ गया जहां परशुराम को बांध कर रखा गया था नंदी उसके पीछे भागता हुआ चिला रहा था नहीं प्रभू ये एक बंदी है ये अनुचित है भगीरा जो दूसरी और खड़ा था वो भी चिलाया नहीं प्रभू हमें वो जीवित चाहिए लेकिन शिव उनमत था वो अपने हाथ में तलवार लिया उस दस्यू का सिर धर से अलग करने के विचार से परशुराम की और चिलाते हुए भागा जा रहा था परशुराम संग्या सून्य सा एक तक देख रहा था उसके चहरे पर लेश मातर भै नहीं था और फिर उसने अपनी आखें बंद की और वेशब्द कहे जिने उचरित करकर वो मरना चाहता जै गुरु विश्वा मित्र, जै गुरु वशिष्ट, हैरान शिव मार्ग में ही रुक गया, वो पूरी तरह से गतिहीन हो गया था, अपनी गर्दन पर तलवार का प्रहार ना पाकर परशुराम ने अपनी आखें खोली, उसे कुछ समझ ना आया, शिव के हाथ से तलवार छूट गई, वासुदेव, परशुराम भी उतना ही हैरान दिखा जितना शिव, अंतता उसे शिव का गला दिखाए पड़ा, जो गलूबंद से जान बूच कर ढखा गया था, उसे बोध हो गया, हे प्रभू ये मैंने क्या कर डाला, नीलकंट, प्रभू नीलकंट, सावधान हो गई, वे यहां आ गए हैं, उसने सीड़ी के ओर देखा, आग पूरे जोर से धदक रही थी, दो सैनिक पहरे पर बैठे हुए थे, कावस वे यहां आ गए हैं, सबको जगा दो, सती छत के जंगले तक रेंग कर गई, वो अभी तक किसी भी शेर को नहीं देख प जा थोड़ा घसीडते हुए चल रहा था, एक दूसरा शेर भी है, कावस संकेत करते हुए फुस पुसाया, सती ने सहमती में सिर हिलाया, उसने अपने धनुश को सामने कर दिया, लेकिन इससे पहले कि वो तिर चला पाती जो दृश्य उसके सामने था, उससे वो हैरान रह अनेक शेरनिया उस बबबर शेर के पीछे से बाहर निकलती चली आ रही थी, उसने जो साथ पश्यों का जुन होने का अनुमान लगाया था, वो उससे कहीं बढ़ा था, वो आतंक से सहमी हुई उन पश्यों को एक के बाद एक बाहर आते देख रही थी, एक के बाद दूसर अलकाय जुन्ड था, ये तीन शेर होने से सपष्ट होता है, बबबर शेर ने वस्तुता तीन जुन्डों को मिला कर उसका नेत्रतव अपने हाथ में ले लिया था, सती चुपके से पीछे मुड़ गई, वो इतनी सारी शेरनियों को नहीं मार सकती थी, उसने अपने आस पा काशी के सैनिकों की आखों में डर सपष्ट जलक रहा था, सती ने सीड़ी से आने वाले रास्ते को देखा, दो और आदमी वहां लगा दो और आग में और लक्टियां जोग दो, काशी के सैनिक दोड़ कर आग्या का पालन करने चले गए, सती का दिमाग तेजी से गुम रह था, ठीक उसी समय उसने कुछ आवाजें सुनी, वो ततकाल ही पीछे मुडी और रेंग कर जंगले के पास पहुंची, अब वो आवाजें स्पष्ट सुन पा रही थी, दो बच्चे रो रहे थे, अपनी जीवन की रक्षा के लिए चिल्दा रहे थे, सती की आँखे घवरा लगभग नंगे बच्चों का एक एक हाथ पकड़कर उनके माता पिता ले जा रहे थे, वे पागलपन की हद तक जोर जोर से चीख चिला रहे थे, वो बबबर शेर उस दंपती की और मुड़ा और गुराया, सती ने अपनी तलवार निकाल ली, नहीं, नहीं देवी, नहीं सती को देखा, वो जोर से दहाड़ा और उसका जुंड हमला कर बैठा, काशी के सैनिक सती के पीछी समीन पर कूट पड़े, वो अपनी नेता की वीरता से प्रेडित हो चुके थे, लेकिन प्रेड़ना दक्षिता का स्थान तो नहीं ले सकती, जब सती शेरनियों के निकट पहुची तो उसने तलवार लहराई, बहुत ही सधी हुई तलवार बास की तरह उचल उचल कर वो उन पशूओं को नाको और आखों को काटती जा रही थी, जैसे ही शेरनिया चीक के साथ पीछे की और हटी, तो सती ने अपनी उस सधी हुई चाल में अपने सामने वाले शे ला दिया, हाला कि इससे पहले वह सैनिक अपनी तलवार उस शेरनी की चाती में गहरे घुसा पाने में सफल हो गया था, जैसे वह सैनिक मरा तो वह साथ शेरनी भी धरती पर आगिरी, कावस एक शेरनी से बड़ी बेचैनी के साथ संगर्श कर रहा था, शेरनी ने उसके एक पैर में अपने दान गड़ा रखे थे और उसका मांस खीच रही थी, वह अपनी तलवार से उसके गंधे पर बार बार प्रहार कर रहा था, लेकिन कोई घातक प्रहार नहीं कर पा रहा था, कासी वाशी दुसाहस के साथ युद्ध लड़ रहे थे, लेकिन कुछ छड़ों क यही बात थी जब वे पूरी तरह पराजित हो मारे जाने वाले थे, उस अत्यन थी समन्वे से संचालित जुंड से संघर्ष करने के लिए ना तो वो अच्छी तरह प्रसिक्षित थे और ना ही उसमें इतनी दक्षता ही थी, वो जानती थी कि अब बस कुछ ही देर की बात ह जब वे उन पश्वों द्वारा मारे जाएंगे, हे श्री राम बस इतनी गरपा करना कि मेरी मृत्यू सम्मान जनक हो, फिर उस मार काट के बीच जोरदार शोर उबरा, कोई सो से अधिक सैनिक पेड़ों के जुरमर से बाहर निकलाए और भिडंद की और दौर पड़े, उन की धारा ततकाल पलट गई, नए सैनिक इस पश्डूप से अपने काशी के साथियों की तुलना में कहीं अधिक दक्ष और उन्होंने निर्दैता से शेरों पर हमला बोल दिया, सदी ने सामने वाली शेरनी का वद कर इधर उधर देखा तो उसके आसपास अनेक शेरों के श चाल दिया, लेकिन शेर का एक पंजा उस मुखाटा पहने चोगाधारी के कंधे पर जा लगा और उसके कंधे को गहराई से चीरता चला गया, जैसे ही बबबर शेर संतुलित हो मुड कर नए खत्रे का सामना करने के लिए तयार हुआ, तो वो अपना मुखाटा पहने चोग शेरनी ने सती पर हमला बोल दिया, सती नीचे जुकी और अपनी तलवार को निर्दैता से पशु के दिल को चीरते हुए उसके सीने में गहरा भोग दिया, मुरत हो वो शेरनी सती के उपर ही गिर पड़ी, उसने शेरनी को अपने शेर के उपर से खिसकाने का प्यास किया औ अपने सिर्क को दाई और मोडा, वो देख सकती थी कि मुखावटा पहने चोगाधारी अकेले ही उस विशाल का बबबर शेर से संगर्श कर रहा था, उसके बाद वो चीखी सावधान उधर देखो, एक दूसरी शेरनी ने दाई और से मुखावटा पहने चोगाधारी पर ह हटाने का प्यास करने लगी, उसके बाद उसने देखा कि आने एक सैनिक बबबर शेर की और बड़ी दक्षता से अपनी तलवार लहराते हुए हमला कर चुके थे, वो बबबर शेर अचानक हुए इस हमले को देखकर घबरा कर पीछे मुडा और भाग खड़ा हुआ, उस ज श्रेरनी के मेर श्रेर को उसके उपर से हटा दिया, वो ततकाल ही उठी और उस मुखाटा पहने चोगाधारी के और दोड़ पड़ी जिसे खड़ा करने के लिए सहायता दी जा रही थी, उसके बाद वो रुक गई हत्प्रभ, चोगाधारी का मुखाटा गिर चुका था, नागा, नागा का माथा अत्यधिक चोड़ा था, उसकी आखे चेहरे के दोनों छोरों परिस्थी थी, लगभग विप्रीत दिशा में देखती हुई, उसकी नाख आसाधारान रूप से लंबी थी जो आगे निकल कर इतनी बढ़ी हुई थी जिसे हाथी की सूर, दो दान ब घड़ पर किसी हाथी का सिर रग दिया गया हो, नागा अपनी मुठियां भीचे और उंगलियों को हथेली में गड़ाये खड़ा हुआ था, वो इसी चण का बहुत लंबे समय से अपना सपना देख रहा था, उसकी आत्मा में भावनाएं हिलोरे ले रही थी, क्रोध, गुरूप हो ना, वो नागा फुसफुसाया, उसकी आँखे नम थी दान भीचे हुए थे, क्या, नहीं तो, सती चीख पड़ी, वो अपनी हैरानी को नियंतरित करने का प्रयास कर रही थी, वो उस वेक्ति का अपमान कैसे कर सकती थी, जिसने उसके प्राणों की रक्षा की थी, मैं शमा प्रार्थी हूँ, वो तो केवल, क्या इसी कारण तुमने मुझे त्याग दिया था, वो नागा फुस फुसाया, उसने सती की बात को अंसुना कर दिया, उसका शरीर काप रहा था, उसकी मुठिया कसकर बंधी हुई थी, क्या, क्या इसी कारण तुमने मुझे त्याग दिया था, हलके से आसू नागा की गाल पर बह निकले, क्योंकि तुम मुझे देख भी नहीं सकती थी, सती ने नागा को गहरी दृष्टी से देखा, उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, तुम कौन हो, निर्दोशोने का दिखावा छोड़ दो, ऐ अपने बाप की बिगडायल बेटी, पीछे से एक शक्तिशाली इस्त्री का स्वर्ची खा, सती पीछे मुड़ी और चकित रह गई, उसके बहुत निकट बाई और जो खड़े थी, वो नागारानी थी, उसका पूरा का पूरा धार हड़ियों का सक्त कंकाल था, हड़ियों से बनी छोटी छ पेकने के लिए उतारू हो रहा था, लेकिन जो सबसे अधिक परिशान करने वाली वाद थी, वो थी नागा इस्त्री का चहरा, उसका रंग कोईले के समान काला था, लेकिन नागारानी का चहरा लगभग सती की ही प्रतिकरती था, तुम लोग कौन हो? हैरान सती ने पूछा मुझे इस पाखंडी को इस क्लेश से बाहर निकालने दो मेरे बच्चे, नागारानी का चाकू वाला हाथ कहा परहा था, ये सच को कभी स्विकार नहीं करेगी, ये भी अपने कप्ती बाप की तरह ही है नहीं मौसी, सती ने पहले नागा को देखा, फिर उसने तीखी दृष्टी से नागारानी को देखा तुम कौन हो बकवास तुम मुझसे ये विश्वास करने की आशा रखती हो कि तुम मुझे जानती नहीं सती नागा रानी को उल्जन भरी दृष्टी से देखती रही मौसी नागा ने फुस्पसा कर कहा वो अपने घुटनों के बल बैट चुका था और बहुत हताश होकर रो रहा था मेरे बच्चे नागा रानी रो पड़ी और दोड़ कर उसके निकट गई उसने अपना चाकु नागा को देने का प्रयास किया मार डालो इसे मार डालो इसे यही एक उपाय है जिससे तुमें शान्ती पा सकते हो नागा काप रहा था अपना सिर हिलाए जा रहा था आंसू उसके चेहरे पर धारा प्रवाह बहते जा रहे थे कुछ दूरी पर विश्वदिम्न और ब्रंगा सैनिक काशी के सैनिकों को बंधक बनाए हुए थे सती ने फिर से पूछा तुम लोग कौन हो बहुत हो गया आप अपना चाकु उठा कर नागा रानी चीख पड़ी नहीं मौसिक रोते हुए नागा फुस फुसाया ये नहीं जानती है ये नहीं जानती है सती ने नागा रानी को एक टक देखा मैं सौगंद खाकर कहती हूँ मुझे नहीं पता कि तुम लोग कौन हो नागारानी ने अपनी आखे बंद की और एक गहरी स्वास ली उसके हर संभव व्यंग भरे हाभाव में उसने बताया तो फिर सुनो हे गौरान विद्राज कुमारी मैं तुमारी जुड़ा बहन काली हूँ वो जिसे तुमारे दो मुहे बाप ने बच्पन में ही त्याग दिया था सती ने काली को अपलग देखा उसका मुह अत्खुला रह गया था वो इतनी हैरान हुई कि कुछ भी कहने में असमर्थ थी मेरी एक बहन भी है और ये दुख ही आरा काली ने लोकधीश के और संकेत करते हुए कहा तुम्हारा त्यागा हुआ बेटा है गणेश हैरानी से सती के श्वास थम गई मेरा बेटा जीवित है उसने गणेश पर एक गहरी दृष्टी डाली मेरा बेटा गणेश के चहरे पर क्रोध के कारण आसु बह निकले उसका शरीर दुख से बुरी तरह थर्थरा रहा था मेरा बेटा सती का हरदय मातत्व की पीड़ा से छटपटा उठा लेकिन पिता जी ने तो कहा था कि मेरा बेटा मृत पैदा हुआ था वो लगातार गणेश को घूरे जा रही थी मुझे जूट बताया गया था सती ने अपनी श्वास रोक ली उसने अपनी जुलवा बहन को देखा वो बिल्कुल उसी की प्रतिकरती थी उस संबंध का एक स्पष्ट प्रमार वो गणेश की और मुड़ी मेरा बेटा जीवित है गणेश ने उसकी ओर देखा उसकी आँखों से अभी धारा प्रवाह आंसू बह रहे थे मेरा बेटा जीवित है सती फुस फुस आई उसकी आँखों से भी आंसू बह निकले सती घुटने के बल बैठे हुए गड़ेश की ओर लड़ खडाते हुए बढ़ी उसके चहरे को हाथ में थामे वो अपने घुटनों के बल बैठ कई मेरा बेटा जीवित है उसने गड़ेश के चहरे पर अपना हाथ फेरते हुए कहा मैं नहीं जानती थी मेरे बच्चे मैं सोगन दखा कर कहती हूँ मैं नहीं जानती थी गडेश ने अपनी बाहें नहीं उठाई मेरे बच्चे सती फुस फुसाई उसने नीचे जुक कर गडेश के माथे को चूम लिया गडेश को सती कसकर लिप्टाय रही मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगी कभी नहीं गणेश की आँखों से अश्रुधारा बह निकले उसने अपनी मा को कसकर जकर लिया और सबसे जादूई शब्द कहे मा सदी फिर से रोने लगी मेरे बेटे मेरे बच्चे गणेश बिलक बिलक कर वैसे ही रोने लगा जैसे कोई सुरक्षित नन्ना सा बच्चा रोता है जैसा वो सदैस से रोना चाहता था वो सुरक्षित था अंतदा वो सुरक्षित था अपनी प्यारी मा की बाहों में सुरक्षित था परशुराम प्रतीक्षा कर रहा था जब ब्रंगा वालों का जहास तट से टकराया था तो पीने के पानी का भंडार नश्ट हो गया था सुर्वशियों के पास मधुमती के जल को पीने के अलावा और कोई चारा नहीं था दिवधास ने सबसे कह दिया था कि वो जल बिना उबाले नहीं पिया जा सकता लेकिन परशुराम जानता था कि मधुमती का जल पहली बार पीने वाला निश्चित रूप से कुछ घंटों के लिए अचेथ हो जाता है यदि पहले से ही विश नाशक औशधी न ली हो तो उपनायक को आशा थी कि परशुराम जंजीर को खुला छोड़ देगा लेकिन परशुराम ने पुना जंजीर को धर्टी में गार दिया कोई यहां से भागेगा नहीं यह इस पश्ट है कोई भी भागने का साहस करेगा तो मैं उसे ढूड़ कर मृत्यों लोग पहुचा दूँगा उसके उपनायक ने तेवरी चड़ा ली वो पूरी तरह से उल्जन में था लेकिन वो अपने उस भायानक सरदार से प्रश्ट करने की हिम्मत नहीं जुटा पाया परशुराम तटपर इस्थित रसोई घर की और मुढ गया उसका फरसा चंद्रमा की रोशनी में चमक उठा वो जानता था कि उसे क्या करना था ये उसे करना ही था उसके पास कोई विकल्प नहीं था यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं वो शिव रचनत्रई की दूसरी पुस्तक नागाओं का रहसे है जिसके रचनाकार हैं अमीश त्रिपाथी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन अध्याय सोला विप्रीत आकर्शन अगनी तीवरता से प्रचन्ड होती जा रही थी शिव ने मानसरोवर जिल में इतनी उची लप्टे कभी नहीं देखी थी साए साए करती हवा खुला मैदान गुड़ वालों की शक्ति उसके कभीले ने कभी किसी आख को लंबे समय तक जलने नहीं दिया था उसने अपने चारों ओर देखा उसका गाउं खाली था एक भी व्यक्ति दिखाई नहीं दे रहा था उसके टीलों की दीवारों को लपटे चूम रही थी वो जील की और मुड़ा हे पविद्र जील मेरे लोग कहा है क्या प्रकृति वालों ने उन्हें बंधक बना लिया शिव सहायता करें शिव पूइचे मुड़ा तो उसने देखा कि रक्त से लत्पत ब्रहस्तपती और विशालकाई आग के घेरे से होता हुआ गाउं के प्रवेश द्वार से बाहर आ रहा था उसे एक दानवी आकार का मुखोटा पहने चोगाधारी खदेड रहा था उसकी चाल डरावने ढंग से अत्यधिक नियंत्रित थी शिव ने ब्रहस्तपती को खीच कर अपने पीछे कर लिया और मुखोटा पहने चोगाधारी नागा के निकट आने की प्रदीक्षा करने लगा जब वो निकट आया तो शिव चिलाया तुम उसके पास फटक भी नहीं सकते जब तक मैं जीवित हूँ तब तक तो बिल्कुल भी नहीं उस नागा का मुखोटा जैसे स्वयम जीवित हो उठा वो कृतिम हसी हसा मैंने उसे पहले ही पकड़ लिया है शिव तेजी से पीछे घूमा उसके पीछे तीन विशालकाय सर्प थे एक सर्प ब्रहस्पती के शिथिल शरीर को घसीडता हुआ ले जा रहा था जिस पर अनेक सर्पदंश दिख रहे थे अन्य दो सर्प पहरे पर थे जो अपने मूँ से आग उगल रहे थे जिसके कारण शिव उनके निकट नहीं जा पा रहा था शिव असहाय सा देख रहा था उन सर्पों ने ब्रहस्पती को घसीड कर नागा के पास पहुँचा दिया अत्यदिक रोधित शिव नागा के और मुड़ा प्रभूश्री रुद्र कृपा करे शिव फुस पुसाया बुरी तरह से घायल द्रपकु नागा के पास अपने घुटनों के बल जुका हुआ था पराजित असहाय मृत्य की प्रतीक्षा में द्रपकु के बगल में ही घुटनों के बल एक इस्त्री बैठी हुई थी उसकी बाह से रक्त रिस रहा था लहराते केश उसके जुके हुए चेहरे को ढखे हुए थे फिर हावा के प्रवास से वो अनावरत हो गया उसने उपर के और देखा ये वही थी वही इस्त्री जिसे शिव बचा नहीं पाया था वही जिसका बचाओ उसने नहीं किया था वो इस्त्री जिसे बचाने तक का उसने प्रयास नहीं किया था सहायता क्रपा कर मेरी सहायता करे ऐसा दुसाहस मत करना शिव ने नागा को चितावनी देते हुए कहा नागा ने बहुत ही शान्ती से अपनी तलवार उठाई और एक छण को भी बिना हिचकिचाए उस इस तरी का सिर धड़ से अलग कर दिया शिव ठंडे पसीने से नहाया हुआ उठ बैठा उसका मस्तक पुनह जल रहा था मधुमती के लहरों की आवाज सुनते हुए उसने तंबू के अंदर फैले अंधकार को देखा उसने अपने हाथ पर दृष्टी डाली उसमें सर्प बना हुआ हो वाजुबंद था उसने वाजुबंद को जमीन पर फेक दिया और अपनी शैया पर लेट गया उसका सिर भारी था बहुत भारी मधुमती उस रात शांती से बह रही थी पर शुराम ने उपर क्योड देखा चांदनी उसे अपना कारे करने के लिए प्रकाश दे रही थी उसने एक छोटी से अंगीठी के उपर रखे हुए सपार्ट तवे के ताप का परिक्षण किया बहुत अधिक होना ही था मांस को ततकाल ही जुलसा दिना होगा वरना रक्त का बहना नहीं रुकेगा वो पुना कुलहाडी की तेज धार करने में जुट गया उसने एक बार फिर उसकी धार का परिक्षण किया धार अत्यधिक पैनी थी उससे बहुत ही सफाई से प्रहार किया जा सकता था उसने पीछे मुड कर देखा वहां कोई नहीं था उसने अपना लबादा फेक दिया और एक गहरी स्वास भरी प्रभुरुद्र मुझे शक्ति प्रदान करे उसने अपने बाएं हाथ को घुमा कर मोडा वही पापी हाथ जिसने निलकंठ के प्रिये विक्ति के वद करने का साहस किया था उसने उस पेड के तने के निकले हुए भाग को पकड़ा उसे कसकर पकड़ लिया जिससे अपना कंधा खीच पाया वो तना इससे पहले उसके कई शत्रों के सिर धर से अलग करने में प्रियुक्त हो चुका था उस पेड पर उन दुर्भा के शाली प्रिड़तों का रक्त गिर गिर कर कहरे लाल रंके दाग बन गए थे अब वही उसका रक्त उन से मिलने जा रहा था उसने अपने दाहिने हाथ से फरसा और उचा उठा लिया पर शुराम ने अंतिम बार सिर उठा कर उपर की और देखा और एक गहरी सांस ली मुझे शमा करे मेरे ब्रभू वह फरसा भन बनाता हुआ हवा में लहराया तेजी से नीचे आगिरा और बिना चूक हाथ कटकर अलग कर दिया पवित्र जील के नाम पर ये बताएं कि वह कैसे भाग निकला शिव चिलाया आप लोग क्या कर रहे थे परवतेश्वर और भगीरत द्रश्टी नीचे की हुए थे प्रभू का क्रोध नायोचित था वे शिव के तंबू में थे वो प्रथम प्रहर का अंतिम घंटा था सूर्य अभी अभी उदय हुआ था और उसी के साथ परशुराम के अद्रश्य होने पर प्रकाश पड़ा बाहर होने वाले शोर्गुल से शिव का ध्यान उस ओर चला गया वो तेजी से बाहर निकला तो उसने देखा कि दिवदास एवं अन्य कुछ सैनिक परशुराम की और तलवार ताने खड़े थे वो शिव को भूरता हुए लड़ खड़ाते हुए उसी की और बढ़ रहा था वो और किसी को नहीं देख रहा था शिव ने अपना बाया हाथ उचा उठाया अपने आदमियों से परशुराम को ना रोकने ले कहा पता नहीं किस कारण उसे अपनी तलवार तक को उठाने के आवशक्ता अनुभव नहीं हुई परशुराम ने अपना लबादा कसकर लपेटा हुआ था भगीरत परशुराम के पास गया ताकि परिक्षन कर सके कि उसने कहीं कोई हथियार छुपा ना रखा हो शिव ने जोर से पुकार कर कहा कोई बात नहीं भगीरत उसे आने दो परशुराम रड़ खडाता हुआ शिव की और बढ़ा वो बहुत ही कमजोर लग रहा था उसकी आँखे बंध होती प्रतीत हो रही थी परशुराम शिव के सामने अपने घुटनों के बल गिर पड़ा तुम कहां गए थे परशुराम ने उपर के उर देखा उसकी आँखे विशात पूर्ण थी प्रायश्चित प्रभू शिव की भ्रकुटी तन गई उस दस्यों ने अपना लबादा नीचे गिरा दिया और अपने दाहिने हाथ से अपना बाया कटा हुआ हाथ शिव के चरणों में रख दिया इस हाथ ने पाप किया प्रभू मुझे शमा कर दे शिव ने दहशत से अपनी स्वास रोक ली पृषूराम गिर पड़ा वो अचेत हो चुका था आयर्वती ने पृषूराम के घाओ की मरहम पटी कर दी थी उसने उसे फिर से दाग कर संक्रामा खोने से रोक दिया था खुले हुए मांस पर नीम का רस लगा दिया गया था कटे हुए भाग पर नीम के पत्तों की पट्टी बनाकर उसे हाथ से कसकर बांध दिया गया था उसने शिव के और देखा ये मूर्क भागेशाली है कि कुलहारी की धार तेज थी और वो साफ थी इस प्रकार के घाव से हुई रक्त की कमी और संक्रमर प्रान घातक सी दो सकते हैं मैं नहीं समझता कि सफाई ये अस्तर के तेजधार अनायास ही थी भगीरत फुसफुसाया उसने ही ये किया था वो जानता था कि वो क्या कर रहा है परवतेश्वर परशुराम को एक टक घूर रहा था विसमित ये विजित रवेक्ती कौन है शिव ने अभी तक एक शब्द भी नहीं कहा था वो केवल परशुराम को घूर रहा था उसका चहरा भावहीन था उसकी आँखे अत्यदिक संकुचित थी हम लोग अब इसका क्या करें परभू परवतेश्वर ने पूछा हम लोग इसका उप्योग करें मगीरत ने सुझाओ दिया हमारे जहाज को ठीक होने में छे महीने का समय रख जाएगा हम लोग इतने समय तक यहां नहीं रह सकते मेरा सुझाओ है कि हम इस चोटी नाव में इसे ब्रंगा के सबसे निकट सीमान तचौकी तक लेकर चलते हैं और उनके हवाले कर देते हैं हम लोग ब्रंगा के सबसे बड़े वांचित अपराधी को उन्हें सौप कर इसके बदले में उनसे जहाज ले लेंगे वे लोग जबरन इससे औशदी बनाने का तरीका ले लेंगे और हम इन आगाओं तक पहुँचने का मार्ग मिल जाएगा शिव ने कुछ नहीं कहा वो लगातार परशुराम को घूरे जा रहा था परवतेश्वर को भगीरत को सुझाओ अच्छा नहीं लगा लेकिन वो ये भी जानता था कि इस समय यही सबसे व्यवहारी को पाय था उसने शिव की ओर देखा प्रभू हम लोग इसे ब्रंगा वालों के हवाले नहीं करेंगे शिव ने कहा प्रभू भगीरत हैरान हो चीख पड़ा शिव ने ब्रंगीरत को देखा हम नहीं कर रहे लेकिन प्रभू हम कैसे नागाओं के पास पहुचेंगे हमने ब्रंगाओं को आवशधिया देने का वचन दिया है परशुराम हमें आवशधिया देगा जब वो होश में आएगा तो मैं उससे पूछूंगा लेकिन प्रभू भगीरत ने कहना जारी रखा ये एक अपराधी है वो तब तक कोई सहायता नहीं करेगा जब तक ये उस पर दबाव नहीं डाला जाएगा मैं स्विकार करता हूँ किसने त्याग किया है लेकिन हमें यहां से बाहर निकलने के लिए जहास की आवशकता है मैं जानता हूँ भगीरत शिव को लगतार देखता रहा उसके बाद वो प्रवतेश्वर के और मुणा मिलूहा के सेनपती ने उसे चुप रहने का इशारा किया लेकिन भगीरत नहीं रुका जो नीलकंट सोच रहे थे वो व्यावहारिक नहीं था कृपया दुबारा कहने के लिए शमा करे प्रभू लेकिन जहास प्राप्त करने का एक मत तरीका यही है कि परशुराम को ब्रंगा वालों के हवाले कर दिया जाए और ऐसा करने का यह एक मातर कारण भी नहीं है परशुराम एक अपराधी है एक नर संगहारी है हम उसे ब्रंगा वासियों को उचित दंड के लिए क्यों नहीं सौप सकते क्योंकि मैंने कहा है ये कहकर शिव बाहर निकल गया मागेरत बिना कुछ बोले पर वतेशवर की ओर देखता रह गया परशुराम की आँखें हलकी से खुली वो दुरबलता से मुस्कुराया और उसके बाद पुनास हो गया दूसरा प्रहर आते ही सूरे सिर पर चढ़कर चमचमाने लगा ब्रंगा और काशी के सैनिक बहुत परिश्रम से कारे में जुटे हुए थे और विश्यदुम्ली ने उनकी कमान संभाल रखी थी योग ये ब्रंगाओं का आदेश मानने में कावस को कोई दूविधा नहीं हो रही थी ब्रंगा के साथ आए वैद्यों ने सभी घायलों का उपचार कर दिया था अब सभी स्वास्ति लाब करने लगे थे सारे मृतकों की अंतियश्टी इच्छावण के मैदानों में कर दी गई थी हाला कि किसी को भी शेरनियों और बबबर शेर के पुना उस गाओं में आने की आशा नहीं थी फिर भी साथानी के तौर पर गाओं के चारों और खाई खोद दी गई थी ब्रंगा और काशी के सैनिक विद्याले के भवन में आस्थाई तौर पर निवास कर रहे थे गाओं वालों को भोजन के आपूर्ति करने के लिए कह दिया गया था यद्य पी गाओं वाले शेर के जुन्ड के नश्ट हो जाने पर प्रसन थे तथा पी भै के कारण अभी भी सैनिको आदी से दूरी बनाए हुए थे और विश्वदिम्न के आदेशों का पालन चुपचाप कर रहे थे उनके जीवन की रक्षा हुई थी इस तथे के बावजूद भी नागाओं का जान लेवा आतंक उन्हें दमित किये हुए था वैसे महतर के बच्चे काली के साथ खेल कर आनंदित हो रहे थे वे उनके बाल खीचते उस पर उचलते कूटते और जब वो नकली गुसा करने के लिए अपना मुह बनाती तो वे खिलत लिला कर हास पड़ते बच्चों उनकी माने कडाई से कहा वे मुड़े और अपनी मा के और भाग गए उनकी धोती पकर ली महतरानी ने काली से कहा इसके लिए मुझे छमा करे रानी जी वो आपको तंग नहीं करेंगे काली का चहरा एक वयस्क विक्ति से बात करने पर पुना गंभीर हो गया उसने केवल अपना सिर हिलाया और कुछ नहीं बोली वो दाई और मुड़ी तो देखा कि गणेश सती की गोद में सिर रखे चैन की दीन्द सो रहा था उसका चहरा परमनंद का प्रतीक बना हुआ था उसके घाओं पर पटिया लगा दी गई थी वैद उसके पैर पर शेरनी के काटे घाओं के वारे में अधिक चिंतित था उसे भली भात ही साफ करके पटियों से कसकर बांध दिया गया था सती ने काली की और देखा और मुस्कुराई उसने अपनी बहन का हाथ पकर लिया काली नमरता से मुस्कुराई मैंने आज तक इसे इतने चैन से सोते हुए नहीं देखा सती मुस्कुराई और उसने बड़ी लाड़ से गरेश के चहरे पर अपना हाथ फेरा इतने लंबे समय तक इसका ध्यान रखने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद ये तो मेरा कर्तव्य था हा लेकिन सभी लोग अपने कर्तवे का पालन नहीं करते हैं धन्यवाद वास्तों में मुझे इसमें आनंद मिला सती मुस्कुराई मैं कल्पना कर सकती हूँ कि तुम्हारे लिए जीवन कितना कठिन रहा होगा मैं उसकी पूर्ती करूंगी मैं वचन देती हूँ काली ने अपनी भहों को हलके से उपर चड़ाया लेकिन चुप रही सती ने उपर देखा जैसे उसे कोई विचार सूजा हो तुमने पिताची के बारे में कुछ कहा था क्या तुम निश्चित तोर पर ऐसा कह सकती हो वे कमजोर हैं लेकिन वे अपने परिवार से इस पश्ट्रूप से प्रेम करते हैं मैं ये कलपना भी नहीं कर सकती कि वे जान भूज कर हम में से किसी को हानी पहुचा सकते हैं काली का चेहरा सक्त हो गया अचानक गणेश की आवाज सुन दोनों ने बाते रोक दी सती ने अपने पुत्र के ओर देखा गणेश ने मूँ फुलाया मुझे भूक लगी है सती ने अपनी भोहें उठाई और खिलखिला कर हस पड़ी उसने गणेश के ललाट को धीमे से चुमा मुझे देखने दो कि अभी क्या मिल सकता है जब सती वहाँ से चली गई तो काली इस प्रकार के विभार पर डाटने के लिए उसकी और मुड़ी लेकिन गड़ेश स्वेम भी तेजी से उठ चुका था आप उन्हें नहीं बताएंगी मौसी क्या आप उन्हें नहीं बताएंगी वो मूर्ख नहीं है ये तुम जानते हो वो पता लगा लेगी चाहे वे पता लगा ले लेकिन उन्हें आप से ये सूचना नहीं मिलनी चाहिए उसे सच जानना चाहिए वो क्यों ना जाने क्योंकि कुछ सच केवल पीड़ा देते हैं मौसी अच्छा हो यदि वे दबे ही रहे प्रभू परशुराम फुस फुसाया शिव परवतेश्वर और भगीरत उस छोटे से तंबू में जमघट लगाये हुए थे वो तीसरे प्रहर का अंतिम घंटा था छिदिज पर सूरी डूब रहा था और मधुमती के पानी को गुलाबी भूरी आभा परदान कर रहा था दिवोदास और उसके आदमी जहास की मरमत के काम में जुट चुके थे ये एक चुनोती पूर्ण कारे था क्या है परशुराम शिव ने पूछा तुम उससे मिलना क्यों चाहते थे परशुराम ने ताकत जुटाने के लिए अपनी आखे बंद कर ली मैं अपने एक आदमी से ब्रंगा लोगों को नागा औशदी बनाने की विधी की सूचना उपलब्द करा दूँगा प्रभू हम उनकी सहायता करेंगे हम उनकी कलिंग में महेंदर परवत तक ले जाएंगे जहां हमें आशदी को इस्तिर करने का तत्व प्राप्त होता है शिव मुस्कुराया धन्यवाद आपको मुझे धन्यवाद कहने के आवशकता नहीं है प्रभू ये आपको चाहिए आपके लिए काम आना मेरे लिए सम्मान की बात है शिव ने सिर हिलाया आपको जहाज की भी आवशकता है परशुराम ने कहा भगीरत खड़ा हो गया मेरे पास मेरा अपना एक बड़ा जहाज है परवतेश्वर की ओर मुढ़ने से पहले परशुराम ने कहा के कंधे को इस परश करने के लिए जुका तुम्हें आराम की आवशकता है हम बाद में बात कर सकते हैं एक और वस्तु प्रभू परशुराम ने हट करते हुए कहा ब्रंगा वाले तो केवल माध्यम है शिव ने तेवरी चड़ा ली आपका अंतिम लक्ष नागाओं की खोच करना है शिव ने अपनी आखे संकुचित कर ले मैं जानता हूँ कि वे कहा रहते हैं परशुराम ने कहा शिव की आखे आश्चरे में चोड़ी हो गई दंडक वन के उस मार्ग को मैं जानता हूँ प्रभू परशुराम कहता गया मैं जानता हूँ कि नागाओं का नगर कहा है मैं आपको बता सकता हूँ कि वहां कैसे पहुचा जा सकता है शिव ने परशुराम के कंधे पर थपकी दी धन्यवाद लेकिन मेरे एक शर्थ है प्रभू शिव ने अपनी तेवरी चढ़ा ली मुझे अपने साथ ले चले परशुराम फुस फुस आया शिव ने आश्चरे से अपने भौहें उठाई लेकिन क्यों आपका अनुसरान करना मेरा करतब है कृपा कर मेरे इस देनिये जीवन को कम से कम थोड़ा अर्थ प्रदान करने का असर देप्रभू शिव ने सहमती में सिरह लाया तुमारे साथ यात्रा करना मेरे लिए सम्मान की बात होगी मधुमदी का युद्ध समाप्त हुए तीन दिन बीच चुके थे परवतेश्वर के लोगों ने परशुराम के जहास को ढूंड लिया था ये उससे भी बड़ा था जिसमें वे यात्रा करके यहां आये थे वो इस पश्ट रूप से एक ब्रंगा जहास था क्योंकि उसके तल में वो अतरिक्त हिस्सा बना हुआ था जिससे वे ब्रंगा के द्वारों से होकर आसानी से अंदर जा सकते थे वो जहास अवश्य ही परशुराम के लोगों ने उन्हें पकड़ने के लिए वहां आये किसी ब्रंगा दल से छीना होगा सभी सैनिक जहास पर चड़ चुके थे परशुराम के आदमी अब बंदी नहीं थे उन्होंने सूरिवन्शियों के समान ही सुविधाय प्रदान की गई थी शिव ने निजी रूप से पूरवक एवं परशुराम दोनों की सुविधायों का ध्यान रखा था आजिरुवती ने अपने सहायक मंतरक को परशुराम के साथ रखा हुआ था परशुराम अतिधिक रक्त के बह जाने के कारण अभी भी बहुत दुरबल था जहास मधुमती की उल्टी धारा में आराम से चल रहा था जब वे ब्रंगा नदी के निकट पहुचेंगे तो एक अत्रिक्त तीवर चालित नौका राजार अंदरगेतों के मार्दर्शन के लिए भेज दी जाएगी जिससे नागाओं के औशधियां प्राप्त करने वाले वैकलपिक सुरोत को ढूड़ा जा सके वो आदमी ब्रंगरदाई में शिव के लोगों को भी सूचना देता जाएगा कि वेततकाल शिव से वहां आकर मिले जहां मधुमदी ब्रंगा नदी से प्रथक होती है उसके बाद उनका दल काशी के और वापस चल पड़ा सती और कार्तिक से मिलने के लिए शिव बेताब हो रहा था उसे अपने परिवार की याद आ रही थी उसके बाद उसने सेना के गठन और नागाओं की खोच के लिए जल्दी ही दक्षन की और कूच करने की एक योजना बनाई थी शिव जहाज के अगले हिस्से में वीरभदर के साथ बैठा गांजे का कश ले रहा था नंदी उनकी बगल में खड़ा था वे मदुमदी के भवरदार जल को देख रहे थे ये भियान तो आशा से अधिक अच्छा रहा प्रभू नंदी ने कहा हाँ बात तो सही है चिलम की और संकेत करते हुए शिव ने कहा दुरभाग इसे उत्सव उतना आनंदायक नहीं रहा वीरभदर मुस्कुराया मुझे काशी पहुचने दे वहाँ सही तरीके से लोग गांजा मिलाना जानते हैं शिव जोर से हसा नंदी भी हस पड़ा शिव ने नंदी की और चिलम बढ़ाई लेकिन मेलुहा के उपसेनापती ने इंकार कर दिया शिव ने अपने कंधे उचकाए और एक कश और लिया उसके बाद उसने चिलम वीरभदर को पकड़ा दी शिव का ध्यान भंग हो गया क्योंकि उसने देखा कि परवतेश्वर उनके निकट आया जीजिका और फिर मुड़ गया ना जाने अभी मुझसे वे क्या बात करना चाहते हैं शिव ने तेवरी चढ़ा कर कहा ये तो इस पष्ट है है ना वीर्भदर मुस्कुराया नंदी ने दृष्टी नीचे की और मुस्कुराया लेकिन कुछ बोला नहीं तुम दोनों मूर्ख मुझे चढ़ भर के लिए अकेला क्यों नहीं छोड़ देते शिव मुस्कुराया और अपने मित्रों को छोड़ कर बहां से चल पड़ा परवतेश्वर थोड़ी दूर पर ही खड़ा था वो किसी गहरी सोच में डुबा हुआ था सेना पती कुछ बोलू सेना पती परवतेश्वर ने ततकाल ही पीछे मुणकर सैनिक का भिवादन किया आप आग्या करें परवतेश्वर एक निवेदन है परवतेश्वर ने अपनी तेवरी चड़ा ले पवित्र जील के नाम पर बस एक बार अपने हिरदय की सुने शिव ने कहा परवतेश्वर आप जानते हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ वो आपको प्रेम करती है आप उसे प्रेम करते हैं इसके अलावा आप और किस बारे में सोच रहे हैं परवतेश्वर सुर्ख हो गया क्या ये इतना इस्पष्ट हो गया है ये सभी के लिए बहुत इस्पष्ट हो चुका है सेनापती लेकिन प्रभु ये अनुचित है कैसे? क्यो? आप सोचते हैं कि प्रभुराम ने उदेश पूर्ण ढंग से आपको दुखी करने के लिए ये विदी बनाई थी? फिर मेरे पितामा की प्रतिग्या आप परियाप्त समय तक उसका सम्मान कर चुके हैं मुझ पर विश्वास करें उनकी भी यही इच्छा होती परवतेश्वर ने द्रिश्टी नीचे की निशब्द मैंने उनके एक दिशा निरदेश के बारे में सुना है कि कानून महातपूर्ण नहीं होते महातपूर्ण होता है न्याए यह दिन्याय का उदेश कानून तोड़ने से पूर्ण होता है तो उसे तोड़ दे प्रवुराम ने ऐसा कहा था आश्चरस से प्रवतेश्वर ने पूछा मुझे विश्वास है कि उन्होंने ऐसा कहा होगा शिव मुस्कुराया वे अपने अनुयायों को कभी दुखी नहीं देखना चाहते थे आप आनंद मई के साथ रहकर किसी अन्य को हानी नहीं पहुचा रहे आपके पितामा के आरंभ किये विरोध को आप कोई हानी नहीं पहुचा रहे आपने उस उदेशी की परियाप्त पूर्ती कर ली है अब आप अपने हिर्दय को किसी अन्य उदेश की पूर्ती करने दे क्या आप निश्चित तोर पर ऐसा कह सकते हैं प्रभू मैं इतना निश्चित तो किसी अन्य वस्तू के लिए कभी भी नहीं हुआ प्रभुश्री राम के नाम पर उसके पास जाए शिवने प्रवतेश्वर की पीट पर जोर से एक मुक्ता दे मारा प्रवतेश्वर इस बारे में लंबे समय से सोच ही रहा था शिव के शब्द उसकी बिखरते साहस को एकत्र करने में सहायक होै उसने शिव को सैनिक अभिवादन किया और मुड़ गया विव्यक्ति एक विशेश कार करने जा रहा था वो दाव लगाने को तैयार आनंदमई जहास के जंगले से टिकी ठंडी हवा का आनंद ले रही थी राजकुमारी जी आनंदमई अपने स्थान पर ही घूम गए और प्रवतेश्वर को वहाँ देखकर आश्यरे चकित रहे गई जो लज्जित सा ख़ड़ा था अयोध्या की राजकुमारी कुछ बोलने ही वाली थी कि प्रवतेश्वर ने स्वयम को सुधारा मेरा आश्यर है आनंदमई प्रवतेश्वर फुस फुसाया आनंदमई आश्यरे चकित सी जियों कितियों खड़ी रहे गई हाँ सेनपती आपको कुछ चाहिए आनंदमई ने पूछा उसका हरदय तेजी से धड़क रहा था आनंदमई मैं सोच रहा था हाँ आनंदमई ने सिर हिलाया वो चुप थी प्रवतेश्वर को पूरा समय दे रही थी वो समच चुकी थी कि प्रवतेश्वर क्या कहना चाहते थे लेकिन वो भली भाती जानती थी कि मेलुहा के सेनपती के लिए वैसा कुछ भी कहना बहुत ही कठिन था मेरी प्रतिग्या और सूरिवन्शी कानून मेरे जीवन की आधार शिला रहे हैं परवतेश्वर ने कहा निर्विवाद और अपरिपरतिनिया मेरा प्रारब्ध मेरे जीवन का लक्ष उसमें मेरी भूमी का अब तक स्पष्ट रूप से परिभाशित रही है ये पूरवानुमान दिलासा देता है बलकि दिलासा देता रहा है विगत कई दश्कों से आनंदमी ने सिरह लाया वो चुप थी लेकिन परवतेश्वर ने कहा पिछले कुछ वर्षों से मेरा मन पूरी तरह से बदल गया है सबसे पहले प्रभू आये एक ऐसा विगती जिनकी और मैं आशा भरी द्रश्टी से देख सकता था एक ऐसे विगती जो कानूनों से परे हैं मैंने सोचा ये मेरे जीवन का सबसे बड़ा परिवर्तन होगा जिसे मेरे सरल हिर्दय को बला जहिलना पड़ा था आनंद मैं लगतार अपनी सम्मती जता रही थी वो तेवरी चढ़ाने या हसने से बचने का पूरा प्रियास कर रही थी इस गरवीले वेक्ती को अपना दिल खोलते देखकर वो द्रवित हुई उसने तो सोचा था कि ये इतिहास में प्रियमालाप का सबसे भावहीन प्रियास होने वाला था लेकिन वो ये समझने के लिए परियाप्त बुद्धी मती थी कि उसके परवा को अपने हिस्से के बोल बोलने ही थे अन्य था वो अपने जीवन में या जो जीवन आशान रूप वो उसके साथ बिताने वाला था उसमें कभी सहज न रह पाता लेकिन उसके बाद अकस्मात ही एक स्त्री मिली जिसे मैं मित्तरता कर सकता था जिसकी प्रशंसा कर सकता था और जिसे प्रेम कर सकता था मैं एक ऐसे चोराहे पर बहुत चुका हूँ जहां से मेरा लक्ष धुंदला गया है मैं नहीं जानता कि मेरे जीवन में क्या होने वाला है आगे का मार्ग नितांत अस्पष्ट है लेकिन आश्चिर है कि मैं ऐसे में भी प्रसनता अनुभाव कर रहा हूँ बहुत प्रसनत जब तक कि तुम इस मार्ग पर मेरे साथ चलती रहोगी आनंद मैं मूग बनी रही वो मुस्कुरा रही थे उसके आखों में प्रसनता के आशु चलचला रहे थे आखिरकार उसने वो कही दिया ये निश्चे ही एक अतिन्त आनंदाय क्यात्रा होगी आनंद मैं आगे की और जुकी और उसने परवतेश्वर को कसकर चूंग लिया एक गहरा कामुक चुम्बन परवतेश्वर ठगा सा खड़ा रहे गया उसके बाहें लटकी रहे गई वो उस अकलपनी आनंद को ग्रहन करने का प्रयास कर रहा था मानो एक युग बीता और आनंद मैं पीछे हड़ गई उसके आखे का मुकता में अद खुली उसे गूर रही थी परवतेश्वर लड़ खड़ाया उसका मुझ भी अद खुला था वो ये तहबी नहीं कर पा रहा था कि कैसा या किस प्रकार से प्रतिक्रिया दी जाए प्रवुराम कृपा करें सेना पती फुस फुसाया आनंद मैं परवतेश्वर के निकटा पहुची और उसने अपने हाथ उसके चहरे पर फेरते हुए कहा आपको पता नहीं कि अब तक आप किस सुक से अचुते रहे हैं परवतेश्वर उसे हैरानी से घूर रहा था वो पूरी तरह से हका बग्का था आनंद मैं ने परवतेश्वर का हाथ पकड़ा और उसे अपनी और खीच लिया मेरे साथ आए उस बबबर शेर के साथ संघर्ष के बाद एक सपताहा का समय बीच चुका था बची हुई शेर्निया और बबबर शेर दुबारा नहीं आए वे अब भी अपने घावों को चाट रहे थे इच्छावड के ग्रामवासी इस शान्ती के समय का सदुपयोग कर अगले फसल की तैयारी में जूट गए ये समय प्रसनता और रहात का था चंद्रबंशी सनिक स्वास लाप कर रहे थे गणेश का घाव गहरा था पैर में लगी गंभीर चोट के कारण वो अभी भी लंगडा कर चल रहा था लेकिन वो जानता था कि कुछी समय की बात थी और वो पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएगा उसे अवशंभाव के लिए तैयारी करनी थी मा गणेश फुस फुसाया सती ने खाना पकाते समय वेंजन को थाली से ढगते हुए गणेश की ओर देखा पूरे सप्ताह उसने काली से गणेश की बचपन की सारी बाते सुनी कि वो कैसे अपने सुक दुख में जीता उसका विक्तित्व और चरित्र कैसा था और उसका पसंदीदा वेंजन क्या था जो कुछ भी उसने जाना उससे वो अपने बेटे की छुद्धा और आत्मा तरप्त कर रही थी क्या है मेरे लाल गणेश के कहते ही काली निकटा गई मैं सोचता हूँ कि हमें यहां से प्रस्थान करने के तैयारी शुरू कर देनी चाहिए एक सप्ताहा के अंदर मैं यात्रा करने के लिए स्वस्थ हो जाऊंगा मैं जानती हूँ जो भोजन में तुमें दे रही हूँ उसमें पुनरजीवन देने वाली जड़ी बुटिया है वो तुमें शक्ती दे रही है गणेश घुटने के बल जुग गया और उसने अपनी मा का हाथ पकड़ा मैं जानता हूँ सती ने अपने पुतर के चहरे पर हलकी सी थपकी दी गणेश ने गहरी स्वास ली मैं जानता हूँ कि आप पंच्वटी नहीं चल सकती वो आपको दूशित कर देगा मैं आपसे मिलने काशी नियमित रूप से आता रहूँगा मैं छुप कर आऊँगा तुम ये क्या कह रहे हो मैंने काशी के सैनिकों को भी जान का भै देकर इसके बारे में कुछ न कहने की शपत दिलवा दी है गणेश ने उपहास करते हुए कहा वे लोग हम नागाओं से बहुत डरते हैं वे शपत को भंग करने की हिम्मत नहीं करेंगे आपके साथ जो मेरे संबंद का रहस है वो कभी बाहर नहीं आएगा गणेश प्रभुराम के नाम पर ये तुम कैसी बाते कर रहे हो मैं आपको शर्मिंदा नहीं करूँगा आपका मुझे सुईकार करना ही मेरी आत्मा के लिए परियापत है तुम मुझे कैसे शर्मिंदा कर सकते हो तुम मेरा गर्भ हो मेरी प्रसंदता हो मा गणेश मुस्कुराया सती ने पुत्र के चेहरे को अपने हाथों में ले लिया तुम कहीं नहीं जा रहे हो गणेश ने अपनी तेवरी चढ़ा ली तुम मेरे ही साथ रहोगे मा गडेश ने भैबीद होकर कहा मैं आपके साथ कैसे रह सकता हूँ आपका समाज क्या कहेगा मैं परवार नहीं करती लेकिन आपका पती वे तुम्हारे पिता है सती ने कडाई से कहा उनके बारे में सम्मान से बात करो मेरा उनका अपमान करने का इरादा नहीं थमा लेकिन वे मुझे स्विकार नहीं करेंगे आप इस बात को अच्छी तरह से जानती है मैं एक नागा हूँ तुम मेरे बेटे हो तुम उनके भी बेटे हो वे तुम्हें स्विकार करेंगे तुम अपने पिता के हिर्दय को नहीं जानते हो समस्त संसार उसमें समा सकता है लेकिन सती, काली ने बीच में बोलने की कोशिश की कोई विवाद नहीं काली, सती नहें कहा तुम दोनों काशी चल रहे हो जब तुम ठीक हो जाओगे तो हम रवانा होँगे काली ने सती को घूर कर देखा उसके पास शब्द नहीं थे तुम मेरी बहन हो मैं इसकी परवार नहीं करती कि समाज क्या कहेगा यदि वे मुझे स्विकार करते हैं तो वे तुम्हें भी स्विकार करेंगे यदि वे तुम्हें अस्विकार करते हैं मैं भी ये समाद छोड़ दूँगी काली धीमे से मुस्कुराई उसकी आँखे भराई थी तुम्हारे बारे में मैं बहुत गलत थी दीदी ये पहला औसर था जब काली ने अपनी बड़ी बहन सती को दीदी कहा था सती मुस्कुराई और उसने काली को गले लगा लिया अध्याय सत्रा प्रतिष्ठा का शाप मधुमती के युद्ध को समाथ हुए दस दिन बीच चुके थे पहले एक दूसरे के शत्रु रहे अब मित्र हो चुके सूरिवंशियों एवं परशुराम के आदमियों को ले जा रहा जहाज लंगर डाले हुए था जहां मधुमती ब्रंगा नदी से निकल कर अलग हो जाती थी वे लोग अपने साथियों के प्रतिक्षा कर रहे थे जो ब्रंग रिदाई से नदी मार्ग से उनसे मिलने आ रहे थे एक ब्रंगा पंडित को परवतेश्वर एवं आनंद मही का विवाह करवाने के लिए जहाज पर बुलवा लिया गया था भगीरत चाहता था कि आयोध्या पहुँशने तक प्रतिक्षा की जाए कि वो अपनी बहन के विवाह का आयोजन एक राजकुमारी की भाती भविता के साथ कर सके लेकिन आनंद मही इस बात के लिए तैयार नहीं थी वो ये आउसर गवाना नहीं चाहती थी पर वतेश्वर ने हां कहने में ही इतनी देर लगा दी थी और वो चाहती थी कि जितनी जल्दी हो सके उसका संबंद सुद्रण हो जाए जैसे है शिव ने नौ दमपती को आशिरवाद दिया तो जल्दबाजी को लेकर होने वाले सभी तर्क वितर्क समाप्त हो गए शिव जहाज के जंगले के पास वीर्भद्र के साथ चिलम से कश लगा रहा था प्रभू शिव पीछे मुण गया हे पवितर जिल तुम यहां क्या कर रहे हो परशुराम भैबीच शिव ने पूछा तुम्हें विश्राम करना चाहिए मैं उप गया था प्रभू इससे मुझे शांती मिलती है शिव ने अपनी भावें चड़ाई मैं कोई विशेश नहीं हो यह बस तुम्हारे मन में है मैं असहमत हूं प्रभू लेकिन यदि यह सत्य है तो भी आप मुझे अपने हिर्दय का कहा मानने दे शिव ठहा का मारकर हस पड़ा तुम बाते तो बड़ी अच्छी बनाते हो एक शिव अचाना की रुग गया एक दसी होकर भी परशुराम बनावटी हसी हसा मेरा आशय अनादर करने का नहीं था शमा करना आपको शमा मांगने की कोई आवशकता नहीं है प्रभू यह सच है मैं एक डाकू था इस विचित्र डाको की बातों में विर्भदर की रुची लगातार बढ़ती जा रही थी वो दिमान परिशान और शिव की भगती में उग्रो रोप से तलीन उसने विशे बदलते हुए कहा सेनापती परवतेश्वर एवं आनदमई की विवाह से अब बहुत प्रसनत है मु उनों ही सूरिवन्शी एवं चंदरवन्शी विचारों के चरम बिंदु हैं परंपरा गत रूप में उन्हें एक दूसरे का शत्रू होना चाहिए था परंतु हो एक दूसरे के प्रेम में लिप्त हो गये मैं ऐसी कथाएं पसंद करता हूँ ये मुझे मेरे माता-पिता का स्मरण कराते हैं शिव ने तेवरी चड़ा ले उसने उस भयानक अफवास सुनी हुई थी कि परशुराम ने अपनी मा का सिल धर्ण से अलग कर दिया था तुम्हारे माता-पिता जी हाँ प्रभू मेरे पिता जमदगनी एक ब्रहमण विद्वान थे मेरी मा रिणु का चरित्र की इस्तरी थी मेरे माता-पिता में प्रेम था लेकिन ये मेरी मा के चरित्र और निश्ठा कबल था कि उसने उनके प्रेम को एक तरक्युक्त निश्कर्श तक पहुँचाया शिव मुस्कुराया वो उनके गुरुकुल में काम करती थी जो उनके कुल की मर्यादा के भी विरुद्ध था विद्याले में कारे करना कैसा विद्रो है क्योंकि उनके कुल में इस्तरी का बाहर जाना और कारे करना प्रतिबंधित था वे कारे नहीं कर सकती थी क्यों मैं कुछ जातियों के बारे में जानता हूं जिनके ऐसे नियम है कि उनकी इस्तरीयां युद्ध क के मैदान में प्रभावी नहीं हो सकती यहां तक की गुड़ वालों में भी ऐसा नियम था लेकिन साधारान कारे के बारे में ऐसा नियम क्यों क्यों कि इस ब्रह्मांड में सरवता मूर्खों में से एक मेरी मा का कुल भी था परशुराम ने कहा मेरी मा के लोगों का मानना था क कि इस्त्रियों को घर पर ही रहना चाहिए उन्हें किसी अपरिशित वेक्ति से नहीं मिलना चाहिए क्या भकवास है शिव ने कहा बिल्कुल सच चाहे जो भी हुआ हो जैसा कि मैंने बताया कि मेरी माँ हटीती साथ ही अपने पिता की दुलारी थी इस प्रकार उसने मेरे पित को मनवाने के लिए समय चाहिए था कि वे अपनी प्रतिग्या छोड़ उससे विवाह कर लें प्रतिग्या को छोड़ दे मेरे पिता वासुदेव ब्रहमण थे और एक वासुदेव ब्रहमण विवाह नहीं कर सकता था अन्यजातियों के वासुदेव विवाह कर सकते थे ले उन्हें धन प्रेम परिवार आधी जैसे सांसारिक बंधनों को त्याग ना पड़ता है। इसलिए उनकी एक मातर प्रतिग्या होती है आजीवन ब्रह्मचर्य। शिव ने अपनी तेवरी चड़ा ली। भारतियों के बीच में सांसारिक आसकतियों को छोड़ने का ये कैसा प वे भी मेरी माँ से प्रेम करते थे लेकिन मेरी माँ ने अपने साथ जीवन बिताने के लिए उन्हें वासुदेव के नियमों को भंग करने का साहास परदान किया। यहीं नहीं माँ ने अपने इस संबंद को आशिरवाद देने के लिए अपने पिता को भी मना लिया। जै वो एक संपूर्ण इस्त्री थी तो फिर तुमने क्यों शिव बोलते बोलते बीच में ही रुख गया मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था परशुराम गंभीर हो गया मैंने उसका सिर क्यों काट दिया तुम्हें उस संदर्प में कुछ भी बोलने की आफशकता नहीं मैं उस पीड़ा की कलपना भी नहीं कर सकता परशुराम ने गहरी स्वास भरी और बेचैन सा छट की जहास पर बैट गया शिव जुक कर पंजो के बल बैट गया और परशुराम के कंधे को इस पर्श किया विर्भदर खड़ा रहा और परशुराम के दर्द भरी आँखों में सीधा देखता रहा तुम्हें कुछ बताने के आवशकता नहीं है परशुराम शिव ने कहा अपना दाहिना हाथ हर्दय पर रखते हुए परशुराम ने अपनी आखे बंद कर ले वो प्रभु रुद्र को सिर नवा कर लगातार मंत्रो चार कर रहा था ओम रुद्राए नम्ह ओम रुद्राए नम्ह शिव ने उस ब्राह्मर युद्धा को शान्ती से देखा मैंने इसके बारे में आज तक किसी को नहीं बताया है परभु परशुराम ने कहा ये वो चिंगारी थी जिसने मुझे ये मार्ग चुनने के लिए विवश किया शिव ने इपना हाथ बढ़ा कर परशुराम के कंधे को इस परश किया लेकिन मुझे आपको अवश्य बताना चाहिए यदि कोई ऐसा व्यक्ति है जो मेरा उधार कर सकता है तो वो आप है मैंने अपनी सिक्षा तभी पूरी की थी और अपने पिता के समान ही वासुदेव बनने का इच्छुग था वे ऐसा नहीं चाहते थे वे अपने किसी भी पुत्र को वासुदेव नहीं बनाना चाहते थे जब उन्होंने मेरी माता के साथ विवाह का चैयन किया तो उन्हें जाते से बहिश्क्रत कर दिया गया था वे नहीं चाहते थे कि हमारे साथ कुछ भी ऐसा हो वीरभद्र भी अब बैड़ गया था वो भी परशुराम के कहानी में रम गया था लेकिन मुझ में मेरी मा की द्रणता थी मेरे भाईयों से भिन मैं द्रणने चाही था मैंने सोचा मैं एक छट्री रहकर वासुदेव बनूँगा ताकि इस प्रकार के सांसारिक बंधन मुझ पर लागू नहीं होंगे मैंने एक युद्धा की भाती पर सिक्षन प्राप्त किया मेरे पिता ने वासुदेव की राजधानी उज्जैन में कुछ वरिष्ट लोगों को एक पत्र लिखा कई लोग ऐसे थे जिनकी सहानुभूती मेरे पिता के साथ थी पिता ने उनसे निवेदन किया कि मुझे स्विकार किया जाए जब वे माने तो मैं एक निकर्तम वासुदेव मंदिर में परिक्षा देने के ले गया इसका इसकी मा से क्या लेना देना था जब मैं निकला तो मुझे मालूम नहीं था कि मेरे नाना जी का निधन हो चुका था वही एक मात्र थे जिन्होंने मेरी मा के उस परिवार के बरबर समूह को रोका हुआ था जैसे ही उनका प्रभाव समाप्थ हुआ तो उन लोगों ने वो निरने लिया जो वे सदैव से लिना चाहते थे प्रतिष्ठा हे तु हत्या प्रतिष्ठा हे तु हत्या परशुराम ने शिव के ओर देखा जब कुल में लोग ऐसा विश्वास कर लेते हैं कि उनके समुदाए में एक इस्त्री ने उनके परिवार के प्रतिष्ठा को हानी पहुचाई तो उसकुल को अपने इस अपमान के लिए उस इस्त्री एवं उसके परिवार के लोगों का वद करने का अधिकार प्राप्त हो जाता है शिव ने एक तक देखा वो हैरान था इस बरबरता में कैसी प्रतिष्ठा हो सकती है मेरे माग के परिवार के पुरुशों ने उनके अपने भाईयों और चाचाओं ने मेरे पिता के कुल पर हमला कर दिया परशुराम ने बोलना बंद कर दिया बहुत ही लंबे समय से रोके आसू उसकी आँखों से जरजर बह निकले परशुराम ने अपनी स्वांस रोके और उसके बाद बोलने की ताकर जूटाई उन्होंने मेरे भाईयों को और मेरे पिता के सभी सिश्यों को मार डाला उन्होंने मेरी माँ को एक पेर से बांदिया और मेरे पिता को दिन भर प्रतारित करते रहे ऐसी प्रतारना कि उसके बारे में बोला भी नहीं जा सकता है उन्होंने मेरी मा को ये सब देखने के लिए विवश किया और उसके बाद उनका सिर्फ धर से अलग कर दिया इस प्रकार के पागलपन और उस निर्दैता की कलपना करके ही वीरभदर को छटपटा हट हो रही थी लेकिन उन्होंने मेरी मा का वद नहीं किया उन्होंने उससे कहा कि वे उन्हें जीवित रखना चाहते थे ताकि उसे वो दिन बार बार जीना पड़े उसे एक उधारण बन कर जीना था ताकि फिर कोई भी इस्तरी उनके परिवार को अपमानित करने की हिम्मत न जुटा सके मैं वापस पहुँचा जो देखा कि मेरे पिता का गुरुकुल नश्ट हो चुका था मेरी मा मेरे पिता का सिर अपनी गोद में लिए घर के बाहर बैठी हुई थी परशुराम ने बोलना बंद कर दिया और नदी की और देखने लगा उस भयावा दिन के बाद आज पहली बार वो अपनी इमा के बारे में बात कर रहा था उसने मुझे ऐसे देखा जैसे मैं कोई अपरचित वेकती हूँ और उसके बाद उसने जो शब्द बोले वे मुझे जीवन भर सकाते रहे उसने कहा तुम्हारे पिता के बृत्यों मेरे कारण हुई है ये मेरा ही पाप है मैं भी उन्ही की तरह मरना चाहती हूँ श्रीव का मुँ हैरानी से खुला का खुला रह गया उसका हरदय उस अभागे प्राहमर के लिए पिखल गया पहले मैं कुछ नहीं समझ सका और उसके बाद उसने आदेश दिया मेरा सिर्धर से अलग कर दो मैं नहीं जानता था कि मुझे क्या करना चाहिए मैं जिचका उसके बाद उसने एक बार फिर कहा मैं तुम्हारी मा हूँ तुम्हे आदेश देती हूँ कि मेरा सिर्धर से अलग कर दो शिव ने परशुराम के कंधे को दबाया मेरे पास विकल्प नहीं था मेरी मा अपना मानसिक संतुलन खो बैठी थी मेरे पिता के प्रेम के बिना वो एक खाली कबच समान थी और कुछ नहीं जैसे ही मैंने उनके आदेश का पालन करने के लिए कुलहाड़ी उठाई तो उसने सीधा मेरी आखों में देखा अपने पिता का प्रतिशोध लो इश्वर की रशनाओं में वे सर्वस्रेश्ट थे उनका प्रतिशोध लो उनमें से प्रतेक कवध कर दो प्रतिएक का परशुराम चुप हो गया शिव एवं वीर्भदर इतने हैरान थे कि कोई प्रतिक्रिया देने की इस्थिती में ही नहीं थे नीरवता च्छा गई एक मत रधोनी जहाद से टकराते निद्रालू मधुमती के पानी के लहरों की थी मैंने वही किया जो उसने कहा था मैंने उसके सिर को धर से अलग कर दिया परशुराम ने एक गहरी स्वास लेते हुए और अपने आसु पोच्छते हुए कहा उसके बाद उसे याद कर प्रोध में दाथ पीस्ते हुए उसने कहा उसके बाद मैंने उन सभी हरामियों को खोच-खोच कर मार डाला मैंने उन में से परते के सिर को धर से अलग कर दिया एक-एक के सिर को काट डाला वासुदेवों ने मुझे निशकासित कर दिया उन्होंने कहा कि मैंने उनके कुल की अनुमती के बिना ही लोगों के वद कर डाले थे उन्होंने कहा कि मैंने गलत किया था क्या मैंने गलत किया था प्रभू शिव ने सीधा परशुराम की आँखों में देखा उसका दिल भारी था वो उस ब्रामण के संताप को अनुभाव कर रहा था वो जानता था कि प्रभुराम ठीक वैसी प्रतिक्रिया करते जैसी वासुदेव ने की महान सूरिवन्शी अप्राधियों को उचित दंड प्रक्रिया के नुसार विचार करने के उपरां थी दंडित करने का पक्ष लेते लेकिन वो ये भी जानता था कि यदि किसी ने उसके अपने परिवार के साथ ऐसा करने की हिम्मत की होती तो वो उनके पूरे संसार को भस्म कर देता नहीं तुमने कुछ भी गलत नहीं किया तुमने जो किया वो न्याय था परशुराम ने गहरी स्वास छोड़ी और उसके आसुआ का वेग तूट पड़ा जो मैंने किया था वो न्याय था शिव ने परशुराम के कंधे को सहारा दिया हुआ था परशुराम अपने हाथों से अपना मूँ ढखे हुए था वो सिसक सिसक कर रो रहा था बहुत देर के बाद अंतता उसने अपने सिर हलके से हिलाया और उपर के और देखा इसके बाद ब्रंगा राजा ने च्छत्रियों के अनेक दलों को मुझे बंदी बनाने के लिए भेजा वे मुझे अपने पसंदीदा जागिरदारों को मारने के अपरात के लिए दंड देना चाहते थे उन्होंने एकिस बार मुझे पकड़ने के लिए इस दलो को भेजा और एकिस बार मैंने उन्हें पराजित किया उसके बाद वे रुख गए लेकिन तुमने ब्रंगाओं से अकेले युदे कैसे किया वीर भदर ने पूछा मैं अकेला नहीं था कुछ देवदूतों को ये पता था कि मैं किस अन्याय से गुजरा था उन्होंने मुझे इस स्वर्ग में पहुचा दिया उन्होंने मुझे कुछ दुर्भागिशाली बहिश्क्रत दस्यों से मिला दिया जो यहां पहले से ही रहते थे मैंने अपनी सेना का निर्मार किया उन्होंने मुझे आशधी दी ताकि मैं अस्वच्छ पानी और भोजन के बावजूद तब तक जीवित रह सकूँ जब तक कि मैं अपने लोगों को जंगल में इस्थापित ना कर लू उन्होंने मुझे लड़ाई करने के लिए हतियार उपलब्द कराए और बिना मुझे से कोई आशा किये उन्होंने ये सब किया ब्रंग रिदाई से युद्ध को समाप्त कर दिया गया क्योंकि अंतता उन्होंने ब्रंगा राजा को धमकी दी और चंदर केतु उन्हें इंकार नहीं कर सकते थे वे हम में से सबसे अच्छे लोग हैं ऐसे देदूद जो उत्पीड़तों के लिए संघर्ष करते हैं शिव ने तेवरी चणहाई कौन? नागा लोग परशुराम ने उत्तर दिया क्या? जी हाँ प्रभू इसी कारण आप उनकी खोज कर रहे हैं न? कि यदि आपको बुराई का पता करना है तो आपको अच्छाई से मित्रता करनी पड़ेगी है ना प्रभू? ये तुम कैसी बाते कर रहे हो? वे किसी भी निर्दोश की हत्या नहीं करते अपने प्रती हुए अन्यायों का सामना करते हुए भी वे न्याय के लिए संघर्ष करते हैं जहां भी और जैसे भी संभव हो वे उत्पीर्टों की सहायता करते हैं वे सच में ही हम सब में स्रेष्ट हैं शिव ने बिना कुछ बोले पूरी तरह से विचलित होकर परशुराम को गहरी दरश्टी से देखा आप उनके रहस्य को जानना चाहते हैं है ना? परशुराम ने पूछा क्या रहस्या? मैं नहीं जानता लेकिन मैंने सुना है कि नागाओं का रहस्य बुराई से गहरा संबंध रखता है क्या ये वही कारण नहीं है जिसके लिए आप उनके खोज कर रहे हैं? शिव ने उत्तर नहीं दिया वो छितिच की ओर देख रहा था और गहरी सोच में डूग गया था उस बबबर शेर के जुंड के साथ हुए संघर्ष को दो सपता हो चुके थे सभी घायल सनिक स्वस्थ होने लगे थे लेकिन गणेश के पैर का घाओ अभी पूरी तरह से भरा नहीं था सती इच्छावड गाओं की परिधी में भविश में होने वाले पश्वों के हमले से बचाओ के लिए बनाय जा रहे बाड़े के निर्मार का परिविक्षन कर रही थी वो शिविर में वापस आई तो उसने देखा कि काली गणेश के घाओं की पट्टी को बदल रही थी काली और गणेश दोनों ही संभवतेया सती की उसके स्वरूप की सुईकरती से प्रोसाहित होकर पिछले दो सब्टा से मुखवटा नहीं पहने रहे थे हाला कि चंदरवंशी सैनिक अभी भी उनसे दृष्टी मिलाने से घपराते थे काली ने नीम की पट्टी बांद कर अपना काम समाप्त कर दिया उसने गणेश की सिर पर थपकी दी और जलती हुई आग की और बढ़ गई सती उसका अर्थ समझ कर मुस्कराई वो कावस की और मुड़ी और उसको काम को चालू रखने का अदेश दिया उसके बाद वो काली के पास गई घाओ कैसा है? एक सप्ता और लगेगा दिदी पिछली सप्ता से घाओ का भरना कम हो गया है सती ने आप प्रसनता से मुझ बिचकाया बेचारे बच्चे ने बहुत रख्त बहाया है चिंता मत करो दिदी काली ने कहा वो बहुत ही ताकतवर है वो बहुत जल्दी ही ठीक हो जाएगा सती मुस्कुराई काली ने पट्टी को आग में फेक दिया जो लेप पट्टी पर लगा था उसने बहुत संक्रमन सोख लिया था इसलिए जलते हुए नीली पड़ गई सती ने काली के ओर देखा और एक गहरी स्वास लेते हुए पूछा कि जब से वें मिले थे तो वो परेशान लग रही थी क्यों काली ने तेवरी चड़ा ली तुम लोग अच्छे लोग हो मैंने देखा है कि तुम कैसे गणेश और अपने आदमियों की देख भाल करती हो कठोर लेकिन पक्षपात रहित तो फिर तुम लोगों ने ऐसे भयाना कारी क्यों किये काली ने अपनी स्वास कुछ छड़ के लिए रोकी उसने आकाश के उपर की ओर देखा और फिर अपना सिरह लाया एक बार फिर से सोचो दीदी हमने कुछ भी गलत नहीं किया है काली हो सकता है कि तुमने और गड़ेश ने निजी रूप से कुछ गलत ना किया हो लेकिन तुम्हारे लोगों ने गंभीर अपराद किया है उन्होंने निर्दोशों की जाने ली है मेरे लोग मेरे आदेश के अनुसार काम करते हैं दीदी यदि तुम उन लोगों को दोश देती हो तो मुझे भी निरपराद नहीं बता सकती एक बार फिर सोचो किसी भी हमले में कोई भी निर्दोश नहीं मारा गया है मुझे छमा करना काली लेकिन ये सत्य नहीं है तुम लोगों ने निहत्थों पर भी आकरमण किये हैं मैं बहुत लंबे समय से ये सोच रही हूँ मैं इस बात को मानती हूँ कि नागाओं के साथ पक्षपात पूर्ण वेभार हुआ है जिस प्रकार से मेलुहा एक नागा शिचु के साथ वेभार करता है वो अन्याय पूर्ण है लेकिन इसका ये अर्थ नहीं कि प्रतेक मेलुहा वासे जिसने तुम्हारे साथ कोई अन्याय नहीं किया वो भी तुम्हारा शत्रू है दीदी क्या आपका मानना है कि हम लोग उन पर केवल इसलिए हमला करेंगे क्योंकि वे एक ऐसी वेवस्था के हिस्सा है जिसने हमें अपमानित और चोटिल किया है ये गलत है हमने किसी ऐसे वेक्ति पर हमला नहीं किया जिसने हमें सीधे तोर पर हान इनना पहुचाई हो नहीं तुमने किया है तुम लोगों ने मंदिरों पर आक्रमन किये है निर्दोशों की जाने ली है अवधनिये ब्रामन को भी तुम लोगों ने मारा है नहीं हमने प्रतेख हमले में मंदिर के ब्रामणों को छोड़कर सबको भागने का मौका दिया है सबको कोई निर्दोश नहीं मारा गया है कभी नहीं लेकिन तुमने मंदिर के ब्रामणों की हत्याई की है वे योद्या नहीं है वो निर्दोश है मैं असहमत हूँ, क्यों? क्योंकि वे सीधे तोर पर हमें हानी पहुचाते हैं क्या? कैसे? मंदिर के ब्रामणों ने तुम लोगों के साथ क्या गलत किया है? मैं बताती हूँ शिव के जहाजों का काफिला वैशाली पर रुका हुआ था जो गंगा नदी पर बसा ब्रंगा राज का एक सुन्दर पड़ोसी नगर था परशुराम से मिद्रता करके शिव को तीन सब्ता का समय बेच चुका था वैशाली में एक विशाल काई विश्रु मंदिर था जो विख्यात मत से देवता को समर्पित था परशुराम ने से वो मंदिर बहुत निकड़ था वहां राजा सहित विशाल जंसमूँ शिव के स्वागत के लिए खड़ा था लेकिन शिव ने निवेदन किया कि वे उनसे बाद में मिलेंगे वो सीधा मत से मंदिर की और बढ़ गया वो मंदिर सतर मीटर से कुछ ही अधी कूचा था जो वासुदेवों की रेडियो तरंगों को प्रसारीत करने के लिए पर्याप्त होता है वो मंदिर गंग आ के तड़ पर निर्मे था वे नहरे अलोकिक तरह से निर्मे थी जैसा शिव ने पहले कभी नहीं देखा था वो प्राचीन भारत का एक मानचीत प्रस्तुत कर रहा था जो उस समय का था जब समुद्र का इस तर काफी नीचे हुआ करता था ये श्री मनु की कथा का चित्रन करता था कि कैसे उन्होंने संगम तमिल के अपने लिवास से अपने अनुयायों को बाहर निकाला था वासुदेव से मिलने की अतिशीगरता के बावजूद शिव उन सुंदर द्रश्यों को देखकर आनन्दित हुआ बहुत देर के बाद उसने अपनी आखें हटाई और प्रमुक मंदिर की सीडियों पर चढ़ने लगा निलकंट के निवेदन के अनुसार भीड बाहर ही प्रतिक्षा करने लगी शिव ने मंदिर के एक दूर छोर पर गर्ब ग्रय को देखा वो बहुत बड़ा था आज तक उसने जितने भी मंदिर देखे थे वो उन सब मंदिरों से बड़ा था संभावतया अपने ईश्वर के अत्यधिक विशाल प्रतिमा को रखने के लिए ये आवश्यक था एक उचे चबूतरे पर प्रभूमत से विराजमान थे एक विशाल मत्स जिरों ने श्री मनु और उनके अनुचरों को संगम तमिल से एक सुरक्षत इस्थान पर पहुचने में सायता की थी मैदिक सब्विता के संस्थापक मनु ने अपने उत्रादिकारियों को इस पश्ट निर्देश दिया था कि प्रभूमत से को सदय और प्रथम विश्णु के रूप में समान दिया जाएगा और उसके बाद मन ही मन में सोचा वासुदेव क्या आप यहां है किसी ने भी उत्तर नहीं दिया उस मंदिर से भी कोई उसे देखने नहीं आया क्या यहां कोई वासुदेव नहीं है निश्टब्धता चाही रही क्या ये वासुदेव मंदिर नहीं है क्या मैं गलत स्थान पर आ गया हूँ शिव ने सिवाए मंदिर के प्रांगण में चलते हुए फवारे की धीमी खनेक्ती आवास के कुछ भी नहीं सुना लानत है शिव ने महसूस किया कि संभवतया उसने गल्दी कर दी थी वो मंदिर संभवतया वासुदेवों का इस्थल नहीं था उसकी सोच उ और स्पष्ट स्वर उसके सिर में गुंजा आपकी पत्नी बहुत बुद्धिमान है है महादेव किसी वेक्ति में ऐसी सुन्दरता और बुद्धिमत्ता का होना दुरलब है शिव ने इधर उधर अपने चारों और देखा वहां कोई नहीं था वो स्वर किसी अन्यमंदिर क वासुदेव का था उसने पहचान लिया था यह वो स्वर था जिसने काशी के वासुदेव को नागा और शदी देने के लिए आदेश दिया था क्या आप अगुआ हैं पंडी जी नहीं मित्र अगुआ तो आप हैं मैं तो मातर आपका अन्याई हूं और मैं वासुदेव को अपने साथ लाता हूँ, आप कहां है उजयन में, शांती बनी रही, आपका नाम क्या है पंडीजी, मेरा नाम गोपाल है, मैं वासुदेवों का प्रमुक मार्ग दर्शक हूँ, मैं उस प्रमुक कारे को करता हूँ, जो प्रभुराम ने हमें करने के लिए कहा था, आपके कर् क्या वशक्ता है पंडित जी जैसी आपकी इच्छा है महान निलकंट आप क्या बात करना चाहते हैं सती काली गणेश और ब्रंगा काशी के सैनिक काशी की ओर चल पड़े थे उनके बीच में होने वाले जोर जोर के वारतालाप ने जंगल की शांति को भंग कर दिया था विश नहीं प्रभू हम लोग बहुत अधिक शोर कर रहे हैं वो तो मैं शेश जंगल के बारे में बात कर रहा हूं जो अत्यधिक शांत है गणेश ने अपना सिर जुकाया विशिदम ने सही था किसी एक भी पक्षी या पशु का सुर सुनाई नहीं पड़ रहा था उसने अपने गुप से भर चुका था धीरे से आगे बढ़ा एक तूटे हुए तीर की डंडी उसके कंधे में धसी हुई थी जिसके कारण वो बबबर शेर लंगडा कर चल रहा था दो शेरनिया शांती से उसके पीछे चल रही थी अध्याय अठ्ठारा बुराई की भूमिका ये देश बहुत ब्रामक है गोपाल ने नम्रता से सोचा आप ऐसा क्यों कर रहे हैं मित्र नागा लोग इस पश्ट रूप से बुरे हैं है ना लगबख सभी लोग इसे सुईकार करते हैं उसके बाद भी नागाओं ने न्याय की रक्षा के लिए एक ऐसे वेक्ति की सहायता की जिसे तक मुझे पक्का विश्वास नहीं हो जाता ये एक अत्यंत ही बुद्धिमानी भरा निर्ण है तो क्या आप भी ऐसा सोचते हैं कि नागा लोग बुरे नहीं है इसका उत्तर मैं कैसे दे सकता हूं मित्र मेरे पास इस उत्तर को प्रात करने का विवेक नहीं है मैं को समाप्त कर दिया उसके बाद एक परिशान करने वाले विचार ने उसे घेर लिया कृपिया ये ना कहें कि नागा लोग भी नीलकंठी की पौरानी गाथा में विश्वास रखते हैं गोपाल को छण के लिए चुप रह गया शिव ने दुपार अपनी तेवरी जणा कर कह पंडी जी कृपिया मुझे उत्तर दे क्या नागा लोग नीलकंठी की पौरानी कथा में विश्वास करते हैं जो मुझे पता है हे महान महादेव उनमें से अधिकतर नीलकंठ में विश्वास नहीं रखते लेकिन क्या आप सोचते हैं ये उन्हें बुरा बना देता है लगभक सभी समुदायों से मिला और यदि कोई भी बुरा नहीं है तो बुराई ने अपना सिर नहीं उठाया है संभव है कि मेरी आवशक्ता ही नहीं है क्या आप निश्चित तोर पर कह सकते हैं कि केवल मानव ही बुरे हो सकते हैं मित्र कुछ लोगों की बुराई में आ स समझा नहीं जब बुराई इतनी बड़ी है तो क्या वो कुछ ही लोगों में संकेंद्रत रह सकती है शिव चुप्रहा प्रभु मनु ने कहा था कि लोग बुरे नहीं है सच्ची बुराई का अस्तित्व उनसे परे है वो लोगों को आकरशित करती है वो अपने शक्त्रों क के मध्य में गड़बड़ी उत्पन करती है लेकिन बुराई स्वयम में इतनी बड़ी है कि इसे कुछ लोगों तक ही सीमित नहीं किया जा सकता है शिव ने तेवरी चणाई आपके कहने से कुछ ऐसी अनुभूत ही हो रही है कि बुराई एक शक्ति है जो अच्छाई के समक करती है यह बहुत ही मनुरंजक विचार है नीलकंट कैसा उद्देश विद्वश का उद्देश ब्रह्मार्ण उसकी योजना क्यों बनाएगा चलिए इसे दूसरे प्रकार से देखते हैं क्या आप मानते हैं कि ब्रह्मार्ण में कुछ भी अन्यमित नहीं है और प्रतेक व बुराई क्यों अस्तित्में है उसे एक बार में सदैव के लिए क्यों नश्ट नहीं कर सकते जब वो नश्ट हुई प्रतीत होती है तब भी पुना प्रकट हो जाती है संभव है वो बहुत दिनों के बाद आए संभवतया किसी दूसरे रूप में आए किन्तों बुराई प प्रभु मनु का भी मानना था और महादेव की विवस्था को इसके संतुलन हेतु कारे करना है उसों देश के नियंतरण के लिए उचित समय पर उसी समीकरण से बुराई को बाहर निकालने के लिए आश्टरे चके शिव ने पूछा हां यही प्रभु मनु ने कहा था उनके कि बुराई के विनाशक को इसका अर्थ समझ में आएगा इसके संबंद में मेरी समझ यह है कि बुराई को पूर्दाहा नश्ट नहीं किया जा सकता और उसे पूर्दाहा नश्ट करना भी नहीं चाहिए उचित समय में इसे समीकरण से बाहर निकाल देने की आवशकता है उ इस्टो आप तो मुझ पर प्रश्णों की वहाचार कर रहे हैं गोपाल धीमे से हसा मुझे चामा करे मित्र हमारा कार आपको उन संकेतों के बारे में बताना है जो हम जानते है हम आपके निर्णे में हस्तक शेप नहीं कर सकते क्योंकि उसमें बुराई की जीत होने की संभा मैंने मनु के बारे में उन्हें ये कहते सुना है कि अच्छाई और बुराई एक ही सिक्के के दो पहलू है हाँ उन्होंने ऐसा अवश्य कहा था वे एक ही सिक्के के दो पहलू है उन्होंने इसके आगे इसकी व्याक्या नहीं की थी विचित्र इसका कोई अर्थ नहीं निकलत गोपाल मुस्कुराया ये सुनने में विचित्र आवश्य लगता है किन्तों मैं जानता हूं कि जब उचित समय होगा आप इसका सही अर्थ निकाल लेंगे शिव कुछ समय के लिए चुप रहा उसने मंदिर के स्तंभों के बाहर देखा वैशाली के लोग कुछ दूर बने मिकरन से बाहर निकाला था मैं जानता हूं कि असुर बुरे नहीं थे उन्होंने किस बुराई को नश्ट किया था आप उत्तर जानते हैं नहीं मैं नहीं जानता हाँ आप जानते हैं इसके संबंद में सोचे प्रभु निलकंट प्रभु रुद्र की चिरस्थाई विरासत क शिव चकित हो गया नागाओं के संबंद में हाँ निसंदे कृपकर बताएं ये सपष्ट है कि आप ये महसूस करते हैं कि आपका ध्यान नागाओं के और जान बूच कर खीचा गया है शायद आप मानते हैं कि बुराई का मार्ग उनके मद्य से ही गुजरता है हाँ ये दो का शिव उनके का अर्थ है कि नागा लोग वे हैं जो बुराई के हाथों सबसे अधिक पीरित हुए है संब्हव है शिव इसतंब से टिक गया उसने अपनी आखें बंद कर ली संब्हव है कि नागाओंगों का पक्षिभी सुना जाये संब्ह groundwater है कि अन्ये सभी लोगों ने उ वोपाल जानता था शिव किसके बारे में सोच रहे थे वो चुप रहा अतितिकव के निजी कक्षु में उनके सामने सती खड़ी थी उसके साथ ही काली और गणेश खड़े थे विसमित काशी नरेश नहीं जानते थे कि कैसी प्रतिक्रिया दी जाए उसी दिन प्राथा सती खिदलपती बना दिया गया ब्रंगा के पल्टन के साहस की भी सरहना की गई काशी के ब्रंगा वालों को तीन महीनों के लिए कर्मे छूट प्रदान कर दी गई थी किन्तु ये विशिच समस्य अतितिक विकले जटिल थी सती की बगल में खड़े दो नागाओं पर वो किस प अपराद मानेगी नागाओं के बारे में गहरा अंद्विश्वास था देवी हम इसकी अनुमती आपको कैसे दे सकते हैं अतितिक्व ने साउधानी पूरवक कहा काली अतितिक्व को घूर रही थी वो भी एक रानी थी किन्तु जो अपमान उसका किया जा रहा था उस पर व महरतियों को स्विकार करता है चाहे उसकी आस्टा कुछ भी हो चाहे उसकी आस्टा कुछ भी और देखा किन्तु देवी मेरी प्रजा महराज क्या आप अपने लोगों के पक्षपात का साथ देंगे या फिर उन्हें एक अच्छे मार्ग पर चलने का नेतर थु प्रदान करेंगे काशी नरेश अस्थिर लेकिन शान्त बैठा रहा कृपिया ये ना भूले महराज कि आज ये दिकाशी के सैनिक वापस आएं हैं और इच्छावण गाओं के लोग जीवित हैं तो वे एक काली गणेश और उसके सैनिकों की वीरता के कारण ही हम सभी लोग उन शेरों द्वारा मार डाले गए होते उन्होंने हमारी रक्षा की है क्या वे इसके बदले में सम्मान के पातर नहीं है अतित्यक उन्हें हिचकिचाते हुए सहमती में सिरह लाया उन्होंने अपनी नीजी कक्ष की खड़की से बाहर देखा पुर्वी महल का प्रतिवे में लिए दूर गंगा नदी उत्सा हीन प्रवाहित हो रही थी वहाँ उसकी प्यारी बहन माया किसी बंदी के समान एक निक्रिष्ट जीवन जी रही थी वे अपने लोगों में नागाओं के प्रती भहे को हटाना चाहते थे आज जब उनके सामने निलकंट की पत्नी अपने परिवार के साथ खड़ी थी तो उनको साहस मिला क्योंकि निलकंट को चुनोती देने की हिम्मत कौन करेगा सभी लोग जानते थे कि शिवने कैसे अनुचित विधानों की एक समूग को समाप्त कर दिया था तो इस प्रकार नागाओं के लिए भी ऐसा ही क्यों नहीं हो सकता राजा सती की और मुडे आपका परिवार रह सकता है देवी मेरा विश्वास है कि प्रभु निलकंट के लिए नियत किये गए काशी महल के हिस्से में वे आराम पूरवक रह सकेंगे मिरा विश्वास है कि ऐसा ही होगा मुस्कुराती हुई सती ने उत्तर दिया बहुत बहुत धन्यवाद महराज शिव जहाज के अगरभाग पर खड़ा था परवतेश्वर साथ था मैंने अगरणी जल्यान की गती को दोगुना कर दिया है प्रभू परवतेश्वर ने कहा शिव ने परवतेश्वर से आगरह किया कि उनके जल्यानों के समूव को शीघर ही काशी पहुचा दिया जाए उसे अपने परिवार से अलग रहते दो वर्ष बीच चुके थे ये एक लंबा समय था और वो उनसे मिलने के लिए बेचैन हो रहा था धने वाद सेनपती शिव मुस्कुराया परवतेश्वर सम्मान में जुगा और गंगा नदी को देखने के लिए पुनाह मुण गया शिव मुस्कुराते हुए बुला तो फिर आपका वैवाहिक जीवन कैसा है सेनपती परवतेश्वर ने एक चौड़ी मुस्कान के साथ शिव को देखा स्वर्ग परभू स्वर्ग पूर्टा स्वर्ग यद्यपी अत्यधिक प्रचंड स्वर्ग शिव मुस्कुराया शिव भी ठाःव का अनुसरांण करो वह आप से प्रेम करती है आप उसके साथ बहुत सुखी रहेंगे परवतेश्वर ने हिर्दे से सहमत होते हुए सिरहिलाया आनंदमई ने मुझे बताया कि उसने एक तेज चलने वाली नौका को समराड दिलीब के पास भेजा है ताकि आपके विवाह संसकार समबंधी जानकारी उन्हें दी जा सके शिव ने कहा जी हाँ उसने भेजा था परवतेश्वर ने कहा महराज हमारे स्वागत के लिए काशी पदार रहे हैं उन्होंने वचन दिया है कि काशी में हमारे आगमन के दस दिनों के भीतर ही एक भावे समारोह का आयोजन करेंगे ये तो बहुत ही आनंद दायक होगा जी प्रभू नंदी ने पूछा नंदी और भगीरत शिव के कख्ष में थे जब हम काशी पहुचे तो राजकुमार भगीरत के निकट रहना क्यों प्रभू भगीरत ने पूछा शिव ने अपना हाथ उपर उठाया मेरा विश्वास करें भगीरत ने अपनी आखे संकुचित की मेरे पिता काशी आ रहे हैं शिव ने सहमती में सिरे लाया मैं राजकुमार की परचाई बन कर रहूँगा प्रभू नंदी ने कहा जब तक मैं जीवित हूँ उन्हें कुछ नहीं होगा शिव ने उसकी ओर देखा तुमें भी कुछ नहीं होना चाहिए नंदी आप दोनों ही अपनी आखे खुली रखें और साधान रहें मेरे बेटे सती ने कार्तिक को अपनी बाहों में लेते हुए कहा कार्तिक मातर तीन वर्ष का था किन्तो सुमरस के प्रभाव के कारण वो छे वर्ष का प्रतीत हो रहा था वो चिलाया मा सती ने उसे अपनी बाहों में लेकर चारो और घुमा दिया मुझे तुम्हारी बहुत याद आई मुझे भी याद आई कार्तिक ने बहुत ही नम्रता से कहा वो अब भी आपरसन था कि उसकी मा उसे छोड़ कर चली गई थी मुझे शमा करना मुझे जाना ही पड़ा मेरे बच्चे किन्तो मुझे बहुत ही महात्पूर कारे करना था अगली बार मुझे भी अपने साथ ले चलना मैं प्रेतन करूंगी कार्तिक मुस्कुराया ऐसा लगा जैसे वो ये सुनकर मान गया था उसके बाद उसने अपनी लकड़ी की तलवार म्यान से बाहर निकाली मा इसे देखो सती ने तेउरी चड़ा ली ये क्या है जिस दिन आप मुझे छोड़ कर गई थी उसी दिन से मैंने सीखना प्रारंब कर दिया था कि युद कैसे करें यदि मैं एक अच्छा सैनिक होता तो आप मुझे भी साथ लेकर जाती न सती की मुस्कान खिल गई और उसने कार्तिक को उठा कर अपनी गोद में बिठा लिया तुम तो जनमजात सैनिक हो बेटे कार्तिक मुस्कुराया और अपनी मा से लिपड़ गया तुम्हें याद है ना कि तुम कैसे एक भाई के लिए पुछा करते थे कार्तिक कार्तिक ने जोर-जोर से सिरहिला कर कहा हाँ हाँ तो ऐसा है कि मुझे तुम्हारे लिए एक बहुत ही अद्बुत सा भाई मिल गया है एक बड़ा भाई जो सदैव तुम्हारा ध्यान रखेगा कार्तिक ने तेवरी चढ़ाली और दुआर की उर देखा उसने एक दैत्याकार व्यक्ति को कक्ष में प्रवेश करते देखा उसने एक साधारन धोती धारन की हुई थी और अंगवस्तरम उसके कंधे पर धीला लटका हुआ था उसका विशाल काय उदर प्रतेख श्वास के साथ धिरक रहा था किन्तो उसके मुख ने कार्टिक को विस्मित कर दिया मानो श्रीर पर एक हाथी का सिर रखा हुआ था गडेश खुल के मुस्कुराया उसका हरदय अनिश्चितता से धड़क रहा था कि कार्टिक उससे सुईकार करेगा या नहीं कैसे हो कार्टिक सामानतया निडर कार्टिक अपनी मा के पीछे चुप गया कार्टिक सती उसके बड़े भाई के और संकेत करते हो एक मुस्कुराई तुम अपने दादा को नमस्ते क्यों नहीं कहते वो बालक लगातार गडेश को घूरता जा रहा था क्या तुम मनुश्य हो हा मैं तुम्हारा भाई हूँ गडेश मुस्कुराया कार्टिक ने कुछ नहीं कहा किन्तो सती ने गडेश को बहुत अच्छी सीख दे रखी थी नागा ने अपना हाथ बाहर निकालकर कार्टिक का सबसे पसंदीदा फल रसीला आम उसे दिखाया बालक ततकाल ही प्रसंद हो गया और उस बे मौसम आम को देखकर चकित भी हुआ वो थोड़ा आगे बढ़ा क्या तुम्हें ये चाहिए कार्टिक गड़ेश ने पूछा कार्टिक ने अपनी लकड़ी की तलवार निकाल कर तियोरी चड़ाई तुम इसी देने के लिए मुझसे युद्ध तो नहीं करोगे न गड़ेश हस पड़ा नहीं नहीं कदाप ही नहीं किद्दू इसके बदले में तुम्हें मुझे गले लगाना होगा कार्टिक हिचका और उसने सती की ओर देखा सती ने सिर हिलाया और मुस्कुराई तुम इस पर विश्वास कर सकते हो कार्टिक धीरे से आगे बढ़ा और उसने आम छीन लिया गड़ेश ने अपने भाई को अपनी चाती से लगा लिया जो ततकाल ही अपने पसंदीदा फल को चूसने में व्यस्त हो गया उसने गड़ेश की ओर देखा और मुस्कुराया वो उसाम को खाते होए फुसफुसाया वाह धन्यवा दादा गड़ेश पुना मुस्कुराया और उसने कार्तिक के सिर को धीमे से थपकी दी अग्रणी जहाज दशाव शमेग घाट पर रुका जब जहाज से उतरने के लिए संक्री सिडियां लाई जा रही थी तो शिव की उतेजी तांखे सती को खोज रही थी वो अपने परिवार के साथ समराण दिलीप और राजा अथितिग्व को राजिसी वेदिका पर देख सकता था काशी की नागरिकों के जुंड के जुंड घाट पर एकत्र होते जा रहे थे किन्तु वो कहा है मैं उन्हें ढूण कर लाता हूं प्रभू भगीरत ने जहात से उतरते ही कहा उसके पीछे ही नंदी था जिपμέलीप प पुर्वक को राजा के महल में ले जाएं महल के मेरे पारिवारिक छेतर में उनके आराम की विवस्था करें जिपहां प्रभू भगीरत ने कहा और अपने पिता दिलीप और स्वधीप के समराट को अंदेखा करता हुआ वहां से निकल गया किन्तु नंदी समराट में परिवर्तन को देखर आश्यरे चकित था दिलीप कम से कम दस वर्ष युवा दिख रहे थे और उनका मुख अच्छे स्वास्त के कारण दीप्तमान हो रहा था भगीरत के और दौल कर चलने के पहले नंदी ने अपनी तेवरी चड़ाई शिव जहाज की सीड़ियों से उतरने लगा दिलीप ने शिव के और मुड़ने से पहले अपने पुत्र को जाते हुए देखा और अपना सिर हिलाया उसने नीचे जुक कर शिव के चरण सपर्ष किये आपका राजवश निरंतर यश प्राप्त करे महराज शिव ने सिर जुका कर दिलीप को नमस्ते किया इस बीज वीरभद्र कृतिका से मिला उसे अपनी बाहों में भर लिया अत्यदिक आहनंदित हुई कृतिका शर्मा गई उसने अपने पती की बाहों से छूटने का सफर प्रयास किया ये कहते हुए कि वे इस प्रकार का प्रेम प्रदर्षन ना करे अत्यदिक भी आगे बढ़े और उन्होंने शिव का आशिर्वात प्राप्त किया आपचारिकताओं को पूर्ण कर निलकंठ अपने परिवार के खोज में घुमे मेरा परिवार कहा है महराज बाबा शिव एक चौड़ी मुस्कान के साथ मुणा कार्टिक दोरता हुआ उसकी ओर आ रहा था उसने अपने पुत्र को अपनी बाहों में उठाते हुए कहा पवित्र जील की सौगंध आप तो बहुत बड़े हो गए हो कार्टिक मुझे आपकी बहुत याद आई अपने पिता से कसकर लिपटते हुए कार्टिक ने कहा मुझे भी तुम्हारी बहुत याद आई शिव ने कहा अपने पुत्र को देखने का आनंद उस समय आश्चर में बदल गया जब उसे मुँ में पानी ला देने वाले पके आम की सुगंध आई इस मौसम में आपको आम किस ने दिये ठीक उसी समय सती शिव के सामने प्रकट हुई मुस्कुराते हुए शिव ने अपने दाहिने हाथ में कार्टिक को थामा और बाएं हाथ से सती को अपने घेरे में ले लिया अत्यधिक निकट पूरी तरह से अंजान बनते हुए कि सहस्तरों लोग उन्हें घूर रहे थे मुझे तुम दोनों की बहुत याद आई और हमें आपकी भी बहुत याद आई सती ने अपना सिर पीछे कर अपने पती को देखते हुए कहा शिव ने उसे फिर अपने निकट खीच लिया उसकी आखे बंद थी वो अपने परिवार के इस परश का सुख ले रहा था और उसकी पत्नी और बेटा उसके कंधे पर अपने सिर रखे हुए थे चलो घर चलते हैं काशी के पवितर मार्ग से शिव की सवारी धीमे धीमे चल रही थी आयोध्या के समराट और काशी के राजा की सवारिया उनके पीछे थी जबकि वो दल जिसने शिव के साथ यात्रा की थी वो उन सब के पीछे चल रहा था धाई वर्षों के बाद अपने प्रभू की जलक पानी के लिए काशी के नागरिक गलियों में पंक्ति बद्ध थे रत पर सवार शिव लोगों का अभिवादन कर रहा था सती उनके बगल में थी और कार्ति गोध में था शिव और सती दोनों ने एक ही साथ कहा मुझे कुछ कहना है शिव हसने लगा तुम पहले बताओ नहीं नहीं आप पहले सती ने कहा मैं आगरह करता हूँ कि तुम पहले बताओ सती ने थूक निकला आपने नागाओ के संबध में क्या जानकारी प्राप्त के शिव वास्तों में देखा जाये तो बहुत ही आश्यरेजनक जानकारिया संभव है मैंने उनके बारे में गलत अनुमान लगाया था हमें उनके बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करने के आवशकता है संभव है कि वे सभी बुरे ना हो अन्य समुदायों के समान ही संभव है कि उनमें कुछ गलत था तो सम्मलित हो सती ने गहरी स्वास छोड़ी एक सर्प के समान जो तनाव उसके भीतर कुंडली मार कर बैठा था उससे थोड़ी राहत मिली क्या हुआ? अपनी पतनी को घूर कर देखते हुए शिव ने पूछा हम मैंने भी हाल ही में कुछ जाना है ऐसा कुछ जो बहुत ही आश्चेरे जनक है ऐसा कुछ जो मुझसे अब तक छुपाया गया था ये नागाओं के संबंद में है क्या? मुझे पता चला कि सदी को इतना घुवराते देखकर शिव चकित हुआ क्या बात है प्रिय? मुझे पता चला है कि मैं उनसे संबंदित हूँ क्या? हाँ ये कैसे हो सकता है? तुम्हारे पिता नागाओं से घृणा करते हैं ये घृणा से अधिक अपराद बोध हो सकता है अपराद बोध? मेरा जन्म अकेले नहीं हुआ था शिव ने तेवरी चड़ा ली मेरे साथ मेरी जुड़वा बहन का भी जन्म हुआ था मेरी एक बहन है शिव स्तब्द था कहा है वो? किसने उसका अपहराण किया? ये मेलूहा में कैसे हुआ? उसका अपहराण नहीं हुआ था सती फुस फुसाई उसे त्याग दिया गया था त्याग दिया गया था? शिव ने अपनी पतनी को देखा उसे प्रतिक्रिया देने के शब्द नहीं मिल पा रहे थे शिव ने सती का हाथ थाम लिया तुमने उसे कहां ढूंडा क्या वो ठीक है सती ने शिव के और देखा उसकी आखें नम थी मैंने उसे नहीं ढूंडा बलकि उसने मुझे ढूंडा उसने मेरी जान बजाई शिव मुस्कुराया नागाओ की एक और वीर और देयरुता के बारे में सुनकर वो आश्चरे चेकित नहीं हुआ उसका नाम क्या है काली, रानी काली रानी? हाँ वो नागाओ की रानी है शिव के आँखे आश्चरे से फटी की फटी रहे गई हो सकता है वो काली ही हो जो ब्रहस्पती के हत्यारे को ढोड़ने में उसकी सहायता कर सकती है संभावे इसी कारण भागे ने इन दोनों को मिलाने के शड़ियंत रचा होगा वो कहा है? यही काशी में हमारे महल के बाहर आपसे मिलने के प्रतिक्षा कर रही है आपके सुईकार करने के प्रतिक्षा कर रही है शिव मुस्कुराया उसने सिर हिलाया और सती को अपने निकट खीच लिया वो तुम्हारा परिवार है इसी कारण वो मेरा भी परिवार है मेरे स्विकार करने का प्रश्न ही कहां उड़ता है शिव के कंधे पर अपने सिर को विश्राम देते हुए सती धीमे से मुस्कुराई किन्तु वो एक मातर नागा नहीं है जो आपकी स्विक्रती के लिए प्रितिक्षारत है शिव ने तेवरी चड़ा ली एक अन्य इससे भी दर्दनाक रहे से मुझसे छुपा कर रखा गया था सती ने कहा क्या नब्बे वर्श पहले मुझे बताया गया था कि मेरा प्रथम शिशु मृत पैदा हुआ था किसी बुथ सा शिव ने सिर हिलाया वो अच्छी तरह समझ रहा था कि सती का संकेत किस ओर था अता हुसने अपनी पत्नी का हाथ कसकर पकर लिया वो एक जूट था सती सुबकते हुए बोली वो वो जीवित है अभी भी जीवित है शिव का मुँ हैरानी से खुला रह गया तुम्हारे कहने का आर्थ है मेरा दूसरा पुत्र भी है सती ने शिव की ओर देखा उसकी आँखें मुस्कुरा रही थी पवित्र जील के नाम पर मेरा दूसरा पुत्र भी है सती ने सहमती में सिर हिलाया वो शिव के आनंद को देखकर प्रसंद थी भद्र तेजी से चलाओ, मेरा पुत्र मेरी प्रतिक्षा कर रहा है अध्याय उन्निस नील कंठ का क्रोध शिव की सवारी अथिथिग्व के महल के द्वार पर तेजी से मुड़ी जैसे ही सवारी केंद्री उद्यान का चक्कर काट कर द्वार के निकट रुकी तो शिव ने ततपर कार्ति को अपनी बाहों में उठा लिया और द्वार के निकट पहुँच गया यहां उसने कार्ति को नीचे उतारा, उसका हाथ पकड़ा और तेजी से अंदर की और जाने लगा सती उसके पीछे थी जैसे ही उसने काली को देखा तो वो मार्ग में ही रुक गया स्वगत के लिए काली पूजा की थाल पकड़े सामने खड़ी थी अरे ये क्या शिव के सामने सती का प्रतिरोप खड़ी थी उसके आँखे, मुख, उसका आकार सब कुछ सती के समान ही था मात्र उसके शरीर का रंग काला था जबकि सती का गे हुआ सती अपने बालों को अच्छी तरह से जूड़े में बांध लिया करती थी जबकि उसे भिन काली के बाल खुले हुए थे वो इस्तरी राजिस्ती वस्त्र और आभूशर पहने हुए थी एक दूधिया शोयत एवं लाल रंग का अंगवस्त्रम उसके पूरे बदन को ढखे हुए था उसके बाद उसने उसके कंधे पर दो अत्रिक्त हाथ देखे घबराई हुई काली शिव को अनिश्चित होकर घूर रही थी उसे तब आश्रे हुआ जब शिव आगे बढ़ा और उसे नम्रता से इस प्रकार गले लगा लिया कि पूजा की थाली को कुछ नहो तुमसे मिलकर अत्यधिक प्रसनता होई शिव ने चौड़ी मुस्कान के साथ कहा काली हलके से मुस्कुराई वो शिव के इस गर्मजोशी भरी मुद्रा से स्तब्द थी और उसे बोलने के लिए शब्द नहीं सूज रहे थे शिव ने पूजा की थाली के और संकेत करते हुए कहा स्वागत है तु ये थाली तुम्हें शायद मेरे मुख के चारो और छे या साथ बार घुमानी होगी काली हस पड़ी मुझे शमा करें बस मैं थोड़ी घबराई हुई थी घबरानी की कोई बात नहीं है शिव ने अपने दात निपोरते हुए कहा बस थाली को चारो और घुमाओ फूल को मेरे उपर फेको और एक बात का ध्यान रखो कि दीपक नीचे नहीं गिरे आग की जलन बहुत पीड़ा देती है काली और खिलखिला कर हास पड़ी और उसने शिव की ललाट पर लाल तिलक लगाते हुए अनुष्ठान को संपन्न किया और अब शिव ने कहा मेरा दूसरा पुत्र कहा है काली एक और हो गई शिव ने गणेश को दूर आतितिकों के मुखे महल की और जाने वाली उपर की सीड़ी पर खड़े देखा वो मेरे दादा है कार्तिक ने प्रसन होकर पिता की और देखते हुए कहा शिव कार्तिक को देकर मुस्कुराया चलो चल कर मिलते हैं गणेश लाल धोती और श्वेत अंगवस्तरम पहने हुए महल में अपनी मा के कक्षी के द्वार के पास लगभग पहरेदार की भाती खड़ा था जैसे ही शिव उसके पास पहुचा तो गणेश अपने पिता के चरण असपरश करने के लिए जुका शिव ने गणेश के सिर को धीमे से चुआ और उसके कंधों को पकड़ कर अपनी और खींचते हुए आशिरवाद दिया जैसे ही उसने बादाम के आकार वाली उसकी आँखों को देखा तो वो चुप हो गया उसके हाँद गणेश के कंधे पर जम गए और आखे संकुचित थी गणेश ने अपने भागे को कोसा और अपनी आखे बंद कर ली वो जानता था कि उसे पहचान लिया गया था शिव के आँखे गणेश के मुख पर गड़ी हुई थी शिव को अंसुना कर दिया और गणेश को लगातार दबे हुए क्रोध के साथ घूरता रहा उसने अपनी थैली में हाट डाला मेरे पास कुछ है जो तुम्हारा है गणेश शांत बना रहा शिव को एक तक देखते हुए उसकी आँखे विशात पूर्ण थी उसे वो देखने के आवशकता नहीं थी जो शिव अपनी थैली से निकाल रहा था वो जानता था कि ये उसका वही बाजू बन था जो तूट गया था और मंदार परवत पर कहीं खो गया था उसके किनारे घीसे हुए थे और अगनी की लपटों ने उसे जुलसा दिया था उस पर कड़ाई किया हुआ ओम का प्रतीक अभी भी जियों का तेओं था किन्तु वो सामान ने ओम का प्रतीक नहीं था प्राचीन पवितर शब्द के प्रतीक की रशना सर्पों से की गई थी वो सर्प वाला उम था गड़ेश ने शान्ती पूर्वा को बाजुबंद शिव के हाथ से ले लिया सती ने अविश्वास पूर्ण आखों से शिव के और देखा शिव ये क्या हो रहा है शिव के आँखों से भैंकर क्रोध फूट रहा था शिव अपने पती के कंधे को चिंते थुकर स्पर्श करते हुए सती ने कहा शिव ने सती के हाथ को जटक दिया तुम्हारे पुत्र ने मेरे भाई की हत्या की है शिव गरजा सती इस तब्द थी उसे विश्वास नहीं हो रहा था शिव ने दुबारा कहा इस बार उसका स्वर कड़ा और भैंकर था तुम्हारे पुत्र ने ब्रहस्पती की हत्या की है काली उचल कर सामने आई किन्तु वो तो गणेश के संकेत के कारण नागाओं की रानी चुप हो गई नागा एक टक शिव के और देख रहा था वो कोई स्पष्टी करण नहीं दे रहा था वो निलकंट के निरने की प्रतिक्षा कर रहा था अपने दंड की शिव गणेश के बहुत निकट आया अत्यधिक निकट उसकी क्रोध से गर्म स्वास गडेश को जुलसा गई तुम मेरी पतनी के पुत्र हो ये एक मातर कारण है जो कि मैं तुम्हें प्रान दंड नहीं दे रहा गडेश ने अपनी द्रिष्टी नीचे कर ली उसके हाथ याचना में जुड़े हुए थे वो कुछ भी बोलने को तयार नहीं था मेरे घर से बाहर निकल जाओ शिव ने गर्जना की इस भूमी से बाहर निकल जाओ मुझे अपना मुख फिर कभी नहीं दिखाना अगली बार मैं इतना छमाशिल नहीं रहूँगा किन्तु शिव वो मेरा पुत्र है सती ने जाचना की उसने ब्रहसपती की हत्या की है शिव उसने ब्रहसपती की हत्या की है ये स्वर निर्णायक एवं पूर्ण ब्रहमान को सुनाई देने वाला था सती ने भावशूर ने दृष्टी से देखा उसके गाल पर आंसू जरजर बहते जा रहे थे शिव वो मेरा पुत्र है मैं उसके बिना नहीं रह सकती तो फिर मेरे बिना रहो सती भोचकी रह गई शिव ऐसा ना करे आप मुझसे ऐसे चैन के बारे में कैसे कह सकते हैं गणेश ने अंतता चुप्पी तोड़ी पिता जी मैं शिव ने बीच में ही गुसें में उसे टोक दिया मैं तुम्हारा पिता नहीं हूँ गणेश ने सम्मान में अपना सिर जुकाया उसने एक गहरी स्वासली और पुना कहा हे महान महादेव आप अपनी निस्पक्षिता के लिए जाने जाते हैं आप न्याय के लिए पहचाने जाते हैं अपराद मेरा है मेरे पाप के लिए मेरी माता को दंडे ना दे गणेश ने एक चाकू निकाल लिया ये वही चाकू था जो सती ने आयोध्या में उस पर फेका था मेरा जीवन समाप्त कर दे किन्तो मेरी माता को ऐसा शाप ना दे जो मृत्यू से भी अधिक दर्दनाक है वो आपके बिना जीवित नहीं रह सकती नहीं सती चिलाई उचल कर गड़ेश के सामने आ गई क्रपा करे शिव ये मेरा पुत्र है ये मेरा पुत्र है शिव का क्रोध बर्व की भादी जम चुका था ऐसा प्रतीत होता है कि तुमने चयान कर लिया है उसमें कार्ती को अपनी गोद में उठा लिया शिव सती ने अनुनाई किया क्रपा कर मत जाएं क्रपा करें शिव ने सती की और देखा उसकी आखे नम थी किन्तूस का स्वर निश्ठुर था मैं ऐसे स्विकार नहीं कर सकता सती ब्रहस्पती मेरे भाई के समान था शिव कार्ती को अपने साथ लेता हुआ सीड़ियों से नीचे उतर गया काशी के नागरे के स्थब्द थे शिव को सारा सत्य पता नहीं है तुमने उन्हें बताया क्यों नहीं छुब्द काली ने कहा अतितिक्व के महल में काली और गणेश सती के कक्ष में बैठे हुए थे लंबे समय बाद मिले अपने पुत्र के मुह और पती के प्रती भक्ती के मद्ध सती फंस गई थी वो शिव को मनाने ब्रंगाओ के भवन में गई जहां शिव ने आस्थाई निवास बना रखा था मैं नहीं बता सकता मैंने वचन दिया है मौसी गणेश ने उत्तर दिया शांत स्वर उसके भीतर दबे दुख को छिपा रहा था लेकिन नहीं मौसी यह आपके और मेरे मध ही रहेगा केवल एक ही इस्तिती है यह मंदार प्रवत पर आकरमन के रहसे को खोला जा सकता है मैं ऐसा होते निकट भविश्य में नहीं देख पा रहा हूँ लेकिन कम से कम अपनी मा को तो बता सकते हो वचन का सम्मान मा के समक्ष भी किया जाना चाहिए दीदी पीडा में है मैंने सोचा था कि तुम उनके लिए किसी भी सीमा तक जा सकते हो कुछ भी कर सकते हो मैं करूंगा वे मेरे बिना रह सकती हैं लेकिन महादेव के बिना नहीं वे मुझे इसलिए रोके हुए हैं क्योंकि वे अपराद बोध से ग्रसित हैं ये तुम क्या कह रहे हो तुम जा रहे हो हाँ अंगले दस दिनों में जब मेलुहा के सेनपती और चंदरवंशी राजकुमारी के विवाह का उत्सप समाप्त हो जाता है उसके बाद पिता जी घर वापस लोट सकते हैं तुम्हारी मा इसके अनुमती नहीं देगी इससे कोई अंतर नहीं पड़ता मैं चला जाओंगा मैं अपने माता पिता के वियोग का कारण नहीं बनूँगा महराज मेलुहा के प्रधान मंतरी कनखला ने कहा बिना अपचारी का मंतरण के स्वधीप के लिए आपका जाना उचित नहीं है ये नयाचार के विरुद्ध है क्या बकवास है दक्ष ने कहा मैं भारत का समराठों में कहीं भी जा सकता हूँ जहां मेरी इच्छा हो कनखला एक निष्ठावान प्रधान मंतरी थी किन्तु वो अपने समराठ को ऐसा कोई काम करते नहीं देखना चाहती थी जिससे समस्त सामराज को लज्जित होना पड़े किन्तु आयोध्य समझोतों की शर्त के अनुसार स्वधीप हमारी जागीर नहीं है अपनी भूमी पर उनका अधिकार है नयाचार कहता है कि हमें उनके अनुमती लेनी चाहिए वे इस अनुमती से इंकार नहीं कर सकते हैं आप उनके स्वामी हैं किन्तु ये एक आपचारिकता है जिसे पूंड करना चाहिए किसी ओप्चारिकता क्या वशक्ता नहीं है मैं एक पिता हूँ और अपनी पुत्री से मिलने जा रहा हूँ कनकला ने अपनी तेवरी चड़ा ले महराज आपके मातर एक पुत्री है हाँ हाँ मुझे पता है दक्ष ने अपना हाथ आहिंकार से लहरा कर कहा देखें मैं तीन सप्ता में प्रस्तान कर रहा हूँ आप एक संदेश वाहक को स्वधीप अनुमती हेतु भेज सकती है ठीक है महराज आयोध्या में अभी तक पक्षी संदेश वाहक की विवस्ता इस्थापित नहीं हुई है आप तो जानते ही हैं कि वे कितने अक्षम लोग है इस प्रकार यदि संदेश वाहक आज भी निकल पड़ता है तो वो तीन महीने में आयोध्या पहुचेगा तब तक आप स्वयम काशी पहुच जाएंगे दक्ष मुस्कुराया हाँ अवश्य में पहुच जाओंगा जाएं और जाकर मेरे प्रस्थान के वस्था करें कनकला ने लंबी सांस छोड़ी सिर जुका कर सम्मान किया और कक्षे से बाहर निकल गई स्वधीब के समराड दिलीप ने पुतरी आनंदमई और प्रवतेश्वर के विवाह के उसर पर अनेक उत्सवों को मनाने का निर्णे लिया था किन्तु महादेव और उनकी पत्नी के मन्द हुए विवाद ने माहौल को बिगार दिया था हालाकि अनुष्ठानों को रोका नहीं जा सकता था वो इश्वर का अनादर होता जबकि सभी प्रकार के आनंदोत्सों को कुछ समय के लिए टाल दिया गया था किन्तु प्रात्मिक देटाओं अगनी वाई उप्रिक्थवी वरोन सूर्य और सोन की पूजा को तैक आरेकरम के अनुसार ही किया जा रहा था असी घाट से थोडा दखशल की और परवितर मार्ग परस्थापित सूरी मंदिर में देटा सूरी की पूजा का आरोजन किया जा रहा था मंदिर के रास्ते में एक विशालकाई वेधिका के निरमाण किया जा रहा था शिव और सती अपने विशेश शेरासन पर बैठे हुए थे जो उनके लिए नियत किये गए थे वे दोनों ही एक दूसरे से दूरी बनाए बैठे हुए थे शिव सती की ओर देख नहीं रहा था क्रोध इस पश्ट रूप से उसके रूम रूम से जलक रहा था वो मातर पूजा के लिए आया था और पूजा समापत होते ही ब्रंगाओ के भवन में अपने रिवास को प्रस्थान कर जाने वाला था शिव के क्रोध से अब तक अन्भी की काशी के नागरिक अंदर ही अंदर परेशान थे किन्तु कार्तिक से अधिक नहीं वो अपने माता पिता से पुनहा एक साथ हो जाने के लिए लगतार अनुने विनय कर रहा था ये जानते हुए कि जब वो शिव और सती को एक साथ देखी गा तो वो इस बात पर अधिक बल देगा इसलिए शिव ने कर्तिका से कार्तिक को निकट के संकट मोचन मंदिर के उद्यान में ले जाने के लिए कहा था शिव के साथ ही उस वेदिका पर काली भगीरत दिलीप अथितिग्व और आयुर्वती के लिए सिंगासन लगे हुए थे परवतीश्वर और आनंदमई मंदिर की वेदिका पर थे जहां सूरी पंडित उन्हें सूरी दिवता के आशिरवात से अपने प्रेम को प्रतिश्चित करने में सहायता प्रदान कर रहा था असाहज इस्तिती से बचने के लिए गणेश ने बुद्धिमत्ता से पूजा का निमंतरा आस्विकार कर दिया था जिबकि समस्ते काशी पूजा इस्थल पर था गणेश संकट मोचन मंदिर में अकेला बैठा हुआ था सरप्रतम वो मंदिर से सटे हुए उस उद्यान में अपने भाई से मिलने गया वे दस दिनों से नहीं मिले थे वो कार्तिक के लिए एक थैली में पके आम भी लेकर गया था उसके साथ 30 मिनिट बिताने के बाद गणेश पुनह मंदिर में आ गया था उसने कार्तिक को कर्तिका के साथ 5 अंग्रक्षकों की निगरानी में छोड़ दिया था श्री राम के भक्त श्री हनुवान को ध्यान से देखती हुए गणेश शांती पुर्वख बैठा हुआ था हनुवान जी को संकट मोजन की सकारण कहा जाता है लोगों का मानना था कि वे अपने भक्त की संकट में सदया भी साहता करते हैं गणेश को लगा कि इस विकट स्थिती को सुलजाने में सुयम हनुवान जी को भी समस्या होगी वो अपनी माता के बिना जीवन की कलपना भी नहीं कर सकता था और साथ ही वो अपने माता पिता के विलगाओ के कारण भी नहीं बनना चाहता था उसने अगले दिन ही काशी छोड़ने का निर्णाय ले लिया किन्तु वो जानता था कि उसका शेश जीवन अभी अपनी माता के लिए तरस्ते हुए ही बीतेगा क्योंकि उसने अपनी माता की ममता का अनुभाव कर लिया था जब उसने उद्यान से कार्टिक का हुरदंग भरा को लाहाल सुना तो वो मस्कुराया आत्मा की वो उन्मुक थसी जो अपनी मा की ममता से पालित पोशित हो गड़ेश ने एक लंबी स्वास भरी वो जानता था कि ऐसी उन्मुक थसी उसके जीवन में कभी नहीं आने वाली उसने अपनी तलवार निकाल ली एक सपाट पत्तर खीचा और वो किया जो कोई छट्री अपने खाली समय में करता है अर्थात तलवार की धार को तेज करना अपने विचारों में गड़ेश इतना डूबा हुआ था कि उसे बहुत देर में इसका भान हुआ उद्यान में कुछ विचित्र हो रहा था उसने अपनी स्वास रोके और सुना और उसके बाद उसे बोध हुआ कारतिक कृतिका और उसके साथियों की हसी को क्या हो गया था गड़ेश तेजी से उट खड़ा हुआ उसने अपनी तलवार म्यान में रखी और उद्यान की और तेजी से बढ़ चला तब उसने सुना एक धीमी गुरहाट और उसके बाद एक कान फोड़ू गरजना जान लेवा आक्रमार निकट था शीर गड़ेश ने अपनी तलवार निकाले और दोड़ना प्रारम कर दिया एक आदमी लड़ खड़ाता हुआ उसकी ओर आ रहा था वो काशी का एक सैनिक था जिसकी बहाँ पर चीरा लग गया था वो इस पर श्रुप से पंजो का निशान था कितने हैं? गड़ेश इतनी जोर से बोला कि उस काशी के सैनिक को दूर से भी सुनाई पढ़ सकता था किन्तु काशी के उस सैनिक ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी वो इस तब्द सा लड़ खड़ाता हुआ आगे बढ़ता जा रहा था गड़ेश छण भर में ही उसके पास पहुँच गया उसने जोर से जंजगोरा और दुबारा पूछा कितने हैं? तीन सैनिक ने कहा महादेव को बुला लाओ सैनिक अभी भी इस तब दिख रहा था गड़ेश ने उसे जोर से दुबारा हिलाया महादेव को बुलाओ अभी इसी समय वो सैनिक सूरी मंदिर के और दौड़ने लगा और गड़ेश उद्यान के और मुड़ गया वो दूसरे दिशा में पहुँचा जहां एक सैनिक के तूटे हुए गाल को अपने जबडों के मद दबा कर उसका दम निकालने का प्रयातने कर रही थी जो पहले ही मर चुका था गड़ेश ने ततपरता से अपनी तलवार से उस पर वार किया जिससे रख्त तेजी से बहने लगा इसी बीच गड़ेश व्रतिका काशी के एक अन्य सैनिक और कार्तिक के पास पहुँच गया जो सुध्यान के मद में खड़े थे दूर कोने में दो सैनिकों के म्रत शरीर पड़े हुए थे उनकी इस सिद्य को देखते हुए कहा जा सकता था कि पहले दो सैनिक थे जो काल का ग्रास बने गड़ेश उशलकर कर्तिका के दिशा में हो गया वे लोग एक ओर से एक शेरनी और बबबड शेर द्वारा घेरे जा चुके थे भूमी देवी क्रपा करें ये लोग इच्छावर से ही हमारा पीछा करते आये हैं दूसरी और से उस शेरनी ने उनका रास्ता रोक रखा था जिसे गड़ेश के प्रहार ने घायल कर दिया था और जिसे कंदे से तेजी से रखत प्रभा हो रहा था कार्तिक ने अपनी लकड़ी की तलवार बाहर निकाल रखी थी और वो युद्ध करने के लिए तयार था गड़ेश जानता था कि ये कार्तिक की बचकानी बहादुरी थी जो वो बबबर शेर पर अपनी लकड़ी की तलवार मातर से हमला करने को तयार है वो अपने भाई के सामने खड़ा था कृतिका बगल में थी जबकि वो अकेला सैनिक दूसरी ओर था कोई रास्ता नहीं है अपनी तलवार निकाले हुए कृतिका ने कहा गडेश जानता था कि कृतिका एक प्रशिक्षित योद्धा नहीं है उसके मातरत्व काबोध उसे कार्तिक की सुरक्षा करने के लिए प्रेरित करेगा किन्दु संभवताया वो किसी भी शेर को मार सकने में समर्थ नहीं हो पाएगी दूसरी ओर खड़ा सैनिक काप रहा था वो भी उसकी सहायता करने की स्थिती में नहीं था गणेश ने सिर हिला कर घायल शेरनी को दिखाते हुए बोला जो लंगडाते हुए उसकी ओर आ रही थी वो अधिक समय तक संगर्श नहीं कर पाईगी मैंने उसकी मुखे नसकाड़ दी है इस मध बबर शेर उन्हें सामने की ओर से घेर रहा था और दोनों शेरनीया दोनों और से उन्हें घेर रही थी गणेश जानता था कि बस कुछी समय की बात थी वे उन पर हमला करने के तैयारी कर रहे थे पीछे हट जाएं गणेश फुस फुसाया धीरे धीरे उनके पीछे बरगत के पेड़ के मुखे तने में खोसा बना हुआ था गणेश ने कार्थी को उसमें डाल कर उन शेरों से उसे बचाने की यूजना बना ली थी हम अधिक देर तक जीवित नहीं रह सकेंगे कृतिका ने कहा मैं उन्हें भटकाने का प्रयास करती हूँ आप कार्थी को लेकर भाग जाए गणेश कृतिका के और नहीं मुड़ा बलकि वो बबबर शेर को लगातार घूर रहा था किंतु वीरभदर की पतनी के लिए उसका सम्मान और बढ़ गया था वे उसके छोटे भाई के लिए जान देने के लिए तयार थी ये संभव नहीं है गणेश ने कहा कार्थी को लेकर मैं अतनी तेज नहीं दोर सकता कि इनसे बचकल निकल जाओ दीवार भी उची है हमारी सहायता आने वाली है महादेवार हैं हमें मातर इन शेरों को कुछ समय तक रोके रखना है क्रितिका और उस सैनिक ने गणेश के कहे के अनुसार काम किया और धीरे धीरे पीछे के और खिसकने लगे कार्थी कुछ उनके पीछे था बबबर शेर और शेरनिया आगे बढ़ते चले आ रहे थे उनका सीधा सपार्ट आक्रमन अब कुछ भिखर सा गया था क्योंकि उनके सामने एक दैत्याकार आदमी रक्त रंजित तलवार लेकर खड़ा हो गया था कुछ ही देर बाद कार्थी को बरगत के तने में बने खोह में डाल दिया गया था और पेड़ों की जड़ों से उसे इस प्रकार घेर दिया गया था कि वह किसी भी प्रकार से आक्रमन करने के उदेश से बाहर की ओर ना निकल पाए वो सुरुक्षित था कम से कम तब तक जब तक वहां गणेश खड़ा था उन बिल्लियों ने आक्रमन कर दिया गणेश उस लंगडाती शेरनी को आगे बढ़ता देखकर आश्यर चकित था, कृतिका उस ओर से मैदान संभाले हुए थी, नीचे की ओर जुक कर रही है, गणेश चिल लाया, वो कृतिका की सहायता करने के लिए वहां से हट नहीं सकता था, च्योंकि बबबर शेर इस मद्य जगह देकर कार्थिक पर हमला कर सकता था, कृतिका जी जुकी रहें, वो घायल है, वो हावा में मूचा नहीं उचल सकती, कृतिका ने अपनी तलवार नीचे कर रखी थी, और उस घायल शेरनी को अपने तकाजाने के प्रतिक्षा कर रही थी, किन्तो उसे तब आश्यर हु पीचे की और धक्का दे दिया था, और उसके शरीर पर अपने पंजो से काट कर घाव बना दिया था, वो सेनी चिलाता हुआ, अपनी तलवार के दूरबल प्रहारों से उस शेरनी को दूर करने के प्रियास में प्रहार करता जारहा था, वो लगतार ही उसे काटती जा रही और अंतता शेरनी ने उस सैनी का गला दबा दिया कुछी छण के बाद वो मर चुका था बबर शेर गड़ेश के सामने इस्तिर बना हुआ उसके भागने के मारकों को रोके हुए था उस दूसरी शेरनी ने म्रत सैनी के शरीर को वहीं छोड़ दिया पुनह अपनी पुरानी स्थिती में आ चुकी थी गड़ेश ने धीमे से स्वास ली वो उन पशों के जुंड के शिकार करने की बुद्धिमत्ता की प्रिशंसा की अब इने नहीं रह सका जुक कर रहे गड़ेश ने कृतिका से कहा मैं इस बबबर शेर और शेरनी को इस और से रोकूंगा आपको मातर उस घायल शेरनी पर ध्यान के इंद्रित करना है मैं इन तीनों को एक साथ नहीं देख सकता ये पशों जुंड में शिकार करते हैं जो भी छण भर के लिए इन से ध्यान हटाएगा वो मारा जाएगा कृतिका ने सिर हिलाया और उस घायल शेरनी को देखने लगी जो मंथर गती से उसकी और बढ़ने लगी थी अपनी चोट के कारण उसका बहुत रक्त बह चुका था वो अपनी चाल में धीमी पड़ गई थी अचानक ही उसने कृतिका पर आक्रमन कर दिया निकट आशेरनी ने हवा में छलांग लगई उतनी ही उची छलांग जितना कि उसका घायल कंधा अनुमती देता था वो चलांग दुर्बल थी कृतिका नीचे जुग गई और उसने अपनी तलवार उंची कर ले शेरनी गिरते हुए उसकी तलवार का शिकार हो गई वो शेरनी कृतिका के उपर आगिरे और शेगरे अपने प्रान गवा बैठी गईश ने अपनी आँखों की किनारे से कृतिका को देखा मरकर गिरने से पहले उस शेरनी ने कृतिका के कंधे पर अपना प्राहार कर दिया था और उसके कंधे का एक हिस्सा काड़ दिया था कृतिका के कंधों से रक्त बह निकला वो उस शेरनी के मेर्श शरीर के नीचे गतिहीन हो चुकी थी उस शेरनी का मरत शरीर उसके ऊपर था जिसे हटाना कठिन था किंतू वो जीवित थी वो गड़ेश को देख सकती थी गड़ेश ने अपनी ढाल पीट से पीछे सरका ली उसने अपनी सोटी तलवार निकाल ली और उस बरगत के पेड़े के पास खड़ा रहा वो एक दोधारी तलवार थी जो शत्रु के शरीर में भूख कर कैची की तरह चलती थी ये एक भयाना खतियार था क्योंकि वो बार बार काड़ता चल गया था गणेश रुका रहा वो महादेव के आने के प्रतिक्षा में था बबबर शेर गणेश के दाईयोर गया शेरनी बाईयोर दोने के मध्य परियापत दूरी थी अता गणेश को दोनों पर नज़र रखने में कठिनाई हो रही थी दोनों पश्वों ने एक सुरक्षात्मा के स्थान इस्थापित करके आगे की दिशा में साथ साथ बढ़ने लगे शेरनी ने अचानक ही आकरमन कर दिया गणेश ने अपने बाईय हाथ को गुमाया लेकिन छोटी तलवार से इतनी पहुँच नहीं थी की शेरनी पर प्रहार हो सके इस आकरमन ने उसे बाईयोर देखने पर विवश कर दिया बबबर शेर ने इसका लाब उठाते हुए गणेश पर आकरमन कर दिया और उसके दाहीने पैर पर शक्तिशाली चोट मारी ठीक उसी जगा जहां पर इच्छावण में गणेश को चोट लगी थी गणेश दर्द से चिलना पड़ा और उसने दाहीने हाथ से अपनी तलवार हवा में लहरा कर बबबर शेर के जहरे पर प्रहार किया बबर शेर पीछे हट गया किन्तु इससे पहले वो गणेश की जांक से मास्क का टुकडा काट चुका था गणेश का रक्त बह रहा था वो बरगत के पेड़ पर जुपता हुआ पीछे हटा उसका नन्हा सबाई पीछे से चीक चिला रहा था वो शेयोर कर रहा था कि उसे भी बाहर निकाल कर शेयर से युद्ध करना है गणेश तस से मस तक ना हुआ और उन शेयरों ने पुना हामला कर दिया इस बार बबबर शेयर पहले आया बबबर शेयर धीमा हो गया और वो शेयरनी तेजी से आयी गणेश ने प्ली छोटी तलवार सीधे उसके कंदे में गढ़ा दी लेकिन इससे पहले उस शेयरनी ने गणेश के एक अंगो को काट खाया छोटी तलवार कंदे में पूरी धसी होने पर भी शेरनी गड़ेश के भाई हाथ में अपने दाद गड़ाने के बाद ही पीछे हटी गड़ेश जानता था कि अब बहुत देर तक टिक नहीं सकता उसका रख्त तेजी से बह रहा था वो इधर उधर गिरना नहीं चाहता था क्योंकि तब तक कार्तिक द्रिश्टी में आ जाता वो पीछे के और गिरा और उस पेड़ से टिक कर बैड़ गया उसने उस खोव को अपनी शरी से ढख लिया उसके भाई तक पहुँचने के लिए उन पशों को उसे मारना होगा रख्त के बहुत अधिक बह जाने के कारण गड़ेश की द्रिश्टी धुंदलाने लगी थी लेकिन फिर भी वो देख सकता था कि शेड़ने का घाउ गहरा था वो उससे अभी कुछ दूरी पर ही अपने घाउ से जूज रही थी अपनी चोट को चाटने का प्रयास कर रही थी और सीधा खड़ी होने में अक्शम हो रही थी उसके हिलने पर वो दो धारी तलवार कैंची के तरह कंधे की हड़ियों को काटती चली गई उसने देखा कि बबबर शेर दाई और से बढ़ता हुआ बहुत निकटा चुका था बबबर शेर ने उसे घेर लिया और अपने पंजे से उस पर जपटा मारा तब ही गड़ेश ने अपनी तलवार हवा में लहरा कर उस पर प्रहार किया बबबर शेर के पंजे ने गणेश का चेहरा चीर दिया इससे गणेश की लंबी नाप पर गहरा घाव हो गया ठीक उसी समय गणेश के प्रहार ने बबबर शेर की बाई आप को भेद डाला वो पशु पीड़ा में चिलाता हुआ पीछे हड़ गया लेकिन जो कार्तिक ने देखा था वो गणेश ने नहीं देखा था वो अपनी लकडी की तलवार से पहुँचने का प्यास कर रहा था लेकिन वो उतनी दूर तक नहीं पहुँच सकता था दादा उधर देखो शेरनी ने गणेश के इस ध्यान भंग होने का लाब उठाकर उसके निकट पहुचने में सपलता पाली थी उसने आगे की और जपटा मारा और गणेश के सीने को काट खाया गणेश ने अपनी तलवार से उसके चेहरे को घायल किया वो शेरनी भी पीड़ा से छट पटाती होई पीछे हटी लेकिन जाते जाते उसने गणेश के धड़ का मांच शीर कर बाहर निकाल दिया था नागा का हरदय जो शरीर के पोशड के लिए रक्त प्रवाहित करता था अब विर्थ में घावों से रक्त बाहर की और फेक रहा था गणेश जानता था कि उसका अंतर निकट है वो बहुत देर तक जीवित नहीं रह सकता और उसके बाद उसने युद्धी की तीवर गरजना सुनी हर हर महादे एक नर्म आरामदायक अंधिकार गणेश को अपनी और खीच रहा था उससे जागने के लिए संगर्श करना पड़ रहा था लगबग पचास भायानक सूरिवन्शी योद्धाउं ने उद्ध्यान में आकरमन कर दिया वे उन दो अत्यधिक बड़े शेरों पर कूट पड़े थे पहले से ही उन दुर्बल पश्वों के लिए कोई असर ना था और वे बहुत ही जल्द अपने प्राण से हाथ दो बैटे आँखों के सामने अंधेरा चाने के बावजूद गड़ेश को ऐसा लग रहा था कि उसने एक बहुत सुन्दर स्वरूप वाले को अपनी और दोड़ते हुए देखा जो एक रक्तरंजित तलवार लिये हुए था उसका गला चमकदार नीला था उस स्वरूप के पीछे एक कांसाई रंगे की एक स्त्री दोड़ती हुई आ रही थी जिससे वो बहुत कम देख पा रहा था एक योधा राजकुमारी जिसके ओपर उद्बबर शेर का रक्त छितरा हुआ था नागा मुस्कुराया ये सोचकर वो बहुत प्रसन था गडेश को लगा कि उसे पीडा का अनुभा होगा लेकिन ऐसा कुछ नहीं था उसने अपनी आखे खोली वो मुश्किल से आहुरती को देख पा रहा था उसने अपने छट पिछट शरीर पर एक दृष्ट डाली तोचा फटकर अलग हो गई थी शरीर के कई हिस्सों से मांस लाटक गया था शरीर पर जगा जगा रखते के ठक के जमें हुए थे हाथ की हड़ी बाहर निकल आई थी सीने में गहरा गड़ा बना हुआ था छाती की हड़िया तूट गई थी और बाहर से दिख रही थी फूमी देवी कृपा करें मेरे जीवी तरहने को कोई उसर नहीं गड़ेश अंधकार में फिर डूब गया उसके सीने में तीवर पेड़ा हुई उसने धीरे से अपनी आँखे खुली कठिनाई से संक्री सी दरार से आयूर्वदी को पट्टी बदलते देख सका वो पुना अनुभाव कर सकता था एक अच्छी बात है ना वो सो अपने जगत में पुना लोट गया हलके से ममता भरा इस पर्श फिर वो हाथ दूर चला गया नेन के गोते लगाते गड़ेश ने सिर हिलाया वो उस हाथ का इस पर्श पुना चाहता था वो हाथ अब उसके मुग को सहला रहा था उसे धीमे धीमे थपकी दे रहा था गड़ेश ने अपनी आँखे खूली नाम मातर को सती उस पर जुकी हुई थी उसकी आँखे सूजी हुई थी लाल मा किन्तु सती ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी संभवतया उसे गड़ेश की आवाज नहीं सुनाई पड़ी गड़ेश सती के पिछे खिड़की से बाहर देख सकता था बारिश हो रही थी मानसून मैं कितने समय तक हैचेत पड़ा रहा गड़ेश ने खिड़की के निकटी दिवार पर जुके हुए एक वेक्टी को देखा वो बहुती शक्तिशाली वेक्टी था जिसकी साथ भरार दया चंचल आखें भावशूने थी वो एक नीले गले वाला वेक्टी एक वेक्टी जो उसे गहरी दृष्टी से देख रहा था वो वेक्टी उसे जानने का प्रयास कर रहा था किसी इस्त्री का नहीं बल्कि किसी शक्तिशाली पुरुष का था उसने उस दयावान वैद्य को देखने के लिए अपनी आखें धीरे से घुमाई उसका धर सबल और मांसल था किन्तो उसका गाला वो बिल्कुल ही भिन्य था उससे दिव्य नीला प्रकाश प्रसफुटित हो रहा था गड़ेश भोचक का रह गया उसके मुह से एक निश्वास निकल गई और शदी लगाने वाले हाथ रुग गए गड़ेश महसूस कर सकता था कि एक जोड़ी आँखें उसे घूर रही थी और उसके बाद नीलकंट हुट है और उसक्ष से बाहर निकल गए करने वाली ध्रती की सोंधी सुगंद उसे बहुत पसंद थी साथ ही उसे पसंद था भारिश के गिरने का मदूर संगीत उसने अपने सिर को हलका सा बाई और गुमाया सती को जगाने के लिए इतना बहुत था वो ततकाल ही उसक्ष में एक छोर पर लगी अपनी श्या से वो अब बहुत अच्छी है सती ने कहा वो तुम्हारी तरह घायल नहीं हुई थी वास्तों में वो अयुराले से स्वस्थ होकर शीगरी चली गई थी मातर दो सपताह में ही कितने समय से तुम यहां कितने समय से हो गडेश ने उत्तर में अपना सिर हिलाया साथ दिन चितना अस्ता से कभी अंदर कभी बाहर बारिश मानसून लगभग समाप्त हो चुका है नमी ने जटिलता बढ़ा दी थी इसके कारण उपचार में देरी हुई थी गडेश ने गहरी स्वास ली वो ठक चुका था तुम सो जाओ सती ने कहा आयुरवती जी का कहना है कि अब तुम स पिशली बार से कुछ गंडे मैंने तुम्हारी माता को घर भेज दिया है उन्हें आराम किया शकता है गडेश ने सहमती में सिरह लाया आयुरवती ने तयार किये हो अलेप अपने हाथ में लिया अपना मूँ खोलो गडेश ने उस लेप की खराब गंध पर नाग बहुँ स भावी होनी की प्रिदिक्षा की उसके बाद उसने गणेश के सीने की पटी खोल दी उसका घाव नाटकी धंग से भर गया था हड्डियों पर मांस की नहीं पढ़ते आने लगी थी कुछ दिनों में तोचा साफ हो जाएगी सईयत स्वर में आयुरवती ने कहा मैं एक आउशदी का लेप लगाना प्रारंब किया तो गणेश ने अपनी सांसे रोग ली निश्चेता के बाउचूद भी आउशदी का लेप चुब रहा था आयुरवती ने शीगरता से लेप लगाया और नीम की पत्तियों की पट्टी से उस ततकाल ही बांद दिया आयुरवती आयुरवती ने अपनी तियोरी चढ़ा ले तुमने मेरे बारे में कहा सुना मैं इच्छा वड में भी गायल हो गया था और माने मुझे बताया कि आपने मुझे उनसे दोगुना गती से ठीक कर दिया होता उन्होंने मुझे कहा था कि आप विश्व की जब से अच्छी आयर्वती ने अपनी भौहें उपर की तुमारी जिहवा में जादू है वो किसी को भी मुस्कुराने पर विवश कर सकती है बिल्कुल नीलकंठी की दरह किंदू ये बड़े खेत की बात है कि तुमारा हर्दय निश्कलंक नहीं है गडेश मौन साधे रहा मैं ब्रहस्पती का बहुत सम्मान करती थी विना केवल एक अच्छे व्यक्ती थे बलकि वे ग्यान के स्रोध भी थे समय से पहले जब उनकी मृत्य हुई तो पूरा विश्व इससे पीडित हुआ है गडेश ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी उसकी संतप्त आखे वैदी की आँखों में गहरे देख रही थी अब मुझे वो भाजू देखने दो आयरुवती ने कहा उसने जटका देकर पट्टी को खोल दिया इतनी कडाई से कि वो चुब है किन्तो इतनी कोमलता से कि वो कोई गंभीर हानी ना पहुचा सके गडेश के मूँपर पीड़ा की शिकन तक नहीं आई दूसरे दिन गडेश उठा तो उसने अपनी मा और मौसी को उस कक्षे में फुस फुसाते हुए देखा मा मौसी गडेश फुस फुसाया दोनों ही बहने उसके और मुणकर मुस्कुराई क्या तुम्हें खाने या पीने के लिए कुछ चाहिए सती ने पूछा हा मा किन्तो क्या मैं आज टहलने के लिए बाहर जा सकता हूँ मैं पिछले साथ दिनों से सो रहा हूँ ये बहुत ही कष्ट धायक है काली मुस्कुराई मैं आयूरवती से बात करूँगी अभी लेटे रहो जब काली आयूरवती से बात करने के लिए बाहर निकल गई तो सती ने एक उर्सी खीचे और गडेश के निकट बैट गई मैं तुम्हारे ले पराठे लेकर आई हूँ सती ने गजदंत का एक छोटा सबकसा खोलते हुए कहा जो अपने साथ लेकर आई हुई थी गडेश का चहरा खिल उठा उसके मा के हाथ के बने हुए भरवा पराठे उसे बहुत पसंद थे लेकिन उसकी मुस्कुराहट उतनी ही तेजी से चले गई जितनी तेजी से वो आई थी क्योंकि उसे याद हो आया कि उसके सौतेली पिता शिव को भी वो बहुत पसंद थे आईरुवती ने गडेश के खाना खाने से पहले कुला करने के लिए जिस द्रवी को निर्धारित किया था उसे ढोरने के लिए सती उठी क्या पिता जी आपके महर में लोट आये है मा सती ने औशदियों की अलमारी के पास से गडेश को देखा अब तुम इन सब चीजों के बारे में चिंता मत करो उन्होंने आपसे बोलना शुरू किया या नहीं तुम्हें इसके बारे में चिंता करने के आशकता नहीं है सती ने गडेश की और आते हुए कहा नागा छट को गूर रहा था अब रात बोच से उसका हरदय चलनी हुआ जा रहा था उसने अपनी आखे संकुचित की हाँ वे आये थे सती ने उतर दिया शिव प्रती एक दिन तुम्हारा परिक्षार करते आते रहे हैं किन्तु मुझे नहीं लगता कि वे आज के बाद यहां आएंगे गड़ेश दुखी मन से मुस्कुराया और अपने होट काटने लगा सती ने उसकी सिर पर थपकी दी सही समय आने पर सब कुछ ठीग हो जाएगा काश में मंदार परवत पर होने वाली घटना का वारणन कर पाता कि वहां क्या हुआ था काश में बता पाता कि वह क्यों हुआ था मैं नहीं जानता कि वह मुझे छमा करेंगे या नहीं किन्तु कम से कम वह समझेंगे अवश्य काली ने मुझे थोड़ा बहुत बताया है मैं कुछ-कुछ समझ पा रही हूँ कि दुख बहस पती जी यहां तक कि मैं भी पूरी तरह से समझ नहीं पाई हूँ और शिव उनको अपने भाई के समान प्रेम करते थे हम उनसे इसे समझने की आशा भी कैसे कर सकते हैं गणेश ने सती को दुख भरी आँकों से देखा परम तो तुमने कार्ति के जीवन की रक्षा की है सती ने कहा तुमने मेरी रक्षा की है मैं जानती हूँ कि यह शिव के लिए बहुत बड़ी बात है उन्हें समय दो वे आवशे समझ जाएंगे गणेश मौन बना रहा इस पश्टूप से संशई दूसरे दिन आयरुवती के अनुमती से अथितिक्व के भवे महल के उध्यान में थोड़ी देर टहलने के रे गणेश अयुराले के कक्ष से बाहर निकला आया काली के गंधे पर सहारा लेकर गणेश धीरे धीरे टहल रहा था उसके दूसरे हाथ में एक डंडा था जिस पर उसने अपना लगभग सारा वजन डाल रखा था वो अकेले ही टहलना चाहता था कि दूकाली ने उसकी बात नहीं सुनी जब वे उध्यान में पहुचे तो उन्होंने लोहे के टकरानी की ध्वनी सुनी गणेश ने अपनी आखे से कोड़ी कोई अभ्यास कर रहा है बहुत ही कठीन अभ्यास कर रहा है काली मुस्कुराई वो जानती थी कि गणेश को एक योद्धा को अभ्यास करते देखना बहुत ही भाता था चलो चले नागारानी ने गणेश की सहायता करके उसे उद्यान के मद्य भाग में पहुचा दिया इस बीच गणेश उस अभ्यास की आ रही धोनी के आधार पर उसकी गुणवत्तवर टिपड़ी कर रहा था बहुत ही तेज गती ये सफात की तलवारे हैं जो अभ्यास के लिए नहीं होती है सधे हुए योधा है इसे द्वंदयुद कर सकते हैं काली गणेश को बाड़े वाले प्रवेश द्वार के उड़ ले गई जैसे हैं वो इस प्रांगर में प्रवेश्ट है तो गणेश हिचक कर रुख गया काली ने उस पर अपनी मजबूत पकड़ बना ली चिंता मत करो वो संकट में नहीं है कुछ दूरी पर कार्तिक प्रवतेश्वर के साथ एक भयंकर दंदयुद में भिड़ा हुआ था वो तीन वर्ष का बालग जो भले ही साथ वर्ष का दिखता था विशाल काय प्रवतेश्वर के सामने अत्यनती छोटा लग रहा था मेलुहा के सेनापती अपनी तलवार बहुत ही तेज और कड़ाई से लहरा रहे थे किंतो कार्तिक उससे बचने के लिए अपने छोटे आकार का उप्योग बहुत ही प्रभावी और ध्वनसात्मक रूप में कर रहा था वो नेचे जुका था कि प्रवतेश्वर को अपनी तलवार के साथ जुकने पर विवश होना पड़े वो एक ऐसी कुशल रणीती थी जो अत्यधिक दक्ष तलवार धारी की समच से भी परे थी कोई भी व्यक्ति बौने से संघर्ष करने में प्रसिक्षित नहीं किया जाता कार्तिक में तीवरिगती और सटीकता से तलवार को भोकने और लहराने की छमता थी उसने अपनी तलवार इस प्रकार से लहराई जो किसी भी व्यक्ति के लिए रोकना असंभव था कुछी पलों में कार्तिक तीन घातक प्रहार करने से रुका था जो मेलुहा के सेनापती के निशले धड़ पर लग सकते थी गणेश विसमे से मूँ बाय खड़ा था अप्योग नहीं करता वो अपने बाय हाथ से भी प्रहार करता है वो बालक कहता है कि आकरमण ही सबसे अच्छी सुरक्षा होती है गणेश ने सती का तेज स्वर सुना रुकें वो अपनी माता को देखने के लिए मुड़ा जो कोने में एक मूचे स्थान पर खड़ी हुई थी आपको बाधा पहुचाने के लिए शमा करें पित्रतुल्य सती ने परवतेश्वर से कहा कि तो संभवत देया कार्तिक अपने दादा से मिलने का अच्छुक हो परवतेश्वर ने गणेश की ओर देखा मेलूहा के सेनपती ने सती के बड़े पुत्र को सुविकार नहीं किया था उसने अपना सिर तक नहीं हिलाया और केवर पीछे हड़ गया कार्तिक गणेश को अपनी ओर धीरे धीरे आता देख मुस्कुराया कार्तिक में आये इस परिवर्तन को देख गणेश हैरान रह गया उसके आखों में किसी नन्य बालक से निर्दोश्ता अब नहीं रही उसमें द्रहता थी विशुद बिना मिलावट वाली लोह सी द्रहता तुम बहुत ही अच्छी लड़ाई करते हो भाई गणेश ने कहा मुझे नहीं पता था कार्तिक ने अपने भाई को कसकर गले लगा लिया उस आलिंगन से गणेश के घाव पीड़ा देने लगे किन्तु ना तो उसने सिसकारी भरी और नहीं पीछे हटा आप अब कभी भी युद्ध केले नहीं करेंगे दादा कभी नहीं गणेश मुस्कुराया और उसने अपने नने भाई को एक बार फिर अपने गले लगा लिया उसकी आखे नम थी नागा ने देखा कि सती और काली चुप थे उसने परवतेश्वर को देखने के लिए दरिश्टी घुमाई जो दौर की ओर थे परवतेश्वर ने अपनी मुठी को चाती पर मरा और नीचे की ओर जुका उसने मेलूहा के सैनिक नमस्ते को बूरा किया गणेश उस दिशा में मुड़ा जिधर परवतेश्वर देख रहे थे दौर पर शिव खड़े थे उन्होंने अपनी बाहें चाती पर मोर रखी थी उसका मुख भावहीन था उनके बाल हवा में लहरा रहे थे और उनके वस्तर हवा से फड़पड़ा रहे थे विगणेश को एक टक देख रहे थे गणेश अभी भी कार्टी को आलिंगन किये हुए था उसने जुक कर निलकंड के समान में नमस्ते किया जब वो सीधा हुआ तो शिव वहां नहीं थे वो इतना बुरा विक्ती भी नहीं हो सकता शिव वीरभदर ने गांजा के धुए को अंदर लेते हुए कहा शिव ने भावहीन मुख से देखा नंदी ने वीरभदर को अकस्मिक भाय से देखा किन्तु वीरभदर हट करता रहा हमें उसके बारे में कुछ भी नहीं पता है शिव मैंने परशुराम से बात की है वो गडेश ही था जिसने उससे अन्याय के विरुद युद करने में हर प्रकार से सहायता की थी ऐसा हुआ था कि जब ब्रंगाओं ने उस पर आकरमण किया तो परशुराम बहुत ही गंभी रुप से घायल हो गया था गडेश ही था जिसने उस घायल ब्राहमण को मधुमती के तटपर से बचाया था परशुराम की कहानी सुनने के बाद गडेश ने भी सोगंद ले थी कि उससे जो संबह हो पाएगा वो उसकी सहायता में करेगा शिव ने बिना कुछ कहे विर्भदर से चिलम लिया और गहरा कश लिया आप जानते हैं कि कृतिका ने क्या कहा कार्थिक की रक्षा करते हुए अपने प्राणों की लगभग बली देकर गडेश ने इस तरह से युद्ध किया था जैसे उस कार्थिक की रक्षा करने के लिए ही बनाया गया हो क्रथिका को चरित्र की अच्छी पहचान है वो कहती है गडेश के हरदे खरा सोना है दुआ छोड़ते हुए शिव चुपी साधे रहा मैंने रानी काली से सुना है विर्भदर ने कहना जाली रखा कि वो गडेश ही था जिसने उस नागा औशधी की व्यवास्था की थी जिसने जन्मे के समय कार्थिक की जान बचाई शिव ने उसकी राश्चर से देखा उसने अपनी आखे संकुचित की वो एक विजित रादमी है मुझे नहीं पता कि मैं उसे क्या समझू उसने मेरे पुत्र की जान बचाई है दो बार यदी मैं तुम्हारा विश्वास करूँ उसने मेरी पत्नी की भी इच्छावण में रक्षा की थी इन सब के लिए मुझे उससे लगाओ होना चाहिए किन्तु जब मैं उसे देखता हूँ तो मेरे कानों में ब्रहस्पती की गुहार गुंचती है और उसके बाद मैं बस उसका सिर काड़ देना चाहता हूँ विर्भदर ने शिव को अपरसनता से देखा निलखंठे ने अपना सिर हिलाया किन्तु मैं एक ऐसे विक्ति को जानता हूँ जिनसे मैं निश्ची तुरूप से उत्तर पाना चाहता हूँ विर्भदर ने अपने मित्र क्योर देखा वो उनकी सोच को पढ़ सकता था महराज से? हाँ, शिव ने कहा उनकी सहमती के बिना काली और गणिश को त्यागा नहीं गया होगा नंदी ने अपने महराज का पक्ष लिया किन्तु प्रभू समराट दक्ष के पास कोई विकल्प नहीं था वो एक कानून है, एक नागा शिशु मेलोहा में नहीं रह सकता तो फिर क्या ऐसा नहीं है कि नागा की इमा को भी समाच छोड़ना पड़ता है? और क्या किसी माँ को उसके बच्चे के बारे में सच नहीं बताना चाहिए? शिव ने पूछा विदियो का विशिश ट्रूप से चाये नहीं किया जा सकता नंदी मोग बना रहा समराट का सती के प्रती जो प्रेम है उस पर मुझे कोई संदेह नहीं शिव ने कहा किन्तु क्या उन्हें इस बात का अभास हुआ? कि पुत्र को दूर रखकर उन्होंने सती को कितना कश्ट पहुचाया? विर्भदर ने सहमती में सिर्ख लाया उन्होंने ये तथ्य उससे पूरे जीवन चुपा कर रखा उन्होंने उसकी जुड़वा बहन के सच को भी चुपा कर रखा मैं सदेव ही सोचता था कि उन्होंने जिस तरह कार्तिक के जन्म के समय उसके शरीर का परक्षन किया था वो बहुत विचितर था अब उसका आर्थ मुझे समझ में आ रहा है जिस प्रकार से उन्होंने वो कारे किया था उससे स्पष्ट पता चलता था कि उन्होंने एक अन्य नागा के जन्म के आशक की थी हम विर्भदर ने कहा मुझे एक और घ्रणासपत अर्मूती हो रही है कि कहानी यहीं समाप्त नहीं होती आपके कहने का क्या अर्थ है मेरा संदे है कि चंदरधोज की मृत्यू प्राकृतिक नहीं थी उनका पहला पती? हाँ यह मान लेना बहुत ही सरल है कि वे उस दिन डूब मरे जिस दिन गणेश का जन्म हुआ प्रभू नंदी ने हैरानी से कहा किन्तु यह सच नहीं हो सकता यह तो एक अपराद है कोई भी सूर्वेंशी साशक इतना नीचे नहीं गिर सकता मुझे पक्के तोर पर तो नहीं पता नंदी शिव ने कहा मुझे ऐसी अनुभूत ही हो रही है बस याद रखो कि कोई भी अच्छा या बुरा नहीं है वे या तो शक्तिशाली होते हैं या फिर दुर्बल शक्तिशाली वेक्ति अपनी नयतिक्ताव पर टिके रहते हैं चाहे कितनी ही परिक्षा हो या संकटाए दुर्बल वेक्ति अधिकतर समय इस बात का अनुभव भी नहीं करते हैं कि वे कितना नीचे गिर चुके हैं रंदी चुप रहा विर्भदर ने शिव की और देखा यदि आप जो सोच रहे हैं वो सच निकले तो मुझे कोई आश्रे नहीं होगा संभव है कि महराज ने सोचा की विसाती के लिए अच्छा कर रहे हैं पुस्तक के अध्याय पठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवार यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अल्विदा नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वर पठन करने वाले हैं वो शिव रचनत्रई की दूसरी पुस्तक नागाओं का रहस्य है जिसके रचनाकार हैं अमीश्त्रिपाठी और अनुवादक हैं विश्वजीत सपन 21 कहानी मैका का रहस्य इस बात को तीन महीने हो चुके थे जब गणेश ने कारतिक की रक्षा की यद्देपी वो अभी भी लगडा कर चल रहा था फिर भी वो जानता था कि पंचवटी लोटने का समय आ गया है लगभग एक महीने से वो पूर्टया सचेत था जब वो सोकर उड़ता तो उसे अपनी मा की पीड़ा यादा थी शिव एवं सती के मध्य आई ये दरार उसके लिए अस्य है थी जहां तक उसका अपना प्रशन था केवल एक ही मार्ग शेश था कि वो चला जाए कल हमें निकल जाना चाहिए मौसी गणेश ने कहा तुमने अपनी मा को बता दिया है काली ने पूछा मैं उनके लिए एक पत्र लिखकर रख दूँगा काली ने अपनी आखे संकुचित की वो मुझे जाने नहीं देंगी चाहे वो कितना भी आवश्यक क्यों न हो काली ने एक गहरी स्वास भरी तो इस प्रकर तुम उसे ऐसे ही भूल जाओगे गणेश दुखी होकर मुस्कुराया मुझे पिछले कुछ महीनों में उनका इतना लाण मिल चुका है कि वो मेरे लिए जीवन भर के लिए परियाप्त होगा मैं अपनी यादों पर जीवीत रह सकता हूँ किन्तु वो निलकंट के बिना नहीं रह सकती चिन्तिच शिव अतित्रिग्वा का स्वागत करने के लिए उठ खड़ा हुआ इससे पूर्व काशी नरेश ने ब्रंगाओं की बस्ती में कभी भी कदम नहीं रखा था वे स्रदैव ही निलकंट के लिए उस बस्ती के बाहर प्रतिक्षा करते थे क्या बात है महराज प्रभू मैंने अभी अभी ये संदेश प्राप्त किया है कि समराज दक्ष काशी पधारने वाले हैं शिव ने तियोरी चड़ाई ऐसी क्या वात हुई मैं नहीं समझ पा रहा यदि आपने आज संदेश पाया है तो मुझे पक्का विश्वास है कि समराज दो या तीन महीने से पहले यहां नहीं बहुत सकते नहीं प्रभू वे आज ही पहुच रहे हैं कुछी घंटों में मैंने उनके अग्रणी दल से ये संदेश प्राप्त किया है शिव ने अपनी भौव को उपर चड़ाया किन्तु कृपया सुनिश्चित करें कि वहां केवल आप ही हो मैं आपके किसी और सभासत के साथ उनका स्वागत नहीं करना चाहता ये आप आरंपरिक था अतितिग्व ने तेउरी चड़ाई किन्तु वे शिव की आसाधरान मांग पर प्रश्ण नहीं उठा सके वे उस आदेश का पालन करने के लिए वहां से निकल पड़े नंदी परवतेश्वर और भगीरत को भी संदेश दे दिया गया होगा शिव ने कहा कृपया उन्हें मेरी ओर से ये संदेश भिजवा दे कि वे राज सभा में ततकाल ना जाएं हम लोग महराज का अपचारिक स्वागत को समय बात करेंगे जैसी प्रवुकिया गया नंदी ने कहा और वहां से निकल गया वीरभदर ने शिव से फुसपुसा कर कहा आप सोचते हैं कि वे जानते हैं नहीं मैं उनके बारे में अगर कुछ जानता हूँ तो वो ये है कि यदि उन्हें पता होता कि काली और गणेश यहां है तो वे यहां नहीं आते वे यहां शीगरता में आये हैं बिना किसी सिष्टाचार संबंधी बातों का ध्यान रखे हुए ये कार ये एक पिता का है किसी समराट का नहीं वे संभवतेया सती और कार्तिक से मिलने को आतो रहें आप क्या करना चाहते हैं इसे जाने देंगे या सच को जान कर रहेंगे मैं उसे यूही नहीं जाने दूँगा यद्दे पि उसकी बात पर विश्वास करना आप मेरे लिए कठेन है मैं सज्जाना चाहता हूँ विर्भदर ने सहमती में सिरह लाया मैं सती के लिए ये आशा करता हूँ शिव ने कहा कि मेरा संद्ध है गलत सिद्ध हो काश वे कुछ ना जानते हो और जो भी हुआ है वो मैका के प्रशासकों ने कानून का पालन करते हुए किया था किन्तु आपको डर है कि आप सही है विर्भदर ने कहा हाँ और उस दिन वास्तों में क्या हुआ था उसके बारे में जानने के लिए आप अब क्या करना चाहेंगे उनका सामना करवाना होगा अचाना कि उनसे पूछना होगा ऐसा करने के लिए ये उची तौसर है विर्भदर ने तियोरी चड़ा ली मैकाली और गड़ेश को अचाना कि उनके सामने उपस्थित करवाने वाला हूँ शिव ने कहा उनका चहरा स्वयम ही सब कुछ बता देगा महराज यहां क्या कर रहे है परवतेश्वर ने पूछा किसी ने भी उनके यहां आगवन के बारे में मुझे इससे पहले नहीं बताया काशी ऐसा कैसे कर सकता है ये शिश्टाचार का उलंगन है कोई भी इस बात को नहीं जानता था सेना पती नंदी ने कहा यहां तक ही राजा अथितिकों को ये समाचार अभी अभी ही प्राप्त हुआ है मिलुहा ने इससे पहले कोई संदेश नहीं बीजा था परवतेश्वर हका भका रहे गया मिलुहा की कूटनीती की प्रक्रिया में ऐसी गल्ती उसने आज तक कभी नहीं सुनी थी भगीरत ने अपना कंधा उचका कर कहा सभी राजा एक जैसे ही होते हैं आचार वेभार एवं शिष्टाचार के आभाओं के बारे में अपने साशक के संबंद में इस प्रकार के वेंगो को परवतेश्वर ने अंसुना कर दिया उसने नंदी से कहा प्रभु नीलकंठ हमें शेराशन कक्ष में ना आने के लिए क्यों कह रहे हैं मैं नहीं बता सकता प्रभु नंदी ने कहा मैं मात्र उनके आदेश का पालन कर रहा हूँ परवतेश्वर ने सिरह लाया ठीक है हम लोग यहीं रुकेंगे जब तक कि प्रभु हमें नहीं बुलाते शिव को काली से मिलने के अनेक कारण हो सकते हैं किन्तु गणेश से क्यों क्या हो रहा है सती ने अपनी तेवरी चढ़ा कर पूछा वीर भदर पूरी तरह से भ्रहमित हो गया था काली के कक्ष में ना केवल गणेश उपस्तित था बलकि सती भी वहीं थी दक्ष के काशी में उपस्तित होने की इस्तिती में जिव द्वारा उन्हें बुलाए जाने की गोशना उसे करनी पड़ी। उनकी आस्थाई दूरी के बावजूद वो देख सकता था कि किस वश्तुने शिव को सती की और खीचा था। के मूठ पर था। हाँ जंगली अश्व भी मुझे जाने से नहीं रोक सकते। सती अपने पुत्र के और मुड़ी। वो इस प्रकार का टक्राव नहीं चाहता था। वो नहीं चाहता था कि सचुजागर हो जो उसकी मा को और अधिक चोड़ पहुचाने वाला हो। उसने अपना सिर हिलाया वो नहीं जाना चाहता था। काली ने आश्चर से कहा क्यों तुम किस बात से डर रहे हो। मैं ये नहीं चाहता मौसी। गणेश ने उत्तर दिया किन्तु मैं चाहती हो। सती ने कहा। तुमारी उपस्थिसी 90 वर्ष्टों से मुझसे चुपा कर रखी गई थी। किन्तु वे नियम थे मा, गडेश ने कहा। नहीं, नियम ये है कि एक नागा बालक मेलूहा में नहीं रह सकता। किसी मा से सच चुपाना, नियम का हिसा नहीं है। यदि मैं जानती तो मैं भी मेलूहा को छोड़ चुकी होती। यदि नियम तोडे भी गए हैं तो वो अतीद बन चुके हैं। करपा कर मा इसे भूल जाए। नहीं, मैं नहीं भूलूंगी, मैं नहीं भूल सकती। मैं जानना चाहती हूँ कि वह कितना जानते हैं और यदि वे जानते हैं तो उन्हों जूट क्यों कहा अपने नाम की रक्षा के लिए ताकि कोई उन्हें नागाओं के जनक के रूप में दोशी ना बता सके ताकि वे शासक बने रहें मा इस प्रकार हमारे हाथ कुछ नहीं आएगा गणेश ने कहा काली हसने लगी गणेश तिल मिलाते हुए उनकी ओर मुड़ा जब तुम पूरे भारत वर्ष में सती का सामना करने के लिए मारे मारे फिर रहे थे तब मैंने तुम से यही कहा था काली ने कहा और तुमने क्या कह था तुम उत्तर चाहते थे तुम यह जानना चाहते थे कि तुम्हारी मा के साथ तुम्हारा क्या संबंद्ध था और जब तक तुम्हें इसका उत्तर नहीं मिल जाता तुम्हें शांती नहीं मिलेगी तभी तुम्हारी मा अपने पिता से वैसी ही आशा क्यों नहीं कर सकती किन्तो ये पूर्टा नहीं है मौसी गणेश ने कहा ये मात्र टकराओ और पीडा है पूर्टा मात्र पूर्टा ही है मेरे बच्चे काली ने कहा पूर्टा कभी प्रसंदता देती है और कभी पीडा तुम्हारी मा को ऐसा करने का अधिकार है ये कहते हुए काली सती की ओर मुडी क्या तुम निश्चित हो कि तुम ये करना चाहती हो दीदी मुझे उत्तर चाहिए सती ने कहा वीर भदर ने थूक निगर लिया देवी शिव ने केवल रानी काली और गणेश के लिए ही कहा है आप के लिए नहीं मैं भी चल रही हूँ भदर सती ने कहा और आप भी इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि मुझे अवश्य जाना चाहिए वीर भदर ने नीचे की ओर देखा सती का कहना उचित था उन्हें वहां रहने का अधिकार था मा गणेश फुस फुस आया गणेश में जा रही हूँ सती ने द्रहता से कहा तुम चाहो तो आ सकते हो विकल्प तुम्हारा है किन्तु तुम मुझे रोक नहीं सकते लोकाधीश ने गहरी स्वास ली अपने अंगवस्तरम को अपने कंधे पर खीच कर ठीक किया और कहा हे वीर वीर भद्र हमें मार्ग दिखाए महराज आपको यहां अचानक देखना बहुत ही सुख़दास चर रहे है अथितिग्व ने भारत के समराट के सम्मान में जुपते हुए कहा दक्ष ने सिरह लाया जैसे ही वीराज सभा के उपकक्ष में प्रविष्ठ होए यह मेरा सामराज है अथितिग्व मेरे विचार से कभी कभी मुझे भी लोगों को हैरान करने का अफसर मिलना चाहिए अथितिग्व मुस्कुराए दक्ष के साथ उनके पतनी वीरिनी भी थी उनके पीछे प्रसिद अरिष्ठने में योधा माया श्रेनिक और विद्युनमाली ततपरता से चले आ रहे थे स्वधीप से परवतेश्वर की अनुपस्थिति के कारण माया श्रेनिक को आस्थाई तोर पर मेलूहा का सेनपती पदस्थ कर दिया गया था जब दक्ष मुक्ष शेरासन कक्ष में पहुँचे तो उन्हें बहुत आश्चरे हुआ क्योंकि वहां सामान तयह उपस्थित रहने वाले सभा के सदस्य एवं अन्य अधिकारी अनुपस्थित थे वहां मात्र शिव एवं नंदी थे नंदी ने तत्काल ही अपनी मुठी को सीने से लगाया और समराट की सम्मान में नीचे जुगा दक्ष नंदी पर मित्रता पून धंगजे मुस्कुराया शिव ने नमस्ति की मुद्रा में अपने हाथ जोड़े किंतु हो अपने शेरासन पर बैठा रहा काशी में आपका स्वागत है महराज दक्ष की मुस्कुराहट अद्रश्य हो गए वो समस्त भारत का समराट था वो सम्मान का पात्र था यहां तक कि यदि शिव नीलकंट भी थे तो भी शिष्टाचार की मांग थी कि उसे समराट के सम्मान में उठना चाहिए था इससे पूर्व शिव ने भी सदय ऐसा ही किया था यह अपमान जनक था आप कैसे हैं दामाज जी दक्ष ने अपने क्रोध को काबू में रखने का प्रयास करते हुए कहा मैं ठीक हूँ माहराज आप मेरी बगल में आकर क्यों नहीं बैटते दक्ष बैट गया अधितिक्व और वीरिनी भी बैट गये अधितिक्व की और मुड़कर दक्ष ने कहा ऐसे शोरगुल वाले नगर में ऐसा प्रतीत होता है कि आपकी राजसभा बहुत ही शांत रहती है अधितिक्व मुस्कुराया नहीं महराज ये तो बस मुझे बीच में ही टोकने के लिए छमा करें महराज दक्ष के और मुड़ने से पहले शिव ने अधितिक्व से कहा मैंने सोचा कि अपने बच्चों के साथ आपके भेट यदि नीजी हो तो अच्छा रहेगा वीडिनी ततकाल ही बोल पड़ी वे कहा है प्रभु नीलकंट ठीक उसी समय वीरभदर ने प्रवेश किया सती उसके पीछे थी मेरी बच्ची शिव की और से किये गए अपमान को भूलते हुए मुस्कुराते हुए दक्ष ने कहा तुम मेरे नाधि को अपने साथ क्यो नहीं लाई मैं लाई हूँ सती ने कहा गडेश ने कक्ष में प्रवेश किया उसके पीछे काली थी शिव दक्ष के मुक को लगतार घूर रहा था मिलुहा के समराट के आँखे पहचान की मुद्रा में अचानक ही बड़ी हो गए उनके जबड़े हैरानी में खुल गए वे जानते हैं उसके बाद दक्ष ने बड़ी मुश्किल से स्वयम को संभाला वे वहबीत हैं वे कि छुपा रहे हैं शिव ने विरिनी के भावों को भी देखा उनके मुक पर अत्यंत दुख था उनकी भावें जुड़ी हुई थी किन्तु उनके होड़ थोड़े तेड़े हो मुस्कुराने की कगार पर थे उनकी आखे नम थी वे भी जानती हैं और उनसे प्रेम करती है दक्ष अथितिकव की और मुड़ा और उस पर क्रोज से बिगर पड़ा आपने आतंकियों के साथ मितरता करने की हिम्मत कैसे की काशी नरेश वे आतंकी नहीं हैं सती ने कहा आतंकी निर्दोषय की हत्या करते हैं काली और गणेश ने ऐसा कभी नहीं किया कि अब सत्काशी नरेश के लिए बोलने लगी है आप妳ंसे बात मत करें पिताजी सत्यी ने कहा मुझसे बात करें इसलिए दक्ष ने मुझसे काली उर्गनेश क्यों संकेत क्रते हुए कहा तुम्हें उनसे क्या लेना देना है सब कुछ उनका स्थान मेरे साथ है उन्हें सदैव से ही मेरे साथ होना चाहिए था क्या अधम नागाओं का तो एक मात्र स्थान है नर्मदा के दक्षन में उन्हें सब तो सिंदू में आने के नुमती नहीं है मेरी बहन और मेरा पुत्र अधम नहीं निसन्देह वे मुझे से घृणाना करते हैं वे मुझे बदनाम करने के लिए कुछ भी कह सकते हैं मैं उनका सबसे बड़ा शत्रू हूँ मैं मेलूहा का साशक हूँ उन्हें नश्ट करने के लिए सोगंध लिये हुए हूँ काली ने अपनी तल्वार पकड़ ली मैं अभी इ पिशले जन्म के कर्मों का पच्चा ताप करो। तुमने इसे मेरे बारे में क्या क्या जूटी बाते कहीं है। उन्होंने मुझे एक शब्द भी नहीं बताया है पिता जी। सती ने कहा, किन्तु उनका अस्तित्व में होना आपके बारे में बहुत कुछ बता रहा है, वो मैं नहीं था, तुम्हारी मा के कारण ही वे अस्तित्व में हैं, उसके पूर्वजन के पापों ने ये परिणाम दिया है, उसके आने से पहले हमारी परिवार में कभी भी नागा को अस्तित्व नहीं रहा था सती का चेहरा उतर गया वह पहली बार देख रही थी कि उनके पिता कितना नीचे गिर सकते थे वीरिनी दक्ष को गूर रही थी उसकी आखों में क्रोध साफ जहलक रहा था यह पूर्व जन्म के संबंद में नहीं है पिता जी सती ने कहा यह इसी स्वास करोगी या फिर कुछ विक्रत पशू नहीं है वे मेरा परिवार है तुम इन लोगों को अपने परिवार बनाना चाहती हो वे लोग जिन्होंने तुमसे जूट बोला है जिन्होंने तुम्हें अपने पिता के विरुद्ध कर दिया है उन्होंने मुझसे कभी जूट आपने कहा है मैंने कुछ भी जूट नहीं कहा है आपने कहा था कि मेरा बच्चा मृत पैदा हुआ था दक्ष ने गहरी स्वास ली उसने च्छत की और देखा जैसे स्वयम पर नियंत्रल करने के लिए संगर्ष कर रहा हो उसके बाद सती की और देखा तुम समझती क क्यों नहीं हो तुम्हारे अच्छे के लिए ही मैंने तुमसे जूट कहा था क्या तुम जानती हो कि यदि तुम्हें एक नागा की माता घोशित कर दिया गया होता तो तुम्हारा जीवन कैसा हो गया होता मैं अपने पुत्र के साथ होती क्या भकवास है तुमने क्या किया ह होता पंच्वटी में अपना जीवन बिताया होता हां तुम मेरी पुत्री हो दक्ष चिल लाया मैंने तुम्हें सदय भई सबसे अधिक प्रेम किया है मैं तुम्हें पंच्वटी में दुख जहन लें के लिए कभी नहीं छोड़ता विकल्प चुनने का आउसर आपका नहीं पूरी तरह से कुरुद दक्ष शिव की और मुड़ा आप ही इसे कुछ समझाए प्रभु निलकंठ शिव के आँखे संकुचित थी वो जानना चाहता था कि उस धोके का जल कितना लंबा चौड़ा फैला हुआ था क्या आपने चंदन ध्वच की हत्या करवाई थी महराज दक्ष श्वेत पड़ गया उसके मुग पर भै की लकीरे खिचाई उसने तीवरता से सती को देखा और फिर शिव की और घुमा हे प्रभु इन्होंने ये भी किया है सती का सिर्च चक्रा रहा था वो इस तब्द थी काली और गणेश को बिलकुल आश्चरे नहीं हुआ दक आपने मेरी पुत्री को मेरे विरुद्ध दिया दक्ष चिल्लाया महार्शिव भ्रगु ने सची कहा था दुष्ट वासूदेव आपको नियंत्रित करते हैं शिव दक्ष को कि एक टक ऐसे देख रहा था जैसे उन्हें पहली बार देह रहा हो दक्ष उबल रहा था आप हैं कौन एक बरबर भूमी के एक बेवकूफ आदिवासी मैंने आपको नीलकंठ बनाया मैंने आपको शक्ति प्रदान की मैंने ये किया ताकि आप चंद्रवंशियों को मेलुहा के नियंतरर में लाने में सफल होंगे ताकि मैं भारत में शांती की स्थापना कर पाऊंग और आपने मेरी ही दी हुई शक्ति को मेरे विरुद्ध उप्योप करने का दुस्साहस किया शिव अभी निश्क्रिय बना रहा ताकि दक्ष और विश्व उगल सके मैंने आपको बनाया और मैं आपको नश्ट भी कर सकता हूँ दक्ष ने अपनी कटार निकाले और सामने के और उचला नंदी शिव के सामने उचल कर खड़ा हो गया दक्ष का प्रहार नंदी की ढाल पर लगकर बेकार चला गया उधर नंदी ने अपनी तलवार मात्र इसलिए नहीं निकाली क्योंकि उसका मेलूह का सैनिक प्रसिक्षन अपने समराठ पर तलवार निकालने से मना कर गया वह एक निश्ठावान मेलूहा वासी था जो अपनी जान देकर भी मेलूहा के राजा की रक्षा करता किन्तु वह हत्प्रव था वहर्दय की गहराई से शिव का भक्त था वह अपनी तलवार निलकंट के विरुदु कैसे निकाल सकता था शान्त हो जाएं शिव ने दुन माली ने भी अपनी तलवार म्यान में रख ली महराज शिव ने दक्ष को संबोधित किया दक्ष के आखे आसूँ से भीगी हुई सती पर टिकी हुई थी जिसने अपनी तलवार दक्ष के गले से कुछ इंच की दूरी पर ही साधी हुई थी उसके मुक पर पश्ट जल रहा था कि उसके साथ धोखा हुआ सती एक मात्र ऐसी थी जिसे दक्ष ने सच्मुची अपने प्राणों से अधिक प्रेम किया था सती शिव फुसफुसाया करपया नीचे कर लो वे इस योगी नहीं है सती की तलवार और निकट चली गई शिव धीमे से आगे बढ़ा सती सती शिव बढ़ा सती के हात चाप रहे थे इसका प्रोध उसे उनमादित कर रहा था। शिव ने उसके कंधे को धीमे से इस परष किया सती नीचे रख दो शिव के इस परष में सती को संकट से बापस खींच लिया। उसकी आंख्ये संकुझत थी। उसकी स्वास भारी थी, उसका शरीर तना हुआ था, दक्ष लगतार सती को घूर रहा था, मुझे शर्म आती है कि आपका रक्त मेरी धमनियों में बहता है, सती ने कहा, दक्ष के आँखों से आसू बह निकले, निकल जाएं, सती ने दाद पीशते हुए कहा, दक्ष जडवत चले जाएं यहां से, सती चीख पड़ी, सती के उस तीखे स्वर से वीरिनी को जटका सा लगा, उसके मुख पर पीड़ा और क्रोध का मिला जुला भाव उबरा, वो दक्ष के निकट गई, चलिए, दक्ष को जैसे लगवा मार गया हो, वो इस प्रकार की अनायाद घट्ट के बाहर ले गई, सती पूरी तरह से तूट कर बिखर चुके थी, उसने अपनी तलवार गिरा दी, आसुओं का वेक थम नहीं रहा था, गणेश उसकी ओर दोड़ा, किन्तु उसके गिरने से पहले शिव ने उसे थाम लिया था, सती बिलक बिलक कर रो रही थी, तब शिव उसे अपनी बाहों में उठा लिया, अध्याए 22, एक सिक्का दो पहलू, तो फिर तुम क्या सोच रहे हो, काली ने पूछा, गणेश और काली नागारानी के आवास में थे, उस नाटा के बाद शिव सती को उठा कर अथितिक्व के महल के अपने आवास में चला गया था, द कभी कभी तुम्हारा आत्मसेयम चिड़ पैदा करने वाला होता है, गणेश मुस्कुराया, वो वास्तों में एक चौड़ी मुस्कान थी, जो उसके एक कान से दूसरी कान तक फैली हुई थी, उसका बाहर निकला हुआ दात और बाहर निकलाया, तुम्हारा यही चेहरा मै एक सर देखना चाहती हूँ, काली ने कहा, वास्तों में तुम इसमें बहुत प्यारे लगते हो, गणेश पुना गंबीर हो गया, उसने भोजपत्र का एक चिठ्था उठाया, पंचवटी से एक संदेश था, यह नहीं होता तो मैं हस रहा होता मौसी, अब किया, काली ने त सुझलाहट को मैसूस कर सकता था, अंतिम समाधान बहुत निकट था, यह सफलता उनकी विज़य को पूर्ण कर देती, कि दो अब इसकी पूरी संभावना थी कि उन्होंने अब तक जो कुछ भी किया था, वो नश्ट हो जाएगा, क्या हम फिर से प्रेतन करें, काली ने नील कंट, गडेश ने आश्चर इसे पूछा, इतने कम मंत्राल में कितना कुछ बदल गया था, काली ने अपनी भोहों को उचा किया, आपने उनका नाम नहीं लिया, आपने नील कंट कहा, आप भी उस पौराणी गाथा में विश्वास करती हैं, काली मुस्कुराई, मैं पौराणी गाथाओं में विश्वास नहीं करती, ना कभी मैंने विश्वास किया और ना कभी करूंगी, लेकिन मैं उनमें विश्वास करती हूँ, मेरा जीवन कितना भिन होता, यदि भाग इने मुझे शिव जैसा जीवन साथी प्रदान किया होता, संभव है कि दीदी की लगता कि ऐसा यहां संभव है ना उन्हें स्वयां भी चलकर देखना चाहिए तुम उन्हें पंचवटी ले जाना चाहते हो क्यों नहीं गडेश ने पूछा क्या आप उन पर विश्वास करती हूं मैं उन पर आंख मूंद कर विश्वास करती हूं लेकिन अकेले नहीं कुछ अन्य लोग भी उनके साथ होंगे यदि हम उन लोगों को साथ में ले चलते हैं तो वे लोग जान जाएंगे कि पंचवटी कैसे पहुचा जा सकता है यह हमारी सुरक्षा के लिए घातक हो सकता है मेरे विचार से प्रवतेश्वर और भगीरत जैसे व्यक्ति विश्वा काली ने कहा गडेश ने अपनी तेवरी चड़ाई यदि आप उनके सभी अनुयाईयों पर संदेहे करती हैं तो परशुराम के बारे में आपका क्या विचार है वो पहले से ही मार्ग जानता है आप निलकंठ में उसकी भक्ति के बारे में भी जानती हैं तुम्हें याद है मैंने कहा था कि परशुराम को पंचवटी मत लाओ लेकिन तुमने मेरी एक न मानी तो फिर क्या करें मौसी हम लोग उन्हें ब्रंगाओं के ओर से ले चलेंगे वे पंचवटी पहुचने का मार्ग जान पाएंगे किन्तु वे मातर चंदरकेतु के अधिकार छेतर से ही वे कि परशुराम को भी कोई दूसरा मार्ग नहीं पता गरेश ने सहमती में सिरिलाया यह बहुत ही उत्तम विचार है प्रभु को धन्यवात कि मैंने अतिशीग्रता में ऐसा कोई काम नहीं किया जिसके लिए मुझे बाद में खेट करना पड़ता सती ने कहा शिव अपने कक् महाकाई गंगा प्रवाहित हो रही थे तुम्हारा क्रोध न्यायोचित थप्रिय है सती ने धीमे धीमे स्वास लेते हुए अपने पती के और देखा क्या आप क्रोधित नहीं है उन्होंने आपकी हत्या करने का प्रेपनी किया था शिव ने अपनी पत्नी के आँखों में डालते हुए अपने हाथ से उसका मुझे तुम्हारे साथ किये गए अन्याय पर क्रोध है ना कि मेरे साथ किये गए वैवहार पर किन्तो आपके उपर तलवार तान देने की विद्यूमाली की हिमत कैसे हुई सती फुस्पुसाई भगवान का शुक्र था कि गणेश सती रहसपती की मृत्य के कारण हुई थी शिव ने सती के मुक अपने दोनों हाथों में थामा और सीधा उसकी आँखों में जाका मैं चाहे जितना प्रयत्न कर लूं तुम्हारी आत्मा के किसी भी हिस्से से घ्रणा नहीं कर सकता सती ने गहरी स्वास छोड़ी आसों की नई ध पहरी देखा उसके बाद वीरभद्र की ओड़ेखा महराज अभी कहा है वेव मेलूहा के लिए रवाना हो चुके हैं श्रीमान वीरभद्र ने कहा परवतेश्वर ने अपना सिर्पकर लिया उसके समराट ने उसकी मात्रभू में मेलूहा का अनाधर किया था वह उस प्रवंटेश्वर के और मुस्कुराते हुए देखा इस घटिया प्रसंग से कम से कम कुछ तो अच्छा हुआ था मिलुव का राजसी जल्यान गंगा में उपरी धारा की दिशा में चल पड़ा था सूर्यवंशी नौसेना शिष्टाचार के अनुसार चार जल्यान घेरा बन मध्ये मनमुटाव शीग्र समाप्त हो जाएगा वह इच्छा कर रहा था कि अपने बुरे भाग्य की कारण उसे अपने देश के प्रती स्वामी भगती और ईश्वर के प्रती आस्था के मध्ये चैयन ना करना पड़े विद्दिन माली दक्षि के जल्यान का सुरक्षा प् दक्ष की एक ख्रिकी से गंगा के जल्का जल्यान पर हिलोरे मारना देख रही थी उसे आभास था कि अब उसने अपनी सभी संताने खो दी हैं उसने क्रोध में अपने पती की और देखा दक्ष्रया पर लेटे हुए थे उनके आंखें उजार थी उनके मुझ पर सब कुछ जाने वाला भाव था जिए पहली बार नहीं था जब उन्होंने ऐसी भयाव है परस्तितियों का सामना किया हो और पूर्टया पराजित हुए हो वीरिनी ने अपना सिर हिलाया और पुना बाहर के और देखने लगी काश इन्होंने मेरी बात मानी होती वीरिनी को वह घटना उसी तरह से याद थी जैसे कि वो कल की ही बात हो वो हर दिन सोचती थी कि यदि वैसा नहीं हुआ होता तो उसका जीवन कैसा होता ये घटना एक सो साल पहले की थी सती मैका के गुरुकुल से लोटी ही थी वो एक सोला साल की हटी आदरशवादी लड़की थी अपने चरितर के हमसार वो एक आपरवासी महिला की जान बचाने के लिए जंगली कुटों के बीच में कूद पड़ी थी परवतेशवर और दक्ष उसको बचाने के लिए दौर पड़े हाला कि वे उन कुटों को भगाने में सफल हो गए थे लेकिन दक्ष गंबी रुप से घायल हो गए वीरिनी दक्ष के साथ आयूराले गई थी जहां वैद उनका उपचार कर सकते थे सबसे चिंता वाली चोट उनके बाएं पाव पर लगी थी जहां एक कुटे ने उनके मुखे नस को काड़ते हुए कुछ मान सनोचकर निकार डाला था रक्ति की अत्यदी खानी ने दक्ष क के बारे में चिंता ना करें मैं उस पर चिलाया था उसे दुख पहुचाने के मेरी मंशा नहीं थी मैं जानती हूँ वह मात्र अपना करतव्य निभा रही थी एक महिला की रक्षा करने का प्रयास करके वो एक उचित कारे कर रही थी मैं उसे ये बता दूँगी नहीं नहीं मैं अभी भी यही सोचता हूँ कि उसे उस महिला के लिए अपने जीवन को संकट में नहीं डालना चाहिए था मैं उस पर चिलाना नहीं चाहता था बस इतना ही मुझे कहना था वीरीनी की आखे संकुचित हो और छोटी हो गई उनके पती किसी भी सूरिमेंशी से कम नहीं हो सकते वो कुछ बोलने ही वाली थी तभी द्वार खुला और ब्रह्मनायक ने अंदर प्रवेश किया दक्ष के पिता और मेलुहा के शासक ब्रह्मनायक एक लंबे कद के अत्यधिक प्रभावशाली वेक्ति थे लंबे घने कालेवाल सवरी हुई दाढ़ी लगबग रोह रहित शरीर सयमी मुकट और मित्वेश वेत वस्त्र उस वेक्ति के अदम में उत्सा को फीका नहीं कर पा रहे थे वे मातर सम्मानी थी नहीं थे बलके मेलुहा में उनका आतंक भी था अपने सामराजी के सम्मान एवं आदर को लेकर जो उनकी अपेक्षाएं थी उस इस्तर पर उनका पुत्र खरा नहीं उतर रहा था दक्ष में साहस एवं चरितर का भाव उनके क्रोध और निराशा का स्रोध था वीरिनी ततकाल ही उड़ गए और धीमे से एक और हो गई ब्रह्मनायक वीरिनी से तभी बोलते थे जब कोई आदेश देना होता था ब्रह्मनायक के पीछे वो दयालू वैदे खड़ा था जिसने दक्ष के छत विछत कर दिये गए पैर का उपचार किया था ब्रह्मनायक ने अपने पुत्र के पैर को देखने के लिए चादर उठाए नीम के पत्तों की पट्टी पैर के चारोर बंधी होई थी वैदे मिलनसारिता से मुस्कुराया महराज आपके पुत्र एक ये दो सब्ता में अपने पैरों पर खड़े हो जाएंगे मैंने बहुत ही सावधानी बढ़ती है चोट का निशान भी हलका रहेगा दक्ष ने पलभर के लिए अपने पिता की ओर देखा उसके बाद उसका सीना फूल उठा वो फुस पुसाया नहीं वैदेजी चोट के निशान च्छत्रियों को गर्भ होते है ब्रह्मनायक ने अपना नतुना फुलाया एक छत्रियों होने के बारे में तुम क्यों जानोगे दक्ष चुप कर गया वीरीनी गुस्से से खौल रही थी तुमने कुछ कुट्टों को यह करने दिया ब्रह्मनायक ने तिरसकार पूर्ण धंग से पूछा मैं मेलुहा में हसी का पात्र बन गया हूँ संभावतया पूरे विश्यु में मेरा पुत्र स्वयम कुत्ता भी नहीं मार सकता दक्ष अपने पिता को एक टक घूरे जा रहा था इस प्रकार के जगडे को आगे बढ़ने से रोकने के लिए और अपने रोगी की मानसिक स्थिती की रक्षा के लिए वैद बचाव को आया महराज मुझे आपसे कुछ चर्चा करनी है क्या हम बाहर जाकर बादशीत कर सकते हैं ब्रह्मनायक में सहमती में सिर हिलाया मेरी बात अभी पूरी नहीं हुई है बाहर निकलने से पहले उन्होंने दक्ष के और मुणते हुए कहा था अत्यधिक नाराज वीरिनी अपने पती के पास गई जो रो रहे थे आप कब तक ये सहन करते रहेंगे दक्ष अचाना की अत्यधिक क्रोध से भर गया वे मेरे पिता हैं उनके बारे में आदर से बात करो आपके बारे में उनको कोई चिंता नहीं है दक्ष वीरिनी ने कहा वे मातर अपनी विरासत के बारे में चिंतित रहते हैं आपको तो राजा बनने का भी लोब नहीं है तो फिर हम यहां क्यों है मेरा करतव वे मुझे उनके साथ रहना है मैं उनका पुत्र हूँ वे ऐसा नहीं सोचते आप एक ऐसे वेक्ति हैं जो उनकी विरासत को आगे ले जाने के माध्यम है बस इतना ही दक्ष चुप हो गया उन्होंने आपके एक पुत्री को छोड़ देने पर व्योश किया अब आप और कितना त्याग करेंगे वो मेरी पुत्री नहीं है वो आपकी पुत्री है काली भी उसी प्रकार आपकी रक्त और मांस का अंश है जिस प्रकार सती मैं दुबारा इस पर चच्चा नहीं करना चाहता आपने इस पर कई बार सोचा है बस एक बार इस पर अमल करने की हिम्मत करें हम पंचवटी में क्या करेंगे इससे कोई अंतर नहीं पड़ता अंतर के वल इससे पड़ता है कि हम क्या होंगे दक्ष ने अपना सिर्ह लाया और तुम क्या सोचती हो कि हम क्या होंगे हम प्रसंद होंगे किन्तु मैं सती को अकेले नहीं छोड़ सकता आपको उसे अकेले छोड़ने को कौन कह रहा है बस मैं के वर इतना चाहती हूं कि हमारा परिवार एक साथ हो जाए क्या। सती क्यों पंचवटी में रहें? वो नागा नहीं है. तुम्हारे और मेरे पूर्वजन के पाप हैं जिनका प्रैस्चित करना है हमें. वे पाप जिनके लिए हमें दंड दिया गया है. वो क्यों दंड जहले? वास्तविक दंड तो ये है कि वो अपनी बहन से अलग है वास्तविक दंड तो ये है कि उसके पिता को प्रतेजिन अपमानित किया जाता है दक्ष चुप रहा, वो काप रहा था दक्ष मुझ पर विश्वास करें वीजनी ने कहा हम पंचवटी में सुखी रहेंगे जदी कोई दूसरा इस्थान होता जहां हम काली और सती के साथ सुखी रह सकते तो मैंने वो इस्थान चुना होता किन्तो ऐसा अन्य कोई स्थान नहीं है दक्ष ने गहरी स्वास ले किन्तो कैसे वो आप मुझपर छोड़ दे मैं सारे प्रबंध कर लूँगी आप केवल हां कहें आपके पिता कल कर्चप जा रहे हैं आप इतनी बुरी तरह से घायल भी नहीं हैं कि यात्रा ना कर सकें इससे पहले कि वे ये जान पाएं कि आप कहां जा चुके हैं पंचवटी में होंगे दक्ष ने वीरीनी को एक तक देखा किन्तु विश्वास करें कृपया मुझपर विश्वास करें यह हम सब की अच्छाई के लिए हैं मैं जानती हूँ कि आप मुझसे प्रेम करते हैं मैं जानती हूँ कि आप इसके अलावा किसे अन्यवस्तु की परवाह नहीं करतें बस मुझपर विश्वास करें दक्ष ने सहमती में सिर्ह लाया वीरीनी मुस्कुराई जुक कर अपने पती के निकट गई और उन्हें चूम लिया मैं सारे प्रवंद कर लूँगी प्रसन होती हुई वीरीनी मुड़ी और कक्षी के बाहर निकल गई उसे बहुत सारे काम करने थे जैसे ही वो बाहर निकली तो उसने बाहर सती और प्रवतेश्वर को बैठे हुए देखा उसने सती के सिर पर थपकी दी जाओ मेरी बच्ची जाकर अपने पिता से कहो कि तुम उन्हें कितना प्यार करती हो उन्हें तुम्हारी आफशक्ता है मैं शीगरी वापस आती हो जब वीरीनी तेजी से जा रही थी तो उसने देखा कि ब्रह्म नायक उसके पती के कक्ष में वापस जा रहे थे डॉल्फिन के चिलाने से मेलुहा किरानी पुना वर्तमान में आय पहुची एक सधी पुरानी याद ने उसकी आँखों में आसू ला दिये थे उसने अपने पती की और मुड़ कर देखा और सिर लाया उसे कभी भी ये समझ में नहीं आया कि उस दिन अंता हुआ क्या था ब्रह्म नायक ने क्या कहा था किन्तो जब अगले दिन वो भागने की योजना के साथ दक्ष के कक्ष में गई तो उन्होंने मेलुहा छोड़ने से मना कर दिया उन्होंने निर्णे लिया था कि उन्हें सम्राड बनना था। आपके बेकार के एहम और पिता के अनुमोधन के आवशक्ता ने हमारा जीवन नश्ट कर दिया। रहस्य? परशुराम के साथ वारतलाप को याद करते हुए शिव ने पूछा। परशुराम परवदेश्वर वीरभद्र एवं नंदी के साथ शिव बैठा हुआ था। काली ने अभी अभी कक्ष में प्रवेश किया था। गणेश जो अभी शिव के साथ अपने संबंदों को लेकर असमंजस में था। पीछे के और एक किनारे पर शांत खड़ था। शिव है कि जो कुछ भी हमने किया है वो सही है या गलत निर्णे करें कि हमें क्या करना चाहिए। तुम मुझे यहीं क्यों नहीं बता सकती। आपको मिछ पर विश्वास करना होगा। मैं नहीं बता सकती। शिव ने काली की आँखों में जाका। उन्ने कोई कपट नहीं था। जंगा राज्य का मधुमती नदी में धारा के साथ नौका से जाना पड़ेगा उसके बाद दंड का रने में पैदल चलना पड़ेगा इस यात्रा में समय लगेगा कोई सीधा रास्ता नहीं है काली मुस्कुराई किन्तों उसने कुछ कहने से मना कर दिया वो दंडक्मन के मार अत्मिक सुरक्षा घेरा था मैं तुम पर विश्वास कर रहा हूं किन्तों ऐसा प्रतीत होता है कि तुम मुझे पर विश्वास नहीं कर रही मैं आप पर पूर्ण रूप से विश्वास करती हूं प्रभु नेलकंट शिव काली के अवस्ता को समझते हुए मुस्कुराया वो उस पर विश्वास कर सकती थी लेकिन उन सब पर नहीं जो उसके साथ थे ठीक है पंचवटी चलते हैं संभावता ये वो मार्ग है जो मेरे करतवे पर चलने के और जाता है शिव प्रवतेश्वर के और मुणा क्या प्रबंध कर सकते हैं से न पती प्रबंध हो जाएग है नीलकंठ नहीं तो मेरी पत्नी की बहन हो तो मेरा परिवार हो काली मुस्कुराई और उसने प्रस्षिर जुकाया जैसी आपके आगया शिव और सती विश्वनात मंदिर में थे प्रभुरुद्र का आशिर्वार प्राप्त करने के लिए वे एक विशेश पूजा करने वहा गंधे पर रख दिया अक्तियंती पहली नुमा देवी शिवने कहा सती ने पती की ओर देखा देवी मोहिनी हाँ विश्वन के रूप में उन्हें सरवत्र क्यों नहीं स्विकारा गया साथ विश्वन के बाद संख्या क्यों बंध हो गई हो सकता है कि भविश्य में और भी सब्सक्राइब करते हैंरे समय में नहींगती थी किन्तु मैं आपनेूरी चाड़ा ली उन्हें समझना सरल नहीं सती कहा उन्होंने बहुत से काम के जन tenía अनुचित समझा जा सकता है इससे कोई अंतर नहीं पड़ता यदि उन्होंने वे काम असुरों के विरुद्ध किये थे वे तब भी अनुचित ही थे सुर्यवंशे जो पूर्टा प्रभुराम का अनुसरण करते हैं उनके लिए इन्हें समझना कठेन है तो फिर आप क्या बदल गया है मैं उनके बारे में और अधिक जान गई हूँ इस बारे में कि उन्होंने क्या किया था और क्यों किया था यद्देपि मैं अभी भी उनके कुछ कृतियों के प्रशंसा नहीं करती किन्तु संभावतिया अब मैं उनके कृत्यों को कहीं बेहतर समझती हूँ एक बार एक वासुदेव ने मुझे बताया था कि उनका ये मानना है कि बिना देवी की सहायता के प्रभुरूदर अपने लक्षी में सफल नहीं हो पाते शिव ने सती की ओर देखा वे सच में हो सकते हैं संभव है कि एक छोटा सा पाप बड़ी अच्छाई में सहायक बना हो शिव ने सती को गहरी दृष्टी से देखा वो समझ गया था कि वो क्या कहना चाह रही थी जीवन में दयाहीनता के बाउजोद दि कोई विक्ती अच्छा बना रहता है जदी वो दूसरों कि सहायता करना चाहिए कि उसने एक पाप क्यों किया होगा हो सकता है कि हम उसे चवाना कर पाएं फिर भी हम उन्हें समझ तो सकते ही हैं शिव जानता था कि सती गणेश के बारे में बात कर रही थी क्या तुम जानती हो कि जो उसने किया वो क्यों किया सती ने एक गहरी श्वास ली नहीं सती ने अपनी दृष्टी देवी मोहिनी की प्रतिमा की और की शिव ने सती के मुख को अपनी और किया बिना सब कुछ जाने हुए कि कोई घटना क्यों घटी किसी घटना को समझना कठिन होता है शिव ने अपना मुख दूसरी और घुमा लिया उसने अपनी आखें बंद की और गहरी स्वास ली उसने तुम्हारी जान बचाई उसने कार्तिक की जान बचाई इसके लिए मुझे उससे लगाओ होना चाहिए उसने इतना कुछ किया है कि अब मैं ये सोचने पर मजबूर हूँ कि वो एक अच्छा मेक्ती है सती चुपचाप शिव की बाते सुनती रही किन्तु शिव ने एक पुना लंबी स्वास ली किन्तु ये मेरे लिए सरल नहीं है सती मैं ऐसा नहीं सती ने दुख भरी स्वास छोड़ी संभवत या पंचवटी जाने से सब कुछ इसपष्ट हो जाए प्रभू आप क्या कह रहे हैं मैं ये कैसे कर सकता हूँ भोचक के दिलीप ने पूछा दिलीप आयोध्या के अपने महल के नीजी कक्ष में महार्शी भ्रगू के चरणों में बैठा हुआ था प्रदार मंत्री सियामंतक भ्रगू के आयोध्या में घोपनी ये ढंग से आने की पूण विवस्था करने में अब तक विशेशंगे बन चुका था महार्शी के औशधिया अपना जादू भी खेर रही थी दिन प्रति दिलीप और अधिक स्वस्थ होते जा रहे थे क्या आप सहायता करने से मना कर रहे हैं महाराज महार्शी का सुर्थ दुर्भावना पूर्ण था उनके आखे संकुचित होकर छोटी हो गई थी नहीं मुनुवर निसंदे है नहीं किन्तु यह संभाव है मैं आपको मार्श दिखाऊंगा किन्तु मैं केवल अपने आप यह कैसे कर सकता हूँ आपके पास मित्र होंगे मैं इसकी प्रतिभूती देता हूँ किन्तु एक हमला इस प्रकार का यदि किसी को पता चल जाता है तो फिर क्या होगा मेरे अपने लोग ही मेरे विरुध हो जाएंगे किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा दिलीप परिशान दिखा मैंने स्वयम को किस मुसीबत में डाल लिया है क्यों? क्यों इसकी आवशकता क्यों है महारशी जी? भारत की अच्छाई के लिए दिलीप शांत बने रहे उनके मुख पर चिंता की रेखाएं थी ब्रगु जानते थे कि दिलीप स्वयम में ही इतना आसक्त था कि वे किसी बड़े कारण की चिंता नहीं करेंगे अंतरता उन्हों ने इसे बहुत ही वेक्तिकत बनाने कर निर्ने लिया यदि आप अपने शरीर को रोगो द्वरान रष्ट किये जाने से बचाना चाहते हैं तो आपको ऐसा करने के आवशकता है महाराज दिलीप ने ब्रगु को एक टक देखा धमकी इस पश्ट और प्रकट थी उसने अपना सिर जुकाया बताएं कि कैसे करना होगा महारशी नागारानी के शिव से अनुरोत करने के दो महीने की भीतर ही परवतेश्वर ने पंचवटी की यात्रा करने का सारा प्रबंध कर लिया था शिव के अनुगामियों की संक्या तप से बहुत अधिक बढ़ गई थी जब वो उस नगर में आया था जहां दैवी प्रकाश चमकता है शिव के साथ इस यात्रा में उसका पूरा परिवार था क्योंकि महादेव ने सती और कार्टिक को वहां छोड़ देने से मना कर दिया था काली और गणेश को तो वहां होना ही था निलकंटी की ठाट बाट में वीरभदर और नंदी को रहना ही था और वीरभदर ने इस बार अपनी पत्नी कृतिका को अपने साथ ले चलने की हट की इसलिए नहीं कि वह एक दूसरे से मिल नहीं सकेंगे बल्कि वह जानता था कि इतने लंबे समय तक कार्टिक से दूरी वह सहन नहीं कर पाएगी आयरुवती का चैन चिकित्सक के रोब में स्वभाविक था शिव स्वयम भगीरत और परशुराम की उपस्तिती भी चाहते थे और उसका सेना पती और सुरक्षा प्रभारी प्रवतेश्वर आनंदमई के बीना नहीं रह सकता था प्रवतेश्वर ने उन के साथ चंद्रवंशी दल में शामिल कर लिया गया था वे धीरे धीरे चल रहे थे ताकि सभी जल्यान एक साथ चल सकें काशी से चले दो महीने बीच चुके थे और वे वैशाली के निकटा पहुंचे थे वासुदेव की मुख्या गोपाल से अपने वारतलाब को याद करत नंदी के अलावा सभी जहास की छट पर बैठकर चिलम पीते हुए नदी को ध्यान से देख रहे थे प्रकट रूप से प्रभूमनू ने कहा था कि अच्छाए और बुराए एक ही सिक्के के दो पहलों है शिव ने उस छड़ की चुपी को तोड़ते हुए परशुराम से च सुना तो मैंने भी है लेकिन मैं कभी भी इसका अर्थ नहीं समझ पाया शिव ने गांजे का एक गहरा कश लिया धुआ बाहर निकाला और वीरभद्र को चिलम दे दी भद्र तुम इससे क्या समझते हो सच कहूं तो आपके वासुदेव मित्र जो अधिकतर बाते बताते है मैं बिल्कुल वैसा ही नहीं कह सकता वीरभद्र शिव पीछे के और मुणा तो गणेश को देख वो विसमित रह गया शिव चुप हो गया मस्करी का वातावरां सहसा भंग हो गया पर शुराम ने ततकाल ही गणेश के सम्मान में अपना सिर जुकाया किन्तु कुछ कहा नही क्योंकि वो निलकंट को आपरसन नहीं करना चाहता था वीरभद्र जिसकी दृष्टि में लोकाधीश का सम्मान धीरे धीरे बढ़ता जा रहा था और जो उसे निष्ठावान विक्ति समझने लगा था उसने पूछ लिया तो फिर गणेश आप इसका क्या आर्थ समझते है मैं सोचता हूँ कि एक संकेत है वीरभद्र पर मुस्कुराते हुए गणेश ने कहा संकेत शिव ने कौतुहल से पूछा संभवतेया ये निलकंट के लिए एक संकेत है कि वे किसकी खोच करें ठीक है बोलते रहो अच्छाई और बुराई एक ही सिक्के के दो पहलू है और इस प्रकार निलकंट को सिक्के के एक पहलो की खोच करनी है है ना शिव ने पनी तेवरी चड़ा ले क्या सिक्के के एक पहलो को खोचना संभव है गणेश ने पूछा शिव ने पनी ललाट को थपकी दी निसंदेह इसके बजाए पूरे सिक्की की खोच करनी है गणेश न विर्भदर ने चिलम गडेश को देने के लिए हाथ बढ़ाया और पुछा क्या आप लेना चाहेंगे गडेश ने अपने जीवन में कभी भी चिलम नहीं पी थी उसने अपने पिता की और देखा किन्तु वो उनकी रहस्यात्मक आखों की गहराई में कुछ भी नहीं पड़ पाया हा में कोशिश करना चाहूंगा वो बैठ गया और उसने विर्भदर से चिलम ले ली अपने मुग के पास इसे इस प्रकार रखें अपने हाथ उसे चिलम को पकड़ने का प्रदर्शन करते हुए विर्भदर ने कहा और मुझ से कश खीच ले गड़ेश ने वैसा ही किया और जैसा उसे कहा गया था और वो फिर खासते खासते गिर पड़ा सबी लोग ठाहा का मार कर हस पड़े शिवाय शिव के जो भावहीन उसे अभी भी घूर रहा था विर्भदर ने हाथ आगे बढ़ा कर गड़ा कर गड़ेश की पीट को थपकी दिय और चिलम उसके हाथ से ले ले गड़ेश लगता है आपको इस बुराई ने कभी चुआ नहीं लेकिन पक्का है कि मैं इसे पसंद करने लगूँगा थोड़ा शर्माते हुए गड़ेश ने छड़ भर के लिए शिवक्यों देखते हुए कहा और उसने पुना चिलम लिने के लिए अपना हाथ बढ़ा दिया विर्भदर ने चिलम को उसकी पहुँच से दूर करते हुए कहा नहीं गड़ेश आपको निर्दोश ही रहना चाहिए जहाजों का बेड़ा ब्रंगाओ के द्वार पर था परवितेश्वर आनंदमई और भगीरत नेतरत जहाज में द्वार से अंदर जाने वाले कारियों के निरिक्षन हेतु चले गए थे मैंने इसे पहले भी देखा है मुझे पता है आनंदमई ने द्वारों को घुरते हुए कहा किन्तु मैं अभी भी उनके अति सुन्दर चातुरे पर आश्चर चकित हूँ परवितेश्वर मुस्कुराया और उसने अपनी बाहों से आनंदमई को घेर लिया और लगभग उसी समय आनंदमई की जुझलाहट को बढ़ाते हुए अपने काम पर लग गया उत्तंक दुखसरा जहास परयापत रूप से उचा नहीं है ब्रंगाओ को बताओ कि वे और अधिक पानी उसमें भर दें परवितेश्वर ने देखा भी नहीं कि इस मत आनंदमई ने अपनी भौहें उपर उठाई और अपना सिर हलके से हिलाया उसके बाद वो मुणी और उसने अपने पती के चहरे को चूम लिया प्रवतेश्वर मुस्कुरा उठा बास बास प्रेम पंचियों भागीरत ने कहा थोड़ा धैरे से आनंदमई खिलखिला कर हस पड़ी और उसने भाई की कमर पर एक चपत लगा दी प्रवतेश्वर मुस्कुराया और उसके बाद दुआरों से प्रवेश्वर करने की गतिवधी का निरिक्षण करने लगा यह प्रवेश्वर ठीक तरह से हो जाएगा सेनापती भागीरत ने कहा निश्चिंत रहे हैं हम जानते हैं कि ब्रंगा लोग क्या कर रहे हैं यहां कोई विस्मे करने वाली वस्तु नहीं है पर वि लो भागीरत तुम क्या कहना चाहते हो हम इस मार्गों को जानते हैं भागीरत ने कहा हम जानते हैं कि ब्रंगा लोग क्या कर रहे हैं यहां कोई भी विपत्ति अचानक आने वाली नहीं लेकिन हम यह नहीं जानते कि नागा लोग हमें कहां से ले जाने वाले हैं केवल परम आनंदमई ने बीच में ही टोक दिया हम लोग नीलकंट पर विश्वास कर रहे हैं परतेश्वर्च चुप रहा मैं यह नहीं कह रहा कि हमें महादे पर विश्वास नहीं करना चाहिए भगीरत ने कहा हम वो कैसे कर सकते हैं लेकिन हम नागाओं के जानते ही कितना हैं हम उस भयंकर दंडक वन में नागाओं के मारदर्शन में जा रहे हैं क्या एक मात्र मैं ही हूँ जो चिंता कर रहा हूं सुनो आनंदमे चृचिड़ा कर कहा प्रभु नीलकंट रानी काली पर विश्वास करते हैं जिसका सीधा सा अर्थ है कि मैं उन पर विश्वास करती प्रभू मेरे प्रभू है यदि वे आदेश देते हैं तो मैं अगनी की दीवारों पर चढ़ जाओंगा प्रवतेश्वर ने कहा और बाहर नदी के किनारे की और देखने लगा जहां संकलन करता यंत्रों को खोल दिया गया था इसके कारण जहास को अत्यधिक बल के साथ खीचा जा रहा था मेलूहा का सिनावाति भगीरत की और मुड़ा परंतु मैं कैसे भूल सकता हूं कि मेलूहा के सबसे महान व्यग्यानिक ब्रहस्पति के हत्या गणेश ने की है और मैं यह भी नहीं बूल सकता कि उसने सामराज के हिर्दय मंदार शिखर को लगा थी उनके जहास के किनारों में कुंडियों को लगाया जा रहा था तकि उससे ब्रंगा के दौर पर आगे की और खीचा जा सके जहास पर उपस्तित सभी लोग जहास की छथ पर थे ताकि वे ब्रंगाओं की अभियानत्रक्य की इस शांदार प्रक्रिया को अपने आख प्रवतिक को यह पता होता वे भी इसके नहीं कहते उन्हें जानने की आशक्ता नहीं है कृतिका मैं ऐसा कोई भी काम नहीं करने वाले जिससे तुम्हारी जान को संकट हो क्या यह सपष्ट है आयुरुवति कार्थिक के लिए कोई आशधी तयार करने लगी उसे चुपा लिया आपको परिशान करने के लिए मुझे च्षमा करें कृतिका ने कहा आयुरुवति पीछे क्यों मुझे शमा करना यदि मैं तुमसे असब ही रूप से पेश आई कृतिका परंतु ये तुम्हारी अपनी भलाई के लिए ही है क्रपा कर मेरे पती को ना बताएं निसंदे हैं नहीं आयुरुवति ने कहा परंतु तुम्हें वीरभदर से स्वयम कहना चाहिए है ना कृतिका ने सहमती में सीरह लाया और कक्षे से बाहर निकलने ही वाली थी कि आयुरुवति ने उसे पुकारा उसके अंगवस्त्रम की और संकेत करते हुए बोली कृफिय उसे यहीं रख दो लगजित हुई कृतिका ने अपने अंगवस्त्रम से उस थैली को निकाला और मेज पर रख दिया उसने आयुरुवति की और देखा उसके आँखों में आसू थे और में निवेधन कर रहे थे आयुरुवति ने कृतिका के कंद्रे को धीमे से दबाया क् कृतिका ने बुद्बुदा कर एक विनवरच हमा परातना किया और कक्ष से बाहर भाग गई अध्याय तेहिस सभी रहस्यों का रहस्या काफिले ने ब्रंगा के द्वारों को पार किया और नदी की सबसे पश्चिम उबधारा मधुमती पर आगे बढ़ गया कुछ सब्ताहों बाद उन्होंने उस स्थान को पार किया जहां शिव ने परशुराम से युद्ध किया था ये वो इस्थल है जहां हमने परशुराम से युद्ध किया था पूर्व दस्यों की पीट पर थपकी मारते हुए शिव ने कहा परशुराम ने शिव की ओर देखा और उसके बाद सती की ओर देखा वास्तों में ये वो इस्थल है जहां प्रभू ने मेरी रक्षा की थी सती परशुराम को देखकर मुस्कुरा दी वो जानती थी कि ऐसे में कैसे लगता है शिव द्वारा बचाया जाना उसने अपने पती की और प्रेम से देखा एक ऐसे वेक्ति को जो अपने आसपास के वेक्तियों के जीवन से विश्च को निकाल सकने की छमता रखता है जबकि वो सुयम अपनी यादों के विश्च का वमन नहीं कर पाया था और आज भी उन जादों के दानवों से पीड़ थे उसने चाहे जितने प्रियतन किये वो उनके अतीत को भूलवा पाने में सफल नहीं हो पाई थी संभवतिया यही उसका भाग गया था सती का चिंतन चक्र परशुराम ने तोड़ दिया यह वो इस थल है जहां हमें मुड़ना है प्रभू सती ने उस ओर देखा जिस ओर उस निशकासित वासुदेव ने संकेत किया था वहां कुछ भी नहीं था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि नदी सुन्दरी व्रक्षों के जुर्मुट का घागरा पहने हुए आगे बढ़ती हुई पूर्वी समुद्र के और चली गई थी कहा शिव ने कहा उन सुन्दरी व्रक्षों को देखें प्रभू परशुराम ने अपने कटे हुए बाएं हाथ से जुर्मुट के और संकेत करते हुए कहा वे इस छेत्र को अपना नाम देते हैं सुन्दरवन सुन्दरवन सती ने पूछा जी हाँ दीवी परशुराम ने कहा वे एक अती सुन्दर रहस्य को भी छुपा कर रखते हैं काली के आदेश पर नेत्रत्व जहाज उस जुर्मुट के और मुड़ गया जिसकी और परशुराम ने संकेत किया था अपने जहाज से दूरी होने पर भी सती देख पा रही थी कि परवतेश्वर भी जहाज की छट पर थे और काली के ओर देखते हुए नागारानी से विवात कर रहे थे काली ने उन्हें अंसुना कर दिया और उधर जहाज उस ओर आगे बढ़ने लगा जिस ओर जाना घातक लग रहा था वे क्या कर रहे हैं गबराहट में सती ने पूछा वे भूमी से टकरा कर रटक जाएंगे उनको उस समय हैरानी हुई जब नेत्रत्व करने वाला जहाज उन पेड़ों को धक्का देता हुआ आगे की और बढ़ गया पवित्र जील के नाम पर ये क्या है विसमित शिव फुस फुसाया जड़ वहिन रक्ष जड़ वहिन नहीं प्रभू परश्वराम ने कहा उनमें जड़ हैं किंतुवे भूमी में नहीं लगे हुए हैं जड़ दलल में तैरते रहते हैं परंदु ऐसे व्रक्ष कैसे जीवित रह सकते हैं सती ने पूछा ये कुछ ऐसा है कि जो मैं भी नहीं समझ पाया हूं परशुराम ने कहा संभवतिया ये नागाओं का जादू है राजिसी जहाज के पीछे अन्य जहाज भी सुंद्री व्रक्षों के तैरते जुर्मुट में सरलता से प्रवेश कर गये और उसके बाद जील में प्रविश्ट हुए जहां मधूमती का पत्यों की छेतरी सी बन गई थी वो जील इतनी विशाल थी कि वहां दस बड़े बड़े जहाज आराम से समा सकते थे उस समय दूसरा पहरलगभग समाप्त होने वाला था और सूरज अपनी तीवरता पर था जबकि उस चायादार जील में भ्रमवश लोगों को शाम होने का अंदेशा हो सकता था पर शुराम ने शिव की ओर देखा इस तैरते जुरमट के बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है मैं उन कुछ लोगों के बारे में जानता हूँ जिन्हों ने इसे ढूरने के प्रयास किये और उनके जहाज भूमी से टकरा कर नश्ट हो गये किनारो सैनिकों को दंडकारणी के बीच से होकर जाना था उन सबको नेत्रत्व जहाज के आसपास जमा होने के लिए कहा गया काली मुख्य मस्तूल पर चड़ गई ताकि सभी लोग उसे देख सके आप सभी सुनें सभी लोग शान्त हो गए काली का सवर ततकाल ही अनुपालन की मां है ये इतना सघन है कि सूरज की रोष्णी यहां प्रवेश नहीं कर सकती ये विक्राल पश्यों से भरा पड़ा है जो भटके राही को नश्ट कर देते हैं ये वन विश्युक्त व्रक्षों से भी भरा पड़ा है और जो लोग मुर्खतावश कुछ खा लेते हैं या उन्ह ने निर्धारित की थी ऐसी सीमा जिसे कभी भी पार नहीं करना था वेना केवल प्रभु मनु के आदेशों का उलंगहन कर रहे थे बलकि भायानक दंडकारन्य में प्रवेश भी कर रहे थे इन शापित वनों में कोई अतिसाहसिक बनकर अपने भागे को आजमाने की सोच भ हम कहें यदि ऐसा आप नहीं करेंगे तो मैं वचन देती हूं कि आप पंचवटी जीवित नहीं पहुच पाएंगे सैनिकों ने जोशीले ढंग से सिर हिला कर सहमती प्रकट की दिन के बचे हुए समय में आप जहाजों पर विश्राम कर सकते हैं भोजन करें और एक नींद सुर्योदय के साथ ही हम रवाना हो जाएंगे आज कोई भी सुन्दरवन में अकेले इधर उधर विच्राण नहीं करेंगा हो सकता है कि वे जान जाएंगे कि इन वनों में सुन्दरता कम और क्रूरता अधिक है काली मस्तूल से नीचे उतरी तो उसने देखा कि शिव और सत हो जाती है लेकिन मुझे लगता है कि हमें दो से तीन महीने लग जाएंगे हाला कि इसमें कोई बुराई नहीं मैं मृत्यू की अपेक्षा धीरे चलना पसंद करूंगी तुम्हें शब्दों को घुमाना बहुत आता है बहन कुडिलता से काली मुस्कुराई क्या पंच्व पहुचने में और छे महीने लगेंगे शिव ने कहा जहाज से हमें परियाप्त मातरा में खाने का सामान लेकर चलना चाहिए इसकी कोई आवशकता नहीं है शिव काली ने कहा अत्रिक्त भार हमें धीमा कर देगा यह वन्य आवश्यक भोजन से परिपूर्ण है हमें मातर सा कुठी नहीं आएंगे यदि आप मेरे साथ हैं मुख्य जहाज की छत पर रात का भोजन परोसा गया शिव ने नागाओं की सामुदाइक भोज की प्रथा का सम्मान करने का नड़ने लिया जिसमें अनेक लोग एक अत्यधिक विशाल पत्तल में मिलकर खाना खाते हैं यह प गर्वतेश्वर को यह प्रथा अजीब और आस्वास्तिकर प्रतीत हुई किन्तु सदैव की तरह उसने शिव के आदेश का पालन किया इस प्रथा के पीछे कारण क्या है महारानी भगीरत ने काली से पूछा हम नागा लोग भोजन की देवी अनपूर्णा में आस्था हम लोग इस यात्रा में एक जैसे भागे वाले बन चुके हैं यह बात तो सच है भगीरत ने कहा और साथ में यह भी सोच रहा था कि सामुदाएक भोज विश्करण से बचने का एक बहुत ही अच्छा तारीका है क्या सचमुच ही दंडग भायानक है महारानी हो सकता है जो आपको तत्काल ही परास्त कर देगा अफवाहें अवश्य ही अनुशासित करने का माध्यम बंती हैं नौ महीने का समय एक ही मार्क पर चलने के लिए बहुत लंबा होता है अधा आवश्यक है कि हम इससे भटके नहीं लेकिन विश्वास करें जो भटक कि ये फवाहें पक्के तत्यों पर आधारित हैं ठीक है शिव ने कहा बहुत चर्चा हो गई अब हमें भोजन करना चाहिए और इन सब के मध्य आयुर्वती क्रतिका और विर्भद्र को देख रही थी कौर लेने के बीच बीच में विर्भद्र कार्थी की और संकेत कर रहा था दो सैनिक तैलती होई गोदी में नेत्रत जहास के पास थे और सौ आदमी उनके साथ थे सबसे आगे काली और गणेश थे कोई मार्ग दिखाई नहीं पढ़ रहा था हर दिशा को सगन जाडियों ने पूरी तरह से ढखा हुआ था विर्भद्र को देखकर ने सिर हिलाया ठीक है उसके बाद वो काली के और मुडा महरानी मैं आशा करता हूँ कि आप मेरे आदमियों से पंच्वटी तक जाडियों को काड़ते हुए मार्ग बना कर चलने के आशा नहीं कर रहीं यदि मैं ऐसी आशा करती भी हूँ तो मुझे विश्वास से कि आपक से रवाना हो जाऊंगा मुझे नहीं पता कि आपका विश्वास जीतने के लिए मुझे क्या करना चाहिए सेना पती क्या अभी तक की यात्रा में मैंने ऐसा कोई काम किया है जिससे आपके लोगों को कोई कष्ट पहुचा हो काली ने पश्चिमी दिशा में संकेत करते कहा आपके सेनिकों को मात्र इतना ही करना है कि इस दिशा में 100 मीटर तक जाड़ीयों को साफ कर दें बस इतना ही हां इतना ही परवतेश्वर ने सिरहिलाया सेनिकों ने ततकाल ही अपनी तलवारें निकालीया और एक पंक्ति की बनावत में आ गया वीरभद्र भी उनमें श पश्ट था कि वे उन सैनिकों की रक्षा किसी अंजान संकट से कर रहे थे कुछ देर के बाद दीरभद्र और सैनिक तब आश्यर चकित रहे गए जब वे उस सघन जाड़ियों से निकल कर एक रास्ते पर आ गए वो इतना चौड़ा था कि दस अश्व एक साथ चल सकते थे हरे प्रभु राम के नाम पर ये कहां से निकलाया आश्यर चकित प्रवतेश्वर ने पूछा ये मार्ग स्वर्ग की और जाता है काली ने कहा लेकिन वहां से पहले ये नर्क से होकर गुजरता है प्रवतेश्वर नागारानी की और मुणा काली मुस्कुराई मैंने आप से पहले ही कहा था मुझपर विश्वास करें वीरबद्र थोड़ा बढ़कर गया और आगे जाने वाले सड़क मार्गों को विश्मे से देखा वो एकदम ही सीधा सपाट सामने दूर तक जाता दिख रहा था वो पत्रों भरा एक मार्ग था जिसे बहुत हद तक समतल कर दिया ग है वो नागावली लताव से बने हुए हैं काली ने कहा यदि आप चाहें तो इनकी पत्तियों को खा भी सकते हैं लेकिन जो बाड़ा बाहर जंगल के और लगा हुआ है वो बहुत विशाक्त है यदि उनके काटे भी आपको चूप जाएं तो आपको अपने ईश्वर से प् खोजना है और आगे बढ़ते जाना है और हम लोग नागाव के नगर के पास पहुच जाएंगे काली ने उपहास में मुस्कुराते हुए कहा यदी जीवन इतना ही सरल होता तो क्या था प्रथम प्रहर बस समाप्त ही होने वाला था सूरीच हितिच पर टिम्टिमा रहा था कुछी मिंटों में वो अपनी कीरति के नुसार प्रकाश फैलाते और गर्मी प्रदान करते हुए चमकने वाला था हाला कि उस सघन सुंदरबन में सूरज अपने अगनिमै स्वरूप की छाया मातरी था शिव के काफिले की चलने के लिए मार्ग दिखाने के लिए उसकी कु ततकाली समादान कर देना था पैदल सिपाही उस सफाई किये हुए छेतर से होते हुए जब नागा मार्ग में प्रविष्ट हुए तो उनकी आखें विस्मित थी उस जंगल में जो उन लोगों ने सबसे अंतिमाशा की थी वो थी एक आराम दायक और सुरक्षित रास्टे क जुलूस के दोनों किनारों पर घुरसवार दल थे जो मशाले लेकर मार्गों को प्रकाशित कर रहे थे। काले अश्रु पर सवार विश्युदिम्नि के साथ परवतेश्वर भगेरत और आनंदवई भी आगे आगे चल रहे थे। निलकंट का परिवार काली अईरुवतिक क्रितिका और नंदी के साथ मद्य में चल रहा था वीरभद्र और परशुराम के साथ गणेश सफाई की हुए छेतर में खड़ा था वो तब तक प्रतिक्षा करेगा जब तक कि सभी सैनिक महां से निकल नहीं जाते उसके बाद उसे एक कारे करना था क्या हमें सचमुच ही पीछे की और पहरा देनी क्या शकता है गणेश वीरभद्र ने पूछा तैरते हुए सुंद्री के जुर्मुट को ढूंड पाना लगबग असंभव है हम लोग नागा हैं सभी हमसे ग्रणा करते हैं हम कभी भी आसाधान नहीं रह सकते यह अंतिम सैनिक है अब क्या करना है करपा कर मेरा पहरा करें गणेश ने कहा गणेश अपने हाथों में बीजों का एक थैला लिये हुए उस सफाई किये हुए हिस्से में गया वीरभद्र और परशुराम उसके दोनों और अपने हथियार निकालकर उसके साथ बढ़ गए वे दोनों ही दोनों और से उसकी सुर करता हुआ अपने नतुनों से हुंकार के धीमी ध्वनी के साथ वो मनुश्यों को देख रहा था परशुराम गणिश की और मुड़ा वो सुवर आक्रमण करने के लिए तयार हो रहा था नागा अपना काम करता जा रहा था वो बीच भीखेरता जा रहा था और उसी मध्य उसन ने तेजी से उसे रोकते हुए कहा आप दूसरी और अपनी आँखों को केंद्रित करते रहें वीरभद्र परशुराम इससे संभालने में सक्षम है परशुराम ने इस बीच उस पशु के शेरीर को जगा जगा से कार दिया था उसके बाद उस जंगली सुवर के कटे हुए भागो वाले शव को सड़क पर खीच लिया जब परशुराम वापस आया तो उसने वीरभद्र से इसका वर्णन किया ये शव मानसाहारी पशु को ही आकरशित करेगा इस बीच गणेश ने बीजों को इधर उधर छितराने का काय समाप्त कर लिया था वो मुना और सड़क क की और चल पड़ा उसके पीछे वीरभद्र और परशुराम थे जैसे ही वे सड़क पर पहुंचे तो वीरभद्र बोल पड़ा वो एक विशालकाय जंगली सूर था वास्ताव में वह बहुत ही चोटा था क्योंकि वह अभी युवा ही था गणेश ने कहा उसके समूव में दूसरे बहुत बड़े होंगे जब हम सड़क की सुरक्षा करते हैं तो इन्हें बहुत निकट नहीं आने देते इस छेतर में सूरों का आकरमन घातक सिद्ध हो सकता है वीरभद्र मुणा तो उसने देखा कि एक सो ब्रंगा सैनिक उनके अश्वों को थामे हुए प्रतिक् अपनी तलवार निकालते हुए गणेश ने कहा उसका स्वर शांत था हमें इस प्रवेश द्वार को कर प्राता तक सुरक्षित रखना है जो कोई भी इसमें प्रवेश करने का प्रयास करता है उन्हें नश्ट कर देना है केवल कल तक ही तब तक क्या ये जाड़ियां पूर कि पकड़ में आ चुका था उसने अपने आसपास देखा जंगल जगने लगा था सूरच का उदय अभी अभी हुआ था पचास सैनिक उसके सामने सो रहे थे उनके आगे की और नागा सड़त थी जिस पर शिव के अनुगामियों के दल ने कल ही अपनी यात्रा प्रारंभ कर दे थी वीर भदर ने अपने अंगवस्त्रम को शरीर पर लपेट लिया और हथेलियों पर फूक मारी बहुत ठंड थी उसके पास उसने देखा कि परशुराम खराटे लेता हुआ अपना मू आधा खोले हुए गहरी निद्रा में डूबा हुआ था वीर भदर अपनी कोहनी उन्हें हटकर बीच में जगा बनाई जिससे लोकाधीश दिखने लगा वीर्भद्र इस्तब्द था पौवित्र जील की सौगंद वीर्भद्र ने कहा यह जहाड़ियां तो फिर से उतनी ही बड़ी हो गई यह तो लगबब ऐसा ही है कि जैसे यह कभी काटी ही नहीं गई अब सड़कमार्ग पूरी तरह से सुरक्षित है अब हम यहां से आगे बढ़ सकते हैं आधा दिन यदि हम तेजी से चलें तो शेश लोगों तक पहुत जाएंगे तो फिर हम किस चीज की प्रतिक्षा कर रहे हैं तुम्हें पूछना चाहिए वीर्भद्र ने कृतिका से कह सुंदर्बल में चलते हुए बिना किसी घटना के एक महीने का समय बीच चुका था एक नाविशाल काय काफिला होने के बावजूद उन्होंने अच्छी प्रगति कर ले थी कृतिका काफिले के मद्ध से निकल कर अपने पती के साथ रहने के उद्देश से काफिले के पीछ से की और चली गई थी वो गणेश के साथ वारतालाप का आनंद ले रहे थी और धीरे अपनी राजकुमारी के बड़े पुत्र से उसे लगाओ होने लगा था गणेश जिसका अश्व वीरभद्र और कृतिका के आश्वों के साथ चल रहा था ततकाल ही बोला क्या पूचना को थोड़ा धीमा किया ताकि वो उनके साथ हो जाए वो उत्सुक था क्या आप जानते थे क्रितिका ने पूछा हां क्रितिका गणेश के चहरे पर गुस्सा और घ्रणा के भाव ढोन रही थी लेकिन वहां ऐसा कुछ भी नहीं था क्या आपको नहीं लगता कि एक अन्याय मैं प्रतिशोध या अन्याय का अनुभाव नहीं करता क्रितिका जी गणेश ने कहा ब्रह्मांड की अच्छाई के लिए न्याय का स्थित्व होता है ताकि संतुलन बना रहे मनुष्यों में घ्रणा की ज्वाला उत्पन करने के लिए यह अस्थित्व में नहीं होता इसके प्रतिशोध आपको अच्छा अनुभाव नहीं कराएगा आपने प्रतिशोध ले लिया आपने लिया ना गणेश ने परशुराम से पूछा क्या पहले से अच्छा अनुभाव करते हैं परशुराम ने गहरी स्वास ली वह अच्छा महसूस नहीं करता था तो इस प्रकर आफ दक्ष के साथ कुछ भी नहीं करना चाहतें वर्भद्र ने पूछा गणेश ने अपनी आखे संकुछित की मैंस की कोई परवाह नहीं करता वेर्भद्र मुस्कुणाया परश्वुराम ने वीर्भद के प्रदिकृरेया पर अपनी तियोरी नहीं होता घ्रणा मातर अतना ही है कि जब प्रेम बुरा हो जाता प्रेम कभी प्रीत वास्तों हैं उधासीनता है जस वैत पर्वान ही करते विंद बहुर बहुत स्वादिष्ट है शिव ने मुस्कुराते हुए कहा सुंद्री रक्षों के जुर्मुट से निकल कर चलते हुए शिव और उसके साथियों को दो महीने बीच चुके थे वे लोग अभी अभी भायानक दंडक वन में प्रविश्ट हुए थे सडक मार्ग समाप्त हो चु मुस्कुराई वन में वे सभी कुछ है जिनकी हमें आवशकता है सती ने गड़ेश की पीट पर थपकी मारी वो शीश परिवारों से अलग सवारी कर रहा था अतासती सामोहिक रात्र भोज का आनंद ले रही थी जहां वो अपने बड़े पुत्र के साथ बाचीत कर सकती थी क्या भोजन ठीक ठाक है बहुत अच्छा है मा गड़ेश मुस्कुराया गड़ेश कार्तिक की और मुड़ा और इसने एक काम उसके और खिसका दिया कार्तिक जो इन दिनों बहुत एक कम मुस्कुरा रहा था उसने अपने बड़े भाई की और लगाउ से देखा धन्यवाद की और मुण गये बहुत ही सरल इनमें चार मार्ग आपको दंडक वनके और अधिक सघन वनकी और ले जाते हैं इतने सघन के आप विनाश को पहुच जाते हैं कौन सा सही मार्ग है भगीरत ने पूछा मैं आपको कल प्राताह बताऊंगी जब हम यहां से प्रस्थान करेंगे इसका अर्थ है कि तीन सहस्त्र अवसरों में मात्र एक आउसर है जब हम पंचोटी के लिए सही मार्ग कहा चैन कर सकते हैं एस काली ने सती शिव और नंदी को थोड़ा आगे सवारी करते हुए देखा शिव ने अभी अभी ही कुछ ऐसा कहा था कि सती और नंदी खिलकिला कर हास पड़े थे इसके बाद नीलकंठ नंदी की और मुड़े और उसकी और अर्थपूर्ण धंग से अपनी पलके जपकाई काल की आहिरुवती की और मुड़ी उनमें यही कुछलता है वेपंचवटी की और जाने वाले उस काफिले के बीच चल रहे थे मदुमती नदी के पास से उनकी यात्रा को आरम होए तीन महीने बीच चुके थे दंड़क जैसे सघंभन में होते हुए भी उनकी यह यात्रा आश शुक शान्ती लाने की कुछलता काली ने कहा हां वो तो है आयरुवती ने कहा किंतु वो उनकी कई कुछलताओं में से एक मात्र है ओम नमस्षिवा है काली विसमित थी मेलुहा की वैद ने पुराने मंत्र को भ्रष्ट कर दिया था ओम और नमाह शब्द केवल देवों के के लिए ही उपयोग किये जाते थे किसी भी जीवित मनुष्य के लिए नहीं नागारानी ने आगे जाते हुए शिव को देखने के लिए अपना चहरा घुमाया और मुस्कुराई कभी-कभी एक सामान आस्था गहन शांती प्रदान कर देती है काली ने आयुरुवती की कही लेकिन वो नौ वर्ष का प्रदीत हो रहा था उसे देख मन मिचलित हो रहा था उसकी बाहें और मुख पर चोट के निशान थे उसके पीट के उपर दो तलवारे एक दूसरे को आर पार करती हुई टंगी हुई थी धाल का कहीं अता पता नहीं था उसकी आँखें बाड़ो कभी करता था विश्मिट सेनिकों ने आयुर्वति को कार्ती के कारणामों का बढ़नन दिया था कि वह कैसे शिकार करते समय शंत केंद्रित और क्रूर बन जाता था आयरुवती ने एक आहा भरी जब से उन्होंने काशी को छोड़ा था तब से पिछले कुछ महीनों में काली का आयरुवती के साथ बहुत अच्छा संबंद हो चुका था वो फुस-फुसाई मेरे विचार से आपको प्रसंद होना चाहिए क्योंकि उसने अपने जीवन से उचित सीख ली है वो अभी बालक है आयरुवती ने कहा अभी उसे बड़े होने में बहुत साल लगने वाले हैं उसे कब बड़ा होना है ये निर्णे लिने वाले हम कौन होते हैं काली ने कहा ये चैन उसका अपना है एक दिन वो हम सबको गरवानवित करे यह नदी उतनी ही बड़ी थी जितनी प्रारंभ में सरस्वती हुआ परती थी भगीरत ने सोचा था कि यह महान नदी वही पौरानिक नर्मदा नदी होगी वो सीमा जिसके बारे में प्रभु मनु ने कहा था कि उसे कभी भी पार नहीं करना है वे इस समय उस नदी में उत्री किनारे पर थे यह अवश्य की नर्मदा होगी भगीरत ने विश्वतिम ने से कहा मेरा नुमान है कि हम इसे कल पार करेंगे प्रभु मनु हम पर दया करें परवतिश्वर बोल पड़ा हाँ यही होगी नर्मदा दक्षर छेतर में एक मातर ऐसी नदी है जो सरस्वती के समान विश्वतिम ने मुस्कुराया वे लोग पहले से ही नर्मदा से बहुत दूर दक्षर में आ चुके थे महोदय कभी कभी हमारा मन हमें भुलावे में डाल देता है ध्यान से देखे हमें इस नदी को पार करने की कोई आवशक्ता नहीं है आनंदमई की आंखे आश्चर में बड़ी हो गई बहान भगवान रुद्र के नाम पर यह नदी तो पश्चिम से पूर्व के और बहती है विश्वतिम ने सहमती प्रकट की जी हां ऐसा ही है राजकुमारी जी यह नर्मदा नहीं हो सकती उस नदी के बारे में तो हमें पता है कि वो पूर्व से पश्चिम के और बहती है प्रभूर राम दया करें भगीरत चिला पड़ा ऐसी बड़ी नदी का अस्तित्व हमसे कैसे चुपा रह सकता है यह समस्त भूमी ही गोपनी है राजकुमार विश्वतिम ने कहा यह गोदावरी है और आप देख सकते हैं कि जब यह पूर्वी समुद्र तक पह में ऐसी कई अन्य दैत्याकार न दिया हैं भगीरत ने विश्वतिमनी की और यह सोचते हुए देखा कि अगले दिन ना जाने और कितनी चीजें होंगी जो उन्हें आश्यर में डाल देंगी गणेश नंदी ने कहा हाँ दलपती नंदी गणेश ने पूछा नंदी काफिले में रानी और लोकादीश भी यात्रा कर रहे हैं जब भी कभी उनके कल्यान की बात आती थी तो काली सदय भी साधान रहती थी इसका परोग शूप में यह अर्थ था कि उस काफिले की निगरानी नागाओं के रजधानी तक होने वाली थी ताकि किसी भी प्रकार के संभाव प्रदान कर सकते हैं गणेश यह लोग यहां एकांत में नगर से एक दिन की दूरी पर हैं इस चौकी में कोई दुर्ग भी नहीं है आप तक नागाओं की विस्तरत सुरक्षा विवस्था को देखकर ऐसी विवस्थाएं जो प्रवीरता की चरम पर हैं इस चौकी का धे देह करना यह मार्क पर बहुत अधिक सुरक्षा प्रदान नहीं करते परन्तु यदि ऐसा कोई आक्रमन होता है तो यह पूर्व चेतावनी का कारे करते हैं तब इनकी भूमिका पंचवटी के मार्क में नगर तक जाल बिचाने की होती है जो कि ऐसा पीछे हटते हुए करते हैं नंदी ने तेवरी चड़ा ली एक सीमांत चौकी केवल जाल बिचाने के लिए परन्तु यह उनका प्रात्मिक कारे नहीं है गडेश ने अपनी उंगली से संकेत करते हुए कहना जारी रखा उनकी सबसे प्रमुक भूमिका नदी की ओर से किसी भी प्रकार के आक्रमन से हमें बचाना है नंदी ने गुदावरी कोर देखा निसंदे ये अवशी ही कहीं जाकर पूर्वी समुद्र में मिलती होगी ये एक ऐसा प्रवेश द्वार जिसका लाब उठाया चा सकता था नागाओं ने सच में अच्छी योजना बना रखे थी पूर्ण चंत्रमा की मध इत्तर लोग देर राग तक जगे हुए थे वे लोग सुंदर बन इवं दंडक के संकट पूर्ण वनों से आश्चर जनक रूप से बिना किसी घटना के इतनी लंबी यात्रा पर बाद विवात कर रहे थे पंचवटी मात्र एक दिन की दूरी पर था आचानक शंक ध्वनी क इसको लाहल पर शिव चिलाया काली नदी के और देख रही थी वो इस्तब्ध थी ऐसा इससे पहले कभी नहीं हुआ था वो शिव के और मुणी उसने दात पीसते हुए कहा आपके लोगों ने हमें धोका दिया है सारा शिवर जग चुका था और शंक के शैल लगातार चेता ताकि उसको लाहल में उसकी आवास सुनाई दे सके शत्रों के जहास गुदावरी में हमारी और चले आ रहे हैं गणेश चिलाया उन्होंने हमारी चेतावनी विवस्था को भंग कर दिया है अब क्या करें नंदी चिलाया सीमान तचौकी पर चलना है हमारे पास गुपत नौकाओं को पानी के अंदर धकेल रहे थे इसी बीच विशुदिम्न जो शत्रों के संकट से सबसे दूर किरारे पर था उसने पहले तो इस अविश्वास से स्वयम को निन्तृत किया और उसके बाद वो इस प्रकार की आपास सिस्थिति में अपनाई जाने वाली मान की प पक्का विश्वास था कि नागाओं के साथ कपट किया गया था भागीरत नेमना सिर्ह लाया और परवतेश्वर के और भागा जो पहले से ही अपने सैनिकों को एकत्र करके उन्हें नदी के साथ साथ सुरक्षात्मक बनावट में न्यूक्त कर रहा था कोई सूचना परवत परवतेश्वर ने अपनी मुठी भीच ली नदी की ओर से जो कोई भी आता है उसे नश्ट कर दो और उसके बाद आकाश चमक उठा भागीरत ने उपर की ओर देखा प्रभूर राम दया करें भायंकर जुलंत बाडों की बार इस आकास से उनकी ओर आती हुई दिखाई दि सैनिकों ने सुयम को धालों के नीचे छुपा लिया वे बाडों के इस जुलंद संगहार के रुकने की प्रदिक्षा कर रहे थे किन्तु अनेग बाडों ने वस्तरों को अगनी के हवाले करते हुए और शरीरों को भेटते हुए अपने लक्ष प्राप्त कर लिये थे उन ब अक्रमण की उगरता ने शिव के शिवर के अधिकता लोगों को धाल के पीछे दुबक जाने को विवश कर दिया था किन्तु बास्तविक युद्ध गोदावरी में ही शिवर के स्थल के पास नदी के तट पर हो रहा था जल्दी से गणेश जी खा यदिबाडों की मुशला धार बारिश इसी तरह कुछ देर और चलती रही तो पूरा का पूरा शिवर ध्वस्त हो जाएगा उसे तेजी से अपना काम करना था सूरिवनशी चंदरवनशी और नागा सभी सैने गुदारी नदी में तेजी से आते हुए उन पांच बड़े जहाजों की और अपनी छो पड़े और लकड़ी के बने हुए जहाजों को नश्ट करने के लिए आग सबसे अच्छा तरीका था वे जहाज नदी में आगे बढ़ते चले आ रहे थे और उनकी छटों से जुलंत बार लगातार छोड़े जा रहे थे उन जहाजों की उनमादित गति के कारान गणेश के सैनिकों को शत्रूओं के युद्वपोतों के पास पहुचने के लिए बहुत दूर तक तैरने के अवशकता नहीं पड़ी विगुप्त नौकाएं अपने इस्थान पर पहुच चुकी थी उन्हें इस बनावट में लगा दिया गया था कि वे टकर मारने के लिए तयार थी उन में आग लगा दो गणेश चीखा सैनिक ने तुरंती प्रतेक नौका से कपड़ा हटा दिया और चकमक पत्थरों को एक दूसरे से रगड़ा इसे पहले कि हत्यारे कुछ प्रतिक्रिया कर पाते नौकाओं में दद्काल ही आग धदकने लगी थी गणेश की सिपाहियों ने उन नौकाओं को जहाज से धकेल कर टकरा दिया उन जहाजों से सटाय रखो नंदी चीखा जहाजों में आग पकड़ना आवश्यक है जहाज के पहरेदारों ने अपने धनुश नदी के हमलावरों के और मोड लिया बाड़ों के अनवरश्ट्री नदी में होने लगी अ जहाज आग की लप्टों से घिर गए थे परन्तु तब तक वे बहुत हानी पहुचा चुके थे नदी के किनारे वापस चलो गड़ेश चीखा वो जानता था कि उसे गोदावरी नदी के तड़ पर सैनिकों को एक पंक्ती की बनावट में तयार रखना था जैसे जैसे आग विस्फोर्ट में उड़ गया था उसके कुछी चड़ों के अंदर अन्य जहाद भी विशालकाय विस्फोर्टों के साथ भस्म हो गए गणेश परसुराम की और मुड़ा वो पूरी तरह से इस तब्द था देवी अस्त्र परसुराम ने सहमती में सिर हिलाया वो भी हैरान मात्र देवी अस्त्रों से ही ऐसा विस्फोर्ट संबह हो सकता था लेकिन ऐसे अस्त्रों पर कौन अपने हाट डाल सकता था और वो भी इतनी भारी मात्रा में गणेश ने बिखरे हुए सैनिकों को एकत्र कर व्यू हुरचना की और उन्हें गीना जिन चार सो सैनिकों के जो में शीविर की और चल पड़ा आपने हमें जाल में फसा दिया परवतेश्वर ने चीक कर कहा बाड़ों की उस अगनी व्रिष्टी में उसके 20 सैनिक शहीद हो गए थे शीविर के मध्य में मरने वालों की संख्या अप एक श्रक्रत अधिक थी लगवग 50 सैनिक मारे जा निसंदे सबसे अधिक मरने वालों की संख्या नदी के किनारे थी जो शत्रों के युद्वपोतों के निकट थे एक सो सैनिक जिन्हों ने युद्वपोतों पर हमला किये थे उन्हें शामिल कर कुल 300 सैनिक वहां मारे जा चुके थे आयरुवती अपनी जंगा में घुसे ब परशुराम नंदी और गणिश की और मुड़ा जो अभी अभी वहां पहुचे थे यह विस्फोर्ट कैसे थे परशुराम दैवी अस्त्र थे प्रभू परशुराम ने कहा शत्रों के पांच जहास उन्हें लेकर चल रहे थे आग ने उनमें विस्फोर्ट कर दिया शिव न आप लोगों की करनी है पंचवटी पर आज तक कभी भी यह हमला नहीं हुआ है आपने अपने दोस्तों को यहां पहुचाया है यह तो सौभागी की बात थी कि गणेश ने मूँ तोड उतर दिया और आपके दस्तों को समाप्त कर दिया वरना हम सभी लोग मारे जाते सती न निलकंट नंदी और कार्तिक क्योर मुड़ा एक सो सैनी के साथ नदी के तट पर जाओ देखो कि उन शत्रों के जहाजों में कोई जीवित है या नहीं मैं जानना चाहता हूँ कि वे कौन लोग थे नंदी और कार्तिक ततकाल ही वहां से रवाना हो गए शिव ने क्रोध की जुआला से खौलते हुए अपने आस पास के लोगों को देखा हम सबके साथ धोका किया गया है जो लोग भी हम पर बाणों की वर्षा कर रहे थे वे अपने लक्ष का चैन नहीं कर रहे थे वे हम सबको मुरत देखना चाहते थे परंतु वे गुदावरी तक कैसे आ गए का लगीरत ने कहा इन पर विश्वास नहीं किया चाह सकता क्या आपको पक्का विश्वास है शिव ने विंग्यात्मक रूप से कहा नागाओं ने अपनी ही रानी को मारने के लिए जाल बिछाया था और उसके बाद गणेश ने अपने ही लोगों के विरुद्ध प्रतियाकर मन किया और उन्हें दैवी अस्त्रों से उड़ा दिया यदि उसके पास दैवी अस्त्र थे और हम पर उपयोग करना चाहता था तो फिर उसने हम पर उन अस्त्रों को उपयोग क्यों नहीं किया सब के सब मूख हो गये मेरे विचार से वे अस्त्र पंच्वटी को नश्ट कर जिसके कारण आज हम बच गए निलकंट जो कह रहे थे अब उसका आर्थ सबको समझ में आ रहा था यह उचित प्रतीत भी हो रहा था गणेश ने भूमी देवी को मूंग धन्यवाद दिया ऐसी ही आपात इस्थितियों से निपटने के लिए नागा राजसभा ने गणेश के प्रस्ताव को मान गोदावरी की सीमानत चौकियों को अस्त्र शस्त्र से लैस करना सुईकार किया था कोई हम सब को मृत देखना चाहता था शिव ने कहा कोई ऐसा जो पर्यापत रूप से शक्तिशाली है क्योंकि वो इतनी भारी मात्रा में दैवी अस्त्रों का करने के लिए युद्धुपोतों के एक बेड़े की विवस्ता कर सकता है उसके पास पर्यापत सैनिक है प्रश्ण तो यह है कि वो व्यक्ति कौन है शितिच पर सूरज धीरे धीरे उगाया था उस्त्राके हुए शिविर पर प्रकाश और लालिमा फैल गई पंच्चवटी कि जो लोग घातक रूप से घायल थे उन्हें भी बचा लिया गया था कार्तिक और नंदी रात भर की खोच के बाद अपने दल सहित शिविर में वापस आ गए वे सीधे शिविर के पास आए कार्तिक ने पहले कहा कोई भी जीवित नहीं बचा है बाबा प्रभू हमने नद लिए था कि आकरमन किसने करवाया होगा परंतु वो निश्ची तोर पर ऐसा नहीं कह सकता था उसने परवतेश्वर और भंगीरत को बुलाया आप दोनों ही अपने देश के जहाजों को पहचान सकते हैं मैं चाहता हूं कि आप दोनों जहाजों के मल्बों का ध्यान सपरिक विजहाज वास्तों में कहां से आये थे परंतेश्वर ने निलकंठ को सायनिक नमस्ते किया आपकी जैसी आग्या प्रभू मेलुहा का सिनपती भगीरत के साथ वहां से निकल पड़ा क्या आपको लगता है कि ये आकरमन एक मातर सियोग था ये आपके रहस से जानने से ठीक एक दिन पहले क्यों हुआ शिव और सती शिविर के पास नदी के एक तट पर एक एकांत स्थर पर बैठे हुए थे वो प्रथम प्रहर का अंतिम घंटा था अंतियश्टी कर्म कर दिया गया था यद्देपी घाया लोग जात्रा करने की स्थिती में नहीं थे किन्तु आम सह हमती यही थी कि सुरक्षा की दृष्टी से पंचवटी पहुचना अनिवार्य था नागाओं का नगर सड़क मार्ग के पास बने किसी शिविर से अधिक सुरक्षित होगा नागाओं ने पहियदार गाड़ियों की विवस्था कर रखी थी ताकि गायलों को उनमें लाद कर काफिले के साथ ले जाया जा सके काफिला एक घंटे में रवाना होने के लिए तयार था मैं नहीं कह सकता शिव ने कहा सती चुप रही उसकी दृष्टी दूर कहीं टिकी हुई थी तुम क्या सोचती हो कि तुम्हारे पिता हो सकते सती ने गहरी स्वास भरी हाल में जो मैंन उनके बारे में जाना है वे कुछ भी कर सकते हैं शिव ने अपना हाथ बढ़ाया और सती को थाम लिया परंतु मैं नहीं सोचती कि वे इतने बड़े आक्रमन का आदेश अकेले दे सकते हैं सती ने कहना जारी रखा उनमें इतनी छमता नहीं है ये कटपुतली का खेल किस ने रचा और वो ऐसा क्यों कर रहा है शिव ने सहमती प्रकट की यही रहस्य है पर उन्तु से पहले हमें ये बड़ा रहस्य जानना है मेलुहा स्वदीप और पंचवटी में जो कुछ भी हो रहा है उसका इस रहस्य से गहरा संबंध है रक्त रंजित और ठका हुआ काफिला ज इनकी पाउरानी कथा एक हजार साल पहले प्रारंभूई थी अपने आयोध्या से निर्वासन के दौरान साथवे विश्नु राम ने अपनी पतनी सीता और भाई लक्षमन के साथ इन व्रक्षों के नीचे विश्राम किया था इन्हों ने इन व्रक्षों के समीप ही अपनी बसा हुआ था वो नदी पश्चिम घाड के परवतों से बहती हुई पूर्वी समुद्र में मिलती थी पंच्वटी के पश्चिम में वो नदी विचित्र ढंग से 90 अंश के कोण से अचानक मुड़कर कोई एक किलोमीटर दक्षण की और बहकर पुना पूर्व की और मुड के नगरों की तरह उची वेदिकार पर बसाया गया था पत्थरों की ताकत पर दीवार चारों और उची उठाई गई थी जिनमें नियमित अंतराल पर आकरमनकारियों से सुरक्षा के लिए बुर्ज बने हुए थे दीवारों से लगे हुए छेत्र को नागा लोग खेती के अतिथी ग्रह की एक बस्ती बनी हुई थी जो ब्रंगा भ्रमनकारियों के लिए बनाई गई थी एक दूसरी दीवार इन्हें घेरे हुई थी इस दूसरी दीवार के बाद भी वनों को साफ कर बनाया गया मैदानी छेत्र तक फैला था ताकि शत्रों को आसानी से देखा जा सके पंचवटी के स्थापना भूमी देवी दौरा की गई थी उस गैर नागा रहस्यात्मक महिला ने नागाओं की वर्तमान जीवन शैली की स्थापना की थी कोई भी भूमी देवी के पूरुवत को नहीं जानता था और उसने सकती से आदेश देकर किसी भी स्वरूप में अपना चितर बनाने से मना किया था अताह वर्तमान नागा सभ्यता की संस्थापिका की एक मातर इस्मिनती उनके कानून एवं उनके वक्ताव ही थे पंचवटी नगर उनकी जीवन शैली के प्रतीक थी जो सूरिवनशियों एवं चंदरवनशियों जीवन शैलियों की सबस अभी सदस्यों को एक आरामदाय कक्ष प्रदान किया गया था आप थोड़ा विश्राम क्यों नहीं कर लेते शिव काली ने कहा मैं रहस्य का उद्घाटन करूंगी मैं पंचवटी अभी ही जाना चाहता हूं शिव ने कहा क्या आप अभी जाना चाहते हैं आप ठके हुए नह प्रकार के नगर की उन्होंने आशा की थी वैसा कुछ भी नहीं थी जाल Deshalb का सफलता प्राप्ति कर ली थी रानी के आवास समेट प्रतेक आवास एक ही आकार प्रकार के बने हुए थे पचास हजार नागा लोग जो वहां रहते थे उनमें से कोई भी अधिक धनी या निर्धन नहीं था सभी लोग पंचवटी में एक ही तरह से जीवन जीते हैं सती ने गणेश से पूछा बिल्कुल नहीं मा यहां प्रतेक विक्ति को अपने जीवन के बारे में निर्णे लेने का अधिकार है लेकिन राज उन्हें आवास जैसी आधार बूत एवं प्रात्मिक सुविधाय प्रदान करता है और उसमें पूरी तरह एक समानता है निलकंट को वहां से गुजरते हुए देखने के लिए सभी निवासी अपने घरों से बाहर निकरकर पंक्ति बद्ध होकर खड़े थे उन्होंने निलकंट के काफिले पर रहस्यात्मक हमले के बारे में सुन रखा था लोग भूमी देवी को धन्यवाद दे रहे थे कि उनकी रानी और लोकाधीश को कुछ नहीं हुआ शिव ये देखकर आश्यर चकित्ता कि बहुत से लोगों को कोई भी विक्रती नहीं थी उसने बहुत से लोगों को नागाओं के शिशों को गोद में उठाए देखा उनकी ममता में इतनी ताकत है कि वे सामाजिक पक्षपातों को नकार देते हैं हम ऐसे लोगों को पंचवटी में शरण देते हैं जिन नागा बच्चों के माता पिता उन्हें त्याग देते हैं उनकी देखभाल कौन करता है आनंद मही ने पूछा संतान रहित नागा लोग काली ने कहा नागाओं की प्राकरतिक संतान नहीं हो सकती इसी कारण में मिलुहा और स्वधीब द्वारा त्यागे गए बच्चों को गोध ले लेते हैं और उन्हें अपनी संतान की तरह पालते पोजते हैं जो एक नवजात शिशु का जन्मा धिकार है नगर के मध में वे चुप चाप चल रहे थे यही वो इस्थल था जो वट व्रक्षों के चारों और ऐसे भवनों में परिवर्टित हो चुका था जो सार्वजनिक थे यह भवन पंजवटी के निवासियों के उपयोब के लिए बने थे यह स्वधीब शैली में भवे रूप से निर्मित थे वहां एक विद्याले था प्रभुरुद्र और देवी मोहिनी को समर्पित एक मंदिर था एक सार्वजनिक इस्नान घर था और कला प्रदर्शन हे तो एक प्रेक्षा ग्रह भी था जहां वें पचास हजार नागरिक नियमित रूप से एक दूसरे से मिला करते थे संगीत निरते और नाटक मनुरंजन के साधन थे ना की ग्यान अर्जित करने के वो रहसे कहां है व्याकुल होते हुए शिव ने पूछा यहां है प्रभु निलकंट गड़ेश ने विद्याले के और संकेत करते हुए कहा शिव ने अपनी तियोरी चड़ा ली रहसे एक विद्याले में उसने आशा की थी कि वो रहसे नगर के मद्ध इस्थापित आध्यात में केंदर प्रभु रुद्र के मंदिर में होगा वो उस भावन में अंदर चला गया बाकी सभी लोग उसके पीछे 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 अंदर गए वो विद्याले एक पारमपरिक शैली में निर्मित किया गया था स्तंभ वाली युक्त गलियारा एक आंगन के चारों और बना हुआ था उस गलियारे में दौर बने थे जो कक्षाओं की ओर जाते थे दूर किनारे पर खुलता हुआ एक विशाल कक्ष था वो पुस्तकाले था पुस्तकाले के साथ ही लगा हुआ एक और गलियारा था जो मुख्य भवन से बाहर एक खेल के मैदान में खुलता था उस मैदान के दूसरी और अन्य सुविधाय मौजूद थी जैसे सभाकक्ष और अभ्यास करने के लिए प्रियोक शालाएं आ दी कृपया शांती बनाए रखें काली ने कहा कक्षाएं अभी भी चल रही हैं हम केवल एक कक्षा में बाधा डालेंगे सभी में नहीं हम किसी भी कक्षा में बाधा नहीं डालेंगे शिव ने पुस्तकाले की और कदम बढ़ाते हुए कहा जहां वो नागाओ के रहसे की आशा कर रहा था संभवतेया वो एक पुस्तक थी प्रभु नीलकंट गणेश कहा जिससे सुनकर शिव का बढ़ा हुआ कदम वहीं का वहीं रुख गया शिव रुख गया गणेश ने एक कक्ष के प्रवेश द्वार पर लगे परदे की और संकेत किया शिव ने तेवरी चड़ा ली आश्चर जनक रूप से एक जाना पहचाना स्वर दर्शन की व्याख्या कर रहा था परदे के पीछे वो स्वर पूर्टा इस पश्च था आजकल का नया दर्शन प्रतेग पस्तु की कामना को दोश देता है कामना हर प्रकार के दुख है मिनाश का मूल है ठीक है जी हाँ गुरुजी शिश्यों ने कहा इसकी व्याख्या करो अध्यापक ने कहा क्योंकि कामना आसकती उत्पन करती है आसकती जो इस विश्यों के प्रती होती है और जब आपको वो प्राप्त नहीं होता है जो आप चाहते है या फिर वो प्राप्त होता है जो आप नहीं चाहते है तो दुख का अनुभा होता है ये क्रोध को जन्म देता है और जिसके प शुष्री और शिव ने मन ही मन में कहा हां परंतु दर्शन का हमारा सबसे प्रमुक सुरोत रिगवेत कहता है कि अध्यापक ने कहना जारी रखा प्रारंब में सिवाए अंधकार और आधिकालिन प्रलय के और कुछ भी नहीं था उसके बाद इन अंधकारों से इच्छा का ज मूल है शिव परदे के उस और वाले स्वर से मंत्रमुद था आती सुंदर बिंदू तो फिर यह कामना या इच्छा रचना एवं विनाश दोनों का ही सुरोत कैसे हो सकता है शिव पूरी तरह से शांत थे उन्हें उत्तर नहीं मिल पा रहा था इसके बारे में दूसरे प्र यही कामना का उदेश है यह रचना एवं विनाश के लिए है यह एक यात्रा का आरंब है और यही उसका अंत भी बिना कामना के कुछ नहीं शिव मुस्कुराया इस कक्षा में अवश्य कोई वासुदेव पंडित है निलकंट काली की रूमुडे हमें पुस्द काले की रू गडेश ने उस कख्षा के परदे वाले द्वार के और संकेत किया और वे वहां आपकी प्रतिक्षा कर रहे हैं शिव ने गडेश को एक तक देखा वो गतिहीन हो चुका था लोकदीश न धीरे से परदे को अंदर के और किया गुरुजी बीच में विग्ण डालने के लिए श प्रतिक्षा कर रहा था मित्र अध्यापक ने कहा वो मुस्कुरा रहा था और उसकी आँखे नम थी मैंने आपसे कहा था कि मैं आपके लिए कहीं भी चला जाओंगा जहां तकि पाताल लोग भी यदि वो आपके लिए सहायक होगा शिव ने इस पंक्ति को अपने मन में बा दाड़ी काड़ दी गई थी और उसके स्थान पर पतली मूच रख ली गई थी कंधे चोड़े और बेलनाकार चाती जो पहले वसा के परत के नीचे छुपे हुए थे अब वे व्यायाम दोरा सुडौल हो चुके थे ब्रामडों का प्रतिक जनेव उनकी नव विक्सित और आकरशित किया था वो उसका खोया हुआ मित्र था उसका यार था उसका भाई था ब्रहस पती क्रमशा शिव रचनत्रही की तृतिय पुस्तक वायुपुत्रों की शपत जल्द ही आपके सामने लेकर उपस्तित होंगे तब तक के लिए घर पर रहें सुरक्षित रहें ध अभी का धन्यवार यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा